अगर आपको इंटरेस्ट है भारत के गौरवशाली इतिहास के बारे में सच में जानने में, हम कहाँ से आए, हमारे पूर्वज कहाँ से आए, ये जो धर्म हमने अपनाया ये कहाँ से आए, कौन सी भाषा सबसे पहले आई, क्या सच में हम भारतीय ही हैं या फिर आर्यंस हैं, बहुत सारी ऐसी दिमाग में क्योस आपके मचेगी जब इस वीडियो को आप देखेंगे। इतने सारे क्वेश्चन मार्क लग जाएंगे कि आपको सवाल के जवाब ढूंढना मुश्किल हो जाएगा। इतनी इंटरेस्टिंग ये वीडियो होने वाली है। अगर आप पढ़ाई वाले बच्चे हैं तो क्वेश्चन तो फंसेगा ही फंसेगा, लेकिन अगर आप पढ़ाई वाले बच्चे नहीं भी हैं, आप नॉर्मल जनता है, तब भी इस वीडियो को देखना पड़ेगा आपको, क्योंकि इसके अंदर जो देखने को मिलेगा ना वो आपको आज तक कहीं नहीं देखने को मिला होगा। अनसुनी कहानियां, अनसुलझी पहेलियां आज इस वीडियो के अंदर सॉल्व होने वाली हैं। Ancient History बहुत ज़्यादा मास्टरपीस, मास्टर स्ट्रोक है ये। जब आप इसको देखेंगे तो आपको फील होगा। आप 15 मिनट देख लीजिए मेरे बोलने पे, उसके बाद छोड़ नहीं पाएंगे। अगले 4 से 5 घंटे तुरंत एक ही बार में कंप्लीट कर देंगे। वेब सीरीज की तरह ये बनाई है हमने, आपके रोंगटे ना खड़े हो जाएं तो हम पढ़ाना छोड़ दें, ऐसी वीडियो हमने बनाई है। चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। Ancient History, भारत के गौरवशाली इतिहास के बारे में हम जानते हैं।
आइए देखते हैं कि हम क्या-क्या इसके अंदर पढ़ने वाले हैं। एक तो हिस्ट्री और उसका ओरिजिन तो पढ़ेंगे ही, जिसमें बहुत इंटरेस्ट आपको जागने वाला है। साथ में इंडस वैली सिविलाइजेशन देख लेंगे, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, और आपको मजे तो आने ही वाले हैं। साथ में वैदिक एज से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, तो हर एग्जाम इसके अंदर वन डे जितने भी एग्जाम है सभी कवर कर डालेंगे। Mahajanapada, Buddhism, Jainism, pre Mauryan, post Mauryan, ये वही मौर्यन एम्पायर है जिसमें चाणक्य आए थे, और golden age of Gupta dynasty, साथ में सम इंपॉर्टेंट डायनेस्टी, बहुत सारी ऐसी छोटी छोटी डायनेस्टी थी जो कम कम समय के लिए रही, लेकिन उन्होंने तहलका मचा के रखा। और वो इतना ज़्यादा उससे क्वेश्चंस आ सकते हैं वनडे एग्जाम के अंदर कि डायरेक्ट डायरेक्ट सवाल फंसेंगे तुम्हारे। तो आपको पता ही है हमारी वैल्यू का कि जो हमने पहले हिस्ट्री की वीडियो दी थी और आज जो हिस्ट्री की वीडियो देंगे ये Ancient History है, वो मॉडर्न मेडाइवल हिस्ट्री थी। दोनों के अंदर बहुत ज़बरदस्त चीज़ें हमने डाल दी कि आपको सच में फ़ायदा हो। ये फ़ायदे के हिसाब से देखा जाएगा, पेड में भी ऐसा कंटेंट नहीं मिलता है। आर्ट एंड कल्चर देख लेंगे, फॉरेन ट्रैवलर्स जो एंशिएंट टाइम में आए, जिनकी किताबों से हमें पता लगता है कि हाँ Ancient History में ये ये चीज़ें रही होंगी। ओके, अब देखते हैं थोड़ा सा आगे बढ़ने से पहले हमें टाइमलाइन देखनी पड़ेगी कि टाइमलाइन क्या होती है। आप देखिए कि आज जब हम बात करते हैं कि आज 2023, 24, 25 चल रहा है, तो कैसे चल रहा है ये साल? ये साल जो चल रहे हैं ये एडी की बात हो रही है, और यहाँ एक बात होती है बीसी की। ये दोनों में फर्क है। देखो फर्क क्या होता है कि ये जो सेंटर है, ये सेंटर को हम जीरो मानते हैं। ये जीरो क्या है? बर्थ ऑफ जीसस, यानी कि जीसस क्राइस्ट का जब जन्म हुआ उसको हमने मान लिया जीरो टाइम। अब जो भी बात करेंगे हम, या तो इससे आगे की बात करेंगे या इससे पीछे की बात करेंगे। 2023, 24, 25 का ये मतलब नहीं कि सिर्फ 2000 साल ही हुए हैं अभी, लाखों साल हो चुके हैं, धरती बनी को बहुत बिलियंस ऑफ ईयर्स हो चुके हैं, जीवन आए को अगेन लाखों साल हो चुके हैं। लेकिन बात हम इस रेफरेंस से, इस जीरो से कर रहे हैं, तो इस तरफ जाएंगे जब तो 1192 मान लो बोलते हैं हम, तो ये एडी है 1192। तो ये पृथ्वीराज चौहान जी का बैटल हुआ था मोहम्मद गौरी से, जिसमें ये हारे थे। तो ये हमने डिस्कस कर रखा है मेडाइवल वाली में, ऑलरेडी मैं पढ़ा चुका हूँ, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ऐसे ही 1469 की बात करते हैं तो ये गुरु नानक देव जी का पीरियड हो गया। और फिर आपको पता होना चाहिए कि 1526 के आसपास बाबर आ गया, तो वो भी मेडाइवल में पढ़ रखा है हमने, और गुरु नानक देव जी को उसने बंदी बनाया। अगर आप बोलोगे ये वाली एक अलग है भक्ति मूवमेंट वाली जो है ना, सेंट्स वाली, ये भी कई बार एग्जाम्स के अंदर आ जाती है, या सिखिज्म या मराठा एम्पायर, इसकी भी आप बोलोगे, जिसकी भी आप बोलोगे पहले उसी की वीडियो बना देंगे। डिस्क्रिप्शन में नीचे कमेंट बॉक्स में लिख देना कि ये ये वीडियो और चाहिए हमें, तो वो भी बना देंगे। मजा पूरा आने वाला है, एकदम वेब सीरीज वाली फील आएगी आपको, ठीक है। तो यानी कि इस तरफ जब हम बढ़ रहे हैं तो हम आगे की ही बात कर रहे हैं, ये हम आगे बढ़ रहे हैं। लेटेस्ट बात कौन सी होगी, जो उस तरफ रहेगी, ये बात ध्यान रखना इस नंबर लाइन पे। लेटेस्ट बात वो रहेगी जो उस तरफ रहेगी और पुरानी बात रहेगी जो इस तरफ। यानी जैसे कि आप देखिए 1192 पुरानी बात हुई, 2023 24 25 ये नई बात होगी। ऐसी जब हम पीछे को जाते हैं, ये तो हो गया एडी, एडी एडी हो गया एनो डोमिनी, या फिर इसको कॉमन एरा भी बोल देते हैं, सीई भी आजकल बोल देते हैं। लेकिन जब हम पीछे की तरफ जाते हैं तो इसको हम बोलेंगे बीसी, यानी कि बिफोर क्राइस्ट, जीसस क्राइस्ट के बर्थ से पहले। तो यहाँ पे बर्थ हुआ, बर्थ से पहले की बात हो रही है। तो जैसे कि 268 बीसी में आएंगे तो यहाँ पे कौन थे, अशोका थे, ठीक है। तो मोस्ट फेमस रूलर आपको पता है चक्रवर्ती सम्राट अशोक, ये 268 बीसी में रहे। तो हम बोलेंगे कि 268 साल पहले, इसका सिंपल सा बीसी का मतलब ये है इतने साल पहले। अब जब मैं बुद्धा की बात करूंगा 563 बीसी, तो इनमें से लेटेस्ट बात कौन सी है? लेटेस्ट बात मैंने क्या बोला था, जो उस तरफ है, यानी कि जो चक्रवर्ती सम्राट अशोक की बात है वो लेटेस्ट है, लेकिन वहीं पे बुद्धा की बात बोले तो वो लेटेस्ट नहीं है, वो बाद की बात हो गई, क्योंकि वो 500 साल पुरानी है और ये 250 साल पुरानी है। इस तरह से आपको समझना है, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, प्लीज इस चीज को समझना। यहाँ पे जितना बड़ा नंबर होगा उतनी पुरानी बात होगी वो, ठीक है। और आपको पता है कि जो अशोका थे वो बुद्धिज्म को फॉलो करने लग गए थे, तो ऑब्वियस सी बात है कि ये इस तरह से बढ़ा कुछ आगे। अब इसी में अगर हम और पीछे जाएंगे 2500 बीसी में, 2500 बीसी में क्या हुआ, इंडस वैली सिविलाइजेशन आई। तो ये अगेन इंपॉर्टेंट हो जाता है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ये 2500 साल पुरानी बात है। ऐसी अगर मैं आपसे पूछ लूँ भगवान श्री कृष्ण की बात करें तो 5000 साल पुराना उनका बर्थ है, लगभग 5200 ईयर्स का। तो वो हम यहाँ से काउंट करते हैं 5200 ईयर्स, या अगर यहाँ से करना है तो फिर 3000 साल बोलो आप, तो 2000 साल यहाँ हो गए, 3000 साल यहाँ हो गए लगभग। तो इस तरफ आएंगे तो ये 2500 है, तो 3000 साल यानी कि 3000 बीसी मानेंगे, मतलब इतना हो गया 5000 साल पुराना। और अगर बीसी की फॉर्म में देखें तो लगभग 3200 बीसी के आसपास। ऐसी रामायण की बात करते हैं तो रामायण को हम 7000 साल पुराना बोलते हैं, तो 2000 यहाँ हो गए तो 5000 इधर कर लो तो इधर आओगे तो 7000 साल यहाँ पे हो जाएंगे, यानी इतनी पुरानी है रामायण।
इस तरह से ये पूरी की पूरी टाइमलाइन चलती है, इसका कंसेप्ट मैंने आपको बता दिया है। ऐसी अब देखिए कि कुछ कुछ फैक्ट्स हैं कि अर्थ जो है लगभग 4.8 बिलियन ईयर्स बैक, ये थ्योरीज हैं, इसके बारे में कंफर्मेशन कुछ नहीं होती है, बट क्योंकि ये इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं तो इनको लिखना ज़रूरी है। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ भी ऐसा कुछ पूछ लिया तो आप तुरंत टिक कर सकते हैं। ये अप्रोक्सीमेशंस की गेम है सारी की सारी। तो ओरिजिन अर्थ का 4.18 बिलियन ईयर्स अगो, और लाइफ जो आई धरती पे, कोई भी जीव जंतु, पहला जीव जंतु है तो 3.5 बिलियन ईयर पहले आया। और अगर ह्यूमन की बात करें तो आदमी कब आया तो 42 लाख साल पहले आया। और आदमी तुरंत ऐसा आदमी नहीं आया था, आदमी भी बिल्कुल उसकी एवोल्यूशन हुई है, वो अभी आगे बात करेंगे। ऐसी फादर ऑफ हिस्ट्री की बात करें, ये क्वेश्चन अक्सर पूछ लिया जाता है, तो ये है हेरोडोटस। हिस्टोरिका इन्होंने एक किताब लिखी थी जिसके अंदर इन्होंने सारे का सारा बताया था। एक और चीज़ की ये जैसे कॉमन एरा है तो यहाँ पे इसको BCE भी बोल देते हैं, बिफोर कॉमन एरा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं हम। आप देखिए कि जो सोर्सेज हैं हमारी पूरी हिस्ट्री के सोर्सेज, हमें कहाँ से पता लगता है कि ये सच में हुआ होगा। दो तरह के सोर्सेज हैं, एक लिटरेरी सोर्स है यानी कि जो किताबों से पता लगता है, बहुत सारे ट्रैवलर्स यहाँ पे भारत में आए उन्होंने उस उस वक्त के राजाओं के बारे में लिखा, या फिर उस टाइम के जो लोग थे उन्होंने कोई ना कोई अपना लिपि में लिख के या कहीं दीवारों पर लिख के कुछ अपनी इंस्क्रिप्शंस रखी हों, उससे पता लग जाता है। दूसरा लगता है पता आर्कियोलॉजी के सर्वे से, तो जब वो हम खोदते हैं तो नीचे देखते हैं कि गांव के गांव निकल रहे हैं, बहुत सारे शव मिलते हैं, स्केलेटन्स मिलते हैं, जिनके जिनका हम देखते हैं कार्बन डेटिंग वगैरह करते हैं, तो उनसे पता लगता है कि हाँ ये इतने साल पुराने लोग हैं और ये उस टाइम की सभ्यता है, ठीक है। तो आप देखिए कि खुदाई में बहुत सारी और भी चीज़ें मिलती हैं, बहुत सारी मूर्तियाँ हो गई या फिर बहुत सारे सिक्के हो गए या सील्स हो गई, ऐसे बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं। या छोटे छोटे जो वो अस्त्र शस्त्र यूज़ करते थे, जहाँ छोटा हैमर हो गया या छोटे छोटे कील यूज़ हो गया, तो ऐसे पता लगता था कि उस टाइम के लोग क्या यूज़ करते थे। तो ये सोर्सेज हैं हमारी इंडिया की हिस्ट्री के, हमें अपने भारत को जानने का पूरा मौका मिलेगा इस वीडियो में, शुरू से लेकर अंत तक में आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे, ऐसी ऐसी चीज़ें हम देखेंगे इसके अंदर। अब देखते हैं एवोल्यूशन ऑफ ह्यूमन बीइंग। जब हम इंसान के एवोल्यूशन की बात करते हैं तो पहले इंसान कुछ ऐसा सा था, बंदर जैसा, बिल्कुल वो ऐसे ऐसे करके घुटनों के बल पे चलता था, लेकिन फिर धीरे धीरे वो इवॉल्व हुआ तो उसने सीधा खड़ा होना शुरू किया। अब देखिए यहाँ पे तीन तरह की एजेस आती हैं। पहला पैलियोलिथिक एज हो गई जो बहुत लंबा समय चलता है, उसके बाद फिर मीसोलिथिक एज आती है, फिर नियोलिथिक एज आएगी, उसमें डिटेल में भी डिस्कस करेंगे उसके बारे में। तो फिर ये जो है ये पैलियोलिथिक एज है, जब इसने पत्थर इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। पैलियोलिथिक का मतलब है जब स्टोन एज, तो पत्थर को इस्तेमाल किया, ये पत्थर पकड़ा हुआ है, यहाँ से आपको आइडिया लग जाएगा। फिर इसके बाद ये अभी नंगा ही घूम रहा था, देखिए कि अब थोड़ा सा कपड़े भी पहनना शुरू कर दिया और पत्थर के साथ साथ एक लकड़ी का टुकड़ा भी इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। तो इसका मतलब है ये कौन सी है, मीसोलिथिक है। मीसोलिथिक के बाद फिर आगे इवॉल्व हुआ, तो अब इसने देखिए कि इसके टूल्स भी शार्प हो गए हैं और लकड़ी का भी इस्तेमाल हो रहा है, और धीरे धीरे यहाँ पे फिर आगे चल के मेटल का भी इस्तेमाल होना शुरू हो जाता है, कॉपर का। तो वो कौन सी हो गई एज, नियोलिथिक हो गई। और उसके बाद इवॉल्व होकर इंसान ऐसा बन गया और उसके बाद फिर रोबोट बन गया। रोबोट <laughs> रोबोट अभी बनेगा, रोबोट, ठीक है। तो इस तरह से ये देखिए नीचे भी वही चीज हमने मेंशन की है कि कैसे इंसान इवॉल्व हुआ, ये एवोल्यूशन हुआ इंसान का। अब आगे देखते हैं हम पैलियोलिथिक एज के बारे में।
लेकिन एक बात आपको ध्यान रखनी पड़ेगी, पैलियोलिथिक के साथ साथ यहाँ पे आइस एज को भी देखना पड़ेगा, जैसे कि यहाँ पिक्चर में भी डिपिक्टेड है कि उस टाइम पे देखिए कि मौसम इतना ज़्यादा बदलाव हो रहा था, आज की डेट का मौसम नहीं था, आज तो ग्लोबल वार्मिंग हो गई है, बहुत ज़्यादा गर्मी हो चुकी है। पहले जो था बहुत ज़्यादा ठंडा मौसम हुआ करता था, इतनी बर्फ, इतनी ज़्यादा बारिश कि पूछो मत। और भारत के साथ साथ देखिए कि ज्योग्राफी जो थी बहुत बड़ी थी, ठीक है, पूरे वर्ल्ड के अंदर अलग-अलग जगह पे इंसान एवोल्यूट हो रहे थे, चाहे वो इजिप्ट के लोग हों, चाहे वो एशिया के लोग हों, अपने भारत के लोग हों, अलग-अलग जगह पे अलग-अलग तरीके से एवोल्यूशन हो रहा था, ठीक है, और अलग-अलग मॉडर्नाइजेशन चल रही थी। ऐसे ही देखिए कि मौसम में भी अलग-अलग बदलाव हो रहे थे। तो जो हिमालय वाला एरिया है वहां पे हमने देखा कि बहुत ज़्यादा ठंड, इतनी कड़ाकेदार, तो इंसान वहां रह ही नहीं पा रहे थे। इंसान क्या जानवर ही थे उस टाइम पे, तो ये आदि मानव था, तो ये रह नहीं पा रहा था। तो ये क्या करता था, ये इसको अकल तो थी नहीं, ये कहीं भी दौड़ के चला जाता था, जहां इसको सही लगता था वहां पे चला जाता था। तो ये दौड़ के फिर ऐसी जगहों पे जाते थे जहां पे मौसम ठीक हो, तो ये मौसम के हिसाब से अपनी जगह बदलते रहते थे, कि एकदम एक तरह से कह सकते हो नोमैड्स थे ये, ठीक है। तो ये आइस एज जो है फिर धीरे धीरे क्या है कि बाद में जाके फिर चीज़ें सेटल डाउन होनी शुरू हुई, तब जाके आइस ने भी अपना लेवल कम किया। ये बहुत लंबा, बहुत लंबा समय है, अभी आपको समझ में आएगा ये। जैसे कि पैलियोलिथिक में आप देख सकते हैं 5 लाख बीसी से 10,000 बीसी का सफर, ये इतना लंबा सफर है जिसके अंदर एक जगह पे देखिए कि आइस एज चल रही है, बाकी जगह पे ये सब चल रहा है, अभी मैं दिखाऊंगा इंसान एवोल्यूट हो रहा है। तो ये सब पूरे का पूरा एक छोटी प्रोसेस नहीं है, बहुत लंबी प्रोसेस है। इसके अंदर हमने देखा पैलियोलिथिक में ये ओल्ड स्टोन एज है, इंसान को मोटी मोटी अकल थी, उसके पास इतनी ज़्यादा अकल नहीं थी, कपड़े पहनने की उसको अकल नहीं थी, नंगा ही घूमता रहता था। और आप देखिए कि वो उसने बहुत कोशिश की चीज़ों को सीखने की। पैलियोलिथिक को भी दो भागों में बांटेंगे, लोअर पैलियोलिथिक, अपर पैलियोलिथिक। जो लोअर वाला है उसको तो बिल्कुल ही समझ नहीं थी, लेकिन अपर वाले को थोड़ी थोड़ी समझ आनी शुरू हुई। और जब उसको समझ आनी शुरू हुई तो मान लीजिए कि अब उसका दिल किया कि हर चीज़ को ढक के रखना चाहिए, कपड़े पहनने चाहिए, तो ऐसे नहीं नंगे नहीं घूमना है। तो, तो फिर उसने सोचा कि कुछ ना कुछ ढकते हैं खुद को, तो नीचे पत्ते पड़े हुए थे सूखे हुए, तो भाई ने सूखे पत्ते उठाए जैसे तैसे करके बांध लिया, है ना। अब वहाँ के जो बच्चे थे, बच्चे बहुत शरारती थे, उन्होंने बोला कि अंकल अंकल ये क्या बांध रखा है, यूँ किया तो वो सूखा पत्ता गिर गया। <laughs> तो उसके बाद अब इसको समझना है कि अब क्या करूँ, ये तो फिर वही हाल हो गया जैसा पहला था वैसे ही। अब फिर तो अब इसने सोचा कि अब मैं ऊपर जो हरे हरे पत्ते हैं उनको तोड़ के उनको बांधता हूँ वापस। तो जब इसने वो बांधे तो अब फिर बच्चे फिर शरारती, तो बच्चों ने क्या किया, एक पत्ता तोड़ के पान बना के खा गए। <laughs> तो उसके बाद इसको फिर समस्या हो गई। तो धीरे धीरे इसको समझ में आना शुरू हुआ कि अब कपड़े कैसे पहनने हैं। तो ये फिर इसने जानवरों को मारना शुरू किया, फिर उनकी जो खाल है उसके साथ कपड़े पहने। फिर धीरे धीरे जब समझ आया आगे चल के न्यूलिथिक में, तो फिर इसको पता लगा कि हाँ ये जो भेड़ होती है, भेड़ के ऊपर वूल होती है, वूल के भी कपड़े बन सकते हैं। ऐसे ये एवोल्यूट हुआ। ऐसे यहाँ पे देखिए हैंड एक्सिस, क्लीवर्स, चॉपर्स, ये छोटे छोटे तरह के होते थे जिनको ये यूज़ करता था। ये वैसे नहीं होते थे, एक जैसे पत्थर हो गया, ये कभी यहाँ से नुकीला, कोई यहाँ से नुकीला, बस ऐसी पत्थर के साथ ही इसका सारा का सारा खेल था, ठीक है भाई। और ये कश्मीर वैली हो गई या सोन वैली हो गई, राजस्थान, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, इस एरिया में ये पूरे का पूरा पैलियोलिथिक एज डेवलप हुई थी। अब आगे बढ़ते हैं, हम देखते हैं पैलियोलिथिक में कि ये देखो यहाँ पे भी ये क्या करते थे कि ये सोर्सेज ऑफ पानी भी देखते थे कि पानी का सोर्स कहाँ पे है, ज़्यादातर ये वहीं रहने की कोशिश करते थे। इसको देखो और पिक्चर को इसको देखो, आपको थोड़ी थोड़ी चीज़ें समझ में आनी शुरू होंगी। आगे बढ़ेंगे जब हम, अब देखते हैं मीसोलिथिक एज। तो मीसोलिथिक में क्या है, यहाँ पे एक चीज़ पिक्चर में आई, लकड़ी, यानी अब इंसान ने लकड़ी का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। पहले हथियार होते थे सिर्फ पत्थर के, अब देखिए यहाँ पे कि तीर कमान भी शुरू कर दिया इसने, बो एंड एरो। लेकिन यहाँ पे एक बहुत ज़्यादा मज़ेदार चीज़ निकल के आएगी, ये जो पीरियड है ये दस हज़ार बीसी से छः हज़ार बीसी का है। अब आपको एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा, रामायण की बात करते हैं, भगवान राम की बात करते हैं, तो भगवान राम जो हैं वो कब आए, आपको मैंने बताया कि सात हज़ार बीसी की वो बात है, तो यानी कि ये बात जो है ये इसी बीच में होनी चाहिए है, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज और भी हमें समझ आनी चाहिए कि इंसान जो है वो बंदर की तरह थे, यानी वानर सेना भी उन्होंने बनाई भगवान राम ने, तो ठीक है, तो तब एक तरह से कुछ शायद इंसान ऐसा हो सकता है एवोल्यूट हो गए थे, कुछ नहीं हुए थे, मे बी ऐसा भी हो सकता है। या फिर आपको ये कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, क्योंकि उसका रीज़न ये है कि देखिए एक दिमाग में आता है कि भगवान राम के पास तो इतने सारे रिसोर्सेज थे, इतने अमीर थे भैया, वो, वो तो रथ घोड़ों में घूम रहे थे, है ना, तो इतने ज़बरदस्त धनुष कमान थे, रावण उड़ रहा था भैया, उड़ने वाले पटोले थे उसके पास, तो उड़न पटोले जो भी होते हैं, तो वहाँ पे कंफ्यूजन नहीं क्रिएट करना है। उतनी डेवलपमेंट में भी इसका रीज़न ये हो सकता है कि भगवान राम या तो बाद में आए हों, क्योंकि ये जो टाइम पीरियड है, टाइम लाइन्स है, टाइम लाइन्स का किसी को भी हंड्रेड परसेंट श्योरिटी नहीं है, इसीलिए आगे चल के जब हम भगवान श्री कृष्ण का देखते हैं तो तब भी हमें यही क्वेश्चन मार्क होगा। तो ये टाइम लाइन्स का किसी को भी क्लियर नहीं है, हिस्ट्री जो है वो पैचेज में है हमारे पास, हमें हंड्रेड परसेंट नहीं पता कि कौन सी चीज़ कैसे जोड़नी है। लेकिन फिर भी मैं कोशिश करूंगा कि स्टोरी की फॉर्म में बताऊं, लेकिन कहीं ना कहीं आपको अपने दिमाग को रोकना पड़ेगा कुछ चीज़ों के लिए, तो वो चीज़ मैंने ऑलरेडी क्लियर कर दी है, ठीक है। <clears throat> अब इसके अंदर आगे बढ़ते हैं। आप देखिए कि यहाँ पे ये बोज एंड एरो लकड़ी के साथ सब कुछ बना रहे हैं, दस हज़ार बीसी से छः हज़ार बीसी के बीच की बात है। और ये जो इनके इंस्ट्रूमेंट होते थे या हथियार होते थे, ये देखो ज्योमेट्रिकल फिगर्स नहीं होती, जैसे ट्रायंगल हो गया, ट्रेपीजियम हो गया, ये वैसी सी फिगर्स बनाते थे। ये पुराना मिला है खोद खोद के, तभी हम इस चीज़ को डिटेक्ट कर पाए हैं। और यहाँ पे एक और चीज़ है भीमबेटका। एक चीज़ और बता दूं कि यहाँ पे एनिमल्स की हड्डियों के साथ भी हथियार बनाना शुरू कर दिया था। और ये जो भीमबेटका जगह है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये भीमबेटका में क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप ये देखिए, ये जो केव्स आपको दिख रही हैं, ये केव्स में इंसान रहता था। ये भीमबेटका पैलियोलिथिक में भी इंपॉर्टेंट रही, मीसो में भी और नियो में भी। उसका कारण ये है कि ये कहाँ पे, भोपाल में है, मध्य प्रदेश के अंदर। और वहाँ पे क्या है, एक तो ग्रीनरी तो है ही है, और साथ में बहुत सारे वहाँ पे झरने भी हैं, तो जिसमें क्या है कि लोग पानी पी सकते हैं। पानी का रिसोर्स होना एक बहुत बड़ी बात है। साथ में जानवर तो है ही थे जंगल के अंदर, और कंद मूल फल ये सब तो है ही थे। तो इसीलिए ठंड में जो है अगर बचना है, बारिश से बचना है, तो ये केव्स काम आती थी। तो ये तीन चार कारण थे जिसकी वजह से इंसान को, मतलब आदि मानव को ये लुभाने लगी, और तीनों कालों में इसने आदि मानव को लुभा के रखा है, आदि मानव यहाँ पे रहा है। पता कैसे लगता है, इन केव्स में जब देखते हैं तो ऐसी इंस्क्रिप्शंस देखने को मिलती हैं। ये कुछ ऐसा ही है कि मान लो आपके घर के अंदर कोई शरारती बच्चा आया और उसने बोला कि भैया भैया क्या आपके पास पेन है, तो आपने उसको दे दिया कि अरे इतनी इज्जत तो मुझे आज तक नहीं किसी ने दी, इस बच्चे ने इतनी इज्जत दी, तो उसको आपने बोला कि इसको पेन मैं दूंगा, और फाउंटेन पेन निकाल के दे दिया। और फाउंटेन पेन से उसने क्या किया, उसने आपके सोफे पे, नए नवेले सोफे पे डोरेमोन की फोटो बना दी। अब मान लो मान लो कि दस हज़ार साल के बाद हमें नहीं पता कि हम सब तो लुढ़क चुके होंगे, तो कोई खोदता है और उस घर में से वो सोफ़ा निकलता है और वो देखता है कि सोफे के ऊपर डोरेमोन की फोटो है, तो वो सोचता होगा क्या लल्लू इंसान थे, तब डोरेमोन देखा करते थे यार, और कोई काम धंधा नहीं था इनके पास। तो वही वाली चीज़ है कि ये हमने आज निकाल के देखा तो हमें पता लगा कि इसके अंदर ये देखिए अलग अलग एनिमल्स पे इंसान बैठा हुआ है, तो ज़रूर कोई ना कोई एनिमल्स का ये पालन भी करते थे, पेट भी थे तब। आगे बढ़ते हैं, हम बात कर रहे हैं साथ में इसके कि हंटिंग और गैदरिंग भी करने लग गया था। अभी तक इंसान फूड गैदर नहीं करता था, लेकिन हम फूड को भी गैदर करने लग गया था। साथ में वो मछलियों के ऊपर भी तीर कमान जैसे भी करके वो मछलियों को मारता था और मछलियों को पका के खाना शुरू कर दिया था, क्योंकि तब फायर भी पिक्चर में आ गई थी। तो जब इसने पका के खाया मांस को तो इसको बहुत स्वाद लगा, आ लजीज क्या बात है। तो चलिए, और इसमें फिर नई नई वैरायटियाँ ये बनाने लग गया और खाने लग गया। और ये अब स्मॉलर एनिमल्स को मारता था, क्योंकि तीर कमान वगैरह छोटे छोटे इसने इंस्ट्रूमेंट बना लिए, उससे जिन जिन को मार सकता था छोटे छोटे एनिमल्स को उन्हीं को मारता था, बाकियों को नहीं मारता था बड़े बड़े एनिमल्स को, क्योंकि उसमें एफर्ट ज़्यादा लगते थे। अब ये कंफर्टेबल होना शुरू हो गया था थोड़ा सा। इसके आगे बढ़ते हैं तो हम देखते हैं नियोलिथिक पीरियड। आप देखिए कि नियोलिथिक पीरियड में इसके हथियार और ज़्यादा शार्प हो गए। अभी तक हथियार शार्प नहीं थे, ये देखो कितने तीखे हथियार हो गए, लकड़ी का भी इस्तेमाल हो रहा है, तीखे तीखे हथियारों का इस्तेमाल हो रहा है, जिसके साथ ये कुछ भी किसी भी जानवर को इजीली मार सकता था। तो वो यहीं से ही आपको पता लग रहा होगा, ये फोटो से ही पता लग रहा होगा, एकदम वेब सीरीज वाली फील मैंने आपको बोला ना कि इसमें आएगी आपको पूरी। साथ में आप देखिए कि जो नियोलिथिक पीरियड है <clears throat> ये न्यू स्टोन एज है, ये 6000 बीसी से 1000 बीसी में चला। ओके, और इसमें क्या हुआ, इसमें इंसान ने पोटरी यानी कि बर्तन भी बनाने शुरू कर दिए। इसको पता लगा कि खाना तो खाएंगे लेकिन बर्तनों में खाएंगे, तो इसने बर्तन बनाए मिट्टी के और उनमें खाना शुरू कर दिया। साथ के अंदर इसने स्टोरिंग ग्रेन्स यानी कि ये जो अनाज होता है, अनाज के भंडार बनाने शुरू कर दिए, बड़ी बड़ी ग्रेनरीज बनानी शुरू कर दी। और मैं आपको बता रहा हूँ एक जगह है बलूचिस्तान में जिसका नाम है मेहरगढ़, वहां से हमें पता लगता है वहां पे ग्रेनरीज थी कि ये लोग एग्रीकल्चर भी करते थे और वो पक्की ईंटों के घर भी बनाते थे। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये भट्टी थी, भट्टी में वो ईंटें डालते थे, सेम साइज की ईंट से घर बनाए, पक्के घर। और कहीं पे ये देखने को नहीं मिलते हैं जब हम एक्सकावेशन करते हैं। तो यानी कि मेहरगढ़ के जो लोग थे ना, ये बहुत ज़्यादा डेवलप्ड कहे जा सकते हैं उस टाइम पे। ये इनका जो एवोल्यूशन है ज़्यादा तेजी से चल रहा था। और ये देखिए कि ये बर्तन वगैरह भी बनाते थे, ये अलग अलग टाइप के, ये देखिए कई सारे इंस्ट्रूमेंट इन्होंने अपने हिसाब से बना लिए, बहुत ज़्यादा सहूलियत के साथ ये लोग रह रहे थे। साथ में ये कुल्हाड़ी का यूज़ करने लगे थे, तो लकड़ी को काट काट के अपने हिसाब से शेपन कर सकते थे, ठीक है। तो और ये जो मेहरगढ़ जगह है ये कहाँ थी, बलूचिस्तान में थी, और इसको ब्रेड बास्केट भी कहा जाता था।
ब्रेड बास्केट ऑफ बलूचिस्तान उस टाइम पे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इसके अंदर ही और चीज़ें देखते हैं। खेती किस किस चीज़ की करते थे? ये वीट की, बार्ली की, राइस की, इन सब की खेती किया करते थे और साथ में ये पालन भी करते थे पशुओं का। देखिए दो चीज़ें होती हैं, एक तो होता है एनिमल कीपिंग की किसी ने ज़बरदस्ती किसी एनिमल को बांध लिया, गाय का दूध निकाला, उसको भगा दिया, उसके बाद उसको कोई मतलब नहीं कि गाय को चारा खिलाना है, उसका पालन पोषण करना है, उसको नहलाना धुलाना है। लेकिन एक होता है एनिमल्स की डोमेस्टिकेशन। तो यहाँ पे है कि एनिमल्स की डोमेस्टिकेशन हो रही थी, इंसान को समझ आया कि ये एनिमल मेरे काम के हैं, उनका वो लालन पालन भी करता था, उनको खिलाता पिलाता भी था और उनसे जो है दूध ले लिया, या शिप है तो शिप से क्या ले लिया, वूल ले ली, जिससे कि वो अपने कपड़े बनाता था। साथ में इसको समझ आने लग गया तो ये थोड़ा थोड़ा ये देखिए कि ये झुंड में रहने लग गए। तो उस टाइम पे क्या हो गया, सेटलमेंट शुरू हो गई। पहले ये नोमैड की तरह इधर उधर घूमते थे, लेकिन क्योंकि अब ये एग्रीकल्चर कर रहे हैं तो ये एक ही जगह पे सेटल होना शुरू हो गए। और उससे क्या हुआ कि इनकी कॉलोनीज बनती गई, तो धीरे धीरे ये क्या है कि विलेजेस की फॉर्म में बढ़ता गया। ओके, और कुछ कुछ एनिमल्स जैसे बोर हो गई, नील गाय हो गया, गैजल्स हो गए, इनका ये शिकार भी करता था। लेकिन अब सिर्फ शिकार ही नहीं रह गया था, अब एग्रीकल्चर पे भी ये डिपेंड होना शुरू हो गया था और छोटे छोटे टाउन्स को बनाना शुरू कर दिया था। आगे बढ़ते हैं हम, अब देखते हैं चालकोलिथिक पीरियड। चालकोलिथिक जो है 4500 बीसी से 3500 बीसी का है बेशक से, लेकिन क्योंकि ये पैरेलली चलेगा सारे का सारा, हम ऐसे नहीं बोल सकते कि 3500 बीसी के बाद किसी ने चालकोलिथिक, यानी चालकोलिथिक का मतलब होता है कॉपर, कि कॉपर का इस्तेमाल ही नहीं किया, ऐसा नहीं कह सकते। ये हो सकता है कि 1000 बीसी तक भी चला हो, जब तक कि नियोलिथिक चलेगा ये पैरेलली चलेगा, ठीक है। और इसमें क्या होता था, चालको का मतलब होता है कॉपर और लिथ का मतलब होता है स्टोन, यानी कि ये कॉपर और स्टोन की एज थी। यहाँ पे लो ग्रेड का कॉपर इस्तेमाल होता था, ऐसा नहीं कि लिश्कता हुआ शाइनिंग सा कॉपर, और लो ग्रेड का ही यहाँ पे ब्रॉन्ज भी कहीं कहीं पे देखा गया है, ओकेजनली ये लोग यूज करते थे, यानी ब्रॉन्ज और कॉपर यहाँ पे पिक्चर में आ गया था। सबसे पहला मेटल इंसान ने कौन सा खोजा, कॉपर को खोजा। ये क्वेश्चन पूछा जाएगा, किस एज में खोजा, नियोलिथिक में खोजा, ये डायरेक्ट क्वेश्चन ऐसे बनेंगे। और जो कॉपर है वो मोस्टली यूज होने लग गया, उसके या तो ये बर्तन बनाना शुरू कर दिए या इन्होंने हथियार बनाना शुरू कर दिए, कुछ ना कुछ कॉपर के साथ ये खेल खेलते रहते थे। आई होप कि ये चीज आपको क्लियर हो गई होगी चालकोलिथिक की, है ना। अब हम आगे बढ़ेंगे इंडस वैली सिविलाइजेशन पे, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। उससे पहले इसके कुछ कुछ फैक्ट्स देख लेते हैं जो एग्जाम में डायरेक्ट पूछे जा सकते हैं।
ये आप खुद देख लीजिएगा। इसके अंदर जैसे कि पहला पेट कौन था ह्यूमन का, वो डॉग था। सेकंड पेट कौन था, हॉर्स था। ऐसी व्हील का इनोवेशन कौन से युग में हुआ, कॉपर किस युग, युग में इस्तेमाल करना शुरू हुआ, ऐसे सारे छोटे छोटे क्वेश्चंस मैंने लिख दिए हैं। <clears throat> पहला वेपन इस्तेमाल किस चीज़ का बनाया था इंसान ने, स्टोन का बनाया था। सेकंड फिर बोन्स का बनाया था, तीसरा फिर मेटल का बनाया था। ऐसे करके ये छोटे छोटे क्वेश्चंस लिख दिए, इनको आप खुद पढ़ लेना एक बारी, ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। अब हम आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन। इसके अंदर आपको भारत के इतिहास की ऐसी ऐसी चीजें देखने को मिलेंगी कि आपका मन गदगद हो जाएगा, गौरवान्वित फील करोगे आप। लेकिन उससे पहले मैं आपको बताता हूं कि चार ओल्डेस्ट सिविलाइजेशन हुई हैं, जिनमें से एक हुई है इंडस वैली सिविलाइजेशन। तो एक्चुअली हुआ क्या कि एक ही समय में चार अलग-अलग जगह पे आप ये समझिए, वैसे तो बहुत सारी सिविलाइजेशन हुई हैं, लेकिन हम मेजर जो सिविलाइजेशन की बात करते हैं तो चार अलग-अलग जगह पे चार अलग अलग सिविलाइजेशंस डेवलप हो रही थी एक साथ। एक हो रही थी इजिप्ट के अंदर, दूसरी हो रही थी आपका सुमेर या इराक या मेसोपोटामिया, ये सब एक ही था, यानी इराक और ईरान ऐसे देखिए इस तरह के बॉर्डर नहीं हुआ करते थे पहले, तो इसको पूरे को आप सुमेर या मेसोपोटामिया कह दीजिए। और ऐसे ही एक सिविलाइजेशन थी चाइना के अंदर, चाइनीज सिविलाइजेशन, और जो सबसे बड़ी और सबसे ज़्यादा एक डेवलप्ड सिविलाइजेशन जिसको बोलेंगे वो हमारी यहाँ पे थी भारत के अंदर। ये अफगानिस्तान, पाकिस्तान, भारत, ये सारा का सारा इंडस वैली सिविलाइजेशन हुआ करता था। या हड़प्पा कह लीजिए, हड़प्पा इसलिए बोला जाता है क्योंकि हड़प्पा सबसे बड़ी साइट है यहाँ पे, इसलिए हड़प्पा सिविलाइजेशन भी बोल दिया जाता है। तो ये पूरे का पूरा इंडस वैली सिविलाइजेशन हुआ। इसके बारे में अभी बात करेंगे हम आगे बढ़ के, लेकिन सबसे पहले मैंने आपको चार सिविलाइजेशन का बताया, इनके बारे में छोटा सा ब्रीफ ब्रीफ आइडिया ले लेते हैं कि ये है क्या थी। आप देखिए कि मेसोपोटामिया सिविलाइजेशन, जब हम पढ़ेंगे ना इंडस वैली सिविलाइजेशन तो आपको समझ में आएगा कि ये मेसोपोटामिया सिविलाइजेशन क्यों इंपॉर्टेंट है। वहां पर जाके आपको समझ आएगा, अभी नहीं आएगा, अभी दस मिनट में सब कुछ समझ में आना शुरू हो जाएगा कि क्यों ये सिविलाइजेशन हमें पढ़नी पड़ रही है। ये इसको जब भी मेसोपोटामिया आता है तो ईरान और इराक ये दिमाग में रखना है आपको कि ये वहां की सिविलाइजेशन है। ये जो है अगर कभी पूछ ही ले बाई चांस, क्योंकि अब देखिए कि बहुत ज़्यादा डिटेल में एसएससी क्वेश्चंस पूछता है या कोई भी एग्जाम हो, अगर डिटेलिंग में पूछ ले तो ये सिचुएटेड कहाँ है, middle of the Tigris and Euphrates river. तो ये अक्सर पूछा जाता है कि कौन सी रिवर के किनारे है, तो ये सिविलाइजेशन कौन सी रिवर के किनारे डेवलप हुई है, टिग्रिस और यूफ्रेट्स रिवर के किनारे। और अब ये पार्ट्स कहाँ पे, ईरान इराक के अंदर, दोनों कंट्रीज का नाम याद रखना। अब इसको जाना किस लिए जाता था, क्यों ये इंपॉर्टेंट है, तो वहां पे पहली बात तो ये बहुत ज्यादा प्रॉस्पेरस जगह हुआ करती थी, बहुत ज्यादा धनवान लोग रहते थे, समृद्ध लोग रहते थे। और दूसरा ये है कि यहाँ के लोग एस्ट्रोनॉमी में, मैथमेटिक्स में और लिटरेचर में बहुत ज्यादा माहिर हुआ करते थे। इसके अलावा लैंग्वेज कौन सी बोली जाती थी वहां पे, तो वहां सुमेरियन लैंग्वेज थी, ठीक है भाई। और बाद में क्या हुआ कि ये जो सिविलाइजेशन है ये किस सिविलाइजेशन से रिप्लेस होगी, अकडियन सिविलाइजेशन से। जैसे भारत में क्या बोला जाता है कि बाद में आर्यंस आ गए, ऐसी यहाँ पे बोल, अभी वो थ्योरी के ऊपर भी आएंगे हम आगे जाके। तो अकडियन सिविलाइजेशन थी जो उसने इसको एक तरह से ओवरकम कर दिया पछाड़ के, और फिर अकडियन सिविलाइजेशन इसमें आ गई। ये इराक है सुमेर, और ये मेसोपोटामिया ईरान, ठीक है। ये पूरे का पूरा मेसोपोटामिया आप बोल सकते हैं उस टाइम के हिसाब से। नेक्स्ट हम देखते हैं इजिप्टियन सिविलाइजेशन। ये जो डेवलप हुई है ये किस रिवर के अलोंग हुए है, ये नाइल रिवर के आसपास जो है ये पूरी की पूरी बसी थी। क्यों नदियों के किनारे ही बस रही थी ये सिविलाइजेशन? पानी की बहुत ज़रूरत थी ना इंसान को, आज भी तो बहुत ज़रूरत है, चाहे वो खेती करना हो, पीने का हो, नहाने धोने का हो, जानवरों को नहलाने का हो, जानवरों के पीने का पानी। इसीलिए रिवर्स के किनारे ही शहर बसते हैं बहुत ज़्यादा, आप देखेंगे अभी आगे चल के भी। और ये जो यहाँ की सॉइल है वो जो है बहुत ज़्यादा मिनरल्स में रिच है, तो यहाँ पे क्रॉप्स जो है बहुत ज़्यादा उगाई जा सकती है। क्यों मिनरल्स में रिच है? क्योंकि नदी है और नदी के किनारे क्या होती है, एनुअल फ्लडिंग होती है, जिसकी वजह से वो अपने साथ बहुत सारे मिनरल लेके आती है और उस सॉइल में वो सारे मिक्स हो जाते हैं।
ऐसे ही यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि यहाँ पर रिटर्न रिकॉर्ड्स मिलते हैं, जबकि हमारे भारत की सिविलाइजेशन में रिटर्न रिकॉर्ड्स नहीं मिलते हैं। और ये सबसे बड़ी थोड़ी सी एक हम कह सकते हैं कि अच्छी चीज़ नहीं है, थोड़ा सा एक ड्रॉबैक कह सकते हैं। अभी मैं समझाऊंगा आपको कि क्यों। वहाँ पे लैंग्वेज तो है लेकिन रिटर्न लैंग्वेज नहीं है, ये थोड़ा सा आपको समझना पड़ेगा। तो यहाँ पे रिटर्न लैंग्वेज यानी कि लिखित रिकॉर्ड मिलते हैं इजिप्टियन सिविलाइजेशन के अंदर, हालांकि सबसे बड़ी सिविलाइजेशन हमारी ही है। और जो ये सिस्टम हुआ करता था राइटिंग का, इसको बोलते थे हीरो हीरोग्लाइफिक्स, थोड़ा सा अजीब सा नाम है, हायरोग्राफिक्स, तो ऐसे याद रख सकते हैं इसको। तो जो यहाँ के रूलर हुआ करते थे वो बहुत सारा पैसा जो है मोनूमेंट्स को बनाने में खर्च किया करते थे, ताकि जितना बढ़िया समृद्ध मोनूमेंट होगा उतना ज़्यादा उनकी प्रोस्पेरिटी दिखेगी, उतना ज़्यादा उनकी पावर दिखेगी एक तरह से। तो ये जो हो गया ये इजिप्ट का एरिया हो गया, इसकी हमने अभी बात की है। आगे बढ़ते हैं चाइनीज़ रेवोल्यूशन, चाइनीज़ सिविलाइजेशन के ऊपर। इसके बारे में ज़्यादा डिटेल में पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है, सिर्फ एक चीज़ आप ध्यान रखिएगा कि कौन सी नदी है जिसको क्रैडल ऑफ चाइनीज़ सिविलाइजेशन बोला जाता है। ये अक्सर पेपर में पूछा जा सकता है, यानी कि मदर रिवर यहाँ पे किस नदी के किनारे एक तरह से चाइना सिविलाइजेशन स्टार्ट हुई थी, बिल्कुल बिगिनिंग कहाँ हुई थी। ये लगभग 4500 बीसी के अराउंड की बात है। ये हुई थी येलो रिवर के अराउंड। इसको ये लोग मदर रिवर भी बोल देते हैं, द मदर रिवर, इसको बोलते हैं क्रैडल ऑफ चाइनीज सिविलाइजेशन, क्योंकि यहीं से चाइना की जो सिविलाइजेशन थी वो स्टार्ट हुई थी। और आज देखिए कि कहाँ पे पहुंच गए हैं ये लोग। अब आगे बढ़ते हैं हम, चार नंबर का हमारा पॉइंट है इंडस वैली सिविलाइजेशन। एक मूवी आई थी मोहनजोदारो, आपको याद हो तो उस टाइम पे ये मूवी आई थी, किसी ने देखी भी नहीं, बहुत ज़्यादा पिट गई थी। लेकिन अब आप इस मूवी को देखेंगे तो थोड़ा थोड़ा आप जब इस वीडियो को देखने के बाद इस मूवी को देखोगे ना तो थोड़ा थोड़ा आप उस कल्चर को फील कर पाओगे, बहुत मज़ा आने वाला है आपको, ठीक है भाई। तो इसके अंदर क्या था, इसके अंदर सारे का सारा हड़प्पन कल्चर दिखा रखा था। और मोहनजोदारो जो थी ना, जैसे आज की डेट का मुंबई हो गया भारत में, ऐसे उस टाइम पे मोहनजोदारो हुआ करती थी, सबसे ज्यादा डेवलप्ड सिटी जिसको आप बोल सकते हो। अभी समझ आएगी जब हम पढ़ेंगे इस चीज को। तो ये देखिए कि इस तरह के कुछ हमने पिक्चर्स भी लगाई हैं जिसको देख के आप अंदाज़ा लगा सकते हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन का। बहुत ज़्यादा ये स्ट्रक्चर के अंदर घर बनाए होते थे, एकदम सेम टाइप की ईंटों से, सेम साइज की ईंटों से। यहीं से पता लगता है कि जो वहाँ उस टाइम के सिविल इंजीनियर हुआ करते थे ना हड़प्पन सिविलाइजेशन के, वो बहुत ही ज़बरदस्त हुआ करते थे। अभी आपको समझ में आएगा कि हम मैथमेटिक्स में भी कितने आगे थे। और ये वीडियो देखिए कि सब कुछ बदल देगी। ये एक बार आपने देख ली तो उसके बाद जितनी भी वीडियोस आपने यूट्यूब पे देखी होंगी ना, सब आपको फीकी फीकी सी लगनी शुरू हो जाएंगी, क्योंकि जो चीज़ें हमने इसमें डाल दी हैं वो कहीं और आपको देखने को मिलेंगी नहीं। एक ही वीडियो के अंदर हमने सब चीज़ें डाल दी हैं। ये देखो हम बात क्या करेंगे इंडस वैली सिविलाइजेशन में, इनकी लैंग्वेज की, इंफ्रास्ट्रक्चर की, ट्रेड एंड ऑक्यूपेशन की, रिलीजन की, करेंसी की। ये पांच टॉपिक ऐसे हैं जिनके बारे में हम इंडस वैली सिविलाइजेशन के अंदर पढ़ेंगे।
अब आप देखिए कि <clears throat> चलिए ये बरियल सेरेमनी का तो बाद में देखेंगे, सबसे पहले इसके अंदर बात करते हैं इसकी लैंग्वेज की। तो ये लोग जो है ना मुंह से तो लैंग्वेज बोलते थे, लेकिन रिटर्न लैंग्वेज की बात हो रही है कि क्या लिखते किस चीज़ में थे ये लोग। तो हमने जितनी भी खुदाई अब तक की है उसके अंदर कहीं भी हमें रिटर्न लैंग्वेज का कुछ नहीं मिलता, सिर्फ एक चीज़ को छोड़ के, और वो है पिक्चर लाइक साइंस, यानी कि पिक्चर्स की फॉर्म में ये लोग कुछ ना कुछ कोई आकृति बना दी या फिर कुछ इस तरह का बना दिया या कोई इस तरह का बना दिया, है ना। तो इनकी साइन लैंग्वेज हुआ करती थी उस टाइम पे, और ये बहुत ज़्यादा देखने को नहीं मिली है अभी तक, ना ही कोई ग्रंथ मिला है ऐसा नीचे से निकला हुआ हड़प्पन सिविलाइजेशन या इंडस वैली का। तो इसीलिए हमें लगता है कि हम इस कंक्लूजन पे पहुंचते हैं बेसिकली हिस्टोरियंस जो है कि ये कोई लैंग्वेज लिखते नहीं थे, ये पिक्टोग्राफ्स का यूज़ करते जिसके अंदर बेसिकली की पिक्चर्स हो गई, उसको हम क्या बोलेंगे, पिक्टोग्राफ्स। ऐसे ही यहाँ पे जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंफ्रास्ट्रक्चर की मैं बात करूँ तो सिटाडल और लार्ज ग्रेनरीज, क्योंकि एग्रीकल्चर इन लोगों को बहुत अच्छे से करना आ गया था, वीट, बार्ले, राइस, इन सब के हमें कण भी मिले हैं, ठीक है, पुराने जब खुदाई की तो हमें बहुत कुछ मिला है नीचे से। तो यहाँ से पता लगता है कि वो लोग बहुत संपन्न थे एग्रीकल्चर के अंदर, एग्रीकल्चर में बहुत अच्छी से टेक्निक्स को यूज़ करके वो बड़ी बड़ी ग्रेनरीज में फिर अनाज को भर लेते थे। तो लार्ज ग्रेनरीज मिले, लगभग हर साइट पे मिली है। और इसके बाद सीटाडल क्या होता है अभी आपको अगली स्लाइड में देखने को मिलेगा, ये एक सिस्टमेटिक तरीका है शहर को बसाने का। तो अभी देखते हैं कि क्या होता है। अब एक मजेदार चीज आपको जो मजा आने वाला है, ठीक है, इसके अंदर आप देखिए कि यहाँ पे जो वर्शिप हुआ करती थी, अब देखिए एक पिक्चर में आएगा दिमाग में कि भगवान को लोग को कैसे पूजना शुरू किया, किस तरह के भगवान को लोग पहले पूजते थे। आपको धीरे धीरे समझ में आएगा जब हम आगे बढ़ेंगे कि पहले लोगों ने क्या किया, नेचर को ही भगवान मान लिया, फिर भगवान सूर्य को भगवान मान लिया। ऐसे ऐसे करते हुए ना लोगों ने भगवान अपनी सहूलियत के हिसाब से चेंज करते गए। पहले लॉर्ड विष्णु और लॉर्ड शिवा को कोई पूजता ही नहीं था, फिर हम देखते हैं कि बाद में वैदिक कल्चर में भी ऋग्वेद तक तो कोई नहीं पूछता था, ऋग्वेद के बाद क्या हो गया, लोगों ने लॉर्ड विष्णु और लॉर्ड शिवा को टॉप प्रायोरिटी देनी शुरू कर दी। हम बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर देखेंगे और हम ये भी देखेंगे कि सबसे पहले कौन से भगवान को लोग सबसे ज़्यादा पूजा करते थे। जो हमारे पास हमारे ग्रंथों में फैक्ट्स हैं हम वही बात करेंगे। और मैंने सारे का सारा रेफरेंस एनसीईआरटी से उठाया, मैं खुद से कुछ नहीं बनाता हूँ, ना मैं खुद को इतना बड़ा हिस्टोरियन समझता हूँ, ठीक है। जो किताबों के अंदर रिसर्च लोगों ने की है, इतने इतने पच्चीस पच्चीस साल तीस तीस साल लोगों ने लगा दिए, उसी की चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पे। तो नेचर की वर्शिप किया करते थे और सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि योनि की वर्शिप किया करते थे। अब ये देखिए कि थोड़ा सा आपको अजीब सा लगेगा सुनने में, ये सच है। एक्चुअली में क्या है कि पुराने ज़माने के जो लोग हुआ था करते थे उनके लिए सेक्स जो है ना बहुत बड़ा टैबू नहीं हुआ करता था। आज की डेट में तो ऐसी कोई बात भी कर ली तो लोगों के रोंगटे खड़े हो जाते हैं, लोग अपना वो शो करते हैं कि भैया इसके अंदर तो मॉरल वैल्यूज़ ही नहीं है। लेकिन तब के लोग देखिए कि वीडियो वीडियो कह रहा हूँ अपना पिक्चर्स या फिर क्या कि मूर्तियां जो है वो भी ऐसी बनाते थे। और आप देखिए कि पूजा भी किसकी कर रहे हैं, वो वो जो वीमेन की योनि होती है, यहाँ पे देखिए ये वीमेन की जो योनि है इसकी पूजा करते थे लोग। और यहाँ से एक प्लांट को उगाया हुआ मिला है, जो एक मूर्ति मिली है जिसमें से यहाँ से प्लांट उगता हुआ दिखाया है। उनका बेसिकली मानना था कि एक तरह से बर्थ हो रहा है, जहाँ से जहाँ से हम आ रहे हैं उसकी पूजा करनी चाहिए, एक तरह से आप समझिए इस चीज़ को। और दूसरा फैलस की पूजा। फैलस क्या होता है, आप देखिए कि ये मूर्ति जैसे मिली तो इसके अंदर जो आदमी का लिंग है एक तरह से, उसकी पूजा। आज की डेट में जैसे हम अगर बात करते हैं फैलस की बात करते हैं, तो आज की डेट में भी फैलस वर्शिप हो रही है। जैसे आप शिवलिंग की पूजा करते हैं तो वो क्या है, भगवान शिव का, उसको हम लिंग बोलते हैं, तो वही चीज़ है, ठीक है। आज की डेट में भी हम बेसिकली क्या कर रहे हैं, फैलस वर्शिप कर रहे हैं। इसके अलावा वो पीपल के ट्री की और उसको सेक्रेड मानते थे, एक तरह से पवित्र मानते थे पीपल के ट्री को, उसकी पूजा करते थे। और जो बुल हुआ करता था, बुल को वो बहुत सेक्रेड मानते थे, ठीक है। और फायर की पूजा करते थे। फायर की पूजा कैसे करते थे, हवन जला के करते थे। जब हम आगे देखेंगे तो हमें उसके प्रमाण भी मिलेंगे। ऐसे ही एक पशुपति महादेव, जिसको कि हम आज बोल देते हैं पशुपति महादेव, लेकिन तब के लोग इनको क्या बोलते थे ये हमें नहीं पता है। ये हम क्यों बोल रहे हैं पशुपति महादेव, क्योंकि इनका स्ट्रक्चर जो पूरे का पूरा फोटो देखने को हमें मिलती है, एक स्टैंप मिली है, उसके ऊपर हमें उसको देख के ऐसा लगता है कि ये महादेव ही होंगे, इसलिए हम इनको महादेव बोलें। ये थोड़ा सा कंफ्यूजन आपके दिमाग में हो सकता है, ये कहीं रिकॉर्डेड नहीं है कि ये महादेव की ही फोटो है। और पशुपति इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि उनके आसपास बहुत सारे पशु हैं, तो पशुओं के स्वामी, एक तरह से पशुओं के पति, तो पशुपति बोल रहे हैं। अभी आ, आगे जब हम देखेंगे तो आपको समझ में आएगा, अभी तो स्टार्टिंग ही है, ठीक है। और ये देखिए कि जो बुल है, ये सील्स के थ्रू ही हमें पता लगता है, ये बुल सेक्रेड है, ये मैंने अभी आपको समझाया है। <clears throat> इसके अलावा बहुत सारे वहाँ से ऑर्नामेंट्स, गहने मिले हैं, जिनकी फ़ोटो मैंने यहाँ पे लगा दी है। और ये बहुत मेहनत की चीज़ है, ये ब्लैक एंड वाइट था, ये सब कुछ मैंने खुद बैठ के एप्पल की पेंसिल से कलर कर रहा था मैं <laughs> ठीक है, पता नहीं मैं क्या क्या करता रहता हूँ। ट्रेड रिलेशन जो है उनके सुमेर और पोटामिया के साथ, मेसोपोटामिया के साथ हुआ करते थे, यानी कि जो इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोग थे वो सुमेर और मेसोपोटामिया के साथ ट्रेड किया करते थे। अभी हम आगे अगली स्लाइड में देख लेंगे कि कैसे ट्रेड हुआ करता था। ऐसे ही जो ये लोग थे इनको देखिए कि गोल्ड, सिल्वर, कॉपर, ब्रॉन्ज, इन सब के बारे में पता था, लेकिन इन लोगों को आयरन के बारे में नहीं पता था। और यही जो आगे इनके नाश का कारण बनेगा जब आर्यंस का आक्रमण होगा। अलग अलग थ्योरी है वो वो जब वहां पहुंचेंगे तब करेंगे, ठीक है। अभी तो ये शुरू ही हुई है, तो अभी पहले ही सत्यानाश क्यों करना उसका। तो इतने सारे और इनको इन धातुओं का पता था। और बेसिकली ये जो ऑर्नामेंट्स होते थे ये लोग ट्रांसपोर्ट भी करते थे और कुछ मंगाते भी थे, ऐसे इंपोर्ट एक्सपोर्ट चल, चला करता था। और ये जो सील्स हैं, सील्स भी हम आगे देखते हैं अभी क्या होती हैं, अभी आपको जब देखेंगे तो समझ आएगा। चलिए <clears throat> ये हो गया। एक और चीज़ मैं बताता हूँ आपको कि लास्ट सेरेमनी की बात कर लेते हैं। ये लोग क्या करते थे, जैसे आज की डेट में तो आदमी मर जाता है तो उसको जला देते हैं, ठीक है। ये लोग क्या करते थे, ये बरी करते थे, ये जलाते नहीं थे। अब उसमें कुछ प्रमाण ऐसे भी मिले हैं और वो सिर्फ मोहनजोदारो में मिले हैं जहाँ पे तीन तरह की बरियल हुआ करती थी। यूजुअली तो हर जगह पे बरी ही हुआ करता था, लेकिन मोहनजोदारो में हमने देखा कि तीन तरह के हैं बरियल्स। कैसे हैं, एक तो कंप्लीट बरियल कि इंसान मरा और उसको फिर जल पूरे का पूरा नीचे गाड़ दिया धरती में। दूसरा है फ्रैक्शनल बरियल, यानी कि पहले इंसान जब मर गया तो उसको खुले में छोड़ दिया, चील कौए आए, उन्होंने उसका मांस नोच नोच के खाया, उसके बाद जो उसकी हड्डियां बची सिर्फ उनको दफनाया।
तीसरा है पोस्ट क्रीमेशन बरियल, यानी कि इसमें क्या होता था, जलाने के बाद उसको बरी किया जाता था, और इसके प्रमाण जो जलाने वाले हैं बहुत ही कम है, यानी कि सीधा सीधा वो बरी ही करते थे। और बहुत सारे मटके वगैरह और इंसान को उस टाइम पे क्या चाहिए उसके साथ ले जाने के लिए वो सब चीज़ें भी रखते थे। आप देखिए उस वक्त के लोगों की बात हो रही है, आप आज के वक्त के लोगों का मत सोचना, ये कब की बात हो रही है वो समझने वाली बात है यहाँ। अब देखते हैं इसके अंदर सीटाडल और लार्ज ग्रेनरीज है क्या थी, कैसी दिखती थी। आप देखिए कि सीटाडल क्या है, ये एक स्ट्रक्चर देख रहे होंगे आप, इसको देखो, ये टॉप से अगर देखेंगे किसी भी चीज को ऊपर से हेलीकॉप्टर से देखोगे तो कैसा दिखेगा, जहाज से जब आप देखते हैं नीचे तो वो ऐसा दिखेगा, ठीक है। जब भी हम ऊपर से देखते हैं नीचे जमीन पे, आप कभी एरोप्लेन में अगर बाई चांस बैठे होंगे, नहीं बैठे तो नौकरी के बाद बैठ जाना, तो आपको क्या लगेगा, बिल्कुल ऐसे टू डी में दिखाई दे रहा होगा ऊपर, जैसे किसी मैप में देख रहे होते हैं। और अगर मैं नीचे से देखूं सामने से, तो सामने से क्या होता था, सिटाडल क्या होता था, ऐसे और फिर ऐसे, यानी कि दो भागों में होता था। एक पार्ट होता था जो ऊपर उठा होता था, काफी ऊपर होता था, और दूसरा भाग होता था बिल्कुल नीचे होता था। अब है क्या था कि जो भी एडमिनिस्ट्रेशन हुआ करती थी, यानी कि राजा लोग हुआ करते थे उस टाइम पे, हालांकि समझ नहीं आया अभी भी हमें पता नहीं कि वहां पे राजा हुआ करते थे कि नहीं, मे बी कोई मुखिया होगा या एडमिनिस्ट्रेशन चलाने वाले लोग होंगे या हाई क्लास नोबल पीपल होंगे, वो जो है वो यहाँ पे रहा करते थे सिटाडेल के अंदर, ठीक है। यानी जो मेन चीजें हुआ करती थी यहीं हुआ करती थी, और जो ग्रेनरीज बड़ी बड़ी बनाई जाती थी वो भी यहीं बनाई जाती थी, अनाज के भंडार ग्रेनरीज होता है तो वो भी यहीं बनाई जाती थी। और जो फायर अल्टर्स मिले हैं वो भी हमें सिटाडेल में ही देखने को मिले हैं, फायर मतलब आग की अंगीठियां बड़ी बड़ी मिली हैं वो हमें यहीं मिली है सिटाडेल में। अब हम लोअर सिटी की बात करते हैं, तो लोअर सिटी में देखिए ये आपस में कनेक्टेड होता था लेकिन दूर दूर होते थे, और ये फोर्टिफाई किया होता था। ये देखिए, ये जैसे ये दिख रहा है ना आपको, फोर्टिफाई का मतलब है किलाबंदी होती थी, यानी इसको चारों तरफ से किला बना दिया कि हर किसी को एंट्री नहीं मिलेगी। यहाँ पे द्वारपाल खड़े कर दिए, पूरा गेट बंद कर दिया। वहां के लोग जो गरीब लोग इधर आएंगे तो कोई ना कोई कार्ड दिखा के, जैसे आधार कार्ड आज की डेट में दिखाते कुछ ना कुछ, या कोई काम है तो ही आएंगे, वो उस टाइम पे जैसा भी रीति रिवाज रहते होंगे इनके। अब यहाँ पे क्या होता था, आप देखिए कि ये है लोअर सिटी, यहाँ भी देखिए घर कैसे बने हुए हैं। यहाँ पे देखो बिल्कुल ये रोड बने और यहाँ पे फिर सारे 90 डिग्री पे है। आप देखो यूं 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 यूं, ये ऊपर से दिख रहा है, एक घर, दो घर, तीन घर, चार घर, ऐसे करके अलग अलग घर बने हुए हैं। और मोहनजोदारो में ये सबसे बड़ी चीज थी, आप देखना यहाँ पे ये जो ब्लू ब्लू कलर के गोल गोल दिख रहे हैं ये क्या है, वेल है, पानी के कुएं हैं, यानी हर घर में एक कुआं हुआ करता था। तभी मैंने बोला कि मोहनजोदारो जो है सबसे संपन्न जगह मानी जाती थी और सबसे पहले मिली भी हमें मोहनजोदारो थी। लेकिन आज हम इंडस वैली सिविलाइजेशन को हड़प्पा सिविलाइजेशन इसलिए बोल देते हैं क्योंकि ज़्यादा एरिया जो है और ज़्यादा हमें जो चीज़ें देखने को मिलती है वो हड़प्पा की ही मिलती है, इसलिए हम उसको हड़प्पा बोल देते हैं। ये बेसिकली क्या होती थी, एक तरह से जैसे समझ लीजिए कि जैसे भारत में अलग अलग स्टेट्स हैं, उस टाइम पर अलग अलग स्टेट्स मान लीजिए कि हड़प्पा हो गई, मोहनजोदारो, लोथल, धोलावीरा, ऐसे अलग अलग स्टेट्स मान लीजिए उस टाइम के हिसाब से, ठीक है। ये सीटाडल और ग्रेनरीज हो गया। अनाज के भंडार भी यहीं बनाए जाते थे बड़े बड़े, और उसको जमीन से थोड़ा सा ऊपर बनाया जाता था ताकि अनाज पे सीलन ना चढ़े। नेक्स्ट है कॉमन, अब सील्स की बात करते हैं।
सील्स हमें बहुत तरह की मिली हैं। अब देखो कि मोस्ट कॉमन जो सील मिली है वो हमें यूनिकॉर्न की मिली है, या जिसको हम कहेंगे हम्पलेस बुल, यानी कि बुल जिसका कुबड़ नहीं है, कुबड़ नहीं होता, और यूनिकॉर्न है तो उसके सर पे एक सींग होगा, जिस एक घोड़ा आपने देखा होगा जिसके सर पे सींग होता है और वो उड़ता भी है ना, तो वो उसको यूनिकॉर्न बोला जाता है। ये हमने फेरी टेल्स में देखा है, लेकिन यहाँ पे भी इन्होंने वही उसको डिपिक्ट किया है। तो ये सील है, इसके ऊपर कुछ लिखा हुआ है, साथ में क्या है, मोटिफ है, यानी कि एक एनिमल कोई बना रखा है। और ये देखिए ध्यान से, ये उसके खाने वाला वो, वो बना रखा है कि इसमें इसका खाना चारा डाल दिया, इसमें से ये खाएगा। कई सील्स में ये चारा नहीं भी देखने को मिलता है। अब हुआ क्या करता था, ये सील लगाते कैसे थे, जैसे आप समझ लीजिए कि ये सीलिंग है बेसिकली, ये गीली मिट्टी है, गीली मिट्टी से के ऊपर ये सील को ठप करते थे और फिर हटाते थे, तो वहां पे सील लग गई एक तरह से, समझ गए। ऐसी अलग अलग तरह की सील्स देखने को मिली हैं, कुछ ऐसी मिली हैं सिलेंड्रिकल, कुछ सर्कुलर, कुछ रेक्टेंगुलर, कुछ ट्रायंगुलर, ऐसे इस पे कोई मोटिफ नहीं है कईयों पे, है ना, कईयों पे सिर्फ लिखा हुआ है, कईयों पे मोटिफ है, मोटिफ मतलब फोटो है कोई। और ऐसा भी हो सकता है कि ये उस टाइम के अलग अलग कम्युनिटीज़ की फ़ोटो हो, कोई कोई कम्युनिटी किसी एनिमल की वर्शिप करती है, कोई किसी की करती है। और जो 60% सील्स मिली है वो हमें यूनिकॉर्न वाली मिली है। अगर ऐसा था तो फिर ये समझ लीजिए कि जो यूनिकॉर्न वाले लोग थे वो बहुत ज़्यादा संपन्न और बहुत ज़्यादा राजसी हुआ करते थे, यानी उनकी तादाद सबसे ज़्यादा थी। ये सिर्फ थ्योरीज हैं, है ना, एग्जैक्ट हम नहीं बता सकते हैं, लेकिन कुछ लोग का ये कहना है कि ये जो सील्स हैं ये व्यापार के लिए ही यूज़ की जाती थी। कुछ लोग का कहना है कि ये सील्स, जैसे मान लीजिए कि इधर के लोग इधर आएंगे तो अपना आधार कार्ड जैसे हो गया ना, आइडेंटिटी कार्ड के लिए यूज़ की जाती थी। मैं अभी आपको समझाता हूँ कि होता क्या था। आप देखिए कि एक बंदा ये है, मान लो आप हो ए और इधर है एक बंदा बी। अब क्या है, आपने इसके साथ व्यापार करना होता है रेगुलर में, आपकी दुकान है, आपको बार बार इससे बल्क में राशन खरीदना होता है और आप फिर आगे दुकान में बेचते हैं। तो आप क्या करते हैं, आप दोनों आपस में आपस में व्यापार कर रहे हो। अब ये कोई ज़रूरी नहीं कि करेंसी में ही होगा, बार्टर सिस्टम भी हो सकता था, कैसे भी हो सकता था। तो अब यहाँ से इधर ये बहुत दूर दूर है मान लो, ठीक है, काफ़ी किलोमीटर का डिस्टेंस है। अब ये बंदा इधर नहीं जा सकता, तो ये क्या करेगा, ये किसी जैसे अमेजन वाले हैं वो डिलीवरी एजेंट है, तो डिलीवरी सिस्टम वाले बंदे को पकड़ेगा और इसको सारे का सारा सामान दे देगा कि भैया तुम उसके तक पहुंचा देना। और वो बंदा क्या करेगा, वो इसको सामान दे देगा कि तुम वहां तक पहुंचा देना। तो एक तरह से क्या होगा, इसकी दुकान का सामान इसने दे दिया, इसकी दुकान का उसने दे दिया, ऐसे करके आपस में सामान एक्सचेंज हो गया व्यापार के लिए। लेकिन अब जब ये सामान भेज रहा है तो ये भी तो हो सकता है ये बंदा बीच में से निकाल ले, तो ये क्या करते थे, यही वाली सील्स उस पूरे के पूरे थैले के ऊपर या पैकेट के ऊपर या बॉक्स के ऊपर यूं गाड़ दिया करते थे। जब वो सील गाड़ दी तो ये वहीं पे जाके खुलेगी, वही बंदा खोलेगा। और इस बंदे ने क्या किया होता था बेसिकली, इसके पास किसकी सील होती थी, बी की सील होती थी। यानी ये जब भी आपस में एक बार मिलते थे तो ये अपनी सील इसको दे देता था, ये अपनी इसको दे देता था। तो अब ये वाला बंदा क्या करेगा, इस पे बी की सील लगा के भेजेगा। ध्यान देना, क्योंकि ए के पास किसकी सील है, बी की सील है, क्योंकि बी ने उसे अपनी सील दे रखी है, और जो ए बी है उसके पास ए की सील है, तो वो जब सामान भेजेगा तो वो ए का ठप्पा लगा के भेजेगा। ये बिल्कुल ऐसे ही हो गया कि आज की डेट में आप फोन लेते हैं, उस पर सील लगी हुई है, तो वो उस पर लिखा भी होता है कि अगर सील टूटी हुई है तो फोन मत लीजिए। ये वही वाली सीन है। आई होप कि ये आपको क्लियर हो गया। और वहाँ हमें कैसे पता लगता है कि ये लोग मेसोपोटामिया के साथ व्यापार करते थे? अभी व्यापार की बात तो हमारी बीच में ही रह गई है, तो वो इन सील से पता लगता है। हमें मेसोपोटामिया की कुछ सील्स मिली हैं, यानी कि जब हम उधर से इधर व्यापार करते थे तो हम सील्स लगाते थे। अब मेसोपोटामिया की बात करते हैं, देखो ये मैं इतने डिटेल में क्यों पढ़ा रहा हूँ, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है Indus valley civilization ancient history के अंदर, इसमें से क्वेश्चन सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं, इसीलिए इसको बहुत डिटेल में पढ़ा रहा हूँ। हर चीज़ को इतनी डिटेल में नहीं पढ़ेंगे, लेकिन इसको एक एक चीज़ को पढ़ेंगे हम। आप देखिए कि यहाँ के लोग, अब देखो कहाँ पे है हमारे पूरे का पूरा इंडस वैली सिविलाइजेशन, आप देखिए यहाँ पे है। अभी हम देखेंगे पूरा डिटेल में इंडस वैली सिविलाइजेशन का। अफगानिस्तान, पाकिस्तान, ये भारत, ये सारे के सारे इंडस वैली सिविलाइजेशन है। कहाँ से कहाँ तक थी इंडस वैली अभी तो देखना है, अभी तो मोटे तौर पे देख रहे हैं कि बात क्या हो रही है। अब ये सुमेर के लोग जो है, यहाँ से देखिए, यहाँ पे हुआ करते थे पोर्ट, यहाँ हुआ करते थे पोर्ट। तो ये क्या करते थे, ये जो सुमेर के लोग हैं, ये देखिए, या तो ये समझ लीजिए कि जहाज के रास्ते यहाँ आया करते थे, और ये जो ईरान के लोग हैं ये भी जहाज के रास्ते यहाँ आया करते थे। क्यों जहाज के रास्ते आ रहे थे? इन्होंने अपनी अपनी बंदरगाह बना रखी थी। तो यहाँ देखिए, जब यहाँ से जहाज जाएगा तो ऑब्वियसली बात है, समुद्र, उस टाइम पे इतने बड़े बड़े बैलगाड़ियाँ, रेलगाड़ियाँ तो होती नहीं थी, तो ये क्या करेंगे, ये समुद्र के थ्रू अपना सामान इधर भेजेंगे। ऐसे ही सुमेर वाले भी क्या करेंगे, ये समुद्र के थ्रू, ये देखिए दिख रहा है, ये देखो यहाँ के थ्रू अपना सामान इधर भेजेंगे और वो इधर भेजेंगे। तो इस तरह से ये लोग व्यापार करने आते थे। और देखिए ग्रीक्स थे जो, सिकंदर कहाँ से था, यहीं से था, मैसिडोनिया से। कहाँ से? ग्रीक से। तो वो भी देखिए कूदता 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 सब दुनिया जीतता हुआ यहाँ तक आ गया था, अपने भारत तक। यहाँ से पोरस के साथ युद्ध होता है, वो अब आगे पढ़ेंगे। और फिर उसके बाद उसको हराने के बाद पोरस राजा पोरस को फिर वो धनानंद से डर के वो पीछे को निकल लेता है। वो सब बाद में पढ़ेंगे, अभी नहीं है, वो तो आगे आएगा। तो ये मैं मोटे तौर पे आपको समझा रहा हूँ कि यानी उस तरफ सिकंदर की जो सिविलाइजेशन है, मैसिडोनिया वाली ग्रीक सिविलाइजेशन, वो भी डेवलप हो रही थी। ओके दोस्त, तो ये लोग इधर आते थे और यहाँ से व्यापार करते थे और वापस जाते थे, लेकिन धीरे धीरे इनकी नीयत बिगड़ने लगी। और फिर आपको जब आप मेडाइवल और मॉडर्न हिस्ट्री देखते हैं, वो वीडियो मैंने ऑलरेडी बना रखी है, तो मैंने आपको पहले भी बताया था कि वो राजा यहाँ पे कौन से हुआ करते थे, दाहिर हुआ करते थे। और फिर यहाँ से ये ईरान वाले लोग जो है यहाँ पे अटैक करते थे, गोरिल्ला वारफेयर करते थे। याद करो, याद आ रहा है कुछ कुछ? तो वो वीडियो देख लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, बहुत ज़बरदस्त वीडियो है। अब हम मैप की बात करते हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन की। ये देखिए कि बहुत सारी ये जगहें हैं, जैसे कि राखी गढ़ी हो गया, रोपड़ हो गया, मांडा, तो और यहाँ पे क्या है, कालीबंगा हो गया, चानूदारो हो गया, मोहनजोदारो हो गया। ये मेहरगढ़ जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट जगह है, ये मैंने पहले भी बता रखा था। इसको क्या बोलते थे, ब्रेड बास्केट बोलते थे, बलूचिस्तान के अंदर है। अभी थोड़ी देर पहले ही समझाया था ना मेहरगढ़ के बारे में, ठीक है। ऐसी सुक्तगेंद्र है, बहुत सारी ऐसी साइट्स हैं यहाँ पे आपको देखने को मिल रही हैं। और ये देखिए ये हड़प्पा है, सबसे ज़्यादा बड़ी साइट है। आज की डेट में भी ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज की डेट में भी अभी खुदाई चालू है। तो ये जो है इंडस वैली सिविलाइजेशन क्यों बोला जाता था, ये पूरा भारत है और आपको मालूम है कि ये जो रिवर है ये कौन सी है, ये रिवर कौन सी है, ये है इंडस रिवर। और ये इंडस रिवर की ही ट्रिब्यूटरीज हैं, ये सतलुज हो गया, रावी, चेनाब, झेलम, ब्यास, ये सब किसकी ट्रिब्यूटरीज हैं, ये इंडस रिवर की ही हैं। और एक्चुअली में हुआ क्या करता था कि जो लोग, ये जो ईरान वाले लोग हैं, ईरान से जब लोग इधर आया करते थे, ठीक है, इधर आया करते थे, तो उनके लिए उनको कैसे पता लगेगा, या आ, कोई भी लोग हैं इराक से, ईरान से, कहीं से भी आ रहे हैं, उनके लिए एक बीच में स्टे होती थी कि अब भारत आ गया, कैसे पता लगेगा, इस रिवर से पता लगता था, यानी कि सिंधु रिवर से। इसको वो लोग सिंधु रिवर बोलते थे, सिंधु, ठीक है। तो सिंधु रिवर इसको बोलते थे। जब वो सिंधु के पास आ जाते थे तो उन्हें लगता था कि हाँ अब भारत आ गया है ऑलमोस्ट। तो ये एक तरह से इनके लिए बेसिकली धर्मशाला टाइप हो गया कि स्टेइंग हो गया, एक साइन हो गया कि हाँ अब हम भारत के पास पहुंच गए हैं व्यापार करने के लिए, ठीक है। तो उस टाइम पे देखिए इसको सिंधु घाटी सभ्यता भी बोल देते हैं, ये बाद में इसको इंडस वैली सिविलाइजेशन कहना हमने स्टार्ट किया, सिंधु घाटी सभ्यता भी बोल देते हैं इसको। अब ये थी कहाँ से कहाँ तक, अब ये मैप है इंडिया का, इसमें समझना आप, ऊपर जम्मू कश्मीर जिसको उस टाइम पे कुंडलवन बोला जाता था, इसको इस तरह से समझिएगा, यहाँ से लेके दैमाबाद, दैमाबाद कहाँ पे है आपका, सबसे पॉपुलेटेड साइट कौन सी है अगर कोई पूछ रहे इंडस वैली सिविलाइजेशन में, तो ये दैमाबाद ही है, ये महाराष्ट्र में है, ठीक है, ये कहाँ पे, महाराष्ट्र में। और ऐसे ही इधर देखिए बलूचिस्तान, और बलूचिस्तान से होते होते इधर मेरठ, ठीक है भाई। तो ये पूरे का पूरा क्या हो गया, ये जो पूरे का पूरा आपका है ये क्या बनता है फिर इंडस वैली सिविलाइजेशन। यानी बलूचिस्तान कहाँ पे है ये, उस टाइम का आप समझ लीजिए ये क्या है, अफगानिस्तान। ये बलूचिस्तान के पास एक पॉइंट है, मतलब बिल्कुल अफगानिस्तान के साथ टच में जो पॉइंट है, ठीक है। तो उस टाइम पे अलग हुआ करते थे मैप, आप आज की डेट में कंफ्यूज मत करना, उस टाइम पे तो कोई मैप ही नहीं हुआ करता था, भारत हुआ ही नहीं करता था, समझना इस चीज़ को आप। उस टाइम पे सिचुएशंस अलग थी, तो आप बिल्कुल रिलेट मत करना, बट मोटे तौर पे मैंने आपको समझा दिया कि ये पूरे का पूरा क्या हो गया, आईवीसी हो गया, इंडस वैली सिविलाइजेशन। ओके दोस्त, अब हम आगे बढ़ते हैं, अलग अलग साइट्स के बारे में जानेंगे इसके अंदर। पहली साइट को देखिए, हड़प्पन सिविलाइजेशन भी इसको बोला जाता है, और हड़प्पा साइट है जो सबसे इंपॉर्टेंट साइट है। इसके अंदर देखिए किस तरह के सवाल बनेंगे, वो चार पांच तरह के सवाल पूछेगा। एक तो लोकेशन के ऊपर पूछ सकता है, या किस रिवर के किनारे ये बसा हुआ है, या फिर किसने डिस्कवर किया है और किस ईयर में किया, ठीक है, एक्सकावेटर कौन है, फाइंडिंग्स क्या है, यानी कि यहाँ पे क्या क्या चीजें, आर्टिफैक्ट्स हमें क्या क्या मिले हैं। दिल्ली में एक म्यूजियम है, वहां जाके आप ये सारे आर्टिफैक्ट्स देख भी सकते हैं। एक एक दिखाऊंगा मैं आपको यहाँ पे आर्टिफैक्ट। देखिए ये हड़प्पा सिविलाइजेशन है जो, ये कहाँ की है, मोन्टगो, इसकी लोकेशन अगर एग्जैक्ट मैं बोलूँ तो मोन्टगोमेरी, पंजाब, पाकिस्तान। अब ये समझना आप, क्योंकि मैंने अभी आपको समझाया इसके बारे में ये इस तरह से फैली हुई है। तो ये पाकिस्तान भी इधर ये पहले नहीं हुआ करता था, बलूचिस्तान यानी अफ-, अफगानिस्तान का पा-, एक पार्ट हो गया। तो आज की डेट में मत बोलना कि ये पाकिस्तान का पार्ट है, मैं उस टाइम की बात कर रहा हूँ, अभी थोड़ा थोड़ा समझो इन चीज़ों को। तो ये जो मेजर पोर्शन है, मेजर पोर्शन कहाँ चला गया हमारा, ये पाकिस्तान में चला गया, ठीक है। और हम देखेंगे आगे मोहनजोदारो के अंदर एक बियर्डेड मैन मिलता है, हमने वो भी, अ, शिमला एग्रीमेंट के तहत पाकिस्तान को दिया है, ठीक है। तो क्या है कि मेजर पोर्शन, अब क्या है, ये लल्ले हैं पाकिस्तान वाले, नालायक हैं एक नंबर के। ये क्या है, ये बम गोले बनाने में बिजी रहते हैं, इनको कोई डेवलपमेंट से कोई मतलब नहीं, इनको ये कोई मतलब नहीं है कि हमारे पूर्वज कैसे थे, हम कहाँ से आए हैं, क्या हमारी पैदावार है। ये लोग बस एक ही काम करते हैं, ये आठ आठ दस दस बच्चे पैदा करने के बाद उनको बोलते हैं कि तुम्हें क्या करना है, तुम्हें समझ गए ना, वही करना है, ठीक है। तो ये क्या करते हैं, इनको भारत में भेजते हैं और यहाँ पे आके बस इनको एक ही करना है, यलगार हो, हमला हमला हमला, तो वही चीज़ है। लेकिन ये लोग बिल्कुल भी, इनके पास ना तो पैसे हैं मेरे को लग रहा है, क्योंकि इनका मिनिस्टर भी इसी चीज़ में बिजी रहते हैं, यही काम करवाने में, तो खुदाई के पैसे तो इनके पास बिल्कुल ही नहीं है। तो हम जबकि आज की डेट में भी पिछले कई सालों से, 20-25 साल से आज की डेट में भी हम खुदाई कर रहे हैं यहाँ पे और देख रहे हैं कि क्या-क्या नीचे से निकलता है। और आज की डेट में जब हम राखी गढ़ी विलेज की बात करेंगे ना, तो वहाँ पे इतने गांव के गांव निकल रहे हैं, वो हम आगे बात करेंगे, ठीक है भाई। तो ये लल्लू राम है पाकिस्तान वाले, ये कुछ नहीं कर रहे हैं, ना इनको कुछ पता है, ना इनको कोई लेना देना है, ये तो भाई वहाँ भी बम गोले बनाना शुरू कर देंगे, यही काम है इनका। तो ये जो है मेजर पोर्शन उधर ही चला गया है। तो हड़प्पा का जो मेजर पोर्शन है ये भी कहाँ पे है, उस तरफ ही चला गया है, पाकिस्तान वाली साइड में ही। तो इसीलिए एक पंजाब वहाँ है, एक पंजाब यहाँ है। एक और बात बताता हूँ, एक एग्जाम में पूछा होता कि हैदराबाद कहाँ है, और हैदराबाद में वहाँ पे मल्टीपल ऑप्शन वाला एग्जाम था, उसमें दिया हुआ था कि भारत में है, साथ में एक ऑप्शन दिया हुआ था पाकिस्तान में, एक ऑप्शन दिया हुआ था दोनों पाकिस्तान और भारत में दोनों में है। तो बच्चों ने ऑप्शन लगा दिया होगा कि सिर्फ इंडिया में है, जबकि एक हैदराबाद पाकिस्तान में भी है। ऐसे ही एक पंजाब भारत में, एक पंजाब वहाँ भी है। और आपको पता होना चाहिए कि डिवीजन के टाइम पंजाब बहुत बड़ा हुआ करता, तो ये डिवीजन के टाइम मेजोरिटी जो पंजाब की है उधर पाकिस्तान में चली गई है। ओके, चलिए अब रिवर की बात करें तो रावी नदी के किनारे है रावी रिवर। ये किसकी ट्रिब्यूटरी है? Again Indus valley, Indus river की ट्रिब्यूटरी है। कब इसको डिस्कवर किया गया? 1921 में किया गया। ये कुछ इस तरह से समझ लीजिए कि इसको डिस्कवर करने के पीछे की कहानी की कुछ मजदूर थे, वो वहाँ पे रेल लाइन की खुदाई कर रहे थे। ऐसी बहुत सारी कहानियाँ आपको सुनने को मिलेंगी, अब एग्जैक्ट क्या थी क्या नहीं इसके बारे में कुछ पुख्ता प्रमाण नहीं है। तो वो उन, उन्होंने देखा नीचे खोदते खोदते के नीचे ईंटें निकली, फिर और ईंटें निकली, वो बेचारे खुदाई करते रहे तो उनको ईंटें की ईंटें मिलती रही और रेल लाइन उधर से निकालनी थी। फिर बाद में उन्होंने बताया कि भैया यहाँ हम खुदाई नहीं करेंगे, यहाँ तो ईंटें ईंटें निकल रही हैं, हमसे ना हो पाएगा। फिर नीचे खोल के, खोद के देखा गया तो वहाँ पर गाँव के गाँव निकले, तो फिर वहाँ से इस ये पिक्चर में आया था हड़प्पा, ठीक है भाई। और इसके एक्सकावेटर कौन है? डी आर साहनी है, दयाराम साहनी। और फाइंडिंग्स की बात करें तो ग्रेनरीज ये लगभग हर साइट में मिली है ग्रेनरीज, और हड़प्पा में भी मिली है। साथ में कॉफिन बरियल्स, यानी कि मैंने आपको क्या बताया कि कॉफिन है, कॉफिन के अंदर बंदे को, ताबूत की बात हो रही है, उसमें बंदे को लिटा के ज़मीन में गाड़ देते थे, जिंदा बंदे को नहीं, मरने वाले को। <laughs> और फर्स्ट टाउन था ये जो इसके अंदर एक्सकावेट हुआ, ये ठीक है, पहला टाउन था ये जो एक्सकावेट किया गया। हालांकि पहली साइट हमें कौन सी मिल गई थी, मोहनजोदारो, लेकिन अगर पहले टाउन जो एक्सकावेट का बोल दिया तो हड़प्पा बोलेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब हम इंपॉर्टेंट वाले पे आते हैं। मैं मोहनजोदारो क्यों इंपॉर्टेंट हो जाता है अभी आपको समझ में आएगा। इसमें बहुत सारे सवाल बनते हैं, एक एक सवाल इंपॉर्टेंट है और सबसे ज़्यादा क्वेश्चन भी मोहनजोदारो से ही देखने को मिलते हैं। आप देखिए कि यहाँ से सबसे पहले इसकी लोकेशन देख लेते हैं, ये कहाँ पे, सिंध में है, यानी कि पाकिस्तान में ही है। मैंने क्या बताया, मेजर पोर्शन उधर ही चला गया। अभी भारत वाले पोर्शन भी पढ़ेंगे, लेकिन इधर बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं देखने को मिल रही। लेकिन यहाँ ये क्या होता था, ये बहुत ही संपन्न हुआ करता था एक्चुअली में। मैंने पहले भी बताया कि हर घर में एक कुआं हुआ करता था, इतना ज़्यादा प्रोस्पेरस जगह थी ये मोहनजोदारो। इस पर फिल्म भी बनाई है, जब मन करे कभी टाइम हो तो देख लेना। किस नदी के किनारे, सिंधु रिवर के, यानी इंडस रिवर के किनारे है। डिस्कवर कब हुआ, एक साल के बाद हुआ। ये देखिए कब हुआ, 1921 में हुआ। और अब ये मोहनजोदारो को डिस्कवर कब किया गया है, 1922 में किया गया है। एक्सकावेटर कौन है, आर डी बनर्जी हैं, रखाल दास बनर्जी। और ये जो है मोस्ट फेलिसिटेटेड साइट है, यानी इसमें बहुत ज़्यादा आरामदायक चीज़ें थी, बहुत सारी डेवलप्ड चीज़ें थी। कैसे वो अभी आपको दिखाता हूं मैं। एक तो इसके अंदर से निकले ग्रेट बाथ, ठीक है। ग्रेट बाथ क्या है बेसिकली, ये देखिए आपकी बहुत बड़ा बीच में बाथ हुआ करता था, यानी कि एक हौद हुआ करता था, बहुत बड़ा टैंक हुआ करता था नहाने का। तो क्या ये रेगुलर नहाने के लिए होता था? जी नहीं। जैसा कि मैंने पहले भी आपको बताया, ये कहाँ पे हुआ करता था, सीटाडेल में। अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको समझाया, सीटाडेल में अमीर लोग रहा करते थे। लेकिन जैसे आज की डेट में गंगा स्नान करने जाते हैं, पवित्र मानते हैं ना, या ब्रह्म सरोवर में नहा लिए तो खुद के पाप धुल गए, तो वैसे ही था ये एक्चुअली इसलिए बनाया गया था। यहाँ पे देखिए छोटे छोटे बाथरूम भी देखने को मिल रहे हैं, ये देखो आप ध्यान से देखेंगे तो बाथरूम है और ये बिल्कुल बीच में कुआं है। रुको मैं दोबारा दिखाता हूँ, ये कुआं है, देखिए ये ब्लैक ब्लैक, और ये बाथरूम है बहुत सारे। तो यहाँ पे क्या होता था, इस कुएं से पानी निकालते थे लोग, खुद को साफ सूफ करते थे। उसके बाद यहाँ पे कोई रिचुअल होता होगा स्नान करने वाला, तो वो रस्म होती होगी, तो सब लोग एक साथ इसके अंदर स्नान करते होंगे। ये सीढ़ियाँ लगी हुई हैं, सीढ़ियों से नीचे जाते होंगे और एक साथ नहाते होंगे, कुछ ऐसा उस टाइम पे सेरेमनी रहती होगी। ओके, तो ये ग्रेट बात हो गया। ऐसी यहाँ पे सबसे बड़ी सबसे बड़ी ग्रेनरी कहाँ मिली है, यहाँ के ही सीटाडेल में मिली है, मोहनजोदारो के ही सीटाडेल में। और अभी और मैं आपको दिखाता हूँ, ये बाकी की चीज़ें अगली स्लाइड में दिखाता हूँ। उससे पहले मैं ये बता दूं कि ये most modern site of Indus valley है, यानी कि आज की डेट का मुंबई समझ लीजिए इसको। और लार्जेस्ट सिटी कोई पूछ ले इंडस वैली की तो कौन सी है, मोहनजोदारो है। अभी लार्जेस्ट साइट अलग है, लार्जेस्ट सिटी अलग है, ये दोनों अलग सवाल बनते हैं, आप अक्सर कंफ्यूज कर देंगे। जब साइट आएगा तो मैं दिखाऊंगा कि कौन सी है लार्जेस्ट साइट। अभी सिर्फ सिटी जान के रखिए, सिटी यानी सबसे बड़ा शहर क्या है, मोहनजोदारो है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनका एक्चुअली में इनका ड्रेनेज सिस्टम के बारे में भी अभी बात करेंगे।
डांसिंग गर्ल एक इसमें से निकली है, ये जो है ये ब्रॉन्ज की बनी हुई है। एक चीज़ और मैं आपको क्लियर कर दूं कि ये जो लोग हुआ करते थे इंडस वैली सिविलाइजेशन के, ये इसको आप ब्रॉन्ज एज ही बोल सकते हैं। सबसे ज़्यादा किस धातु का इस्तेमाल करते थे, ये ब्रॉन्ज का करते थे। ये ध्यान रखना, पेपर के अंदर आ गया तो लिखना कि ब्रॉन्ज का करते थे, इस ब्रॉन्ज गर्ल से याद रख लेना, ठीक है भाई। इसके बाद यहाँ से क्या मिली है, एक बुल की सील मिली है। ये देखिए, ये रहा बुल और इसके ऊपर कुछ कुछ लिखा हुआ है। अभी थोड़ी देर पहले भी मैंने एक बुल सील दिखाई थी, वे वही सील है। ओके, ये इसको बस यूं ठक करके छाप देते थे। कुछ सील्स ऐसे होती थी गोल घूमने वाली, यूं जो रोटेट करती थी, अलग अलग तरह की सील रही हैं। और एक बियर्डेड मैन मिला है, बियर्डेड प्रीस्ट मिला है। ये देखिए इसकी दाढ़ी है, सर के ऊपर ये कुछ ऐसा, वो ऐसा लगता है जैसे कोई राजसी वो बांधते हैं ना जैसे मुकुट वगैरह, वैसा कुछ लगा रखा है। और नीचे कपड़े भी बहुत शानदार हैं नक्काशी वाले। तो ये हमने शिमला एग्रीमेंट के तहत पाकिस्तान को दे दिया था। ये आपको दिल्ली के म्यूजियम में देखने को नहीं मिलता है। और चौथी जो इंपॉर्टेंट चीज़ निकलती है, पशुपति सील निकलती है। मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको समझाया था कि जिसको हम पशुपति महादेव बोल रहे हैं, तो जबकि ये पशुपति सील है, वो महादेव हमने बोलना शुरू कर दिया। क्यों बोलना शुरू कर दिया आपको अभी समझ में आएगा, जबकि ये आपको कुछ सेंसिबल चीज़ लगेगी नहीं, बट ठीक है, आपको जैसा भी उचित लगे आप वैसा कर सकते हैं। ये देखिए, ये एक त्रिशूल जैसा इनका मुकुट है। तो ये क्या है, तीन हॉर्न्स है, तीन सींग है, ध्यान देना, थ्री हॉर्न्ड है हेड, तीन सींग वाला सर है। तो ये त्रिशूल जैसा है तो इसलिए महादेव हुए। ये यौगिक मुद्रा में बैठे हुए हैं, आप देखना, वो जो हमें टीवी में जैसे दिखाया जाता है, जबकि हमें नहीं पता है कि महादेव कैसे दिखाई देते थे, कौन सी मुद्रा में बैठते थे, क्या करते थे, हमें कैसे पता है? नहीं पता। हमें हड़प्पा वालों का तो पता नहीं, हमें महादेव का कहाँ से पता होगा? हमें भगवान राम का नहीं पता, हमें भगवान श्री कृष्ण का नहीं पता। देखिए वो पीछे ही छूट गए हैं, याद है ना आपको, मैंने अभी थोड़ी देर पहले समझाया था। तो हमें भगवान महादेव का कहाँ से पता होगा? तो ये सब बातें पता नहीं, अब लोग अपने अपने उस टाइम पे शायद कहानियां बनाते रहते थे, तो वही चीज़ देखने को हमें मिल रही है। तो ये यौगिक मुद्रा में बैठे इसलिए इनको महादेव बोल दिया गया है, जबकि इनको हम पशुपति सील ही बोलेंगे। पशुओं के पति क्यों बोल रहे हैं? आप इनके चारों तरफ देखिए बहुत सारे पशु हैं। अब ये इसकी इनकी पूजा होती थी, ये सील है लेकिन इसी से अंदाजा लगाया जा रहा है कि उस टाइम पे इनकी पूजा होती होगी। इसमें कौन कौन से पशु हैं? एक एलिफेंट, टाइगर, देखो ये रहा एलिफेंट, ये रहा टाइगर, और क्या है, बफेलो है और राइनोसोरस है। यहाँ पे एक राइनोसोरस और एक बफेलो देखने को मिलेगी, ठीक है। ये चार हो गए, और नीचे ये दो डियर हैं, दो डियर हैं, हिरन है दो। तो ये चीजें इस सील में देखने को मिलती हैं, यही मैंने लिखा हुआ है। साथ में इनकी जो बरियल सेरेमनी होती थी, ये मैंने पहले ही आपको फर्स्ट स्लाइड में क्लियर कर दिया था कि ये गाड़ते थे इंसान को तो तीन तरीके से गाड़ते थे, वो सब बता दिया मैंने। एक और चीज है, आप समझना इस चीज के अंदर कि जो इनका जो ड्रेनेज सिस्टम था ना, वो बहुत स्ट्रांग था। यानी हर घर से, मैं थोड़ा सिटाडल वाली पे लेके चलूं, ये इनका जो एक्चुअली में ड्रेनेज सिस्टम के बारे में पूछ लें तो इन्हीं का ड्रेनेज सिस्टम बहुत एडवांस था, ये ध्यान रखना। एक्चुअली में क्या होता था कि ये देखो, जैसे ये हर घर है, हर घर के बाहर से एक नाली जा रही होती थी, मेन नाली। अब यहाँ से हर घर के थ्रू यहाँ पे ये जुड़ रहे होते थे इस तरह से, ये इनका ड्रेनेज सिस्टम था। और ये मेन नाली होती थी, यहाँ से फिर आगे ये जा रहा होता था, आगे जहाँ भी अरेबियन सी के अंदर जाके मिल जाएगा। तो ये इस तरह से बहुत डिज़ाइन करके बनाया जाता था और ये इस तरह कवर्ड होता था, ये ऐसे खुली नाली नहीं होती थी। और बीच में इस तरह के पॉइंट्स रखे जाते थे कि अगर कुछ कचरा फंस भी जाए तो उसको साफ कर दिया जाए। तो इस तरह का ये बनाया जाता था। बहुत अद्भुत चीज़ थी, यानी उस टाइम के लोग कितने एडवांस थे और कितनी उनकी ज़बरदस्त सोच थी, ये तो अब आप खुद ही अंदाज़ा लगा सकते हैं। ये हो गया मोहनजोदारो के बारे में, मैंने एक एक चीज़ कवर कर दिया और ये लिख भी दिया कि बिगेस्ट सिटी जिसको बोलेंगे वो मोहनजोदारो को ही बोलेंगे, ठीक है। ध्यान देना, बिगेस्ट सिटी है, मैं बार बार बोल रहा हूँ ये सिटी है, साइट नहीं है। साइट अभी आगे है, साइट में बहुत सारी सिटीज आ जाती हैं। फिर नेक्स्ट हम बात करते हैं चानूदारो की। इसको लैंकशायर ऑफ इंडिया भी बोलते हैं। लैंकशायर एक जगह है जहाँ पे बहुत सारा कॉटन उगाया जाता था, तो ये इसलिए यहाँ भी मे बी बहुत सारा कॉटन उगाया जाता हो, या फिर एक तरह से ये कह लीजिए कि यहाँ पे एक्चुअली बहुत सारा फैशन का भी सामान मिला है, तो मे बी उस वजह से बोलते हो, बट इसको बोला जाता है। इसके बारे में अभी कुछ क्लैरिफाइड नहीं है, लेकिन मोटे तौर पे आप ध्यान रखिएगा कि लैंकशायर ऑफ इंडिया पूछ ले तो चानूदारो है। अभी एक और भी है, मैनचेस्टर ऑफ इंडिया किसको बोला जाता है, वो हम आगे देखेंगे अभी, ठीक है। अभी के लिए इसको देखिए आप। लोकेशन इसकी अगेन सिंध में है, यानी वो पाकिस्तान में। आप देखिए कि most of the sites Pakistan में ही चली गई हैं। रिवर अगेन सिंध नदी या फिर कहें कि इंडस रिवर। इसको कब खोजा गया तो ये डिस्कवर हुआ 1931 के अंदर। और एक्सकावेटर कौन थे? गोपाल मजूमदार एंड मैकरे, ये फॉरेनर हैं तो, और ये भारतीय हैं, गोपाल मजूमदार और मैकरी। और फाइंडिंग्स क्या है, यहाँ पे बीड मेकिंग फैक्ट्री मिली है, यानी कि ये जो मोती होते हैं, बीड क्या होता है, ये मोती हो गया, मोती के अंदर छेद कर दो ताकि उसमें माला पिरोई जा सके, तो उसको बीड बोल देते हैं। तो उसकी पूरी की पूरी फैक्ट्री यहाँ पे मिली, यानी कि उस टाइम के लोग थोड़ा सा साजो सज्जा के लिए भी शौकीन हुआ करते थे। आप देखिए कि आज की डेट में लिपस्टिक लगाते हैं, वहाँ भी लिपस्टिक मिली, ब्लैक लाइनर मिला है, कॉम्ब मिली है। मेरे को तो ये सब चीज़ें पता ही नहीं थी, फिर मैंने को जब पता लगा, मैंने पढ़ा इसके बारे में, तो फिर पता लगा वो वाली लिपस्टिक होती है, यहाँ पे आंखों में यूँ लगाते हैं, लाइनर होता है, मस्कारे का हमें आज भी नहीं पता कि क्या होता है, पता नहीं भैया क्या क्या लगाती हैं ये लड़कियाँ, अपने तो सर के ऊपर से जाती है ये चीज़ सही में। तो ये देखिए कि अलग अलग तरह के मन के अलग अलग तरह की बीड्स आपको यहाँ पे देखने को भी मिल रही हैं। मैंने बिल्कुल वही चीज़ें लगाई हैं ताकि आप कनेक्ट कर पाएँ, आपको याद रहे हर चीज़। अब हम बात करते हैं रोपड़ की। रोपड़ कहाँ पे? ये हमारे घर के पास ही है भाई, बिल्कुल चंडीगढ़ के पास ही एक जगह है रोपड़। यहाँ पे क्या है, पंजाब में लोकेशन है, यानी कि ये इंडिया का पंजाब है। मैंने अपने घर के पास बोल दिया ना, तो इसका मतलब कहाँ पे है, भारत के पंजाब में है।
रिवर कौन सी है? सतलुज। डिस्कवर किस ईयर में हुआ? 1953 से 1955 के बीच में इसको डिस्कवर किया गया। एक्सकावेटर कौन है? वाई डी शर्मा या फिर कहें कि यज्ञदत्त शर्मा इसके एक्सकावेटर हैं, उन्होंने ही इसकी खुदाई करवाई। फाइंडिंग इसमें क्या मिलता है? बरीड डॉग विद मैन मिलता है। अब बहुत कमाल की चीज़ है, यानी कि इंसान उस टाइम पे पशुओं का पालन करते थे और कुत्ता हमारा जो है बहुत अच्छा साथी हुआ करता था उस टाइम भी। तो एक तरह से हम कह सकते हैं सबसे पुराना साथी हमारा कुत्ता हुआ करता था, जो कि अब यहाँ पे क्या है कि आदमी मर गया, ये देखो हमने खोदा तो हमें दिखा आदमी मर गया, आदमी तो ये पड़ा, ठीक है, गिरा पड़ा है, इस, इसको तो होश है नहीं अब। और ये पड़े इसके आसपास के मटके, यानी कि ये कुछ ना कुछ सेरेमनी करते होंगे। जैसे आज की डेट में भी वो मटका हम लेके यूं पानी चारों तरफ करके यूं मटका फोड़ते हैं, तो यहाँ भी देखिए फूटे हुए मटके मिले, तो जरूर ये कोई ना कोई सेरेमनी करते हैं। साथ में इसके लट्ठी रख दी और बहुत सारी चीज़ें रख दी, इसके खाने पीने की कुछ ना कुछ छोटी मोटी चीज़ें रख दी। करेंसी नहीं रखा करते थे, सोना चांदी नहीं रखा करते थे, यानी ये लोग लेविश हुआ करते थे। इन्हें समझ थी कि भैया अननेसेसरी का इसको पैसे देने का क्या मतलब है, मरा हुआ आदमी पैसे थोड़ी कुछ करेगा, है ना। वो तो उसके अंदर तो इतनी जान नहीं कि वो यूँ हाथ उठा ले। पहली बात तो खाने की चीज़ भी नहीं रखनी चाहिए, कोई मतलब ही नहीं है, हैं। तो चलिए कोई नहीं, अपने अपने रीति रिवाज। अब यहाँ देखिए एक चीज़, ये देखिए ध्यान से, ये कुत्ते का शव दिख रहा होगा, तो यानी कि ये डॉग को भी बरी कर देते थे जिस आदमी का कुत्ता होता था साथ में। अब कमाल की बात ये, आप सोचेंगे कि क्या आदमी मरा तो जिंदा ही कुत्ते को भी दफना देंगे। अगर देखिए कि कुत्ते को मार के दफनाया होगा तो उसके ऊपर कुछ ना कुछ हमें या तो उसका हाथ अलग दिखेगा या गर्दन अलग दिखेगी, काटा गया है तो ऐसा कुछ देखने को नहीं मिलता है। दूसरी बात यह है कि जब इस सेरेमनी को पवित्र माना जा रहा है तो मुझे नहीं लगता कि कुत्ते को काट पीट के या मार के फिर उसमें डालेंगे। ये हो सकता है कि जिस जगह पे आदमी को डाले, जब कुत्ता मर जाता होगा तो उसको डाल देते होंगे, या मे बी कि पहले कुत्ते कुत्ते की लाइफ देखिए बहुत कम होती है, आपको पता होना चाहिए कि पंद्रह साल सोलह साल मैक्सिमम ही रहती है, बीस साल कोई कोई कुत्ता जीवित रह जाता है। तो यानी कि डॉग को मे बी पहले बरी कर दिया हो, फिर बाद में जब वो आदमी मरता है तब उसको बरी कर दिया हो, ऐसा भी तो हो सकता है ना। समझो इस चीज़ को, क्योंकि डॉग की लाइफ बहुत कम होती है। तो जहाँ पे डॉग दफन हुआ है वहीं आदमी को दफन कर दिया। आगे बढ़ते हैं, अब देखिए बात करते हैं धोलावीरा की। ये कहाँ पे है? ये गुजरात में है, कच्छ रीजन के अंदर। और ये नदी पूछ लिया जाए तो घग्गर रिवर के पास है। और डिस्कवरी ईयर इसका 1968 है। एक्सकावेटर कौन है इसके? आर एस बिष्ट है। और फाइंडिंग क्या हुई यहाँ पे? बुलोक कार्ट मिली है एक, और बुलोक कार्ट जो कि एक नंगा आदमी, न्यूड मैन जो है वो चला रहा है उसको। तो ये देखिए, ये बुलोक कार्ट आपको दिख रही होगी। बुलोक कार्ट का मतलब यही होता है कि ये रथ सा होता है, आगे जानवर लगा लिए, तो कौन से जानवर है वी डोंट नो. तो ये मिट्टी की बनी हुई है एक्चुअली में, टेराकोटा की बनी हुई है। टेराकोटा मतलब मिट्टी की बनी हुई है। और यहाँ से हमें water harvesting and number of reservoirs मिलते हैं। अगेन मैंने क्या बताया कि पानी का सिस्टम, ड्रेनेज सिस्टम का बहुत तगड़ा इंतजाम करके रखते थे ये। ये देखो ड्रेनेज सिस्टम भी यहाँ से मिलता है। तो रॉक्स मिलती हैं जो कंस्ट्रक्शन के लिए, लाइवलीहुड वेल्स, बुलॉक्स एटसेट्रा। अब समझना इसमें एक्चुअली में क्या था, ये देखिए कुआं मिला, अलग अलग तरह की दीवारें मिली, तो इनको समझ थी। जैसे मान लीजिए कि घर की दीवार है तो घर की दीवार में छोटी छोटी ईंटें लगा रखी हैं, ये देखिए आप, छोटी छोटी ईंटें, सेम साइज की ईंटें होती थी, ठीक है। लेकिन जो जब इनको कोई जैसे बिजनेस मीटिंग करनी है या कोई प्रार्थना सभा बनाना है जहाँ पे बड़, बहुत बड़ा स्ट्रक्चर बनाना है, तो वहाँ पे बड़े स्ट्रक्चर में छोटी छोटी ईंटें लगाएंगे तो कितना समय खराब होगा। तो ये लोग क्या करते थे, बड़े बड़े चट्टानों के पत्थर लगाते थे, ऐसे बड़े बड़े, ये देखो बड़े बड़े पत्थर लगाते थे और फिर वो स्ट्रक्चर को बना देते थे। तो इनको देखिए इतनी समझ थी, समझ गए इस चीज़ को बहुत डिटेल में मैंने एक्सप्लेन कर दिया है इस साइड को भी। इसमें इंपॉर्टेंट देखिए बहुत कुछ है, जैसे सीधा सीधा पूछ लेते हैं कि डॉकयार्ड कहाँ मिला, तो हम सीधा बताएंगे लोथल में मिला। ऐसे आपको पता होना चाहिए कि कौन सी जगह पे क्या चीज़ मिली है, इसीलिए मैं ये जो चीज़ें यहाँ लिख दी ना मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब देखिए लोथल साइट की बात करते हैं, ये है कहाँ, अहमदाबाद में, यानी ये भी कहाँ है, गुजरात में है। अब ये किस रिवर के किनारे है, ये भोगवा रिवर के किनारे है, और भोगवा रिवर किसकी ट्रिब्यूटरी है, ये साबरमती रिवर की। साबरमती के संत तूने कर दिया कमाल, गांधी जी वहीं से थे ना, तो ये गुजरात से ही थे वो, तो वहीं पे साबरमती रिवर है, तो उसकी जो ट्रिब्यूटरी है वो क्या है, भोगवा। भोगवा रिवर किसके पास है, गल्फ ऑफ खंबात, या इसको कैम्बे भी बोल देते हैं, तो बस याद रख लेना गल्फ ऑफ खम्बे खंबात के पास है। डिस्कवरी ईयर 1955 से उन्नीस सौ बासठ है, एक्सकावेटर है रंगनाथ राव। और फाइंडिंग्स यहाँ पे क्या मिलती है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, सीधा सीधा सवाल एसएससी भी पूछ सकते हैं, कोई भी एग्जाम पूछ सकते हैं कि डॉकयार्ड कहाँ मिला, इंडस वैली सिविलाइजेशन में डॉकयार्ड जो है सबसे बड़ा डॉकयार्ड कहाँ मिला, तो वो हम कहेंगे कि लोथल साइट में मिला है। और ये जो डॉकयार्ड हुआ करता था, ये देखिए डॉकयार्ड कुछ इस तरह का हुआ करता था, ये जो है ट्रेपेजॉइड शेप का हुआ करता था। अगर कोई पूछ ले कि किस शेप का हुआ करता था मैथमेटिक्स में, तो ये ट्रेपेजॉइड का होता है। ये तो आपको सामने को दिख रहा है ना, आप ऐसे देखो कि ऐसे इस तरह से, इस तरह से ट्रेपीजियम बनाया हुआ, ठीक है, तो ट्रेपिजॉइड शेप का होता था। और इसके अंदर क्या है, बटन सील मिली है। अब देखिए थोड़ा सा समझिए इस चीज़ को, अलग अलग तरह की सील्स होती थी। अब एक सील तो हो गई जिसको घुमा के लगा रहे हैं, और एक चीज़ हो गई यूं ठक करके लगा रहे हैं, अलग अलग तरह की सील्स थी। तो यहाँ पे बटन सील्स मिली। बटन सील्स कौन सी होती है, जो यूं करके यूं लगा दी, इसको क्या हो गया एक तरह से बोलेंगे बटन सील, टक करके लगाई। <clears throat> ऐसी फायर अल्टार्स मिली हैं, यानी कि आग की अंगीठियाँ मिली हैं, पेंटेड जार, अर्लीस्ट राइस के कण मिले हैं यहाँ से, एलिफेंट यानी हाथी के दांत मिले हैं, हाथी के दांत दिखाने के और खाने के और वाली बात है, और बिगेस्ट डॉकयार्ड मिला है। अब बिगेस्ट डॉकयार्ड में थोड़ी सी कंफ्यूजन रहेगी आपको जब दो तीन स्लाइड हम आगे बढ़ेंगे, लेकिन आपको उत्तर यही रखना है। कभी भी डॉकयार्ड का क्वेश्चन आ जाए तो आपको तुरंत लोथल ही मार्क करना है, आगे एक और जगह है वहां उसको मार्क नहीं करना, सुक्त केंद्र भी एक जगह है उसको मार्क नहीं करना, आपको लोथल ही मार्क करना है। चेस बोर्ड जो है मिला है यहीं से मिला, यानी उस टाइम के लोग खेल के भी शौक रखते थे। और जो मैनचेस्टर ऑफ आईवीसी है, यानी कि इंडस वैली सिविलाइजेशन, आईवीसी का मतलब है इंडस वैली सिविलाइजेशन, वो किसको बोला जाता है, लोथल को बोला जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे कॉटन की पैदावार बहुत ज़्यादा हुआ करती थी। कॉटन की पैदावार ज़्यादा होने की वजह से इसको Manchester of Indus valley civilization बोला जाता है। मैनचेस्टर आज की डेट में एक ऐसी जगह है फॉरेन में जहाँ पे कॉटन की टेक्सटाइल की इंडस्ट्रीज बहुत ज़्यादा हैं, इसलिए इसको एक तरह से सिमिली या मेटाफर के तौर पे यूज़ हुआ किया है।
ओके भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं। काली बंगा की बात करते हैं। बंगा का मतलब क्या होता है? चूड़ी। ये जो बंगा वर्ड है इसका मतलब होता है चूड़ी। अब काली बंगा मतलब कि ब्लैक चूड़ी, ब्लैक बैंगल्स, ठीक है। और ये जो काली बंगा जगह थी ये अनप्लान्ड जगह थी। और यहाँ पे क्या है, ये किस जगह पे थी? श्री गंगानगर राजस्थान में। राजस्थान में पीली बंगा भी है, मेरा एक दोस्त वहाँ रहता है। एक काली बंगा है वो यहाँ लिखा हुआ है। और रिवर कौन सी है? घग्गर और सरस्वती। सरस्वती रिवर तो अभी सूख चुकी है, तो यहाँ पे घग्गर रिवर ही आएगा। और डिस्कवर्ड ईयर बोले तो 1961 में इसको खोजा गया। और एक्सकावेटर कौन थे? ब्रिजवासी लाल और बालकृष्ण थापर। अब इसकी फाइंडिंग्स क्या है? यहाँ पे बेक्ड और बर्न्ड बैंगल्स मिली हैं। देखो अलग अलग तरह की बैंगल मिली है। यहाँ पे साजो सज्जा का सामान, फैशन की चीजें बहुत ज्यादा मिली हैं। अभी मैं दिखाऊंगा यहाँ पे एक एक चीज करके। फायर अल्टर्स मिली हैं, भगवान शिव का लिंग मिला है और बोन्स ऑफ कैमल मिली है। बोन्स ऑफ कैमल से मे बी ये कुछ ऐसी कोई विधि करते हो, टूना टोटका करते हो, मे बी कुछ ऐसी चीजों में इन्वॉल्व हो, ठीक है। अब देखो इस साजो सज्जा का सामान वहीं से मिला है। ये देखिए अलग अलग तरह के मोतियों से एक बना रखा है। ये गले में पहनने के छोरियों के हार होते हैं, ये लड़कियों के आजकल पता नहीं क्या क्या ऐसे करके हार आ गए हैं, तो वो यूं पता नहीं इसको वो बोलते भी क्या, मैं तो भूल गया यार, मेरे को बताया था वाइफ ने, भूल गया, मेरे ऊपर से चला गया था। तो इसको कुछ बोलते हैं यूं गले में पहन के, और ये झूमती रहती हैं फिर। तो ये देखिए ये घुंघरू से मिले हैं, तो ऐसे देखिए कड़े से मिल गए हाथों में पहनने के। ये देखो छोटे छोटे खिलौने मिले हैं यहाँ पे। तो ये कुछ जली हुई चूड़ियाँ मिली हैं, देख रहे हैं आप, जली हुई बैंगल्स मिली है। बहुत सारी चीज़ें हैं जो साजो सज्जा का सामान है यहाँ से मिला है। तो सजने संवरने वाला सामान कहाँ से मिला है आपको? काली बंगा से। बंगा का मतलब चूड़ी, तो वहीं से समझ लेना। अब आगे बढ़ते हैं बनावली पे। बनावली कहाँ पे? फतेहाबाद में है। ये कहाँ है? हरियाणा में। अभी राखी गढ़ी भी आएगा जो मेन है। अब डिस्कवर्ड ईयर इसका है 1973। रिवर कौन सी है यहाँ पे? घग्गर। और सरस्वती नदी सूख चुकी है अभी, ठीक है, तो घग्गर रिवर ही इसका उत्तर होगा, शायद ही वो दे सरस्वती नदी, अगर देगा तो सरस्वती भी मार्क कर देना। एक्सकावेटर आर एस बिष्ट है। इसके फाइंडिंग क्या है? बारले है, टेराकोटा फिगर ऑफ प्लो है, यानी कि टेराकोटा का मतलब है मिट्टी हो गया, तो मिट्टी की फिगर है, और प्लो का मतलब हल। ये जो हल है, देखिए हल जोतते थे लोग, अब कैसे जोतते थे ये नहीं पता, लेकिन ये देखिए कि मिट्टी के दो जानवर और साथ में ये हल निकला है, तो ये यानी कि जुताई करते थे। अब ये मेटल की नहीं करते होंगे, कैसे आप पता कि मेटल की नहीं करते होंगे? अगर लोहे का हल होता उस टाइम पे, पहली बात तो ये लोहा यूज़ नहीं करते थे, इन्हें पता ही नहीं था लोहे के बारे में। चलो फिर भी मैं बोल देता हूँ मे बी ब्रॉन्ज का या किसी भी और चीज़ का हल होता है मेटल का, तो मेटल कभी भी इतना डेप्रिशिएट नहीं होता, वो कभी ना कभी कुछ ना कुछ उसका कण मिलता हमें। लेकिन जहाँ पे ये हल मिला है ये मिट्टी का ही हल मिला है हमें, और मिट्टी के हल से मिट्टी की जुताई तो हो नहीं सकती है, तो ये ज़रूर लकड़ी के हल से करते होंगे, जो कि डेप्रिशिएट हो गई बहुत लंबे समय में। देखिए हज़ारों वर्षों की बात है ये, तो मे बी वो डेप्रिशिएट हो गई। और यहाँ से बार्ली के कण मिले हैं, तो ये जो बार्ले है ये हम खाते हैं जो, यानी ये भी खेती करते थे।
नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, लरकाना। लरकाना जो है, लरकाना डिस्ट्रिक्ट है पंजाब के अंदर, कौन से वाले के? पाकिस्तान वाले के अंदर। अगेन देखिए कि ये जो पाकिस्तान के अंदर बहुत सारी साइट्स हैं, तो ये इंपॉर्टेंट है, सब साइट्स आपको पता होनी चाहिए। वही वाली मैंने इंक्लूड की है, जो इंपॉर्टेंट नहीं थी वो नहीं किए इंक्लूड। रिवर कौन सी यहाँ बहती है? सिंधु नदी यानी इंडस रिवर। 1922 में इसको डिस्कवर किया गया। आर डी बनर्जी इसके एक्सकावेटर हैं। और यहाँ पे कुछ ज़्यादा खास देखने को नहीं मिलता है। यहाँ पे भी बार्ली के कण मिले हैं, छोटे छोटे बार्ली के दाने मिले हैं। तो ये कोई नहीं पूछने वाला, अगर पूछेगा तो या तो ये पूछेगा आपसे, या ये पूछेगा, या ये पूछेगा, या ये कहाँ पे ये पूछेगा, लरकाना है कहाँ पे, ये ऊपर की चार चीज़ें पूछेगा। फाइंडिंग से इसके अंदर क्वेश्चन शायद नहीं आएगा, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। फाइंडिंग से पूछना होगा तो पहले इतनी सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें वो पूछ लेगा ना भाई, इतना कुछ है, मोहनजोदारो, पीली बंगा, काली बंगा, पता नहीं क्या क्या है, तो वो पूछेगा। अब बहुत इंपॉर्टेंट आ जाता है राखी गढ़ी। देखिए हरियाणा के अंदर जब हमने खोदना शुरू किया, देखिए most of the majority section जो हड़प्पा का है, ये हड़प्पा सिविलाइजेशन से बिलोंग करता है, तो वो कहाँ रह गया? पाकिस्तान में। लेकिन आप देखिए कि पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, ये सब पाकिस्तान से ही तो जुड़े हुए एरिया है ना। तो हरियाणा जो है ये ऑलमोस्ट बिल्कुल पास ही है पाकिस्तान के, यानी कि खोदते खोदते जब हमने देखा तो हरियाणा में नीचे राखीगढ़ी विलेज के नीचे हमें बहुत सारी चीज़ें देखने को मिली। तो जब लोगों ने खोदा तो उनको ये देखना शुरू हुआ, तो फिर गवर्नमेंट सतर्क हुई और फिर उन्होंने इसको खोदना शुरू किया। ये कब की बात है? 1963 की बात है कि गवर्नमेंट ने फिर इसमें खुदाई चालू करवाई। तब से लेके आज तक रेगुलर इसमें खुदाई चल रही है। लोकेशन कहाँ है? हिसार, हरियाणा में। रिवर कौन सी है पास में? घग्गर। हरियाणा के अंदर आसपास के जो भी रिवर है घग्गर ही आपको देखने को मिलेगी। एक्सकावेटर कौन है इसके? प्रोफेसर सूरज भान, यानी जो जिन्होंने खुदाई स्टार्ट करवाई। अब इसको देखिए कि बिगेस्ट या largest site of Indus valley civilization, IVC है, ये आईवीएस नहीं है, आईवीसी आएगा, ठीक है। इंडस वैली सिविलाइजेशन की जो लार्जेस्ट या बिगेस्ट साइट पूछ ले तो वो राखी गढ़ी है मेरे दोस्त। गलती से भी आप, मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको क्या समझाया था, आओ वापस चलते हैं, नहीं चलेंगे, लार्जेस्ट सिटी बताया था बस, मोहनजोदारो। वहां पे अब ऐसी बता रहा हूं ना, अभी तो थोड़ी देर पहले बता के आया हूं। तो लार्जेस्ट सिटी बताया था, अगर क्वेश्चन में आ जाए तो मोहनजोदारो को मार्क करना है। लार्जेस्ट साइट आ जाए, दोनों फर्क है। साइट का मतलब है कि उसमें बहुत सारी सिटीज आ गई, राखीगढ़ी के आसपास की जितनी भी सिटीज हैं, तो वो कौन सी हो गई? इंडस वैली सिविलाइजेशन की लार्जेस्ट साइट राखीगढ़ी हो गई, ठीक है। मिला क्या है यहाँ पे? टेराकोटा के व्हील्स मिले हैं, पहिए, यानी पहियों का इस्तेमाल करते होंगे उस टाइम पे लोग। टॉयज मिले, खिलौने, फिगराइंस मिली हैं, पॉटरी मिली है। फिगराइन मतलब कि मूर्तियां, ठीक है। जैसे मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको समझाया था ना कि देवी की मूर्ति जिसके अंदर से वो प्लांट, एम्ब्रियो से जिसके प्लांट निकल रहा है, वैसी मूर्तियां। और साथ में यहाँ पे देखिए कि पॉटरी का बहुत सारा सामान, ये देखिए मटके वगैरह मिले हैं, ये खिलौने मिले हैं मिट्टी के, ये देखिए मिट्टी के और सारी बहुत सारी चीज़ें मिली हैं। साथ में एक कंकाल मिला है यहाँ पे, वो उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे जब आप अभी आर्यन इन्वेजन पढ़ेंगे ना हम, वैदिक सिविलाइजेशन से पहले हम बात करेंगे उसकी, कि वो कंकाल से हमें आज ये पता लगता है कि उसका डीएनए मैच किया गया और फिर हम अपना डीएनए मैच करेंगे कि हम सच में कितने प्योर इंडियन हैं, इससे ये पता लगेगा। ये याद रखना, राखी गढ़ी के यहाँ से एक कंकाल मिला है, वो हम बाद में जब जाएंगे तो बात करेंगे उसकी, ठीक है, उसके डीएनए की बात करेंगे। अब हम नेक्स्ट देखते हैं आलमगीरपुर। ये लोकेशन कहाँ पे, मैंने आपको पहले भी शुरू में बताया था कि ये मेरठ से स्टार्ट होता है सारे का सारा इंडस वैली सिविलाइजेशन। तो ये कहाँ पे लोकेशन, ये मेरठ में है, यूपी में। रिवर कौन सी यहाँ पे बहती है, हिंडन। और डिस्कवर किसी ईयर में 1958 में। एक्सकावेटर इसके भी है वाई डी शर्मा। ये थोड़ा आपको चीज़ें याद रखनी है। और यहाँ पे मिला क्या है, इंप्रेशन ऑफ क्लोथ्स, कोई नीचे दबा कपड़ा मिला है, सिंपल सी बात यह है। और वो वुवन है, यानी कि इन लोगों को बुनाई आती थी, बुना हुआ कपड़ा ये लोग इस्तेमाल करते थे। तो आलमगीरपुर में यही इंपॉर्टेंट है, चार पांच चीज़ें। ये इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, जो पिछली साइट्स थी वो सारी इंपॉर्टेंट थी। अब ये और इससे अगली साइट जो है, ये दो लास्ट साइट्स रह गई हैं, ये इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, बट ठीक है, थोड़ा सा पढ़ लेते हैं इनके बारे में भी। ऐसी सुतका गेंद्र, सुतका गेंद्र ये जो जगह है ये कहाँ पे, बलूचिस्तान में है। और ये जो रिवर है यहाँ पे, इसको दास्त भी बोल देते हैं, दाश्त, दाश्त D A S H T भी बोल देते हैं। 1927 में डिस्कवर हुई, आर एल स्टीन ने एक्सकावेट की इसको। और फाइंडिंग यहाँ से क्या निकलता है, बिगेस्ट डॉकयार्ड, या फिर इसको आप पोर्ट कर लीजिए एक तरह से डॉकयार्ड की जगह पे। और ये जो ट्रेड पॉइंट था ये बेबीलोन यानी इराक या मेसोपोटामिया कह लीजिए और हड़प्पा सिविलाइजेशन के बीच में हुआ करता था। एक्चुअली में था कि आप थोड़ा सा समझना चीज़ों को। ये सुक्त गेंद्र जो है, मैं थोड़ा सा दूसरी साइड में समझा देता हूँ आपको, वहाँ पे आपको ज़्यादा समझ में आएगा। वहाँ मैंने पूरा प्रॉपर बना ही रखा है ना इस जगह पे। ये देखो आप, ये रहा सुक्त गेंद्र। अब होता क्या था कि ये जो मान लीजिए कि ईरान के लोग हैं, अब ये यहाँ पे पोर्ट हुआ करता था बहुत बड़ा, मैंने पहले भी आपको समझाया था। यहाँ आए, यहाँ पे इन्होंने अपना सारा सामान उतारा, किश्तियाँ थी यहाँ पे, पानी था, ठीक है, सामान उतारा इस जगह पे, फिर यहाँ से ये रिवर तक गए, फिर आगे रिवर से ये भारत में एंटर कर जाते थे। ऐसी फिर वहाँ पे व्यापार करके ऐसी फिर वापस यहाँ से किश्तियों के थ्रू चले जाते थे। तो ये जो है सुत का गेंद्र, ये जो जगह है ये पहले पोर्ट हुआ करती थी, लेकिन हुआ क्या कि धीरे धीरे, क्योंकि ये देखिए कि बिल्कुल पानी के आसपास की जगह है, तो ये पानी के आसपास की जगह होने की वजह से, तो पानी के आसपास की जगह होने की वजह से यहाँ पे अपलिफ्टमेंट होनी शुरू हो गई मिट्टी की, और फिर धीरे धीरे इस पोर्ट को बंद कर दिया गया। और इसीलिए मैंने बोला कि अगर वो बिगेस्ट डॉकयार्ड की बात करता है तो इसको आप बिगेस्ट डॉकयार्ड मत बोलना, आप डॉकयार्ड के नाम पे हमेशा लोथल को ही उत्तर में मार्क करना। हर जगह पे, हर किताब में फिर लोथल ही दिया हुआ है, हर मॉक टेस्ट में, हर पिछले एग्जाम में भी उत्तर लोथल ही दिया हुआ है, तो आप इसको मार्क मत करना, ठीक है। लेकिन यहाँ पे बहुत बड़ा पोर्ट था, अगर पोर्ट की बात करें तो आप इसको मार्क कर देना, अदरवाइज बिगेस्ट डॉकयार्ड की बात करें तो इसको मार्क आप बिल्कुल भी मत करना, लोथल को ही मार्क करना। I hope कि ये आपको क्लियर हो गया होगा। अब क्या होगा कि धीरे धीरे हड़प्पा सिविलाइजेशन का खात्मा होना शुरू हो गया। 1700 बीसी के आसपास की बात है ये, 1700 बीसी के आसपास क्या हुआ, इनका खात्मा होना शुरू हो गया।
कुछ एरियाज ऐसे थे जिनके अंदर फ्लड आया होगा, क्योंकि अलग-अलग थ्योरीज हैं। अब हमें नहीं पता कि पीछे क्या हुआ क्या नहीं हुआ। हम भी बेसिकली क्या कर रहे हैं, connecting the dots in the reverse manner. तो डॉट्स कनेक्ट कर करके हम ये थ्योरीज बना रहे हैं। हर हिस्टोरियन की अपनी एक थ्योरी है। कोई बोलता है कि यहाँ पे आर्यंस का आक्रमण हुआ, उन्होंने इनको नष्ट कर दिया और उनके पास लोहे के हथियार थे, इनको तो लोहे का पता ही नहीं था, तो इनको उड़ा दिया उन्होंने लोहे मार मार के, एक तरह से ये कह लीजिए। तो इनको मतलब ये बाकी तो डेवलप्ड थे इकोनॉमिकली, लेकिन ये युद्ध के हिसाब से तैयार नहीं थे। आप इसको इस एंगल से समझ सकते हैं। दूसरी थ्योरी ये बोलती है कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा फ्लड आया होगा, अर्थक्वेक आए होंगे, जिस वजह से, या फिर कई जगह पे सूखा पड़ गया होगा, नेचुरल कैलेमिटीज आई होंगी, जिसकी वजह से ये लोग सारे के सारे मारे गए और ये सिविलाइजेशन का अंत हो गया। अब हम आगे पढ़ेंगे। ये देखिए अलग-अलग थ्योरीज हैं, लेकिन जो एनसीईआरटी में थ्योरी लिखी हुई है वो आर्यन इन्वेजन की लिखी हुई है। और मैंने क्या बोला कि मैं एनसीईआरटी के बेसिस पे ही आपको सब चीज़ें पढ़ाऊंगा, क्योंकि हमारा एग्जाम हमें क्लियर करना है। अब हम इन चक्रों में फंसेंगे तो फिर हमारा एग्जाम नहीं क्लियर होगा। और आगे हम देखेंगे कि कैसे फिर आर्यंस आए, कैसे उन्होंने मतलब कि बहुत सारे ग्रंथ रचे यहाँ पे, वैदिक काल कैसे आया, वो आर्यंस के टाइम में ही वैदिक काल आया पूरे का पूरा। आपको देखिए कि बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ें शुरू हो जाएंगी। फिर उस टाइम पे क्या हमने कौन से भगवान को मानना शुरू कर दिया, सबसे पहले किस भगवान की पूजा की, बाद में वो बदलते बदलते कौन से भगवान कौन से बन गए, <laughs> ठीक है। तो ऐसे करके आपको देखने को मिलेगा कौन सी पूजा विधियाँ होती थी, फिर जो पुजारी था उसने कितना परेशान किया, अलग-अलग गलत गलत प्रथाएं चलाई। हम बहुत सारी चीज़ें ऐसी देखेंगे, आपकी आंखें खुलेंगी उसके अंदर, मज़ा आएगा आपको बहुत ज़्यादा। अभी तक हमने देखा भारत का पौराणिक दर्शन, अब हम वैदिक दर्शन देखने की कगार पे हैं, ठीक है। तो अभी देखते हैं आर्यन इन्वेजन के ऊपर कि कैसे आर्यंस आए।
आगे देखिए कि हम अराइवल ऑफ आर्यंस पढ़ते हैं, इसको आर्यन इन्वेजन थ्योरी भी बोलते हैं। <clears throat> इसमें क्या होता है कि अब इंडस वैली सिविलाइजेशन खत्म कैसे हुई, इसके अलग-अलग तथ्य हैं। कोई कहता है कि नहीं बाढ़ आ गई उस टाइम पे, कोई कहता है अर्थक्वेक आ गया, कोई नेचुरल डिजास्टर आ गया जिसकी वजह से खत्म हो गई। लेकिन जो हमारी एनसीईआरटी में लिखी है हम उसी पे स्टिक करेंगे। उसमें लिखा है कि बाहर से आर्यंस आए, और आर्यंस कहाँ से आए इसके बारे में भी कोई क्लैरिफिकेशन नहीं। कोई बोलता है तिब्बत से आए, कोई बोलता है इंडो यूरोपियन है, कोई बोलता है रशिया से आए। बट मोस्ट ऑफ द जो हमें ऑथेंटिक स्क्रिप्ट्स मिलते हैं उसमें यही है कि ये रशिया से आए होंगे। अब ये आए और इन्होंने हमला किया, और हमले के अंदर क्या है कि <clears throat> इन्होंने सब कुछ तबाह कर दिया। और इनके पास आयरन हुआ करता था, लोहा था, तो इसलिए इनके पास स्ट्रॉन्ग हथियार थे। जबकि आप देखिए कि इंडस वैली सिविलाइजेशन के पास वैसा कुछ नहीं था, वो कॉपर ब्रॉन्ज ही यूज़ कर रहे थे बेचारे अभी तक। वो वैसे बहुत संपन्न थे लेकिन युद्ध नीति में उतने अच्छे नहीं थे। तो इन्होंने आके उड़ा उखाड़ फेंका उनको। और उस टाइम पे देखिए कि बहुत सारी चीज़ें होती हैं। <clears throat> आप देखिए कि जैसे ये आए तो कुछ के साथ इन्होंने अपने संबंध बनाए, तो फिर आगे करके ये खुद फेयर होते थे, दूसरों को इन्होंने दास बोला, ऐसे करके फिर बहुत सारी अलग-अलग ब्रीड्स बनती गई। आज हम कौन सी ब्रीड से हमें यही नहीं पता है। अभी राखीगढ़ी में एक स्केल्टन मिला है, उस स्केल्टन के जो जीन्स हैं वो हमारे नेटिव इंडियंस के साथ ज़्यादा मिलते हैं, जो साउथ इंडियंस हैं उनको हम नेटिव इंडियंस बोल रहे हैं। तो आप अपने उनके साथ डीएनए टेस्ट के साथ मैच करवा के पता लगा सकते हैं कि आप कितने प्योर इंडियन हैं और कितने आर्यन हैं। तो उससे ये पता लग जाता है, चीज़ें मोटे मोटे तौर पे बता दिया है। तो ये लिखा है कि आयरन का इस्तेमाल करते थे ये। और <clears throat> आगे बढ़ते हैं, वेदों की भी इन्होंने ही स्थापना शुरू की थी, तो आगे हम पढ़ेंगे तो हमें सब कुछ क्लियर होता जाएगा। और ये इंडो यूरोपियन लैंग्वेज बोलते थे, बाद में फिर संस्कृत जो है वो भी इसी से एमर्ज हुई है, इंडो यूरोपियन लैंग्वेज से ही, ठीक है भाई। और <clears throat> ये जो है आर्यंस, ये सेंट्रल एशिया साउथ रशिया से है। मैंने पहले भी बता दिया आपको कि ये रशिया से है। एक और चीज़ इसके अंदर पूछ लेता है, ये इंद्र को ही अपना सबसे बड़ा भगवान मानते थे आर्यंस, ठीक है। और इंद्र को ये क्या बोलते थे, पुरंदर बोलते थे। जब भी ये हमले करते थे तो ये गॉड ऑफ थंडर इनको मानते थे। ये बोलते थे कि इंद्र ने हमला किया है और बहुत सारे किले उड़ाए हैं। बेसिकली ये खुद को एक तरह से ये मानते थे कि इंद्र इन्हें पावर दे रहा है और ये फिर हमले कर करके हर जगह पे तबाही मचा रहे हैं। और आगे देखते हैं थोड़ा सा इनके बारे में और कि वैदिक आर्यंस जो है वो सब सिंधु के किनारे बसे, सात नदियों के किनारे, वो सबका नाम लिखा है। इनका मेन पेशा था पशुओं को पालना, कैटल रियरिंग और पेस्टोरलिस्ट थे ये लोग। और एक और चीज़ मैं एक कमाल की चीज़ बताता हूँ, ये घोड़े भी रखते थे और साथ में देखिए कि इनको चैरियोट बनाने का, रथ बनाने का बहुत शौक था, ये घुड़सवारी के बहुत शौकीन थे। तो ये इनकी एक इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट थी। <clears throat> और ये हंटिंग, कारपेंट्री, टैनिंग, वीविंग ये सब चीज़ें करते थे, मेटल स्मेल्टरी भी करते थे और ये गाय का मांस भी खाया करते थे। ध्यान देना इस चीज़ को कि ये काऊ का मीट भी खाया करते थे। और अगर कोई इनके घर में चीफ गेस्ट आ जाता था, बहुत इंपॉर्टेंट गेस्ट होता था, तो उसके लिए ये गाय का मांस बनाया करते थे, ठीक है। ऐसे सबके लिए नहीं बनाया करते थे क्योंकि इतनी बड़ी गाय है तो कहाँ जाएगा वो इतना मांस। तो ये चीफ गेस्ट जो होता था ना उसके लिए बनाते थे। और ये एनसीईआरटी में लिखा है, मैं अपने मुंह से नहीं बोल रहा हूँ। अभी जो चीज़ें आपके रोंगटे खड़े करने वाली हैं तो मैं क्या करूँ यार, आगे बहुत सारी चीज़ें ऐसे आने वाली हैं जो आपके आपको अंदर से हिला देंगी, आपके सारी चीज़ों को, आपके ओल्ड बिलीफ्स को हिलाएंगी। तो वो सब चीज़ें एनसीईआरटी में लिखी हुई हैं, जो किताबों में लिखा है मैं वही आगे बताने वाला हूँ आपको, ठीक है भाई। आगे ऐसे ही मूर्ति पूजन के ऊपर भी कमेंट किया जाएगा। अब जैसे अब मैं बताऊं आपको तो ये एक फ़ोटो है, किसी चित्रकार ने ये फ़ोटो बनाई, इस फोटो से एक मूर्ति बन गई, उस मूर्ति को हम भगवान कहने लगे, उसकी हम पूजा करने लगे। तो हम देखें तो एक तरह से जबकि ऋग्वेद में लिखा हो कि मूर्ति पूजन बैन है, मूर्ति पूजन नहीं करना चाहिए, तो क्या आज हमें बिल्कुल हर मूर्ति की पूजा करनी बंद कर देनी चाहिए? जी नहीं। यहाँ पे बात है भाव की। तो आप देखिए कि जब आप भगवान के सामने नतमस्तक होते हैं तो बात होती है भाव की, ठीक है। तो आप ये बोल सकते हैं कि बेशक से मूर्ति पूजा हम करते हैं, लेकिन अब सामने वाले को आप ये बोलिए कि <clears throat> हम जो मन में सोचते हैं, हम अपनी साइकोलॉजी चेंज करते हैं। यहाँ पे हम ये नहीं बोलते कि ये मूर्ति ही भगवान है, हम ये बोलेंगे कि ये मूर्ति भी भगवान है। तो अगर मूर्ति में भी भगवान है तो इसके सामने हम नतमस्तक हो गए तो क्या बात हो गई, तो क्या गलत हो गया। हम इस तरह से भी चीज़ों को सोच सकते हैं। अभी बहुत सारी आगे कंट्रोवर्शियल थिंग्स हमें देखने को मिलेंगी। अब क्या है कि मैं आपको एज इट इज़ बताऊंगा, आपको चुभ सकती हैं, आपको मिर्ची लड़ सकती है, लेकिन आपको थोड़ा सा टॉलरेंस रखनी है उसके अंदर, ठीक है। और आपको एक आम जनता की तरह सोचना है कि उस टाइम पे माहौल कैसा था, कैसे चीज़ें हो रही थी। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी चीज़ और बता दूं कि जब ये आर्यंस ने आक्रमण किया है ना, क्योंकि हमारा इंडस वैली सिविलाइजेशन बहुत डेवलप्ड था, तो इसके आक्रमण से ना हम इतना पीछे चले गए, लगभग एक हज़ार साल हम पीछे चले गए थे, यानी एक हज़ार साल हम और पीछे चले गए उस डेवलपमेंट से, क्योंकि इनको तो पता ही नहीं था डेवलपमेंट का, बाद में जाके वो डेवलपमेंट्स हुई हैं। तो ये एक और बात आपको दिमाग में माइंडसेट में रखनी है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले साथियों मैं आपके दो मिनट लेना चाहूँगा। आप देखिए कि अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही है ना, इतनी मेहनत हमने की है, लग रहा है कि सच में हम जी जान लगा के इतना कुछ कंटेंट आपके लिए कलरफुल, ब्यूटीफुल और वेल रिसर्च कंटेंट लेके आते हैं, तो आप क्या कर सकते हैं कि ये जितना भी है जीएस का पूरे का पूरा PDF Course आप अगर लेना चाहें तो ये ले सकते हैं। इसके अंदर आपको GS, geography, polity, biology, final chemistry, physics, economics, books and authors, miscellaneous, जो टॉपिक आप बोलो, ये तो सिर्फ एक एग्जाम्पल मात्र है। ऐसे 67 फोल्डर है हमारे पास, 67 फोल्डर जिसके अंदर आपको बहुत कुछ देखने को मिलता है। कंप्लीट जीएस है, कुछ भी ऐसा छोड़ा नहीं हुआ है हमने <clears throat> और यूनिक मटेरियल है। वो तो वीडियो को देख के ही पता लग रहा होगा यूनिक मटेरियल है। ये देखिए इस तरह का कलरफुल कंटेंट है और ये वीडियो के अंदर भी आप देख ही रहे हैं। इसके अंदर सभी सब्जेक्ट्स भी हमने इंक्लूड कर दिए, computer, GS, English, reasoning, maths और इंग्लिश का वीडियो कोर्स भी डाल दिया है। अब आप देखिए कि कुछ बच्चे होते हैं जिन्हें मैथ्स पढ़ना, तो मैथ्स के लिए क्या करना है, 950 क्वेश्चन अरिथमेटिक के ये कर लो बस। ये हमने इस तरह से पूरे अरेंज कर दी कि 10 कंसेप्ट बनेंगे, टोटल 130 क्वेश्चन है इस चैप्टर के अंदर। इसकी फ्री वीडियोस भी दे रखी है यूट्यूब पे, कोई देखना चाहे, और फिर ये क्वेश्चन सॉल्व कर लो, तुम्हारा काम हो गया, बस दैट्स ऑल। ऐसी रीजनिंग में हमने सारे का सारा दे दिया, पचास, अ, सत्तर अस्सी पेजों के अंदर हमने सारी रीजनिंग इंपॉर्टेंट चीज़ें डाल दी। ऐसे ही <clears throat> इडियम फ्रेजेस देख लीजिए, इंग्लिश के अंदर वीडियो कोर्स देख लीजिए, चाहे मॉक सेट्स हो इंग्लिश के अंदर, सारी की सारी प्रैक्टिस पीडीएफ्स हो, बहुत कुछ हमने इंग्लिश के अंदर भंडार भर दिया कलरफुल पीडीएफ्स का। अगर आप ये सारी पीडीएफ्स लेना चाहते हैं तो अगर जीएस और कंप्यूटर की लेनी है तो थ्री डबल नाइन रुपीज़ की आज फिफ्टी परसेंट ऑफ है। ये अगले एक वीक के लिए अब मान के चलिए कि है, तो थ्री डबल नाइन रुपीज़ की पड़ जाएगी। लेकिन अगर आपको कॉम्बो लेना है, कॉम्बो हम पहले ट्रिपल नाइन का दे रहे थे, लेकिन अभी हम बहुत बड़ा ऑफ दे रहे हैं कॉम्बो के अंदर, सिक्स डबल नाइन रुपीज़ में पड़ जाएगा। सेवेंटी फाइव परसेंट ऑफ दे रहे हैं हम कॉम्बो में। तो एक वीक के अंदर अंदर आप ले लीजिएगा, सिक्स डबल नाइन रुपीज़ में सभी सब्जेक्ट्स की पीडीएफ्स मिल जाएंगी, इंग्लिश का वीडियो कोर्स मिल जाएगा और बहुत रामबाण चीज़ें हैं ये सारी की सारी आपके काम आएंगी। इससे बाहर एग्जाम में कुछ नहीं आने वाला। बहुत वेल रिसर्च करके हमने बनाया, ऐसा कंटेंट मार्केट में कहीं अवेलेबल ही नहीं है। आप दस किताबें खरीद लो वहाँ नहीं मिलेगा आपको जो हमने यहाँ पे डाल दिया है। तो बस आपको देखना है, टाइम देखिए हमेशा कम रहता है बच्चों के पास, और इतनी से पैसे देके अगर आपको टाइम बच गया तो आप तैयारी कर लेंगे और इसी बार आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो आप इनको ले सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में सारी प्रोसेस लिखी है, मैं यहाँ भी बता देता हूँ। डायरेक्ट पेमेंट करनी है आपको इन पे, गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम पे।
डायरेक्ट पेमेंट करने के बाद पेमेंट का स्क्रीनशॉट इस ईमेल आईडी पे भेज देना, बस हम अगले 24 घंटे में आपको अपने गूगल ड्राइव में ऐड कर देंगे और आपको सारे का सारा कोर्स मिल जाएगा लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ। चलिए अब आगे बढ़ते हैं।
आइए अब हम पढ़ते हैं वैदिक सिविलाइजेशन। इसके अंदर बहुत मजा आने वाला है। 1500 से 600 बीसी की ये बात है। दो भागों में इसको बांटा गया है, early Vedic civilization, later Vedic civilization. इसके अंदर देखिए बहुत ज्यादा आपको मतलब एकदम इतनी सुप्रीम नॉलेज मिलने वाली है ना, आपको मजा आ जाएगा, रोंगटे खड़े हो जाएंगे, अपने धर्म के बारे में जानने को इसके अंदर मिलेगा। और वहां पे आपके जो ऑलरेडी सेट बिलीफ्स है ना कि नहीं भगवान ऐसे होते हैं, नहीं भगवान ने ये बोला है, नहीं ऐसा होता होगा, हमारा यही सबसे बड़ा ग्रंथ है, वो सब चीज़ों पर क्वेश्चन मार्क एक ये चीज़ रेज कर देगी। आप जब देखेंगे तो आपको पता लगेगा हिस्ट्री को पढ़ने की यही ब्यूटी है, यही फायदा है कि जो आपको किसी ने मुंह से बोल के बता रखा है कि नहीं ऐसा नहीं ऐसा था, आज आपको वो रिटर्न में देखने को मिलेगा कि भैया वैसा नहीं था, ये तो कुछ और ही था, हमें बताते लोग कुछ और है, होती चीजें कुछ और हैं। अब जब पढ़ेंगे तो पता लगेगा, ऐसे कैसे पता लगेगा, ठीक है। चलिए हम बढ़ते हैं आगे, इसमें देखते हैं। देखिए सबसे पहले इसका कारण क्या है, ये जो पूरे का पूरा है वेद का सिस्टम है, इससे हमें पता क्या लग रहा है, 1500 से 600 बीसी के समय का पता लग रहा है, यानी लिटरेरी सोर्स है, ये लिखा हुआ सोर्स है। तो पहले तो उससे पहले क्या था, इंडस वैली सिविलाइजेशन में कोई लैंग्वेज नहीं थी, पिक्टोग्राफ्स थे, यहाँ पे लैंग्वेज आ गई थी, लेकिन अभी भी लैंग्वेज आई नहीं थी। वो भी आपको मैं आगे बताता हूँ कि क्या ये वेद बहुत बाद में जाके कंपाइल हुए हैं, ठीक है, ऐसा नहीं था कि अभी कंपाइल हो गए, ठीक है। और अगर कोई बोल दे कि लिखे किसने है तो आप वेद व्यास जी का ही नाम लेंगे, लेकिन अगेन वो एक कॉन्ट्राडिक्टरी चीज हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पे क्या है, कुछ लोगों का कहना है कि भगवान ने वेद लिख के भेजे हैं। भैया भगवान ने वेद लिख के भेजे हैं, ये क्या ऐसी बातें कर रहे हो, मतलब ये हमारे यहाँ नीचे की सुप्रीम नॉलेज है, ठीक है, जो हमें इस जीवन जीने का बताती है। तो भगवान लिख के भेज रहे हैं, वो एक अगेन हम यहाँ पे ना साइंटिफिक बात करेंगे सारी की सारी, हम अंधविश्वास वाली या ऑर्थोडॉक्स वाली बातें नहीं करेंगे, ओके। तो लॉजिकल बात जो होगी वही करूंगा। तो अगर कोई अंधविश्वासी व्यक्ति है तो फिर तुम मुंह पे पर्दा डाल लेना, यही हो सकता है, और कान बंद कर लेना थोड़ी समय के लिए, ठीक है। अब देखिए कि वेद जो है, वेद जो है इसका रूट वर्ड क्या है, विद है, और ये क्या है, टू नो, यानी कि सुप्रीम नॉलेज जहां पे मिले, जिस चीज में कंपोज हो गई है, वो है वेदा। अब ये वैदिक लिटरेचर जो है दो भागों में बटा हुआ है, एक तो मंत्रा, मंत्र तो आपको पता ही होंगे, हम उच्चारण करते हैं, मंत्रोच्चारण करते हैं। दूसरा है ब्राह्मणा। ये जो ब्राह्मणा है, ये इसको ब्राह्मण कास्ट से मत लेके आना, क्योंकि उस टाइम पे कास्ट हुआ ही नहीं करती थी, बाद में आई है कास्ट। अभी आपको पूरा पूरी जर्नी करवाऊंगा ना मैं। तो ब्राह्मणा जो है ये बेसिकली क्या है, अपेंडिक्स हुआ एक तरह से, यानी कि इसके अंदर बहुत सारी चीजें लिखी हुई हैं हमारे धर्म से रिलेटेड, यानी वैदिक कल्चर से रिलेटेड। अब ये जो ब्राह्मणा है इसके भी दो अपेंडिक्स हैं, एक है अरण्यक और दूसरा है उपनिषद। तो जहां पे ये देखिए अरण्य, अरण्य का मतलब ही क्या होता है, जंगल होता है, तो उसके बारे में बहुत कुछ चीजें लिखी हुई हैं, और यहाँ पे उपनिषद के अंदर भी बहुत सारी चीजें लिखी हुई हैं रेफरेंस के लिए। अब एक चीज मैं आपको बता दूं कि जब आर्यंस आए तो उन वही वैदिक कल्चर को लेके आ रहे हैं, और आर्यंस कौन है ये भी नहीं हमें पता है, इंडो यूरोपियन है, तिब्बतन है, कौन है ये भी नहीं पता है। तो यानी कि वैदिक कल्चर हर जगह पे पूरे भारत में नहीं था, ये शुरुआत हुई है अभी। आप ये समझ लीजिए कि पंजाब के एरिया के आसपास आर्यंस आए और वहां से फिर ये वैदिक कल्चर की शुरुआत हो रही है, धीरे धीरे अब वो आगे बढ़ेंगे। अब देखते हैं इसके अंदर धीरे धीरे समझ आएगी ना चीजें। होता क्या है यहाँ पे, जितने भी सारे के सारे मंत्र हैं उनको चार वेदों में बांट दिया गया, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद। जो शुरू का पीरियड है अर्ली वैदिक पीरियड, उसमें केवल ऋग्वेद है, यानी ये तीन वेद नहीं है उसके अंदर। अब इसीलिए यही कारण है कि जो अर्ली वैदिक पीरियड है उसको हम ऋग्वैदिक पीरियड भी बोल देते हैं। अब अर्ली वैदिक का मतलब क्या है, ये पूरी की पूरी टाइमलाइन है। आप देखिए कि ये 1500 बीसी है, ये 1000 बीसी है, ये 600 बीसी है, यहाँ पे हम जीरो मार्क कर लेते हैं, फिर आगे हमारा जो है 2024, 25, 26 ये सब शुरू हो जाएंगे, ठीक है। यानी ये आज का प्रेजेंट हो गया। देखिए जीरो से हम 600 साल पीछे जाएंगे, फिर 1000 साल पीछे जाएंगे, फिर 1500 साल पीछे जाएंगे। यानी जब 1500 साल पीछे गए, यहां से लेके 1000 साल पीछे तक, इस टेन्योर में क्या चला, हमारा वैदिक पीरियड चला, ऋग्वेद वाला। ऋग्वैदिक इसको बोल देते हैं क्योंकि यहाँ पे क्या क्या हुआ हमें केवल ऋग्वेद से पता लगता है। इसके हमारे पास कोई आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस नहीं है जैसे इंडस वैली सिविलाइजेशन के थे, यानी कि यहाँ पे लिटरेरी सोर्स है, लिखित वाले सोर्स हैं हमारे पास। अब यहाँ पे कलेक्शन कितनी है इसके अंदर हाइम्स की, हाइम्स के मतलब कि ये जो हम पढ़ते हैं मंत्र पढ़ते हैं, 1028 इसके अंदर मंत्र है, 10 मंडल्स में डिवाइडेड है ये ऋग्वेद। और सबसे ओल्डेस्ट रिलीजियस टेक्स्ट भारत के अंदर बोल दिया जाए तो ये ऋग्वेद ही है, और सबसे पुराना वेद भी ऋग्वेद ही है। और दूसरी बात, ये सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, जो यूनेस्को है ये क्या करती है, हिस्ट्री की मेमोरी के लिए एक किताब बनाती है, वर्ल्ड हिस्ट्री मेमोरी बुक होती है एक, उसके अंदर 28,000 मैनुस्क्रिप्ट्स में से ये जो ऋग्वेद है इसकी 30 मैनुस्क्रिप्ट्स ना उन्होंने इंक्लूड किए हैं। यानी कि अगर कोई पूछ ले कि पूरे संसार की जो वो वर्ल्ड बुक इन्होंने बनाई है हिस्ट्री की, वर्ल्ड हिस्ट्री बुक या वर्ल्ड मेमोरी हिस्ट्री बुक ऐसे नाम से, तो आप वो यूनेस्को ने बनाई है और उसके अंदर ऋग्वेद को इंक्लूड किया गया है। तो पूछ ले कि कौन से वेद को इंक्लूड किया गया तो ऋग्वेद का नाम आ जाएगा। ऐसे ही ये बताता है अर्ली वैदिक पीरियड के बारे में, ये मैं आपको बोल चुका हूँ, ये दोनों सेम हो गए। और ये जो स्टार्ट होता है इसके अंदर, ये भी पूछा जा सकता है, कई बार एग्जाम में पूछा गया कि जो ऋग्वेद है वो कौन सी लाइन से स्टार्ट होता है, तो वो इस लाइन से स्टार्ट होता है, अग्नि मेले पुरोहितम, बस ये याद रखना। और जो फेमस गायत्री मंत्र है वो भी इसी वेद के अंदर आपको देखने को मिलेगा। और ये किसने लिखा है गायत्री मंत्र, विश्वामित्र जी ने लिखा है। और ये जो नॉलेज है इसके अंदर, ऋग्वेद में मेन किस चीज़ की नॉलेज है, आप देखिए कि पूरा बताया तो है उस पूरे टेन्योर का कि हाँ यहाँ पे इकोनॉमिक्स ऐसी होती थी, पॉलिटी ऐसी होती थी, लेकिन इसके अंदर नॉलेज भी दी गई है। वो नॉलेज किस चीज़ की दी गई है, केमिस्ट्री की दी गई है और मेडिकल साइंस की दी गई है इसके अंदर, ठीक है, बहुत बड़ी चीज़ है। और ठीक है, प्रेयर्स हैं इसके अंदर भगवान को याद करने की। तो ये सब चीज़ें इसके अंदर प्रोवाइडेड हैं। अब ये ऋग्वेद के अंदर क्या-क्या चीज़ें खुल के आएंगी, पूरा वेद को थोड़ा सा खोल के देखते हैं। देखिए ऋग्वेद काल में आपको सब कुछ सही लग रहा होगा, धीरे-धीरे जब आगे बढ़ेंगे तो आपको चीज़ें गलत होती नजर आएंगी, वो जब आगे बढ़ेंगे तो समझ में आएगा। अभी शुरुआत करते हैं। अब देखो जो ऋग्वेद का काल है ये एक अच्छा काल माना जाएगा एक तरह से। यहाँ पे बहुत ही डिसेंसी वाले लोग थे, समझदार लोग हुआ करते थे। यहाँ की जो सोसाइटी थी वो पैट्रियार्कल थी, यानी कि यहाँ पे आदमी को ही मुखिया माना जाता था, आदमी मतलब मैन को, ठीक है। वीमेन यहाँ पे मुखिया नहीं हुआ करती थी, लेकिन, लेकिन वीमेन के पास बहुत सारे अधिकार हुआ करते थे। ऐसा नहीं था कि वीमेन को ऐसे ही दो कौड़ी का समझ लिया। लेकिन जब हम आगे बढ़ेंगे लेटर वैदिक काल में तो हम देखेंगे कि औरतों के हाल बिल्कुल खस्ता कर दिए गए, बिल्कुल बुरे हाल कर दिए गए इनके। तो अभी यहाँ पे बहुत अच्छा चल रहा है, ठीक है। अभी मैन इक्वल है एक तरह से, वीमेन इक्वल है, ये समझ लेना, ये बराबर के दर्जे पे है। यहाँ पे मोनोगैमी प्रैक्टिस हुआ करती थी यूजुअली, देखो ज्यादातर मोनोगैमी हुआ करती थी, लेकिन जो चीफ हुआ करते थे वो पॉलीगैमी किया करते थे। ये देखिए ये चीफ है। पॉलीगैमी का मतलब होता है एक से ज्यादा शादियां, तो ये देख लो एक से ज्यादा शादियां करके। मैं कह रहा हूं कि लोगों से एक नहीं संभलती, ये पता नहीं इतनी कैसे संभालते थे यार, कमाल की चीज है यार, ठीक है। अच्छा एक और चीज़ मैं बताऊं आपको, पुराने ज़माने में एक से ज़्यादा शादियां क्यों हुआ करती थी, मतलब पॉलीगैमी क्यों हुआ करती थी, उसका कारण पता है आपको? एक्चुअली में क्या था, जो आदमी हुआ करते थे, मैन हुआ करते थे, पुराने ज़माने में लड़ाइयाँ बहुत हुआ करती थी। जब लड़ाइयों पे आदमी चले गए तो मर कट कौन रहे हैं, आदमी मर रहे हैं। तो सेक्स रेशियो एकदम चेंज हो रही है, यानी कि औरतें बढ़ रही हैं जनसंख्या में, ठीक है, एक तरह से देखा जाए, और आदमी कम हो रहे हैं क्योंकि ये तो युद्ध में मारे जा रहे हैं, हजारों लोग लाखों लोग मारे जाते थे युद्ध में। तो क्या हो रहा था कि अब ये औरतें कहाँ जाएं, तो क्या है कि इन यहाँ पे एक मजबूरी थी, तो इनको एक आदमी को के पास ज़्यादा ज़्यादा औरतें, यानी एक तरह से ज़्यादा ज़्यादा वो शादियां कर सकता था। यहाँ पे बैलेंस अलग था। लेकिन आज की डेट में जब देखते हैं तो आज की डेट में तो लगभग इक्वल है, आज की डेट में ऐसा कुछ हो भी नहीं रहा है। तो आज की डेट में फिर मोनोगैमी ही प्रैक्टिस करना प्रेफर है, और वेदों में भी यही लिखा हुआ है, ये नहीं कि पचास पचास शादियां रचा के बैठा है इंसान। अब देखते हैं कि उस टाइम पे जो फैमिली हुआ करती थी वो बहुत लार्जर ग्रुप्स जो हुआ करते थे उसको बोलते क्या थे, उसको विज बोलते थे या क्लैन बोलते थे। ये भी पूछा जा सकता है कि ऋग्वैदिक काल में जो लार्जर ग्रुपिंग हुआ करती थी फैमिली की उसको क्या बोलते थे, विज या क्लैन बोलते थे। और ऐसे ही जना या ट्राइब हुआ करते थे। ये क्या है, पूरा का पूरा एक सबसे बड़ी सोशल यूनिट हुआ करती थी, यानी कि एक तरह से कुछ इस तरह से समझ लीजिए कि बहुत सारे लोग हैं, ठीक है, ये पूरा बन गया जन, ठीक है, इस तरह से आप समझ लीजिए, एक पूरा गांव मान लीजिए, एक पूरा कस्बा मान लीजिए, वो सबसे बड़ी यूनिट होगी, ट्राइब हो गई एक, ठीक है, उसको जन भी बोलते थे, ट्राइब भी बोलते थे। ये इंपॉर्टेंट है, ये सारा इंपॉर्टेंट लिखा है मैंने। और ये जो लोग थे ये इगैलिटेरियन सोसाइटी हुआ करते थे। इगैलिटेरियन सोसाइटी का मतलब क्या है कि जहां पे इक्वल है, आदमी और औरत दोनों को इक्वल अधिकार है। कैसे है, बहुत सारे एस्पेक्ट्स में अभी हम देखते हैं। अब हम सोसाइटी की बात करते हैं कि सोसाइटी कैसी थी। देखिए उस टाइम पे दो तरह के लोग हुए। आर्यंस जो थे उनका रंग बहुत साफ सुथरा था, एकदम गोरे चिट्टे दूध मलाई जैसे, है ना। <laughs> और जो दूसरे लोग हुआ करते थे इंडिजिनियस पीपल हुआ करते थे। इसके बारे में मैं पहले भी बता चुका हूँ ना, अभी थोड़ी देर पहले ही समझाया था आर्यन थ्योरी के ऊपर पूरी की पूरी बात। तो जो भारत के इंडिजिनियस लोग हुआ करते थे वो थोड़ा सा उनका रंग सांवला हुआ करता था या थोड़ा थोड़ा ब्लैक हुआ करता था, लेकिन जो आर्यंस थे ये थोड़े से फेयर हुआ करते थे। ये इंडिजिनियस पीपल हो गए, ये आर्यंस हो गए। अब यहाँ पे क्या है कि आर्यंस ने क्या किया, इन इंडिजिनियस पीपल को क्या बोला, इन्होंने बोला कि तुम नॉन वैदिक पीपल हो, क्योंकि ये जो भारत के परमानेंट लोग थे, अब देखिए आ गया ना कंफ्यूजन सबसे बड़ा, कि ये जो भारत के परमानेंट लोग थे यहाँ पे ऑलरेडी रह रहे थे, वो देखिए वैसे भी इतने गोरे नहीं थे हमारी यहाँ की क्लाइमेटिक कंडीशंस के अकॉर्डिंग। जब साउथ में हम जाते हैं तो आज भी हम देखते हैं इस चीज़ को, तो वो उन्होंने इनको क्या बोल दिया, दास बोल दिया। क्या बोला इनको, दास बोला। तो दास का मतलब यहाँ समझ आ गया आपको। तो वैदिक काल में जो ऋग्वेद काल में दास का मतलब ये था। लेकिन क्योंकि ये देखिए कि ये 1500 से 1000 बीसी की बात है, 500 बीसी यानी 500 सालों की बात है। शुरू में तो ऐसा हुआ होगा, लेकिन धीरे धीरे समय जब बदलता गया तो ये क्या है, आर्यंस जो हैं, आर्यंस इनको एक तरह से बैड ट्रीट करना शुरू कर दिया। और जितने भी बेकार काम हुआ करते थे, चाहे घोड़े की लीद उठाना हो, घोड़े को नहलाना हो, साफ सफाइयाँ हो, ये सब वो किनसे करवाना शुरू कर दिया उन्होंने, दास से करवाना। जितने भी दास हुआ करते थे उनको दास बना के रखते थे और उनसे करवाते थे, और खुद को वो सुपीरियर मानते थे। अब कॉन्ट्राडिक्शन क्रिएट हो गई। अब बोलो तुम, आ गया ना दिमाग में भौचाल <laughs> कि भाई हम हैं कौन, हम आर्यंस हैं कि हम इंडियंस हैं? खत्म, कुछ नहीं पता। ठीक है, तो यही तो चीजें हैं, यही तो बोल रहा हूं मैं कि अब आपके दिमाग में इतने सारे कंफ्यूजन्स क्रिएट हो जाएंगे और आप नीचे कमेंट बॉक्स भर देंगे कि सर बताओ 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 बताओ। यही तो ब्यूटी है ना इन चीज़ों की। और इनके कमाल की बात यह है कि इनका कोई उत्तर भी नहीं है। <laughs> मत पूछना भाई, कोई जवाब नहीं है। जो भी चल रहा है ना, आप देखिएगा, मज़ा, यही मज़ा है इसके अंदर, यही एक्साइटमेंट है। तभी मैंने बोला था कि बहुत मज़ा आने वाला है आपको इसमें। आगे बढ़ते हैं इसके अंदर, देखते हैं कि क्योंकि देखिए ये चीज़ें मैं एक्स्ट्रा बता रहा हूँ ताकि आपकी एक्साइटमेंट बनी रहे। एग्जाम में ये थोड़ी पूछेगा कि <laughs> दास के मतलब कि वो कैसा ट्रीट करते थे, लेकिन ये मैं एक्साइटमेंट के लिए बता रहा हूँ आपकी, ठीक है, ताकि आपको भी नॉलेज बढ़े। औरत की बात करते हैं कि उसकी स्थिति कैसी थी, तो वो उसको बहुत रिस्पेक्ट दी जाती थी और एक प्रॉपर उम्र में बाल विवाह नहीं हुआ करते थे, प्रॉपर उम्र के अंदर ही उसकी शादी की जाती थी, ये लिखा हुआ है प्रॉपरली ये चीज, ठीक है। और ये मैंने रेफरेंस जो लिया है ये एनसीईआरटी से लिया है। एनसीईआरटी ही मतलब खुदा है, यूपीएससी वाले भी एनसीईआरटी को ही खुदा मानते हैं। कभी कोई गलती हो जाए, कोई क्वेश्चन पे ऑब्जेक्शन हो जाए, एनसीईआरटी को फाइनल माना जाता है। सुप्रीम कोर्ट भी एनसीईआरटी को ही फाइनल मानता है। तो मैंने एनसीईआरटी से उठाया, खुद के घर से कुछ नहीं बनाया है, ठीक है भाई।
दूसरा ये है कि वो अपनी चॉइस का हस्बैंड चूज कर सकती थी, उसको फोर्स नहीं किया जाता था। ये बात ध्यान रखना। बहुत अच्छा इन्होंने, इनको बेशक से टेक्नोलॉजी इनके पास उतनी तगड़ी नहीं थी, लेकिन इनके पास मानसिक टेक्नोलॉजी बहुत तगड़ी थी। ये याद रखना आप, जो ऋग, ऋग्वैदिक वाले पीपल थे। आप देखेंगे कि हमारा जो भारत देश है ना, कितना रिच है कल्चर के अंदर और कितने वैल्यूज के अंदर रिच है, यहां से देखने को मिलता है। देखिए कि उस समय पे उन्होंने औरत को ये सम्मान दे दिए, जो आज की डेट में भी औरतें फेमिनिज्म फेमिनिज्म का भी मुद्दा उठता है, मीटू मीटू का भी, लेकिन यहां पे देखिए कि कब कब के अधिकार दे रखे हैं। समझ रहे हो इस चीज को? बहुत पुराने समय की बात है, लेकिन आगे जाके स्थितियां खराब हो जाएंगी, ठीक है। और यहाँ पे देखिए कि वो सभा और समिति में भी बैठती थी, असेंबलीज में भी बैठती थी, सभा और समिति हो रही है, यहाँ पे देखिए औरतें भी बैठी हुई हैं और वो भी अपनी ओपिनियन दे सकती थी। ऐसा नहीं कि उसको स्टेपलर मार दिया उसके मुंह पे कि भैया तू नहीं बोलेगी कुछ भी, तू आ ही नहीं सकती सभा समिति में, ऐसा नहीं था। और कमाल की बात बताता हूँ, एक सबसे बड़ी कुरीति जो है सती प्रथा, ठीक, वो भी इस समय पे नहीं होती थी। ऋग्वैदिक काल में सती प्रथा नहीं होती थी दोस्त। तो यानी कि यहाँ के जो लोग थे ना, मतलब इनको जीवन जीने का पता था, दर्शन का इनको पूरा अच्छे से पता था, ये समझदार लोग हुआ करते थे। और मैं बता रहा हूं मटेरियलिज्म में कुछ नहीं रखा है, मटेरियल कुछ भी नहीं है। हम पता है आज बड़े खुश हो जाते हैं, मैंने ये बना लिया, मैंने वो सोना चांदी या जमीन बना ली। भैया ये क्या टेक्नोलॉजी कितनी भी एडवांस हो जाए, ये सिर्फ और सिर्फ आपकी कंफर्ट के लिए है, ये मटेरियलिज्म है। दुनिया के सबसे बड़े साइंटिस्ट आइंस्टाइन जब इस दुनिया को छोड़ रहे थे तो उनसे पूछा गया कि तुम अगले जन्म में क्या बनना चाहते हो, तो उन्होंने क्या बोला, मैं दार्शनिक बनना चाहता हूँ, मैं मैंने मटेरियलिज्म में सब देख लिया, मुझे तो कुछ पल्ले पड़ा नहीं मटेरियलिज्म में। दुनिया का सबसे बड़ा साइंटिस्ट समझ गया, वो हार मान गया कि भैया मटेरियलिज्म में कुछ नहीं रखा, लेकिन हम वहीं के वहीं अटके पड़े हैं, हमें आज भी मटेरियलिज्म ही चाहिए है। और मटेरियलिज्म कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, आपको धीरे धीरे ये चीज़ें समझ आएंगी। जब आप थोड़े से सुलझ जाएंगे ना मानसिक तौर पे, तो आपको समझ आएगा कि ये कुछ भी नहीं है मटेरियल, कि ये दो चीज़ों को घोला और ये बना दिया, ये कर रहा तो वो बना दिया, ये टेक्नोलॉजी बना दी, फलानी ढिमकानी टेक्नोलॉजी बना दी, और खुश हो रहे हैं कि हम भैया बहुत ज़्यादा डेवलप हो रहे हैं। मानसिक तौर पे जो असली चीज़ है वो स्पिरिचुअलिटी है, वहाँ पे तो हम डेवलप हो नहीं रहे, वहाँ तो खड्डे में जा रहे हैं, ऐसा हाल हो गया है। अब देखिए कि उस समय के देवताओं का बात करते हैं, रिलीजन की बात करते हैं, और मजा आने वाला है आपको। आपको अंदर से ये हो रहा होगा, अब मैं बोलूंगा कि लॉर्ड शिवा और लॉर्ड विष्णु उस टाइम पे सबसे बड़े देवता हुआ करते थे, उन्हीं की पूजा हुआ करती थी। जी नहीं, ऐसा है नहीं है। अगेन गेम पलट गया। <laughs> मजा आ रहा है ना। अब उस टाइम पे सबसे बड़े देवता कौन हुआ करते थे? ऋग्वेद के अंदर क्लियरली मेंशन्ड है कि वहां पे नेचुरल फोर्सेस की पूजा की जाती थी। नेचुरल फोर्सेस मतलब कि रेन की, स्टॉर्म की, सन की, यानी कि विंड की, इन सब नेचुरल फोर्सेस की, कुदरत की पूजा की जाती थी, ठीक है। और साथ में जो देवता हुआ करते थे, कौन कौन हुआ करते थे मेन देवता, मेजर गॉड्स, इंद्र, अग्नि, वरुण, मित्रा, दयुस, पुषान, यम, सोम, ये जो हुआ करते थे ये मेल गॉड हुआ करते थे मेनली। और अब मैं साथ ही साथ ही जो फीमेल गॉड है उनका बारे में भी बताता हूँ। उषा, सरस्वती, पृथ्वी, एक सावित्री भी लिख लीजिएगा, ये वही सावित्री है जो यमराज से अपने पति के प्राण बचाती हैं, ठीक है। तो ये कुछ कुछ हुआ करती बट बहुत कम हुआ करती थी फीमेल गॉड। एक और चीज बताता हूँ इसके अंदर कि यहाँ पे 33 देवी देवताओं को मानते थे ये लोग, ऋग्वेद के पीपल। आज की डेट में उसको बना दिया गया 33 करोड़, और 33 करोड़ देवी देवताओं के मंदिर भी बना दिए गए हैं। कमाल की बात है, ठीक है। अभी तो आप देखते जाओ कि क्या खेल हो रहा है। तो 33 देवी देवताओं को मानते थे, जिसमें से कुछ का तो नाम मैंने लिख दिया यहाँ पे, और आप उंगलियों पे गिन पाएंगे कि ये 33 देवी देवता ये थे, इनको मानते थे, जिसको आज 33 करोड़ बना के ये लोग बैठे हैं, ठीक है। तो ये कैसे कैसे ये सब हमारे पूरे के पूरे धर्म में मिलावट हुई है, आपको आगे देखने को मिलेगा। यही तो इंटरेस्ट है, यही तो ब्यूटी है हिस्ट्री की, कि आपको समझ आएगा, आपको असलियत समझ में आएगी कि कुछ पाखंडी लोगों ने सारे के सारा धर्म को सत्यानाश की तरफ ले गए, सती प्रथा जैसी कुरीतियों की तरफ ले गए। अभी समझ आएगा आपको धीरे धीरे। यहाँ पे सब कुछ अच्छा चल रहा है, आप देखिए सब बढ़िया चल रहा है यहाँ पे। अब देखिए कि ये लोग क्या मानते थे कि जो थंडर और बोल्ट और स्टॉर्म, यानी तूफानों का देवता, बिजली का देवता, जो बिजली कड़कती है ना, तो उसको ये मानते थे लॉर्ड इंद्रा को, और यही मेन गॉड हुआ करते थे उस टाइम पे। मेन गॉड मतलब ये देवता हुआ करते थे। और ये लोग इतने माइंड में क्लियर थे, ये सिर्फ एक भगवान को मानते थे। ध्यान देना, ये एक ही भगवान को मानते थे कि भगवान एक ही है। अब यहाँ पे भी एक कंफ्यूजन है, कुछ लोगों को यही पता नहीं है कि ईश्वर और भगवान में क्या डिफरेंस है, ये लोगों को पता था, लेकिन इन लोगों को पता था। लेकिन ईश्वर किसको मानते हैं? जो जिसका ना कोई शुरुआत है, ना कोई अंत है, ना कोई शेप है, जिसको पाया भी नहीं जा सकता है, पूजा भी नहीं जा सकता है, मतलब बिल्कुल ही अलग है, ना वो दिखाई दे सकता है किसी को। भगवान अलग है और ईश्वर अलग है। ईश्वर एक ही है, ईश्वर दो नहीं हो सकते हैं, ठीक है। और ईश्वर बिल्कुल ही शेपलेस है, वो कहीं दिखाई ही नहीं दे सकता किसी को। हाँ, महसूस जरूर किया जा सकता है, अगर कोई करेगा ईश्वर को तो सिर्फ महसूस कर सकता है, ठीक है। लेकिन वहीं भगवान की बात करते हैं तो जो सुपीरियर लोग हुआ करते थे उस टाइम पे, या कोई धनवान सेठ भी हुआ करते थे, तो उनको भी भगवान बोल दिया करते थे वो लोग। समझना इस चीज को, ये बड़ा डिफरेंट चीज है। या कोई किसी के पास स्पिरिचुअल नॉलेज बहुत तगड़ी हुआ करती थी, उसको भी भगवान बोल दिया करते थे। आज की डेट में भी बहुत सारे गाँव में लोग, वहां का कोई सेठ होता तो उसको भगवान बोल देते हैं कि अरे भगवान प्रणाम, ऐसे करके। जो भी आपको रूरल इलाकों में देखेंगे तो आपको समझ में आएगा, बहुत सारी जगह ऐसी है। तो यहाँ पे थोड़ा सा इनमें डिफरेंस है, ठीक है। और यहाँ पे एक और चीज, चलिए वो वाली चीजें आगे डिस्कस करेंगे फिर, नहीं तो कंफ्यूजन क्रिएट हो जाएगा बहुत ज्यादा, भगवान के ऊपर हम इतनी बातचीत करने लग जाएंगे। अब यहाँ पे देखिए दूसरा गॉड जो है सबसे प्राइमरी गॉड माना गया इंद्रा को, दूसरा सबसे प्राइमरी गॉड किसको माना गया? अग्निदेव को, ठीक है। इसलिए वहां पे ये हवन वगैरह, यज्ञ वगैरह, हालांकि इस टाइम पे ये हवन और यज्ञ नहीं हुआ करते थे, ये भी मैं आपको बता दूं, ये आगे चल के इसकी प्रथा आएगी। और तीसरा है इंटॉक्सिकेट प्लांट, इसको बोला जाता था सोम, जिसने धीरे धीरे फिर दारू का अवतार ले लिया, ठीक है, सोम रस जिसको बोलते हैं, कि धीरे धीरे वो दारू बन गया। ऐसे हाल धीरे धीरे ही होते हैं सब कुछ। इसके बाद कॉस्मिक ऑर्डर, यानी कि ऋतुओं का जो चेंज हो रहा है, बदलाव हो रहा है, वो वरुण देव हुए।
ये पुषान देव हैं जो, ये पुषान देव हैं, ठीक है, ये वरुण देव हैं और ये अग्निदेव तो आप देख ही रहे हैं। पुषान देव क्या है एक तरह से कि ये जो पशु हैं आपके, उनकी सेहत के लिए इनसे दुआ की जाती थी। कोई शादी होती थी तब इनसे दुआ की जाती थी। कोई राहगीर रास्ते से जा रहा है, कोई लूटपाट ना हो जाए, इनका नाम लेके मतलब भगवान को प्रार्थना करके फिर जाते थे। जंगलों का एरिया हुआ करता था उस टाइम पे, समझ रहे हो इस चीज़ को। एक और कमाल की बात बताता हूँ, ये पढ़ना क्या लिखा है ना, तो वो कोई टेम्पल कंस्ट्रक्ट करते थे और ना ही किसी स्टैचू की पूजा करते थे। कौन कौन? ऋग्वेद के लोग, यानी जो पुराने लोग हुआ करते थे भारत के, वो किसी स्टैचू को नहीं मानते थे, ना ही वो कभी मंदिर बनाते थे। ध्यान देना इस चीज को भी, ठीक है। तो यहाँ पे अगेन एक कॉन्ट्राडिक्शन क्रिएट होता है। हम आज भी भगवान के मंदिर में जाएंगे और हा, हाथ से माथा टेकेंगे। मैं अभी थोड़े दिन पहले की बात बताता हूँ, मैं मंदिर में गया तो एक बंदा पीछे से लाइन से आगे चला गया और आगे एक बंदा पूरा थाल लेके आया, उसमें फूल फाल लेके आया, भगवान के आरती के लिए पूरा रेडी हो रखा था। इतने में पीछे से एक बंदा आता है और आगे यूं प्रणाम करके चला जाता है। तो वो बंदा उसको दस बातें सुनाता है, और ये सच मेरे सामने हुआ। बोलता है तुम्हें अकल नहीं है, तुम बेवकूफ़ हो, तो हम लाइन में लगे, हम पागल हैं, तुम लाइन में जाके लगो। भाई उसने इतनी उसको उल्लू जुल्लू बातें मंदिर के अंदर बोल दी। मैं तो ये सोच रहा था भाई कि तेरा मंदिर में आने का फायदा क्या है फिर, अगर तू, तेरे अंदर पेशेंस ही नहीं है, तेरे को यही नहीं पता कि भाई तू आया कहाँ पे है, तू जिस भगवान के सामने खड़ा है उसी भगवान के सामने भगवान के दूसरे आदमी को तू पेल रहा है। तो ये थोड़ा सा अजीब सा हो जाता है फिर, मतलब शोशेबाजी, वो जो थैंक गॉड मूवी देखी है आपने, वही चीज़ है, वही वाली कि शोशेबाजी ज़्यादा हो रही है आज की डेट में। भगवान को यूं पूरा नारियल चढ़ाए जा रहे हैं और बाहर कोई गरीब जो है वो भूखा मर रहा हो, चाहे भगवान को इतने इतने लड्डू चढ़ा देंगे और नीचे आप देखेंगे कि बाहर लोग रोड पे पड़े हैं, भगवान को चद्दर चढ़ा देंगे, नीचे लोग ठंड में मर रहे हैं, ऐसा भी हाल देखा गया है। तो यहाँ के लोगों को ये समझ थी, ये लोग ऐसी हरकतें नहीं किया करते थे, ये भगवान को माना करते थे, लेकिन ये माइंड में क्लियर थे कि भगवान की कोई मूर्ति हो ही नहीं सकती है और ना ये कोई मंदिर बनाया करते थे। ये मैंने नहीं बोला है, ये सब आप किसी भी लिटरेचर को उठा लीजिए, उसमें देखने को आपको मिल जाएगा। ये मैंने आपको यहाँ के लोगों की महानता के बारे में बताया है क्लियरली, ओके। अब यहाँ की पॉलिटी के बारे में भी मैं थोड़ा सा बता देता हूँ कि हुआ चीफ सोशल यूनिट जो हुआ करती थी वो जन हुआ करती थी। मैंने पहले भी बताया कि ये जो है यहाँ पे ये बहुत सारे लोग हो गए, ये जन हो गया, और इसको जो ऑपरेट करेगा वो क्या हो गया, राजन हो गया। ये यहाँ का राजा हो गया, ये जन, और जन को जो ऑपरेट करेगा वो राजन हो गया। इसका काम हुआ करता था पूरी की पूरी ट्राइब की सुरक्षा करना, और ये लोग एक जगह पे रुका नहीं करते थे, यहाँ पे कोई सेटलमेंट नहीं थी, ये लोग आगे की आगे बढ़ रहे थे। और ये कमाल की बात यह कि इनके पास लोहा हुआ करता था, लोहे के हथियार हुआ करते थे, तो ये झाड़ियों को यूं काट पीट के आगे निकल जाते थे। और जो ऋग्वेद काल के अंदर हमें देखने को मिलता है, सिर्फ सरस्वती रिवर के बारे में जानने को मिलता है, यानी कि ये लोग गंगा रिवर तक नहीं पहुंच पाए थे, गंगा बेसिन तक नहीं पहुंच पाए थे ऋग्वेद के लोग, मैं कह रहा हूं। ये पहले ही उससे सेटलमेंट जहां भी था ये बस वहीं तक ही रुके थे।
जो लेटर वैदिक काल के लोग हैं वो जो है वो आगे गंगा रिवर तक भी पहुंच गए थे। तो ये लोग अभी जैसे भारत में एंटर हुए, मैंने बताया था ना पंजाब के आसपास के प्रांत से, तो ये वहां तक नहीं पहुंचे थे। और देखिए उस टाइम पे कुछ ऐसा नहीं था कि बहुत अच्छे अच्छे रोड्स बन रहे, जंगल ही जंगल हुआ करते थे। तो उस कई जंगलों में तो इन्होंने आग लगा दी, कहीं पे काट दिया इन्होंने, ऐसे करके इन्होंने क्लैरिटी करते करते ये आगे बढ़े थे, ठीक है। अब यहाँ पे बहुत सारी यूनिट हुआ करती थी जो इस राजन की हेल्प किया करती थी, सभा, समिति, विधाता, गणा, परिषद, जैसे आज की डेट में होते हैं यार, देखते हैं ना हम, काउंसिल्स होती हैं बहुत सारी, वैसी तब भी हुआ करती थी। जो सभा और समिति है ये मेन हुआ करते थे उस टाइम पे। तो ये तो बात हुई पॉलिटी की। इसके अंदर देखिए अब कमाल की चीज की यहाँ पे राजा जो होता था राजन, उसकी हेल्प करने के लिए कौन कौन हुआ करता था? सबसे पहले तो पुरोहित हुआ करता था। आगे जब हम पढ़ेंगे तो हम देखेंगे कि यहाँ पे पुरोहित जो है राजन की हेल्प कर रहा है, ठीक है। लेकिन आगे जब बढ़ेंगे ना तो हम देखेंगे कि पुरोहित तो राजा बन गया और राजा पुरोहित बन गया, ऐसा हाल चल जाएगा, ठीक है, वो आगे पढ़ेंगे। और साथ में सेनानी हुआ करता था जो सेनापति था, कुलापा हुआ करता था पूरे कुल का जो पति हुआ करता था, या स्वामी हुआ करता था, ग्रमाणी पूरे गांव का जो मालिक हुआ करता था। बेसिकली अलग अलग यूनिट्स थी, जैसे आज की डेट में होता है सीएम पीएम जितने भी हैं ये, अब एमएलए एमपी ऐसे पहले हुआ करते थे यार, सिंपल सी बात है, ये हेल्प करते थे राजा की, इसमें कंफ्यूज नहीं होना बस, ठीक है भाई। अभी तक हमने पढ़ा अर्ली वैदिक पीरियड, ऋग्वेद का काल। अब आप सोच रहे होंगे कि भैया मैंने एक ही वेद की बात की है, बाकी के वेद कहाँ गए? ऋग्वेद में सिर्फ एक ही वेद आता था, पहले एक ही वेद था, बाकी के वेद बहुत बाद में आए हैं, जब आएंगे तो बताऊंगा ना। मैं सीक्वेंस के साथ चल रहा हूं, मैं समय के साथ चल रहा हूं, जैसे जैसे समय चलेगा वैसे वैसे हम आगे बढ़ेंगे। लेटर वैदिक काल के अंदर क्या होता है, ये लेटर वैदिक काल है, ये 1000 बीसी से 600 बीसी तक है, यानी 600 बीसी के आसपास गौतम बुद्ध आ जाएंगे। और वो आके ये जितनी भी कुरीतियां हैं ना, यहाँ पे जो नौटंकी चल रही थी सबकी बैंड बजा के रख देंगे। महावीर स्वामी और गौतम बुद्ध आएंगे जब, तो वो इन सब के माइंडसेट को चेंज कर देंगे। ये जो यहाँ पे नौटंकी होगी ना, अभी आप देखना कि क्या क्या यहाँ पे खेल रचा जाएगा, वो सबको नाश करके रख देंगे महावीर स्वामी और गौतम बुद्ध, ठीक है। अभी उससे पहले देखते हैं कि हो क्या रहा था वहां पे। अभी तक सब बढ़िया है ना, आपको सब मस्त लग रहा होगा, महानता का पता लग रहा होगा इस देश की। आगे चल के देखना उतनी ही दुर्गति लगेगी अब आपको, उतना ही परेशानी होनी शुरू होगी अब चीजों में। अब देखिए यहाँ पे क्या होता है, पहले वाले लोग जो थे आर्यंस, वो कैटल ब्रीडिंग के ऊपर, यानी पशुओं के ऊपर, जिसके बाद जितने ज्यादा पशु उतना ज्यादा धनवान, वहां पे मेन इकोनॉमी थी पशुओं की। अब इन्होंने लेटर वैदिक काल में इनको समझ आई तो उन्होंने एग्रीकल्चर भी यूज कर लिया। अब एक और चीज है वहां पे मैं बताना भूल गया था आपको, मैं बता देता हूं कि वो लोग ना एक फसल का इस्तेमाल किया करते थे, ये लिखा भी हुआ मैंने। अगर आपसे कभी पूछ लेना कि ये लोग खेती किसकी किया करते थे, तो ये यावा की खेती किया करते, यावा मतलब बारले। तो ये बारले जो हुआ करते सिर्फ एक ही फसल की खेती करते थे, तो यहाँ के जो लोग हैं अब लेटर वैदिक काल के, इनको सब फसलों की खेती आ गई थी। ये देखो wheat, rice, pulses, millet, sugar cane, ये हर उसकी खेती कर लिया करते थे। और यहाँ पे जो लॉर्ड इंद्रा थे ना, अब वो क्या बन गए, लॉर्ड ऑफ प्लो बन गए। ये देखिए हल पकड़ा हुआ है, यानी कि खेती के देवता बन गए। पहले वो तूफानों के देवता हुआ करते थे, अब इन्होंने खेती के देवता इनको बना दिया, हल पकड़ा दिया। अब यहाँ पे क्या है, लेटर वैदिक काल में तिल जो है इसकी इंपॉर्टेंस बढ़ गई। जो तिल का तेल हुआ करता था, एक तो वो ठीक है बहुत सारे दर्द वगैरह में काम आता है, साथ में कुकिंग के लिए जो है तिल का तेल इस्तेमाल किया करता थे। ये अगर पूछ ले तो आप बता देना। और जो आयरन है, लगभग हज़ार बीसी के आसपास की बात है कि आयरन को ये लोग यूज़ करना शुरू कर दिए। और मैंने पहले भी बताया कि आयरन को यूज़ करने के क्या है कि ईजिली कोई भी जंगल को काट सकते हो, किसी भी पेड़ को हटा सकते हो, तगड़ा होता है ना आयरन, तो ये आगे बढ़ रहे थे इससे। और इससे क्या हुआ कि ये गंगा बेसिन तक भी पहुंचे। <clears throat> और यहाँ पे धीरे धीरे इन्होंने क्या किया, पूरे के पूरे को यहाँ ये जो है ना मिड तक, एमपी के आसपास के जितने भी एरिया वहां तक ये पूरा पहुंच चुके थे आर्यंस। अब यहाँ पे वही चीज़ लिखी है कि बर्निंग भी की इन्होंने, काटा भी, ये सब है। और इनको मैन्योरिंग और इरिगेशन का समझ आ गई थी, यानी कि खेती के, के अंदर ये निपुण हो गए थे एक तरह से कि कैसे पानी देना है, कैसे खाद बनानी है। और अब देखिए सेटलमेंट्स आ गई। जब इनको ये खेती का पता लगा कि भैया ये तो जी ज़मीन उपजाऊ है, और उपजाऊ ज़मीन का कैसे पता लगता है कि कोई नदी के किनारे ज़मीन है, वहाँ पे एलुवियल सॉइल अगर है, मतलब कि वो बहुत सारे मिनरल्स लेके आ रही है, तो वहाँ खेती आसानी से हो रही है। तो फिर इनको समझ आया कि हाँ ये नदी के आसपास के एरियाज़ में हम रहते हैं, तभी तो नदियों का भी उद्गम हुआ, उनका नदियों का पिक्चर में आने का यही सबसे बड़ा रीज़न है। और साथ में देखिए कि फिर इन्होंने अपनी पूरे के पूरे ये हस्तिनापुर बना दिया, कौशाम्बी बना दिया, यानी कि ये राज्य बनने शुरू हो गए। आगे चल के हम देखेंगे महाजनपद भी बनते हैं, तो यहाँ पे थोड़े थोड़े आप ये समझिए कि जनपद बनने शुरू हो गए थे, यानी सेटलमेंट हो गई थी शुरू। अब लेटर वैदिक सोसाइटी की बात करता हूँ जब मैं, तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा बड़ी बड़ी फैमिलीज होनी शुरू हो गई, जिसको हम जॉइंट फैमिली का नाम दे सकते थे इस तरह से। और दो दो तीन तीन जनरेशन के लोग यहाँ रहा करते थे एक ही फैमिली में। फिर यहाँ पे देखिए एक बेकार चीज़ हुई कि गोत्र आ गया, गोत्र का इंस्टीट्यूशन हो गया, यानी कि एक गोत्र के लोग जो हैं वो कभी भी अपने ही गोत्र में शादी नहीं करेंगे, बाहर के गोत्र में शादी करेंगे। हालांकि उसके ये बहुत सारे रीज़न देते हैं कि बच्चे जो हैं वो उतने हेल्दी पैदा नहीं होते, ब्ला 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 जो भी है, बट ये मैंने बता दिया कि ये गोत्र जो है यहाँ से पिक्चर में आ गया। इसके साथ साथ क्या हुआ, यहाँ पे मोनोगैमी जो है वो प्रेफर तो की जाती थी, लेकिन जो पॉलीगैमी है वो बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंट हो गई। समझना इस चीज़ को, सबसे ज़्यादा क्या हो गई, पॉलीगैमी यहाँ पे एकदम पिक्चर में आना शुरू हो गई। अभी तक देखिए औरतों को बहुत अच्छा अधिकार इन्होंने दे रखा था, अब आपको थोड़ा सा परेशानी होनी शुरू होगी। यहाँ पे देखना ये लोग क्या बोलते हैं, ये लिखा हुआ है लिखा हुआ टेक्स्ट है ये। ये बोलते हैं कि daughter has been said to be the sorrow of all source sorrows, यानी कि जो बेटी है वो सब दुखों का कारण है। और एक और चीज़ जहाँ पे आप ग्रंथों में पढ़ेंगे कि नारी नरक का द्वार है, ये सब चीज़ें इन्होंने लिखना शुरू कर दिया। वीमेन के ऊपर बहुत सारी रेस्ट्रिक्शंस लगा दी, उनको किसी भी पब्लिक गैदरिंग के अंदर या पब्लिक मीटिंग के अंदर आने से रेस्ट्रिक्शन लगा दी, किसी सभा समिति में नहीं आएंगी वो, ना उनके पास कोई अधिकार है, ना कोई ओपिनियन देने का अधिकार है। वो केवल और केवल घरेलू महिला बन के रहेगी और घर पे बैठ के बच्चों का लालन पालन करेगी और खाना बनाएगी। केवल महिला का यहाँ पे यही काम रह गया था। और साथ में एक बुरी चीज़ और हुई, यहाँ पे वर्ण व्यवस्था आ गई, वर्ण सिस्टम आ गया, यानी कि चार भागों में इन्होंने बांट दिया, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, ठीक है। इन चार वर्णों के अंदर बांट दिया गया पूरी सोसाइटी को। और यहाँ पे जो इसका काम है यही करेगा, उसका काम वही करेगा, मतलब आपस में मिक्स नहीं कर सकते काम, यानी वर्ण व्यवस्था की। शुरू में तो ये वर्ण व्यवस्था ठीक थी, लेकिन बाद में जाके ये बदलेगी। शुरू में तो ठीक है कि यहाँ के लोग डेवलप हो रहे हैं इसी चीज़ में, यहाँ के इसी चीज़ में डेवलप हो रहे हैं, लेकिन आगे जाके दिक्कतें इसमें शुरू हो जाएंगी। जब परेशानियाँ शुरू होंगी तो देखते हैं। अब देखिए यहाँ पे सोशल हायरार्की बननी शुरू हुई। अब यहाँ पे देखो Brahmans controlled aspects of life, और कौन थे? क्षत्रिय। यानी कि दो लोग जो थे, क्षत्रिय और ब्राह्मण, ये दोनों क्या है बेसिकली, ये ताकतवर है और ये ज्ञानवान है, समझना इस चीज को। तो दोनों के पास क्या है, आपस में एक दूसरे को बैलेंस करने का तरीका है। जिसके पास ज्ञान आ जाए उसको पावर चाहिए होती है, अगर पावर आ गई तो ज्ञान चाहिए होता है। दोनों एक दूसरे के बिना अधूरे हैं, समझ रहे हो, एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, तभी सिक्का बनेगा ये। तो ये दोनों एक दूसरे पे डिपेंडेंट हैं। अब इन दोनों ने क्या किया, मिलके बाकी पूरी की पूरी क्लास को दबाना शुरू किया। अब देखो यहाँ पे थोड़ा सा समझना है आपको कि यहाँ पे पिसता कौन है, नॉर्मल पब्लिक जो होती है ना वो पिसती है। यहाँ पे सिर्फ हम दोष इसको भी नहीं दे सकते, इसको भी नहीं दे सकते। जैसे आज की डेट में आप देखिए, आज की डेट में बैठ के कथावाचक हैं ये बहुत सारे, बहुत सारे बाबे हुआ करते हैं, वो बैठ के जनता को यूं गपोड़ी कथाएं सुनाएंगे और अपने भ्रम में फंसा लेंगे, फिर उनको उल्टे पुल्टे चीज़ें बताएंगे कि तुम ये करो तुम वो करो। बहुत सारे बाबा फंसे भी अभी आपको पता है। तो क्या इससे ये होता है कि क्या सारा संत समाज बेकार है? ऐसा नहीं होता है, ठीक है। बहुत सारे संत अच्छे भी हैं, ऐसा तो नहीं है कि बेकार है, लेकिन छवि किसकी खराब हो रही है? संतों की ही छवि खराब हो रही है ना। मतलब कम्युनिटी किसकी खराब हो रही है यहाँ पे? संतों की कम्युनिटी खराब हो रही है बेशक से, क्योंकि निकल के तो वहीं से ही आ रहे हैं, समस्या यहाँ पे आ जाती है। अब यहाँ पे भी यही हुआ कि ब्राह्मण बहुत तरह के हुआ करते थे, कुछ उच्च कोटि के ब्राह्मण हो गए, कुछ नॉर्मल हो गए, कुछ विद्यालयों में पढ़ाया करते थे, कुछ बिल्कुल मतलब कि नीचे के जो बिल्कुल नॉर्मल लोग हैं उनकी हेल्प किया करते थे, अलग अलग तरह के थे। हर कोई ये नहीं था कि कथावाचक ही कर रहा है। और ये भी डिपेंड करता था कि कौन सा ब्राह्मण कितनी ख्याति प्राप्त कर चुका है, उसी की लोग बात ज़्यादा माना करते थे। तो यानी कि अब प्रसिद्ध होने वाले कितने के ब्राह्मण होंगे? बहुत कम होते हैं यार, ऐसा थोड़ी कि बहुत सारे के सारे ब्राह्मण ही प्रसिद्ध हो गए और वही सारी कुरीतियां फैला रहे थे, ऐसा भी नहीं होता है। तो यहाँ पे क्या हुआ, एक राजसी ब्राह्मण जो है इन्होंने सबसे ज़्यादा कुरीतियां फैलाई। क्यों फैलाई? क्योंकि इन्होंने, इन दोनों ने मिलके क्या किया, एक लीडरशिप क्रिएट करने की कोशिश की, लोगों को सप्रेस करना शुरू किया, उनको कंट्रोल करने के लिए। मेन गेम थी पावर, कि लोगों को कंट्रोल करना है किसी तरीके से और खुद राजा बन के रहना है। तो इस चीज चक्कर में क्या हुआ, जो राजसी ब्राह्मण है, ध्यान देना, जो राजा के पास साथ थे, उन्होंने ये थोड़ा सा नौटंकी ज़्यादा शुरू की। तो वहां से फिर थोड़ी थोड़ी कुरीतियां बढ़ती गई। ये वर्ण व्यवस्था भी कहाँ से आएगी? अब मोदी जी किसानों के बिल ला रहे थे तो मोदी जी ला रहे थे ना, नीचे वाले लोग थोड़ी लेके आ सकते हैं। आप बोले कि नहीं नॉर्मल लोग भी लेके आ रहे हैं अपने अपने बिल, ऐसा थोड़ी होता है। तो ऊपर वाले लोग ही करेंगे जो भी करेंगे। वर्ण व्यवस्था भी आई होगी तो ऊपर से ही आई होगी, नीचे की आम जनता तो पिस रही होती है उसके अंदर। तो आप लोग जो हो, आप आम जनता हो, आप चाहे ब्राह्मण फैमिली से हैं, क्षत्रिय से हैं, वैश्य से हैं, शूद्र, किसी से भी हैं, आप नॉर्मल फैमिली से हैं। तो आपको जो इस वीडियो को देखना है ना, आपको उस पर्सपेक्टिव से देखना है कि आप आम जनता हो, आपको कास्ट के हिसाब से इस चीज को नहीं देखना है, जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं। इसीलिए मैंने क्लैरिफाई कर दिया कि यहाँ पे ये नहीं मैं बोल रहा कि ये कास्ट के लोग सारे ही ऐसे थे, मैं नाम इसका इसलिए लूंगा क्योंकि ज्ञानवान यही थे, इनका नाम इसलिए लूंगा पावरफुल यही थे। तो मेरे नाम लेने से आप बिल्कुल भी इसको इस चीज में कंफ्यूज मत करना कि मैं पूरी कम्युनिटी को बोल रहा हूं। बस मैंने ये बात यहाँ पे यहीं पे क्लियर कर दी है। आप अपने आप जब इस वीडियो को देख रहे हैं तो अपने आप को एक आम जनता के तौर पे देखना। आम जनता में बहुत सारे ब्राह्मण थे जो परेशान थे इनसे, ऊपर वालों से, समझना इस चीज को, ऊपर वालों से परेशान थे वो कि ये कर क्या रहे हैं, बट वो बेचारे बोल ही नहीं पाते थे कुछ। और बाद में वो जंगलों में चले गए और फिर वहां पे जाके उन्होंने अपने जो बाकी के तीन वेद है वो लिखे, वो उनको कंपाइल किया। बाद में ऐसा हुआ है, पता है आपको ये बात। तो वो पहले ही इनसे दुखी थे, ये समझो आप चीज को। तो आप एक आम जनता की तरह इस वीडियो को देखना। अब यहाँ पे क्या है, एग्रीकल्चर, ट्रेड, आर्टिसन एक्टिविटीज, ये जो है ये वैश्य करते थे। इन दोनों का मैंने बता दिया, ये इसका काम था ट्रेडिंग करना। अब ये देखिए कि, और ये शूद्र का काम था, जितने भी छोटे मोटे काम होते हैं, बेकार काम होते हैं, ये सब इनको दिए जाते थे, शूद्र को दिए जाते थे। चाहे वो घोड़ों की लीद साफ करना हो, घोड़ों को नहलाना हो, ऐसे उल्टे पुल्टे जितने भी बेकार काम थे। अब सबसे देखिए, ऐसा लगता है कि टॉर्चर ये होते होंगे सिर्फ शूद्र ही, ऐसा नहीं था, ये वैश्य भी बहुत ज़्यादा टॉर्चर हुआ करते थे। अब सोचेंगे कैसे। अब ये जो है, ये देखिए, ये भाला दिखाता था इसको, इसके पास पैसे होते थे, व्यापार कर रहा है उस टाइम का अंबानी अडानी समझ लीजिए इसको, तो ये देख के भी लग रहा है ना। तो ये भाला दिखाता था। अब देखिए भाला कहाँ कहाँ मारेगा इसको, अगर ये पैसे नहीं देगा इसको, तो ये भैया भाला दिखाया तो ये पैसे निकाल के इसको दे देगा। ऐसे ही इसको देखिए, ये बोलता था मेरा गिफ्ट कहाँ है, ये देखो यहाँ पे बोलता था उसको गिफ्ट दे भाई मेरा, नहीं तो मैं भगवान को शिकायत करूंगा। अब भगवान से तो सबको खौफ है यार, सबको डर लगता है भगवान से। <laughs> तो ये बेचारा डर के भगवान से, लो पंडित जी ये लो, इसने दे दिया ब्राह्मण जी को। अब यहाँ के लोगों के पास पैसे नहीं होते थे, ये अब घर पे दवा दारू की जरूरत पड़ गई, पैसे है नहीं, कोई दे नहीं रहा है, तो इसको हड़का देते थे कि निकाल पैसे। <laughs> तो यानी कि ये ये भी अच्छा खासा पहले जा रहे थे एक तरह से। नीचे वाले लोग बेसिकली परेशानी में ही थे, मुद्दे की बात ये हो गई है, ठीक है।
चलिए अब आगे थोड़ा सा बढ़ते हैं इसके ऊपर, बहुत सारी इसकी बातें बता दी। अब देखो यहाँ पे क्या हुआ कि जो ब्राह्मण्स थे उन्होंने क्या कि वो मैसेंजर ऑफ गॉड बन गए एक तरह से, ठीक है। ये जो राजसी ब्राह्मण थे ये मैसेंजर ऑफ गॉड बन गए कि हम ही आपकी भगवान से बात करवाएंगे, हमारे बिना तुम भगवान से नहीं मिल सकते हो, हमें ही सारे वेदों उच्चारण पता है, हमें ही मंत्रों का पता है, और कोई किसी को वेद की ये पाठ करने नहीं दिया करते थे। अगर कोई करता था तो पता नहीं क्या क्या पीतल पिघला के उसके कानों में डाल दिया, ये उसकी किसी की जीभ काट ली, ऐसे ऐसी चीज़ें भी टॉर्चर हुआ करता था। आगे जब आप समझेंगे इन चीज़ों को पढ़ेंगे तो आपको पता लगेगा। तो यहाँ पे पावरफुल कौन बन गए? ब्राह्मण्स बन गए इस वक्त, क्योंकि भगवान से सबको डर लगता है, सीधी बात यह है। और भगवान का जो हाल है देखिए, इन्होंने वक्त के साथ भगवान को भी बदलते जाएंगे, ये देखना आप अभी। तो पहले भगवान क्या थे और अब आगे क्या हो जाएंगे अब देखेंगे आप तो पता लगेगा। तो ब्रह्मचर्य का पालन जो है, यहाँ पे चार तरह के आश्रम इन्होंने डिफाइन कर दिए। पहला ब्रह्मचर्य का, स्टूडेंट लाइफ का, आज की डेट में कोई नहीं करता है। आज की टाइम में नौ साल का बच्चा भी ऊपर किताब और नीचे मोबाइल, मोबाइल में क्या चल रहा होता है सबको पता है। लेकिन पहले हुआ करता था कि बारह बारह तेरह तेरह साल तक विद्यार्थी एकदम ब्रह्मचर्य का पालन करता था, कोई लड़की आसपास नहीं, एकदम लड़कों लड़कों के लौंडों का ग्रुप बना करता था और ये अच्छे से यहाँ पे प्रैक्टिस किया करते थे और खुद को निखारा करते थे अपनी स्किल्स को, ठीक है। ऐसी फिर क्या हुआ, गृहस्थ, शादी के बाद हाउस होल्डिंग करेगा, उसके बाद फिर वानप्रस्थ, यानी कि हाउस होल्डिंग के बाद जब तुम्हारी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी खत्म होगी तो वन में जाओ, वहां पे तपस्या करो, पूजा करो, जो करना करो, जैसा करना करो। लेकिन इसके बाद एक और ऐड हो गया संन्यास। संन्यास तो मतलब ये हो गया कि भैया तुमने सब मोहमाया छोड़ दी, तुमने बिल्कुल ही कंप्लीटली सारी दुनिया को त्याग कर दिया और अकेले में आप भगवान की प्राप्ति के लिए तुम कर रहे हो पूजा पाठ। अब देखो यहाँ पे भगवान भी बदल गए। जहां पे हमने देखा कि भगवान रुद्र और भगवान विष्णु जो हैं पुराने समय में ऋग्वेद काल में एक माइनर डेटी थे। माइनर डेटी मतलब कि छोटे देवता थे, यहाँ पे वो बड़े देवता हो गए। अच्छा, ऋग्वेद के जो लोग हुआ करते थे ना, उन्हें उन्हें इतनी समझ थी, वो पता क्या सोचते थे? वो सोचते थे कि एक सुप्रीम पावर है, वो ईश्वर है, जो सूर्य को भेज रहा है वही ईश्वर, कि जाओ तुम चक्कर लगा के आओ। जो इंद्र को भेज रहा है कि जाओ तुम वर्षा करवा के आओ या स्टॉर्म करवा के आओ, ठीक है, तूफान लेके आओ। मतलब उनको इतनी क्लैरिटी थी इस चीज की, ठीक है। वो ये नहीं बोल रहे थे कि इंद्र ही है जो हमें मोक्ष की प्राप्ति करवाएंगे, समझना इस चीज को। वो इंद्र को देवता बोल रहे थे, वो भगवान मतलब ईश्वर नहीं बोल रहे थे इंद्र को। ये डिफरेंस है थोड़ा सा इस चीज में। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे जो वहां पे माइनर डेटी थे भगवान विष्णु और भगवान रुद्र, यहाँ पे वो क्या है, एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट हो जाता है। मतलब इनको इतना बढ़ा चढ़ा के यहाँ पे दिखाया गया, फिर मतलब इनको सुप्रीम गॉड मान लिया गया यहाँ पे। ये किसने किया है? अगेन ये अपनी सुप्रीमेसी कायम करने के लिए ब्राह्मण्स ने किया यहाँ पे। अब यहाँ पे साथ में इन्होंने क्या किया, यज्ञ करने शुरू किया और यज्ञ में इतने सेक्रीफाइसेस देते थे, सेक्रीफाइसेस मतलब बलि देते थे। जी हाँ, ये सच है, आज हम कोई बकरा काटता है या कुछ काटता है, मुर्गा काटता है, उसके ऊपर हम ऑब्जेक्शन कर देते हैं, लेकिन यहाँ पे देखिए कि यहाँ हमारे धर्म में कितनी कुरीतियाँ आई। सती प्रथा वगैरह तो आई ही, साथ में पशुओं का भी रहना सेफ नहीं था, पशु भी बेचारे सेफ नहीं थे हमारे यहाँ पे, वो भी बेचारे दुखी थे। साथ में देखिए यहाँ पे दान और दक्षिणा का चलन चल पड़ा। अब इससे क्या है कि वेल्थ किसके पास आ रही थी, बहुत सारी ब्राह्मण के पास आ रही थी। उसने इतना ज्यादा इस सिस्टम को, पुजारीवाद को, बेसिकली उनको मैं ब्राह्मण नहीं कहूंगा, उनको मैं पुजारीवादी लोग कहूंगा, क्योंकि वो कुछ लोग थे राजसी लोग, उन्होंने पुजारीवाद पूरा का पूरा फैला दिया। ठीक है, उनको ब्राह्मण भी नहीं बोला जाएगा, उनको पुजारी बोला जाएगा कि उसने पुजारी ने अपने ऊपर डिपेंडेंट बना लिया सबको, और फिर खुद दूसरे को सेटिस्फाई करने के लिए कि राजा से पाप हो गया तो भाई तुम्हारे ऊपर तो तुमने तो इतना बड़ा पाप कर दिया, तुम एक लाख गायें जब तक दान नहीं करोगे तब तक तुम्हारा पाप नहीं मिटेगा। तो राजा बेचारा वो भी डरता हुआ एक लाख गायें दान कर रहा है, ऐसा हाल चल रहा है। उसके बाद देखिए अश्वमेध यज्ञ करवाए गए, वाजपेयी यज्ञ, राजसूय यज्ञ। अश्वमेध का यज्ञ का मतलब समझो, घोड़े को मार के उसका जो मेधा होता है अंदर से वो निकाल के यज्ञ के अंदर आहुति दी जाती थी। यज्ञ पहले भी हुआ करते थे ऋग्वेद काल में, मैंने बताया ना, वहां पे धीरे धीरे यज्ञ होने शुरू हुए, लेकिन वहां पे किसकी आहुति दी जाती थी, वहां पे घी डाला जाता था, ग्रेन्स डाली जाती थी, जो वो मक्का जो भी वो उगाते थे वो डाल देते थे वहां पे। यहाँ पे क्या कर रहे थे, घोड़े को मार के उसकी अंदर का मेधा निकाल के वो डाल रहे थे। अश्वमेध यज्ञ का नाम सुना है ना तुमने, ठीक है। तो इस तरह से राजा की जो एक तरह से, और ऊपर से जब बलि दे रहे होते थे लोगों के सामने कुछ खौफ सा क्रिएट होता था, भाई कुछ हो रहा है, वहां पे हल्ला कटता था, लोग आते थे बहुत सारे देखने। तो क्या हो रहा है, एक मेला इकट्ठा हो रहा है, वहां पे सुप्रीम लीडर कौन है, ब्राह्मण, वो जो पुजारी, ब्राह्मण तो नहीं बोलूंगा, पुजारी, वो पुजारी खड़ा होकर वहां पे वो सब हिदायतें दे रहा होता था कि ऐसे करो वैसे करो। अभी दिखाता हूँ कि कैसे, ये देखो ये हो रहा है, ये देखो यहाँ पे ये पुजारी लोग क्या करते थे, यहाँ राजा को बिठा लेते थे, राजा को भी मजा आ रहा है, राजा का भी नाम हो रहा है कि राजा हवन करवा रहा है, और यहाँ पे हवन के अंदर देखो सांपों की आहुति दी जा रही है, दे दन दन सांपों को फेंका जा रहा है, यहाँ बकरे को काटा जा रहा है, मतलब बहुत। और कुछ कुछ कबीले तो ऐसे थे जो आदमियों की ही बलि देनी शुरू कर दी इनको देख देख के। उन्होंने, उनको लगा कि ये तो जानवरों की दे रहे हैं, हमारे देवता को हम खुश करेंगे। तो बहुत सारे ट्राइबल लोग जो थे, ठीक है, आदिवासी लोग, उन्होंने क्या किया, उन्होंने आदमियों को ही उड़ाना शुरू कर दिया। देख रहे हो कुछ भी चल रहा था फिर उस सोसाइटी में, मतलब एक अच्छी सोसाइटी से इतनी ज्यादा जम्बल्ड सोसाइटी होगी, just to create a supremacy कि हम में सुपीरियर कौन है और राज कौन करेगा, इस चीज के लिए। और इससे बहुत सारे एनिमल्स की कटाई हो गई, जिसकी वजह से सारी इकोनॉमी हैम्पर हुई। मैंने बताया ना कि एनिमल्स उस टाइम पे बहुत इंपॉर्टेंट हुआ करते थे। इसके अलावा हम देखते हैं कि उपनिषद में एंड में लिखा भी है कि सबसे अच्छा पाथ है सेल्फ सेक्रीफाइस का, ना कि दूसरों को सेक्रीफाइस करने का, ठीक है जी। इसके अलावा कर्म और ट्रांसमाइग्रेशन ऑफ सोल, ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, ये हमारे उपनिषद में लिखा है। ट्रांसमाइग्रेशन ऑफ सोल का मतलब क्या है, ये देखिए, ये लेडी है, यहाँ से एक बच्चा आया, बच्चा फिर नीचे यूं घुटनों के बल चला और उसके बाद थोड़ा थोड़ा खड़ा होना शुरू हुआ, फिर पूरा खड़ा हो गया, फिर वो युवा अवस्था में आया, यहाँ पे फिर वो एक किशोर अवस्था में पूरा का पूरा आ गया है, यहाँ पे फिर वो आदमी बन गया है, आदमी के बाद फिर बुढ़ापा आना शुरू हुआ, बुढ़ापे के बाद कुबड़ निकल गया, फिर बिल्कुल ही कुबड़ निकल गया और फिर मौत के मुंह में चला गया। ये थोड़ा ऐसा सर्कल में होना चाहिए था, लेकिन ये टू डी में है फोटो, तो कैसे सर्कल बनाएंगे? यहाँ से ऐसे समझना कि ऐसे हो रहा है, ये गोल सर्कल में हो रहा है सब कुछ। तो यहाँ पे अल्टीमेटली क्या बोला गया कि जो साइकिल ऑफ बर्थ है उससे रीबर्थ और रीबर्थ से अगर हम मुक्ति पालें, उसको बोलते हैं मोक्ष, तो वही आपका मेन टारगेट होना चाहिए। समझ गए इस चीज को? बहुत मजा है, बहुत मजा है भाई इसके अंदर। अब आगे देखिए कि यहाँ पे जो उस टाइम के लोग हुआ करते थे, अब वो किसके अंडर हुआ करते थे? एक चीफ के अंडर हुआ करते थे। अब धीरे धीरे क्या हुआ, जब लोगों को ये बातें समझ आने लगी कि भैया उनके साथ तो अनाचार अत्याचार हो रहा है, ये कुछ भी कर रहे हैं उनके साथ, कुछ भी बकवास चल रही है और कुछ भी उनके ऊपर फोर्स किया जा रहा है कि हाँ तुम ये चीज़ें अपनाओ, ये पॉलिसी को अपनाओ, तो लोगों में कहीं ना कहीं रिटेलिएशन आता है। तो वो जो चीफ हुआ करते थे, लोग उनकी बात सुनना ही मना कर दिए कि हम तो तुम्हारी बात सुनेंगे नहीं, बागी होने लग गए थे लोग उस टाइम पे। तो अब ऐसे में क्या होता है, जो चीफ है यानी राजा है, वो क्या करेगा, उसको कोई ना कोई सपोर्टर चाहिए। तो इसमें फिर पिक्चर में निकल के कौन आएगा, फिर से पिक्चर में निकल के पुजारी आएगा, या फिर यहाँ पे कहें कि जो उस टाइम का जो उसका राजसी ब्राह्मण है वो पिक्चर में आता है और वो उसकी हेल्प करेगा राजा की कि वो चीफशिप दोबारा से अटेन कर पाए, वो दोबारा से लोगों के ऊपर कंट्रोल गेन कर पाए। यहाँ पे क्या है कि जो चीफशिप है वो हेरिडिटरी हो गई है, यानी मान लीजिए कि पहला राजा सपोज जो था वो बहुत बढ़िया था, उसे पता था कि कैसे लोगों को कंट्रोल करना है। अब जो उसका बालक जिसको कि निपोटिज्म आ गया यहाँ पे है ना, अब उसी को राजा का बेटा राजा बन रहा है, तो अब उसको जब राजा बना रहे हैं तो निपोटिज्म वाले को क्या पता अब कि राजा क्या होता है, और वो लल्लू निकला। अब वो लल्लू निकला तो उससे राजपाट संभल ही नहीं रहा है, लोग सुन ही नहीं रहे उसकी बात, ना कोई उसका मंत्री सुन रहा है, ना सेनापति सुन रहा है। तो कई केसेस में तो ऐसा होता था कि सेनापति को जिस दिन गुस्सा आया, सेनापति सेना के साथ आता था और उसको उठा देता था, चल भाई उड़ ले। अब वो नहीं उठेगा तो गर्दन काट दी, उठा लिया, कहीं फेंकवा दिया कि आज से तुम निकलो यहाँ से लल्लू राम, आज से हम राजा रहे। या तो सेनापति राजा बन जाया करता था। दूसरा ऑप्शन ये हुआ करता था कि जो वहाँ पे पुजारी था या प्रीस्ट था वो उसकी हेल्प करेगा, वो अपना दिमाग लगाएगा और अल्टीमेटली क्या है कि बस गद्दी पे उसको बिठा रखा है, दिमाग सारे का सारा किसका है, प्रीस्ट का है, तो वो करेगा पूरे का पूरे राजपाट पे राज करेगा। तो यहाँ पे इसीलिए वो लोग क्या किया करते थे, भगवान के नाम पे जनता को फिर गुमराह करके और फिर राजा को भी भगवान का दर्जा देके तो राजा की भी पूजा करवाया करते थे। ये सब चीज़ें करके कोरोनेशन सेरेमनी किया करते थे, पूरा सबको बुला के कि भाई यहाँ पे तो ये ये हो रहा है, ये देखो, ऐसे करके। तो ये सब चीज़ें होने लगी थी बेसिकली वहाँ पे। और इससे क्या है कि फिर चीफमैनशिप उनको वापस से मिल जाती थी। और बहुत सारे यज्ञ किए जाते थे, जैसे मैंने पहले भी बताया, राजसूय यज्ञ हो गया, वाजपेय यज्ञ हो गया, और राजा को खुश करने के लिए किए जाते कि तुम्हारा राजपाट बहुत सालों तक बना रहे, तो ये वाले यज्ञ करवाए जाते थे। अब देखिए यहाँ पे कि जैसा कि मैंने अभी आपको समझाया कि क्षत्रिय वर्ण और जो है ब्राह्मण वर्ण, ये दोनों ने आपस में पूरा सांठगांठ किया ताकि लोगों के ऊपर कंट्रोल को एस्टेब्लिश किया जाए on the name of dharma, in the name of dharma. ठीक है, ये सब चीज़ें कहाँ से मैंने उठाई हैं, मैं बार बार बोल रहा हूँ, ये एनसीईआरटी में सब लिखा है। भारत की हिस्ट्री पढ़ेंगे, लोगों के मुंह से सुन के मत किसी भी चीज़ को बिलीव कीजिए, हिस्ट्री को पढ़िए पहले बैठ के, उसके बाद आपको चीज़ें और बहुत सारे फैक्ट्स समझ में आते हैं। ठीक है, ये नहीं कि किसी ने उठ के आया, मुंह उठाया और आपको ये सुना दिया कि नहीं जी ये हुआ था, और तुमने भी मान लिया कि हाँ जी उसने बताया था कि ये हुआ था, ये तो बहुत ज्ञानवान आदमी है, चाहे उस ज्ञानवान आदमी ने कुछ पढ़ा भी ना हो। तो इसीलिए जो भी चीज़ें हैं खुद से कीजिए, खुद से पढ़िए, तब कंक्लूजन निकालिए कि क्या चीज़ सही है क्या चीज़ गलत है। अब देखिए, जैसा कि मैंने आपको बताया था, ये जितनी कुप्रथाएं यहाँ पे चल रही थी, जितनी परेशानियां चल रही थी, कुछ ऋषि मुनि या कुछ ब्राह्मण ऐसे थे जो इन चीज़ों से बिल्कुल भी खुश नहीं थे, वो परेशान थे ये सब चीज़ें देख के कि हमारे धर्म का सत्यानाश किया जा रहा है। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने बोला कि हम तो इन चीज़ों के बिल्कुल अगेंस्ट हैं, ये जितनी भी तुम बलि प्रथा कर रहे हो, इतने जानवरों को मारा जा रहा है सिर्फ राजसत्ता के लालच में, तो भैया हम तो, हमारे तो हाथ खड़े हैं, हम चले जंगलों में। अब वो जाके बैठ गए जंगलों में। और वो क्यों गए जंगलों में? क्योंकि वो इन सब लोगों से जो घटिया काम हो रहे हैं उनसे दूर रहना चाहते थे, क्योंकि अगर यहाँ पे रहेंगे तो वो कुछ सोच ही नहीं पाएंगे, विचार विमर्श ही नहीं कर पाएंगे, और कुछ भी बोलेंगे तो उनके अगेंस्ट दस लोग और खड़े हो जाएंगे राजा के। तो इसीलिए वो लोग जंगलों में चले गए। वहां पे बैठ के उन्होंने बहुत ज़्यादा मनन किया, उन ऋषि मुनियों ने, उन ब्राह्मणों ने, और बहुत सारी चीज़ें उन्होंने लिखी। अब क्या हुआ, जो उन्होंने लिखा वो फिर से किसकी फॉर्म में आया? तीन वेदों की फॉर्म में आया। पहला जो वेद था ऋग्वेद, वो ऋग्वेद काल में नहीं लिखा गया है, अर्ली वैदिक एज में नहीं लिखा गया, वो भी यहीं पे ही लेटर वैदिक एज में लिखा गया। और हो सकता है कि उन्हीं ऋषि मुनियों ने वहां पे बैठ के पहले ऋग्वेद की संपादना की हो कि भैया पहले हम पीछे चलते हैं कि उस नॉलेज को पहले लेके आते हैं आगे। तो उन्होंने हो सकता है उसकी संपादना वहां पे की हो। फिर उन्होंने सोचा होगा कि अब हमारी सोसाइटी को ज़रूरत क्या है, ये जो बकचोदी कर रहे हैं इससे कुछ नहीं मिलने वाला है, रियल में लोगों को किस चीज़ की ज़रूरत है। तो उन्होंने सोचा होगा कि हाँ, लोगों को रिलैक्स करने के लिए, एक अलग भगवान की तरफ ध्यान करने के लिए म्यूज़िक की ज़रूरत है। तो ऑब्वियस सी बात है कि म्यूज़िक जो है ना वो भगवान के साथ बहुत ज़्यादा कनेक्ट करता है आपको। और दूसरा उन्होंने ये सोचा होगा कि आयुर्वेदा की ज़रूरत है, लोग बीमार हैं तो कुछ लालची लोग जहाँ पे यही सब हवन कर रहे हैं, जानवरों को मार रहे हैं बस राजसत्ता के लालच में, तो उन्होंने सोचा होगा कि इनके लिए आयुर्वेदा बनाया जाए। ऐसे भी लोग थे। तो वो लोग बैठ के मनन किया उन्होंने, और उन्होंने जितना भी ज्ञान अर्जित किया सारा उन्होंने इन वेदों में डाल दिया सेग्रीगेशन करके। ठीक है भाई, अब यहाँ भी क्या हुआ आगे चल के, यहाँ भी आपको इनमें भी मिलावट देखने को मिलेगी, तो वो हम देखेंगे अभी। और फिर जब हम आगे पढ़ेंगे, आगे जब हम गुप्ता एम्पायर तक पहुंच जाएंगे तो हम देखेंगे कि बहुत सारे ग्रंथों में भी मिलावट देखने को आपको मिलेगी। तो बहुत कम मैं बात करूंगा मिलावट की, बट मोटे मोटे तौर पे आपको बता दूंगा कि ऐसी चीज़ें यहाँ पे होंगी। अब यहाँ पे देखिए कि जो सामवेद है ये डील किसके साथ करता है, म्यूजिक के साथ करता है। तो अगर म्यूजिक की बात करेंगे तो सामवेद तुरंत आंसर मार्क कर देना पेपर में। कितने हाइम्स हैं इसके अंदर, 1875 इसके अंदर क्या है, ठीक है, मंत्र हैं। अध्याय कितने हैं, छह अध्याय हैं। और ये जो है इंडियन क्लासिकल म्यूजिक को रिप्रेजेंट करता है। इंडियन क्लासिकल म्यूजिक के जितने भी राग रागनियां हैं वो सब इसी से आए हैं। और सामवेद जो है वो डील करता है विद द म्यूजिक, ये पहले ही बता दिया है। और जो प्रीस्ट्स इस सामवेद को गाया करते थे, इसके जो छंद हैं, इसकी जो मंत्र हैं, उनको गाया करते थे, उनको बोलते थे उद्गत्री। ये वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, उनको क्या बोलते थे, उद्गत्री। उन इंपॉर्टेंट प्रीस्ट को, सिर्फ उसी सेक्शन को जो इसके ज्ञाता हुआ करते थे सामवेद के, उन ऋषियों को या उन ब्राह्मणों को क्या बोलते थे, उद्गत्री बोलते थे। एक और बात मैं बता दूं कि जो ऋग्वेद की संपादना की गई है, ये एक्चुअली में क्या हुआ है, जो आर्यंस ने जब ये सब चीजें शुरू की तो उनके एंसेस्टर हुए, ठीक है, उन्होंने अपने मुंह से आगे वालों को बताया, आगे वालों ने आगे वालों को बताया, बिल्कुल एज इट इज बताते गए और एंड तक वो मौखिक रूप में चलता रहा, क्योंकि तब कोई लैंग्वेज नहीं थी। शुरू में अर्ली वैदिक काल में लैंग्वेज नहीं थी, जी हाँ। तो लैंग्वेज कहाँ पे आई है, लैंग्वेज आगे जाके यहाँ पे लेटर वैदिक काल में आई है। यहाँ पे कौन सी लैंग्वेज ये यूज किया करते थे, जो उच्च कोटि के लोग थे या जो ब्राह्मण हुआ करते थे, वो कौन सी लैंग्वेज यूज करते थे, संस्कृत। उसी में वेदों की संपादना की गई। लेकिन जो आम जनता हुआ करती थी, जैसे कि मैंने पहले भी बताया कि आप अपने आप को आम जनता समझ के यहाँ पे देखना इस वीडियो को, तब आपको वो दुख दर्द वो सब चीज़ें समझ में आएंगी और आपको भी गुस्सा आएगा अंदर से, ठीक है। तो जो आम जनता हुआ करती थी वो कौन सी भाषा समझती थी, प्राकृत, या फिर कहें कि प्राकृतिक भाषा, एक तरह से नेचुरल लैंग्वेज, वो अलग लैंग्वेज बोल रहे हैं। और जो ऊपर के लोग हैं, high class noble class people है, वो संस्कृत बोल रहे हैं, ठीक है। यहाँ भी डिवीजन है इस चीज की। आई होप कि ये सामवेद का आपको समझ आ गया होगा। अब आगे बढ़ते हैं, यजुर्वेद की बात करते हैं। यहाँ पे आके फिर चीजें थोड़ी सी आपको अब खराब होना शुरू हो जाएंगी जब आप इस वेद को देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए कि क्या लिखा है, इसके अंदर लिखा है परफॉर्मेंस ऑफ सेक्रीफाइसेस। ध्यान देना इस चीज को, यानी कि यहाँ पे सेक्रीफाइसेस जितने भी एनिमल्स की बलि चढ़ाई जा रही है, या आदमी की या एनिमल्स की जिसकी भी, वो सब यहाँ पे लिखा हुआ है, विद मंत्र लिखा हुआ है कि ऐसे ऐसे आपको वो बलि चढ़ानी है। समझ रहे हो, वेदों के अंदर ये सब लिखा हुआ है, इससे नाम खराब होता है। आप समझो इस चीज को, धर्म का नाम खराब होता है इस चीज से। तो यजुर्वेद जो है सिर्फ यही एक वेद है जो दो, इसके दो पार्ट हैं, वॉल्यूम वन वॉल्यूम टू, ठीक है। सिर्फ यही एक वेद है। एक, एक वॉल्यूम का नाम है ब्लैक वॉल्यूम, दूसरी का नाम है व्हाइट वॉल्यूम। एक तरह से ब्लैक वेदा व्हाइट वेदा कह सकते हो इसको, या फिर और भी है एक तरीका कि कृष्ण यजुर्वेद या शुक्ल यजुर्वेद, ऐसे भी बोल सकते हो आप इसको। अब एक में क्या बता रखा है, सेक्रीफिशियल फॉर्मूला, यानी व्हाइट वाला तो चलो ठीक है, इसको तो हर कोई एक्सेप्ट कर लेगा, एकदम सही चीजें इसमें बता रखी होंगी। इसमें हो सकता है वेपन्स वगैरह का, अस्त्र शस्त्र के बारे में सारी नॉलेज दे रखी होगी, क्योंकि वेपन्स के बारे में बताया है। लेकिन ब्लैक वाले में क्या बताया, सारे सेक्रीफिशियल फॉर्मूले बताया कि घोड़े को मार के उसके मैदे को निकाल के यज्ञ में डाल दो, ये ये आहुति देनी है, ये ये मंत्र उच्चारण करने हैं। तो वो थोड़ा सा क्या है, अब आप खुद समझदार हैं, मैं कुछ नहीं बोलना चाहूँगा क्या ये चीज़ सही है या गलत है, वो आपके ऊपर मैं छोड़ता हूँ। आज की डेट में जिस धर्म के अंदर किसी जीव की हत्या करने को भी पाप समझा जाता है, वहाँ पे ये सब चीज़ें होती हैं, तो क्या वो सही है या गलत है, आप कमेंट में खुद कमेंट करके मेरे को बताइएगा। क्या ये मिलावट नहीं तो क्या है? या तो आप इसको मिलावट बोल दो या फिर धर्म के ऊपर क्वेश्चन मार्क कर दो कि भैया हमारा धर्म सही नहीं है, कुछ तो बोलना पड़ेगा ना। तो कमेंट करके ज़रूर बताना कि ये क्या चीज़ है। हाइम्स की बात करें तो ये इसमें 1975 हाइम्स है, ठीक है, और अध्याय जो है इसके 40 हैं। और ये जो है अगेन मैंने बता दिया सेक्रीफिशियल फॉर्मूला और वेपन्स के ऊपर सारे का सारा ये है। और जो इसके एक्सपर्ट हुआ करते थे, जैसे उद्गत्री हुआ करते थे वो सामवेद के एक्सपर्ट थे, लेकिन यजुर्वेद के एक्सपर्ट जो लोग हुआ करते थे उनको बोलते थे अधवार्यु, अधवार्यु। ऐसे ही वो डिविजन्स जो है वो तो मैंने बताई दी है। तो एक चीज का कंफ्यूजन मत करना, अगर ब्लैक वेदा पूछ ले तो ब्लैक वेदा यजुर्वेदा को ही बोलना, लेकिन अगर ब्लैक मैजिक वाला वेद पूछ ले तो फिर वो अगला वेद है अथर्ववेद। अगेन यहाँ भी आपको ऐसी चीजें देखने को मिलेंगी। आप देखिए कि पहली बात तो ये डील करता है मेडिसिन के साथ, बिल्कुल बहुत अच्छी चीज़ है। उन जिन ऋषि मुनियों ने, जिन ब्राह्मणों ने इसको बनाया होगा, उन्होंने अपनी पूरी नॉलेज डाल दी कि कोई बीमार हो तो उसके लिए कौन सी दवा का इस्तेमाल करना है, कौन सी जड़ी बूटी का इस्तेमाल करना है। उन्होंने आयुर्वेदा का पूरा का पूरा पाठ इस अथर्ववेद में डाल दिया। लेकिन साथ ही साथ आप देखिए ऐसा हो सकता है कि बाद में इसके अंदर मिलावट की गई हो। देखिए मैं सब कुछ प्रोबेबिलिटी के बेसिस पे बोल रहा हूँ, ठीक है, ऐसा हो सकता है, यही बोल रहा हूँ, हुआ है ये नहीं बोल रहा, हो सकता है कि वेदा ऑफ मैजिकल फॉर्मूला इसको बोला जाता है, यानी कि जितने भी टूने टंबर हो गए, टोटके हो गए, या फिर किसी को वश में करना हो गया, आओ वो लड़की जा रही है उसको फूल सुंघा दिया, वो तुम्हारे वश में आ गई, आओ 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 आओ, है ना, ऐसी चीज़ हो गई। किसी का बुरा करना है कि हाँ तुम्हारा दुश्मन तुम्हारे ऊपर हावी हो रहा है तो बस आज धर दबोचेंगे, ये खल्लास कर देंगे, तो उसके ऊपर मंत्र मारेंगे, उसके साथ बुरा कर देंगे, ऐसी ऐसी चीज़ें जो हैं वो सब इसके अंदर लिखी हुई हैं, ठीक है। मैजिकल फॉर्मूला लिखे हुए हैं, स्पेल्स लिखे हुए हैं इसके अंदर, स्पेल्स एंड इनकेंटेशंस लिखी हुई हैं कि मंत्र मारेंगे और बंदा ठीक भी हो जाएगा, ऐसी भी चीज़ें लिखी हुई हैं कि मंत्र मारो और बंदा ठीक हो जाएगा। मतलब तुम्हें कैंसर है, एक मंत्र मारेंगे तुम्हारे ऊपर, एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूँ, और तुम्हारा कैंसर गायब, ठीक है, गायब, ऐसे ही। तो इसके अंदर हाइम्स कितनी है, 730 हाइम्स है, और खंड कितने हैं इसके, 20 खंड है। और स्पेल्स और इनकेंटेशंस का ये जो है पूरे का पूरा नॉलेज इसके अंदर डाल रखी है। और इसको ब्लैक मैजिकल वेदा बोलो आप, इसको ब्लैक मैजिक वाला वेद, black magical Veda, black magical Veda बोले तो अथर्ववेद आ जाएगा, ब्लैक वेद बोले तो यजुर्वेद आ जाएगा, दोनों में कंफ्यूजन मत करना, ठीक है। और इसमें एक लाइन लिखी हुई है, the war begins in the minds of the man, यानी कि जो युद्ध है ना सबसे पहले शुरू कहाँ से होता है, यहाँ से होता है दोस्त, ना कि यहाँ से, दिमाग से होता है युद्ध शुरू। तो ये हो गया आपका अथर्ववेद का पूरे का पूरा चैप्टर। अब एक लास्ट चीज और देख लेते हैं इसके अंदर, वैदिक कल्चर के अंदर, कि जितने भी लोग हुआ करते थे, ये अक्सर पेपर के अंदर ऐसे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं क्योंकि पहले भी पूछे गए हैं, किसी न किसी रूलर के अकॉर्डिंग पूछ लिया कि उस रूलर के वहाँ पे, या जैसे दिल्ली सल्तनत है, दिल्ली सल्तनत में पूछ लिया कि कौन, अ, उस टाइम पे वजीर को क्या बोलते थे एक तरह से, है ना, पीएम को क्या बोलते थे उसका नाम बताओ, या कोषाध्यक्ष होता है जो, जो पूरे का पूरा धन कोष को इकट्ठा करता है उसको क्या बोलते हैं, या मजिस्ट्रेट को उस टाइम पे क्या बोला करते थे। ऐसे अलग-अलग पोस्ट हुआ करती थी। तो ये जो पोस्ट है ना, ये वैदिक ऑफिशियल्स की पोस्ट है। जैसे कि यहाँ पे अब मैं देखता हूँ पुरोहित, पुरोहित किसको बोलते हैं, चीफ प्रीस्ट को बोलते हैं। मैं पहले भी समझा चुका हूँ ये चीज़, लेकिन यही पुरोहित आगे चल के अमात्य बन जाएगा जब हम महाजनपद पढ़ेंगे, तब वहां पे क्या बोलेंगे इसको, अमात्य बोलेंगे। यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, पुरोहित ही बोलेंगे इसको, चीफ प्रीस्ट यानी कि राजसी ब्राह्मण जो हुआ करता था, जो राजा की हेल्प किया करता था, ये सब नौटंकी करने में जो भी मैंने बताया आपको, ये यज्ञ वगैरह हो गए, ये सब हो गए। हालांकि इसका मेन काम जो हुआ करता था शुरुआत में जब हमने देखा तो इसका मेन काम हुआ करता था राजा, क्योंकि इसके बाद दिमाग बहुत था भाई, इन लोगों के पास दिमाग बहुत था, इन्हें पूरा प्लानिंग का पता था आगे कि क्या करना है। तो अब ये वही डिपेंड करता है कि जिस राज्य में अच्छा पुरोहित है उस राज्य के लोग बहुत सुखी होते होंगे, क्योंकि वो राजा को भी उसी तरफ करेगा ना, मतलब उसी रास्ते, सही रास्ते पे डालेगा। और जहां पे ये पुरोहित लालची होगा वहां पे अगेन उस राज्य के लोग बहुत ज्यादा दुखी हो जाएंगे। तो ये अपने दिमाग का सही इस्तेमाल कर रहे हैं या गलत, अगेन इंपॉर्टेंट यही है। दूसरी बात रही सेनानी की। सेनानी क्या हो गया, एक तरह से सेनापति हो गया, सुप्रीम कमांडर हो गया आर्मी का, ये आर्मी को संभालेगा सारी को। फिर हो गया व्रजपति। व्रजपति क्या हो गया, ये जो पेस्चर लैंड होती है, जैसे कि मैंने बताया कि उस टाइम पे लोग क्या करते थे, एनिमल्स के ऊपर था सारे का सारा इकोनॉमी, और एनिमल्स को चरने के लिए जो जगह होती है उसको पेस्चर लैंड बोलते हैं। उसका जो पूरा देखरेख करेगा, उसके जो भी टैक्सीज हैं जो जैसे भी लेगा, उसको पूरा उसी के इंचार्ज में रहेगा, उसका नाम है व्रजपति। ऐसी जीवा ग्रीभा, पुलिस ऑफिसर जो उस टाइम पे हुआ करते थे, सैनिक हुआ करते थे, जीवा ग्रीभा बोलते थे उनको। ऐसे ही जो स्पाइज हुआ करते हैं, जो कभी-कभी पहले मैसेंजर हुए थे, ऐसे पोस्ट होती होगी ना कि कोई पहले मैसेंजर बनता है, इधर से उधर खत लेके जा रहा है, बाद में उसको फिर क्योंकि वो उसको रूट्स का पता लग गया, दूसरे राज्यों का पता लग गया उस मैसेंजर को, बाद में उसको क्या बना दिया जाता है, जासूस, स्पाई। तो उसको क्या बोलते थे, स्पसा या दूतज। ग्रामणी क्या होता है, हेड ऑफ द विलेज, उसको ग्रामणी बोलते हैं। कुलपति क्या हो गया, हेड ऑफ द फैमिली हो गया। ऐसी मध्यमासी क्या हो गया, मीडिएटर ऑफ डिस्प्यूट्स, जैसे कि आज की डेट में हो गया कोर्ट बनाई जाती है, मजिस्ट्रेट होते हैं, आपके मसले को सुलझाते हैं, वैसे ही वहां पे मध्यमासी होता था। ऐसी महिषी क्या हो गया, जो चीफ क्वीन होगी, पटरानी होगी, सबसे बड़ी रानी होगी, उसको महिषी बोलेंगे। सूत क्या हो गया, सूत पुत्र कर्ण आपने सुना होगा नाम, तो यानी कि जो घोड़ों के साथ संबंधित है, चैरियोटियर, ठीक है, घोड़ों का जो सारा देखरेख करेगा, जो चैरियोटियर होंगे मिनिस्टर के, कोर्ट पूरी की पूरी राजा की है और सबके एक एक घोड़ा होगा, तो वो पूरा घोड़ों की देखरेख यही करता था सूत।
और गोविंद करताना, गोविंद करताना क्या करता था, एक गेम्स और फॉरेस्ट का ध्यान रखता था। नेक्स्ट है पाला गाला, ये क्या था, ये मैसेंजर हो गया, मैसेंजर हो गया जो एक जगह से दूसरी जगह पे खत आपके लेके जाएगा राजा के। क्षत्रिय क्या हो गया, चैम्बेरियन हो गया, ठीक है, ये बेसिकली सैनिक ही मान लीजिए आप एक तरह से, जो युद्ध में लड़ेगा। ऐसी नेक्स्ट मान लीजिए अक्षवापा, अक्षवापा क्या हो गया, अकाउंटेंट हो गया, जो पूरी के पूरा जो भी रेवेन्यू आ रहा है उसको ध्यान में रखेगा कि क्या क्या करना है उसका। अथपति, अथपति हो गया चीफ जज, जैसे यहाँ तो मध्यमासी हो गया, ये छोटे मसले सुलझाएगा, लेकिन इससे ना सुलझे तो ऊपर जाएंगे, तो वो चीफ जज का नाम क्या है, अथापति। ऐसी तक्षण, तक्षण क्या है, कारपेंटर, यानी कि जितना भी वुडन वर्क है वो तक्षण करेगा। I hope कि ये चीज़ आपको क्लियर होगी होगी। ये कंप्लीट हमने पढ़ा वैदिक कल्चर के बारे में। अब क्योंकि यहाँ पे इतनी ज़्यादा समस्याएं आ गई थी, तो अब पिक्चर में हमारे पास क्या आएगा, बुद्धिज़्म आएगा और जैनिज़्म आएगा। अब आप देखिए कि ये लगभग कब की बात है, अब हम 600 बीसी के आसपास पहुंच चुके हैं, ठीक है भाई, 1000 से 600 बीसी के आसपास हमने पूरा सफ़र तय कर लिया है। तो अभी हमने वैदिक काल के ऊपर देखा और हमने देखा कि वेदों के अंदर क्या-क्या मिलावट की गई, उस टाइम के लोग कैसे धर्म को यूज़ कर रहे थे, क्या-क्या डेवलपमेंट हुई, किस तरह से भगवान चेंज हो गए, ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो किताबों में लिखी हुई हैं। ये मेरे खुद की मनगढ़ंत कहानियाँ नहीं है कि मैं खुद से उठ के आपको बता रहा हूँ, जो किताबों में लिखा है वो मैंने एज इट इज़ आपको बता दिया, उसकी ऑथेंटिसिटी आप किताबों से चेक कीजिएगा। ओके, तो मैं उस चीज़ में अब ज़्यादा घुसना नहीं चाह रहा हूँ। अब मुद्दे की बात यह है कि ये सब हो रहा था तो पैरेलली कुछ और भी चीज़ें हो रही थी। अभी थोड़ी देर पहले मैंने जैसे बताया कि सेटलमेंट्स होनी शुरू हो गई थी, और सेटलमेंट्स का मतलब क्या है, सेटलमेंट्स का मतलब होता है कि वहाँ पे बहुत बड़े साम्राज्य बन जाना, लोग वहीं पे रहेंगे। अब यहाँ पे क्या है कि आप देखिए कि बहुत सारे महाजनपद और जनपद बनने शुरू हो गए। तो छोटे-छोटे जनपद हुआ करते थे और वहाँ पे सिस्टम कैसा हो रहा था, उस पर गणसंघ या फिर ओलिगार्चियल सिस्टम। ये ओलिगार्चियल सिस्टम क्या होता है कि जहाँ पे कुछ लोग मिलके पूरे के पूरे कुनबे को चलाएंगे, वहाँ के आसपास के लोगों को चलाएंगे, ठीक है, वो रूल करेंगे। और मोनार्की क्या होता है, जहाँ पे राजा रूल करेगा। और उस टाइम पे क्या हुआ था, सिल्वर और कॉपर के जो कॉइन्स है ये बहुत ज़्यादा यूज़ होने शुरू हो गए थे। और जो उस टाइम पे मगध के अंदर देखिए स्पेशली पोस्ट थी वो सेनानी, पुरोहित और अमात्य की थी। सेनानी मतलब सेनापति, पुरोहित मतलब पुजारी, अमात्य मतलब महामंत्री एक तरह से। और बहुत सारे छोटे-छोटे आप देख सकते हैं यहाँ पे कि <clears throat> एक तरह से आप आज की डेट में अगर बोलना चाहे राज्य हो गए, फिर अलग तरह से एक तरह से देश बन गए अलग अलग, फिर जब महाजनपद बन गए, तो आज की डेट में ऐसे समझ सकते हो आप। तो महाजनपद में देखिए मत्स्य हो गया, अवंती हो गया, पांचाल हो गया, गांधार हो गया, ऐसे बहुत सारे हैं। अभी आपको बता देते हैं, दिखा भी देते हैं। तो ये देखिए <clears throat> छोटे छोटे जो जनपद हुआ करते थे वो मिलके आपस में युद्ध करते थे, तो जो ज़्यादा पावरफुल हुआ उसने उस जनपद को अपने साथ मिला लिया, ऐसे ऐसे करते ये बड़े होते गए। अब बहुत कुछ इसमें बताने के लिए, लेकिन मैं कंसाइज करना चाहूँगा क्योंकि ये कोई यूपीएससी का कोर्स तो है नहीं कि मैं इतना ज़्यादा डिटेल में आपको चीज़ें बताऊँ। अब इसमें देखिए अलग अलग जनपद निकल के आए, मगध, अंग, काशी, कौशला। अब ये जो सबसे बड़ा जो था जनपद, यहाँ पे महाजनपद की बात करें तो मगध ही था ये। और यहाँ की कैपिटल देखिए मेनली जो थी राजगृह थी, ये गिरिव्रज भी लिखा हुआ है या राजगृह इसको बोल दीजिए। अभी मैं बताऊंगा आपको, दिखाऊंगा अभी ये। और ये कहाँ पे पटना, गया और बेसिकली बिहार का जो राज्य था ना वो उसको आप मगध कह सकते हो मेनली। और बाकी के राज्यों का भी आप देख सकते हो कि आज की डेट में उनको क्या बोलते हैं, ये आप खुद ही देख सकते हैं, इसमें मेरे को ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है। टोटल कितने महाजनपद थे? सोलह महाजनपद थे, ठीक है। एक दो तीन चार पाँच छः ये हो गए, और अभी जो हमने देखे हैं पीछे सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह। अब आपको याद रहेगा कि मैंने काउंटिंग की थी और आपको एकदम फिट हो गया दिमाग में कि सोलह थे। यहाँ पे देखिए आप इनको अलग अलग तरीके से याद भी कर सकते हैं। जैसे गांधार है तो गांधार नरेश कौन हुआ करता था? शकुनी हुआ करता था। ऐसे ही यहाँ पे अलग अलग है। देखिए एक और था यार, काशी को काशी से ही याद कर सकते हैं। मगध है तो मगध का मैंने बता ही दिया। ये जो राजगृह है, ये जो राजगृह की इंपॉर्टेंस क्यों है, इसको ना अभेद्य किला माना जाता था राजगृह को। और ये जो जगह थी मगध बहुत बाद में एक्सपेंड हुआ, उसका कारण भी यही था राजगृह, क्योंकि ये कैपिटल होती थी और ये पांच पहाड़ियों से सुरक्षित थी, यानी एक तरह से पांच पहाड़ियाँ कवच का काम करती थी इसके लिए, तो कोई इसको भेद ही नहीं पाता था। तो इस वजह से यहाँ पे सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम, फर्टाइल लैंड हुआ करती थी, एग्रीकल्चर का अच्छा खासा इंतजाम, तो जिसकी वजह से ये मगध बाद में लगभग पूरा ही एक्सपेंड कर गया था। ऐसी मत्स्य, इसका भी नाम हम महाभारत में देखते हैं, अवंती नरेश, हम ऐसी बहुत सारी चीज़ें देखते हैं। कुरु राज्य हो गया, ये देखिए इसके आसपास हस्तिनापुर और इंद्रप्रस्थ हो गया, तो यहाँ से याद रख सकते हैं। बहुत सारे ऐसे तरीके हैं याद करने के। पांचाल हो गया तो द्रौपदी कहाँ से थी? यहीं से थी, पांचाली बोला जाता था उसे। अब ये देखते हैं आगे हम, ये तो हो गई बात महाजनपदों की। अब महाजनपद एक साथ एक्सपेंड कर रहे हैं उस तरफ, लेकिन उन्हीं के अंदर आप देखिए ये सब कुछ पैरेलली चल रहा है। देखो आप समझना इस चीज को, वैदिक काल पैरेलली चल रहा है, महाजनपद पैरेलली चल रहे हैं, और साथ में फिर बीच में घुस जाएंगे जैनिज्म और बुद्धिज्म। देखो सब कुछ एक साथ ग्रो हो रहा है, ऐसा नहीं है कि अलग अलग समय पे हो रहा है, इसीलिए मैं एक साथ इनको पढ़ा रहा हूँ। अब देखो बुद्धिज्म और जैनिज्म की जरूरत क्या पड़ी, आपको मैंने जैसे कि पहले भी बताया था। देखिए एक तो हो गए ब्राह्मण, ये हो गए क्षत्रिय, और फिर हो गए वैश्य, और ये हो गए शूद्र। अब देखो शूद्र ये पूरे के पूरे वैदिक सिस्टम से बिल्कुल नाखुश थे, क्योंकि ये सबसे निचली पोस्ट पे थे, सबसे नीचे थे ये लोग, इनको बिल्कुल भी सम्मान नहीं मिला करता था और बिल्कुल गधे की तरह ट्रीट किया जाता था, और ना इनको वेद पढ़ने का यानी ज्ञान हासिल करने का इनको कोई राइट नहीं था, इसलिए ये इस सिस्टम से थे परेशान, ठीक है। दूसरा, वैश्य, वैश्य जो लोग हैं ये क्या थे, ये एग्रीकल्चर और ट्रेड किया करते थे। और देखिए इस कमाल की बात कि यही सारी इकोनॉमी को चला रहे थे उस टाइम के, अंबानी अडानी थे ये। तो ये इनका ये बोलना था कि भैया जब सारा पैसा हम दे रहे हैं, टैक्सेस हम दे रहे हैं, चला हमारे पूरी इकोनॉमी को, तो तुम हमें वो सम्मान क्यों नहीं दे रहे हो? पैसा हमारे पास है लेकिन सम्मान क्यों नहीं दे रहे हो? बात फिर सम्मान की आई, तो ये भी इससे ना खुश थे। अब मुद्दे की बात आगे बढ़ी, अभी हम थोड़ी देर पहले पढ़ के आए हैं कि बिल्कुल लेटर वैदिक काल के आखिरी में जाते जाते सबसे टॉप प्रायोरिटी किसको मिलने लगी थी, ब्राह्मण को मिलने लग गई थी। तो ये हो गया था टॉप पे, यानी क्षत्रिय फिर सेकंड नंबर पे चला गया था। ये अभी हम पढ़ के आए हैं, बिल्कुल अभी ताज़ा ताज़ा, भूले तो नहीं होगे। तो यानी कि ये क्षत्रिय इसलिए ना खुश थे कि भैया जब हम युद्ध में जाएं, हम ही लड़ें मरें काटें, है ना, और हम पूरा का पूरा राज्य बनाएं और फिर वहां पे राज करेगा ब्राह्मण, ये कैसी पॉसिबल है? तो ये भी नाखुश हुए। ये तीनों लोग नाखुश हुए, तो उसकी वजह से अब उन्होंने इस सिस्टम के पैरेलल एक सिस्टम खड़ा करने की सोची, यानी ब्राह्मण सिस्टम जो है वो वैदिक सिस्टम है और उसके पैरेलल में इन्होंने सोचा कि एक सिस्टम कम से कम और होना चाहिए। ऐसे बहुत सारे सिस्टम एक्चुअली क्रिएट हुए उस टाइम पे, लेकिन दो सिस्टम बहुत ज़्यादा फेमस हुए, ठीक है। उनमें से एक था जैनिज्म और दूसरा था बुद्धिज्म। तो उन दोनों की हम बात करेंगे। ये मैंने कारण बताया कि आया क्यों जैनिज्म, ठीक है। और यहाँ पे बेसिकली क्या हुआ कि इन्होंने एक ऐसा सिस्टम बनाया जिसमें कोई जाति प्रथा नहीं थी, सबको इक्वल रखा इसके अंदर, बहुत सारे नए प्रिंसिपल्स बनाए और ये जो सेक्रीफाइसेस हो रहे थे इनको ख़त्म किया। अहिंसा को इन्होंने प्रमोट किया कि भैया तुम जानवरों को दे दनादन मार रहे हो, इतने यज्ञ कर रहे हो, उसमें भी जानवरों की बलि चढ़ाए जा रहे हो जो कि हमारी इकोनॉमी का पार्ट है, और तुम दे दनादन उनको उड़ा रहे हो, है ना। तो वो इन्होंने ख़त्म किया। इसका आना बहुत बड़ा एक तरह से मेजर, इसको ये कह सकते हैं कि एक टर्निंग पॉइंट था पूरे के पूरे सिस्टम में, यानी जो कुरीतियां वहां पे थी ना वो इन्होंने सारी खत्म कर दी। अब इसके अंदर देखिए कि पहले तीर्थंकर, इसकी पूरी कहानी अभी पढ़ेंगे। कहानी से पहले मैं थोड़ा सा आपको बता दूं कि पहले तीर्थंकर ऋषभनाथ हुए, ट्वेंटी थर्ड तीर्थंकर पार्श्वनाथ और ट्वेंटी फोर्थ यानी कि लास्ट तीर्थंकर जो हुए वो हुए वर्धमान महावीर, ठीक है। इन्हीं के बारे में पढ़ेंगे सारी की सारी चीज़ हम। स्टार्ट इन्होंने नहीं किया था, स्टार्ट इन्होंने नहीं किया था, लेकिन ये ट्वेंटी फोर्थ तीर्थंकर हुए थे, यानी कि इनके आने के बाद सब कुछ बदल गया। क्यों बदल गया? क्योंकि ये जो थे ना ये भी क्षत्रिय वंश से थे, और अभी देखेंगे हम इसके बारे में सब बताता हूं आपको। इनका जन्म हुआ कुंडल ग्राम में, जो कि वैशाली यानी बिहार के पास है, 540 बीसी में, 540 साल पहले, ठीक है। और इनके चाइल्डहुड का नाम वर्धमान था। इनके पापा का नाम जो था सिद्धार्थ था, जो कि हेड थे जंत्रिका क्लैन के। जैसे कि मैंने बोला कि ये क्षत्रिय फैमिली से थे, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जंत्रिका एक क्लैन थी, एक कबीला था जिसके हेड थे वो। लेकिन ये कोई बहुत बड़े राजा नहीं थे, ये भी ध्यान रखना, लेकिन है एक तरह से क्षत्रिय ही थे। और इन, जो इनकी मदर थी वो थी त्रिशला, और त्रिशला किसकी बेटी थी? एक तरह से लिच्छवी चीफ, लिच्छवी एक जगह है, वहां के चीफ चेतक की जो बहन थी, ठीक है, वो कौन थी?
<clears throat> चेतक की बहन को कौन थी? त्रिशला, ठीक है। अब हुआ क्या कि ये जो चेतक है इसी की जो डॉटर होती है, डॉटर, ये लिच्छवी कहाँ था? नेपाल के पास था। तो इसकी जो डॉटर है चेतक की, इसकी शादी किसके साथ होती है? बिंबिसार के साथ। और ये जो बिंबिसार है ये बिग बी है, यानी कि सब राजाओं का राजा है एक तरह से। ये स्टार्टिंग में इसी ने सब कुछ मतलब एकदम बहुत बड़ा मगध को बना दिया था, अलग अलग अलायंसेस करके। इसके बारे में अभी पढ़ेंगे हम। तो आप समझ सकते हैं कि जो एक तरह से सिद्धार्थ है, यानी कि ये एक तरह से जाते जाते रूट्स कहाँ पे मिल रही हैं? रिश्तेदारी में मिल रही है बिंबिसार के साथ। और बिंबिसार बहुत बड़ा राजा उस टाइम का, मगध साम्राज्य मतलब सब कुछ मगध ही है उस टाइम पे, ये समझ लीजिए। और वर्धमान यानी कि महावीर के एक तरह से रिलेशन कहाँ जा रहे हैं, एक तरह से आप देखेंगे तो बिंबिसार के साथ जा रहे हैं। हालांकि ये क्लैरिफाई नहीं है कि बिंबिसार ने इस रिलीजन को अडॉप्ट किया या नहीं किया। कुछ लोग दोनों ही धर्म, बुद्धिज्म वाले बोलते हैं कि हाँ बिंबिसार ने हमें प्रमोट किया, जैनिज्म वाले बोलते हैं हमें किया, बट ये कहीं पर भी क्लैरिफाइड नहीं मिलता कि किसको किया उन्होंने प्रमोट। हाँ ये जरूर मिलता है कि उन्होंने कुछ गिफ्ट्स बुद्धिज्म वाले लोगों को दिए थे, लेकिन ये नहीं मिलता कि उन्होंने प्रमोट भी किया था किसी भी धर्म को, ठीक है। अब इनके जो एल्डर ब्रदर हुए वो नंदीवर्धन हुए, और जो इनकी वाइफ थी वो यशोदा थी, और डॉटर थी जो अनुजा प्रियदर्शनी थी। अब यही अनुजा प्रियदर्शनी जो इनकी डॉटर है, इसकी शादी ये अपने ही एक चेले से करेंगे जिसका नाम हुआ करा जमाली, उससे शादी करेंगे, अभी देखते हैं हम। और 30 साल की उम्र में इनको एक तरह से इन्होंने अपना घर बाहर छोड़ दिया। इनको एकदम से ऐसा लगा कि भैया मैं कहाँ ये नौटंकी में लगा हुआ हूँ जीवन की, इन्होंने सब छोड़ दिया, ठीक है। और इनको फिर घर बार छोड़ के इन्होंने 12-13 साल तपस्या की। तो 12 साल तपस्या करने के बाद इनको जो ऑस्टेरिटी मिली, ऑस्टेरिटी प्लेस मतलब कि ज्ञान जहाँ मिला वो था जरंभिक विलेज। जरंभिक विलेज में क्या है, एक नदी बहती है रिजुपालिका रिवर, उस रिवर के पास एक ट्री था जिसका नाम था साल ट्री। उस ट्री के नीचे 12 साल तपस्या करने के बाद इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई। कहाँ पे? जरंभिक विलेज में। अब देखिए यहाँ पे पहले फॉलोअर कौन हुए इनके? जमाली, और इसी से ये अपनी जो बेटी अनुजा प्रियदर्शिनी है उनकी शादी कर देते हैं। अब उस टाइम पे मैंने आपको पहले भी बताया था जब मैं वैदिक काल पढ़ा रहा था कि वहां पे लोग ज़्यादा भाषा कौन सी इस्तेमाल करते थे? संस्कृत, जो नोबल लोग हुआ करते थे, बड़े लोग हुआ करते थे। लेकिन इन्होंने क्या किया, इन्होंने आम लोगों की भाषा बोली। आम लोगों की भाषा कौन सी थी? नेचुरल, प्राकृत। तो इन्होंने जितने भी अपनी टीचिंग्स दी वो सारी की सारी प्राकृत भाषा में दी, यानी नेचुरल लैंग्वेज में दी। इन्होंने बिल्कुल भी संस्कृत भाषा में नहीं दी। तो ये एक माइलस्टोन रहा जैनिज्म के लिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे कि ये कंटेम्प्रेरी किसके थे, अभी अभी समझा के आया हूँ कि एक रिश्तेदारी इनकी निकली बिंबिसार से, तो ये बिंबिसार राजा के कंटेम्प्रेरी हुआ करते थे। और डेथ जो उनकी हुई है 468 बीसी में हुई है। कहाँ पे हुई है? पावापुरी में। अब आप देख सकते हैं कि सारे के सारे क्वेश्चंस हमने कर लिए जो बनते हैं मेन, और इनके तीन नॉवेल्स पूछ लें, त्रिरत्न पूछ लें, तो वो क्या क्या है। एक है सम्यक दर्शन यानी कि राइट फेथ। अगर आप जैनिज्म में बिलीव करते हैं तो आप महावीर में बिलीव करेंगे, राइट फेथ रखेंगे इनमें। सम्यक ज्ञान यानी कि राइट नॉलेज, आपको करेक्ट नॉलेज होनी चाहिए और ये क्या है नॉलेज वगैरह अभी आपको समझ आएगा, थोड़ी देर रुकिए। और ऐसे ही सम्यक आचरण, यानी कि आपका राइट एक्शन भी होना चाहिए। अगर आप ये तीनों चीज़ें कर रहे हैं, ये तीनों चीज़ें कर रहे हैं तो आप एक सही जीवन जी रहे हैं, नहीं तो आप नहीं जी रहे हैं। और ये मैं पहले भी बता चुका हूँ कि जो बिंबिसार थे वो कंटेम्प्रेरी थे, महावीर और बुद्धा के भी कंटेम्प्रेरी यही थे। एक्चुअली में जब हम बुद्धिज़्म में जाएंगे तब हम देखेंगे कि बुद्धा भी इसी टाइम के ही हैं एक तरह से, मतलब महावीर के सात आठ साल बाद एक तरह से बुद्धिज़्म आ गया, मतलब इनके जन्म के सात आठ साल बाद बुद्धा आ गए, तो ये दोनों एक दूसरे के कंटेम्प्रेरी ही चल रहे थे। अब थोड़ी सी चीज़ें देखते हैं हम। इसके अंदर फोर वोज हैं। फोर वोज मतलब कि <clears throat> चार तरह की कस्में खानी है तुम्हें, एक तरह से ये समझ लीजिए। पहला है अहिंसा, कि हिंसा नहीं करनी है। दूसरा है सत्य, सत्य बोलना है। तीसरा है अस्तेय, अस्तेय मतलब कि कोई भी चोरी नहीं करनी है, नो स्टीलिंग। चौथा है अपरिग्रह, अपरिग्रह का मतलब है नॉन पोजेशन, यानी कि कोई प्रॉपर्टी, कोई भी अपने नाम पे मूवेबल इमूवेबल प्रॉपर्टी कुछ नहीं रखना, आपको एकदम छोड़ देना सब कुछ। और पांचवा है ब्रह्मचर्य, ब्रह्मचर्य का मतलब है कि ये जो भी आप औरतबाजी करते हैं, कुछ भी करते हैं, अयाशी करते हैं, हर चीज़ से खुद को दूर कर लेना। अब ये जो चार प्रिंसिपल्स थे ये तो दिए गए महावीर के प्रीडिसेसर्स के द्वारा, यानी कि जैसे पार्श्वनाथ हुए, उनसे पहले और भी बहुत सारे लोग हुए, तो टोटल चौबीस तीर्थंकर थे ना, तो चौबीसवें ये थे, तो इन्होंने एक ऐड किया, वो है ब्रह्मचर्य। तो ये अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि इनमें से बताओ कि कौन सा जो है <clears throat> मतलब वो वो महावीर ने ऐड की। तो गलती से भी आप बाकियों को मत कर देना, क्योंकि मल्टीपल ऑप्शंस आ सकते हैं अब एग्जाम में। तो आपको क्या करना है, आपको ब्रह्मचर्य को ही करेक्ट मानना है। यहाँ पे महावीर जी ने जो ऐड किया था वो ब्रह्मचर्य को किया था। क्या इस बात को आप समझ पा रहे हैं? आगे बढ़ते हैं हम। देखो इन्होंने क्या किया, जो इन्होंने ग्यारह गंधारों की फौज बनाई एक तरह से, कि जो एक तरह से इनके, एक तरह से ये कह लीजिए कि मंत्री कह लीजिए इनके, जो इनके बिल्कुल नियरेस्ट लोग थे। ये देखिए ये ग्यारह गांधार यहाँ पे खड़े हैं। इनको ये पहले ब्राह्मण हुआ करते थे, लेकिन बाद में जब ये जैनिज्म में आ गए तो ऑब्वियसली बात है ये जैन धर्म को फॉलो करने लग गए। दूसरा ये कि क्योंकि ये क्षत्रिय थे तो इनको बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिली राजाओं से, क्योंकि राजाओं ने देखा कि हमारे सिंहासन वैसे ही हिल रहे हैं वैदिक काल, वैदिक लोगों की वजह से, क्योंकि जो ब्राह्मण है वो अपना राज चलाने की कोशिश कर रहे हैं, तो उन्होंने इस धर्म को प्रमोट करना शुरू कर दिया। जो वैश्य थे उन्होंने भी पैसा इस धर्म में लगाना शुरू कर दिया कि भैया हम इसी धर्म के आश्रम बनाएंगे, इसी धर्म में सपोर्ट करेंगे। वो उन्होंने भी अपनी तिजोरियाँ खोल दी इस चीज़ के लिए। तो क्या हुआ कि ये एकदम से स्प्रेड होना शुरू हो गया। अब इसमें क्या हुआ कि ये ग्यारह गंधारों की रिस्पॉन्सिबिलिटी थी पूरे जैनिज्म को स्प्रेड करने की, लेकिन ये महावीर के स्वामी के बेसिकली डेथ के बाद भी इन्हीं को कंटिन्यू करना था। लेकिन हुआ क्या कि उनके जीते जी दस गंधारों की तो डेथ ही हो गई। तो जो इलेवेंथ गंधार बचे थे वो कौन थे? आर्य सुधर्मन। तो उन्होंने फाइनली फिर लास्ट गंधार वही बचे थे, तो उन्होंने फिर आगे जैनिज्म को प्रमोट किया। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं बताता हूँ आपको तीन चीज़ें कि अभी हमने सम्यक आचरण, सम्यक वो जो था फेथ वाला, ये देखो ना, ये वाला सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक आचरण, ये है क्या चीज़ें हैं, इसको आप इन चीज़ों से समझ सकते हैं कि जो महावीर स्वामी हैं इन्होंने ये तीन चीज़ों के ऊपर काम किया। ये तीन क्वेश्चन आपसे पूछते हैं तो आप क्लैरिफाई हो जाएंगे कि आप जैन धर्म के फॉलोअर हैं कि नहीं है। पहला क्वेश्चन ये आपसे पूछेंगे कि क्या भगवान है, क्या खुदा एग्जिस्ट करता है, क्या वो अल्लाह ताला, भगवान, प्रभु, ठीक है, जीसस, जो भी आप उसको कहना चाहें, जिस भी नाम से बुलाना चाहें, क्या वो एग्जिस्ट करते हैं? आप अगर बोलते हैं नो तो एकदम करेक्ट है, आप जैन धर्म के पक्के फॉलोअर हैं, आप एकदम सही डायरेक्शन में हैं, यानी आपको करेक्ट नॉलेज है। दूसरा अगर पूछते हैं कि दुनिया जो है वो कभी एग्जिस्ट मतलब किसी क्रिएटर ने नहीं बनाई, वो पहले से ही एग्जिस्ट करती है, क्या ये सच है कि झूठ है? यानी कि दुनिया को किसी भगवान ने नहीं बनाया, किसी क्रिएटर ने नहीं बनाया, दुनिया पहले से ही है। तो अगर आप बोलते हैं कि यस, तो बिल्कुल आप जैनिज्म यानी कि आपको करेक्ट नॉलेज है, जो ये बोलते हैं ना करेक्ट ज्ञान है, तो करेक्ट ज्ञान है आपको। तीसरा ये बोलते हैं कि सोल जो है वो हर ऑब्जेक्ट में है, यानी हर छोटी छोटी वस्तु में भी सोल है। तो अगर आप बोलते हैं यस, जी हाँ, तो फिर आप एक तरह से करेक्ट नॉलेज है आपके पास, यानी कि ये तीन चीज़ों को फॉलो करते हैं। एक और चीज़ के साथ चीज़ बता दूं मैं, इन्होंने दो तरह के ट्रेड हुए, एक तो एग्रीकल्चरल हुआ और दूसरा क्या हुआ, ट्रेड हुआ। दो तरह के काम हुए, इन्होंने दोनों को प्रमोट किया। इन्होंने बोला कि जो जैन धर्म के लोग हैं वो इन्हीं दोनों को काम कामों को करेंगे, लेकिन एग्रीकल्चर को कोशिश करेंगे कि ना करें। इसको इन्होंने सिन बोला, पाप बोला एग्रीकल्चर को। क्यों क्यों बोला इन्होंने? क्योंकि उस टाइम पे क्या है कि जब आप खेत हल जोतते हैं, खेत को जोतते हैं, तो बहुत सारे छोटे छोटे जीव होते हैं नीचे, अर्थवॉर्म्स होते हैं, उनकी हत्या हो जाती है एक तरह से। या फिर आपने देखा होगा कि आपके खेत में कोई सांप आ गया तो आप उसको मार देते हैं, कुछ भी कह लीजिए। तो कहने का मतलब है कि इनको लगता था कि ये जीव हत्या है, तो ये नॉन वायलेंस में बिलीव करते थे। तो ये अपने फॉलोअर को बोलते थे एग्रीकल्चर मत यूज़ करो, तुम्हें कमाई करनी है अपनी आजीविका का साधन, तो ट्रेड कर लो तुम, कम से कम तुम हत्या नहीं करोगे उसके अंदर, ठीक है। ये इनके प्रिंसिपल्स थे बेसिकली। आगे बढ़ते हैं हम। अब देखिए कि आर्य सुधर्मन जो हुए, अभी अभी मैंने समझाया आपको, वही बचे थे ग्यारह गंधर्वों में से। अब उनके बाद कौन आया? फिर जम्बू आया। ये देखिए जम्बू के बाद कौन आता है? प्रभावा आता है। प्रभावा के बाद स्वयंभव आता है और स्वयंभव के बाद संभूति विजय आता है। संभूति विजय जो है ये कंटेम्प्रेरी किसके हैं? धनानंद के। अभी हम बात करेंगे धनानंद की भी। जी हाँ, आपने देखा होगा धनानंद, ये वही वाला धनानंद है जिसके साथ चंद्रगुप्त मौर्य लड़ते हैं। और उसके बाद फिर आते हैं भद्रबाहु, ठीक है। अब यहाँ पे ये जो है ये इंपॉर्टेंट है, भद्रबाहु, ये कंटेम्प्रेरी किसके हैं? चंद्रगुप्त मौर्य के कंटेम्प्रेरी हैं। अब ये सब राजाओं की भी बात करेंगे, सब कुछ पैरेलल चल रहा है। देखो अब एक एक करके ही बात करनी पड़ेगी ना, मैं ऐसा तो है नहीं कि जैनिज्म के बीच में फिर राजाओं को भी सबको ले आऊं, एक एक बात बात करके बात करेंगे तभी बात बनेगी। अगर सबको एक साथ घुसा दूंगा इसी में तो फिर ऐसे पता नहीं लगेगा। तो अभी आप इसी पे स्टिक करेंगे, बहुत ध्यान से बनाइए ये सारी की सारी पीपीटी मैंने। अब जो क्या होता है, जो भद्रबाहु है ये जो है <clears throat> ये अब मेन बंदा है, ये ठेरा है, ये सारे के सारे क्या है, ठेरा जैन धर्म के। अब भद्रबाहु क्या कर रहा है, ये स्प्रेड कर रहा है जैनिज्म को। अब यहाँ पे दो तरह की चीजें पिक्चर में आती हैं, श्वेतांबर और दिगंबर। ये जो धर्म है ना एक ही हुआ करता था, लेकिन बाद में जाके क्या हुआ, श्वेतांबर और दिगंबर में ये कन्वर्ट हो गया। ऐसा कैसे हो गया? यानी कि दिगंबर का मतलब जो क्लोथ्स नहीं पहनेंगे, नंगे रहेंगे, और श्वेतांबर का मतलब है जो श्वेत सफेद क्लोथ पहनेंगे। तो ये दो पार्ट्स में क्यों डिवाइड हो गया, आज मैं उसका यहाँ पे पिक्चर आपको दिखाता हूँ। एक्चुअली में क्या हुआ कि <clears throat> भद्रबाहु ने आके चंद्रगुप्त मौर्य को बोला कि भैया तुमने जितना यहाँ पे नाश किया है ना, जितना तुम लोगों ने इतना अपना साम्राज्य फैला दिया है और इतने लोगों का खून बहा दिया, हजारों लोगों का तुमने, लाखों लोगों का खून बहा दिया सिर्फ अपना राज्य बढ़ाने के लिए, तो होगा क्या कि यहाँ गंगा रिवर पे तुम्हारे इस पाप की वजह से फैमाइन आएगी। बारह साल तक वो जो फैमाइन है, वो आपदा है जो है नेचुरल डिजास्टर, वो बारह साल तक रहेगा। इन्होंने ये आके ताना मारा चंद्रगुप्त मौर्य को। तो उस टाइम पे काफ़ी समय बीत चुका था, चंद्रगुप्त मौर्य ऑलरेडी बहुत ज़्यादा अपना राजपाट भोग चुके थे। तो उनको एकदम से उनका अंतरात्मा जागी और उन्होंने सोचा कि भैया क्या सच में मेरी वजह से ऐसा हो रहा है। तो उन्होंने अपने पापों से मुक्ति पाने के लिए इनके साथ आके मिल गए जैन धर्म में, और उन्होंने अपना सारा राजपाट त्याग दिया और अपने बेटे को सारे का सारा राजपाट दे दिया बिंदुसार को। अब यहाँ पे क्या होता है, भद्रबाहु को पता है कि यहाँ पे फेमाइन आनी है, तो भद्रबाहु क्या बोल रहे हैं कि भैया हम यहाँ से कहीं और चले जाते हैं, जब हमें पता है कि यहाँ फेमाइन आने वाली है, हम यहाँ पे जीवित नहीं रह पाएंगे उतना प्रॉपरली, यानी कि हो सकता है हम जीवित रहे, रिसोर्सेज कम हो जाएंगे, क्यों यहाँ पे घुटन में रहना, कहीं और चले जाते हैं। तो चंद्रगुप्त मौर्य ने भी इनकी बात मान ली, तो चंद्रगुप्त मौर्य भी इनके साथ, चंद्रगुप्त मौर्य सीएम लिख देता हूँ, ये भी इनके साथ निकलने को तैयार हो गए। अब जो पीछे लोग बचे, वो स्थूल बाहु जो एक व्यक्ति था, वो भी जैन धर्म के ही मतलब पालन करता था एक तरह से, मान लीजिए कि वही स्प्रेड कर रहे थे, तो वो जो है वो और उनका ग्रुप एक पीछे रह गया, और ये जो लोग हैं इन्होंने डिसाइड किया कि हम चले जाएंगे। तो ये कहाँ पे गए, श्रावण बेलागोला में गए, कर्नाटका के अंदर एक जगह श्रावण बेलागोला। तो वहां पे ही इन्होंने बहुत ज़्यादा इस धर्म को स्प्रेड किया, जैन धर्म को, और चंद्रगुप्त मौर्य ने बहुत ज़्यादा स्प्रेड किया, और एंड में इन्होंने एक तरह से समाधि ले ली इसी धर्म के, एक तरह से जैसे बुद्धिज्म में होता है ऐसी इसमें होता है कि परिनिर्वाणा होता है उसमें, ऐसी इसमें भी होता है। तो उन्होंने वो सेट्स ऑफ प्रिंसिपल फॉलो करके अपना प्राण त्याग दिए एक तरह से, ये समझ लीजिए। लेकिन अब क्या होता है, बारह सालों के बाद जब भद्रबाहु वापस से वापस से भद्रबाहु अपने लोगों के साथ वापस आते हैं, अभी तक देखिए सब लोग कपड़े पहनते थे, ये ध्यान रखना, लेकिन अब जब ये वापस आ रहे हैं तो वापस कहाँ आ रहे हैं, मगध के अंदर आ रहे हैं। और मगध में क्या स्थूल बाहु बैठा है, और वो लोग क्या पहन रहे हैं, वो अभी भी सफेद कपड़े पहन रहे हैं। लेकिन लेकिन जैसे ही वो स्थूल बाहु और उनके जो आ, क्या कहते हैं चेले होते हैं, वो भद्रबाहु और उनके चेलों को देखते हैं तो वो हैरान रह जाते हैं, किसी के भी तन पे कपड़ा नहीं था। तो उनको लगता है कि भैया क्या हरामखोरी करके आ रहे हैं ये लोग, इनके माइंड में एकदम से ये चीज आती है कि भैया ये क्या है ऐसे, मतलब ये धर्म भ्रष्ट करके आ रहे हैं, तो ये विरुद्ध हो जाते हैं इनके।
और उल्टी सीधी बातें बोलना इनको शुरू कर देते हैं। अब क्या होता है कि ये बोलते हैं कि भैया ऐसा कोई सीन है नहीं है, तुम हमें फालतू का ज्ञान मत दो भैया, क्योंकि ये बोलते हैं कि भाई तुमने अपने तन पे वस्त्र क्यों नहीं पहन रखे। तो उन्होंने बोला कि जो महावीर स्वामी है उन्होंने बोला था कि तुम्हें सब कुछ त्याग देना है, नॉन पोजेशन। अभी थोड़ी देर पहले समझा के आया हूं ना, क्या समझाया था मैंने? अपरिग्रह, नॉन पोजेशन, यानी कि तुम्हें कुछ भी ऑन नहीं करना है, कुछ भी नहीं रखना है खुद के पास, सब दे देना है। तो वो बोल रहे हैं कि भैया उन्होंने बोला कि कुछ भी नहीं रखना तो फिर कपड़े भी नहीं रखेंगे हम, इसीलिए हमने कपड़ों का भी त्याग कर दिया है। लेकिन ये बोल रहे थे कि भैया ना, ये तो एक्सेप्टेबल ना है। तो यहाँ पे जाके इनका थोड़ा सा पेच फंस जाता है और फिर ये बोलते हैं कि आपस में विचार विमर्श करते हैं कि भैया अब रहना तो है ही है, तो क्या किया जाए। तो आपस में विचार विमर्श करके दो सेगमेंट्स बना देते हैं, एक श्वेतांबर एक दिगंबर बना देते हैं। दोनों ही सही हैं अपनी अपनी जगह पे, जिसको उस प्रिंसिपल्स के साथ रहना उसमें रहे, जिसको इसमें रहना वो इसमें रहे। ठीक है भाई, तो ये पूरी की पूरी कहानी हुई जैनिज्म की। अब हम बुद्धिज्म की तरफ बढ़ते हैं। बुद्धिज्म में देखिए कि ये भी कब की बात है, बिल्कुल उसी टाइम की बात है। तो एक तरफ जैनिज्म उठ रहा है, दूसरी तरफ बुद्धिज्म उठेगा। अब अब बुद्धिज्म में क्या है कि इनका बर्थ कब होता है, 563 बीसी के आसपास होता है, और कहाँ पे होता है, लुम्बिनी में होता है, नेपाल में। चाइल्डहुड का नाम इनका सिद्धार्थ है और दूसरा नाम भी है इनका एक तथागत, और फैमिली नाम में इनको गौतम भी बोला जाता था। अब इनके फादर का नाम है शुद्धोदन और मा, माता का नाम है महामाया देवी। ये इनके बर्थ के कुछ समय के बाद ही गुजर गई और फिर इनकी जो एक तरह से मुंह बोली माँ बनाई गई, फोस्टर मदर, वो कौन थी, प्रजापति गौतमी। तो इन्होंने इनको पाला। उसके बाद जो इनकी वाइफ थी वो कौन सी थी, यशोधरा। वहाँ पे यशोदा था या यशोधरा है, बहुत कॉमन चीज़ें हैं इन दोनों में, और दिखने में भी सब कुछ कॉमन लगता है, धर्म भी सेम सा लगता है, इसीलिए कंफ्यूज मत होना दोनों में। सन जो है इनके वो राहुल हैं, कजन ब्रदर जो है देवदत्त हैं, और फर्स्ट टीचर जो इनके हुआ करे वो अलारा कलाम, अलारा कलाम हुए। सेकंड टीचर इनके रुद्रक रामपुता हुए। यानी कि बुद्धा ने एक्चुअली में ना बहुत जगह पे गई ये, अपने बहुत सारे लोगों से ज्ञान प्राप्त किया। अभी सब देखेंगे इनके बारे में, पहले मेन मेन क्वेश्चन देख लो, उसके बाद कहानी पे तो आऊंगा ही मैं अभी। और ऑस्टेरिटी साइड मतलब कि इनको ज्ञान कहाँ प्राप्त हुआ, बोध गया में इनको ज्ञान प्राप्त हुआ। और <clears throat> ड्यूरेशन कितनी, छः साल के, छः साल की ड्यूरेशन के बाद इनको छः साल भटके ये बहुत जगह पे, उसके बाद इनको ज्ञान प्राप्त हुआ। एंड में जाके ये क्या हुआ कि <clears throat> एक रिवर है, रिवर के किनारे पे बैठ गए, वहाँ अभी हम सब देखेंगे, तो वहाँ पे इन्होंने 45 डेज तक मेडिटेशन किया, उसके बाद इनको नॉलेज की अटेनमेंट हुई थी। अब इन्होंने घर कब त्याग दिया था, 29 साल की उम्र में। इसको क्या बोलते हैं, महाभिनिष्क्रमण, ठीक है।
और ये कंटेम्प्रेरी किसके थे? बिंबिसार और उदयन के। उदयन कौन था? बिंबिसार का बेटा था। उदयन बिंबिसार की हत्या करके खुद बैठ जाता है राजगद्दी पे। अभी हम आएंगे राजाओं पे आएंगे, अभी हम पहले मेन संतों की बात कर लें फिर राजाओं पे आएंगे, क्योंकि रिलीजन चल रहा था वैदिक, तो हमने सारे का सारा पहले रिलीजन कवर कर लिया, साथ के साथ फिर राजाओं की बात भी करेंगे। और अटेनमेंट ऑफ नॉलेज जो है इनको निरंजना रिवर के पास हुआ 35 साल की उम्र में, गया के अंदर, ठीक है, बोध गया में। और ये 35 साल उम्र लिखी है इनकी, लेकिन कितने दिन इन्होंने मेडिटेशन वहाँ पे किया बैठ के? 45 डेज। एक्चुअली क्या है कि ये पूरा भटकते रहे भटकते रहे छः सात साल, तो इन इन्होंने बहुत सारे लोगों से ज्ञान लिया, बहुत सारे लोगों से बातचीत की, लेकिन कहीं भी इनको सेटिस्फेक्शन नहीं फील हुई कि यही अल्टीमेट ज्ञान है। तो इन्होंने फिर एंड द एंड जाके जब ये बैठे खुद मेडिटेट किया, वो सब चीज़ें रिकॉल की, तब इनको समझ में आया। देखिए यहाँ पे बात समझने वाली है कि इन्होंने छः साल तक जितना भी ज्ञान लोगों से लिया, फिर इन्होंने बैठ के जब उसका मनन किया ना, तो उसको अटेनमेंट ऑफ नॉलेज बोलते हैं। ध्यान देना, इसमें ये नहीं है कि आप बैठ गए समाधि में ओम ऐसे करने बैठ गए और तुम्हें ज्ञान प्राप्त हो गया, ये बिल्कुल मिसअंडरस्टूड थिंग है। इन्होंने पहले बहुत सारे लोगों से ज्ञान प्राप्त किया, उसके बाद उसमें करेक्शंस की बैठ के अपने माइंड के अंदर क्लियर हुए कि क्या सही है क्या गलत है, जो गलत था उसको क्रॉस करते गए, जो सही था उसको करेक्ट करते गए, ऐसे किया इन्होंने। फिर <clears throat> इन्होंने बोधत्वा फोर्टी नाइन्थ डे, मैंने 45 बोल दिया था क्या, फोर्टी नाइन्थ होगा फिर, ठीक है, 45 दिन 49 दिन, इतना क्लोज ऑप्शन नहीं आएंगे तो याद रखना। संबोधि ट्री के नीचे है, बोधि ट्री के नीचे हुआ ये। तो इन्होंने पहला जो अपना सरमन दिया, पहला उपदेश दिया, उसको जो बोलते हैं उसको बोलते हैं धर्म चक्र प्रवर्तन। ये इन्होंने दिया सारनाथ में, नियर वाराणसी। अक्सर पेपर में पूछ लेता है कि पहला सरमन इन्होंने कहाँ दिया और उसको क्या बोलते हैं, तो उसको धर्म चक्र प्रवर्तन बोलते हैं। कहाँ दिया इन्होंने? सारनाथ में दिया, जो कि बनारस के पास है। He gave maximum sermons at Shravasti, सबसे ज़्यादा इन्होंने सरमन्स श्रावस्ती में दिए। और ये कंटेम्प्रेरी किसके थे? बिंबिसार के और उदयन के, अभी अभी मैं बता के भी आया हूँ। और सारनाथ में इन्होंने एस्टेब्लिश किया अपना संघ। संघ में वही लोग जो बिल्कुल भिक्षु बनते थे ना, वही लोग संघ में आते थे। इसमें भी बहुत सारी कंडीशन होती थी कि आप सोल्जर नहीं होने चाहिए या फिर आपने किसी से कर्जा नहीं लिया हो तभी आप यहाँ पे भिक्षु बन सकते हैं, संघ के अंदर आ सकते हैं। बहुत सारी और भी इसमें ऐसी ऐसी चीज़ें रहती थी। अब क्या है कि ये वीडियो वैसी नहीं है कि मेरे को यूपीएससी या पीएससी की तैयारी करवानी है। कभी मेरे को मौका मिला तो मैं इतनी डिटेल में बताऊंगा ना एक एक चीज़ें कि आपको मज़ा आ जाएगा उन चीज़ों में। लेकिन अब क्या है कि टू द पॉइंट चीज़ों को रख रहा हूँ मैं, कोशिश कर रहा हूँ कि कहानियाँ बना के और जो जो मेन मेन चीज़ें वो आपके तक लाई जाएँ, ठीक है। नहीं तो फिर बहुत लंबी वीडियो बन जाएगी, मेरे को कम से कम पच्चीस तीस घंटे हो सकता है एंशिएंट ही पढ़ाने में लग जाए, फिर ऐसे तो गड़बड़ हो जाएगी। हमें ये चार से पाँच घंटे में ख़त्म करना है सारे का सारा। अब संघ इन्होंने बनाया और वहाँ पे लेडीज़ भी अलाउड थी। और फर्स्ट लेडी कौन थी? प्रजापति गौतमी, जो इनकी फोस्टर मदर थी। और पांच ग्रेट सिंबल हैं जो पूरे के पूरे धर्म को डिफाइन करते हैं। इसमें इवेंट्स जो हैं अलग अलग इवेंट्स को डिफाइन करते हैं। जैसे जो गौतम बुद्ध का बर्थ है उसको डिफाइन किया जाता है लोटस से या एलिफेंट से या बुल से। मेनली लोटस से किया जाता है, अगर पेपर में लोटस आए तो लोटस को क्लिक करना। और दूसरा है कि ग्रेट डिपार्चर, या <clears throat> एक तरह से इन्होंने जो त्याग किया एक तरह से, ये समझ लीजिए ग्रेट डिपार्चर का मतलब त्याग मतलब कि जैसे घर त्याग कर दिया, तो ये जो है ये हॉर्स से डिफाइन किया जाता है। नेक्स्ट है एनलाइटनमेंट, कि इनको जो ज्ञान की प्राप्ति हुई वो ज्ञान की प्राप्ति बोधि ट्री से डिपिक्ट की जाती है क्योंकि उसी के नीचे हुई थी, इसको निर्वाणा भी बोल देते हैं। और जो फर्स्ट सरमन दिया जिसको हम बोलते हैं वी, इसको नोबल पाथ बोलते हैं, इसको आठ चक्र, आठ, एक दो तीन चार, ठीक है, ये आठ स्पोक्स वाले व्हील से इसको डिफाइन किया जाता है पहले सरमन को, और इसको नोबल पाथ भी बोला जाता है, और इसको क्या बोलते हैं, धर्म चक्र प्रवर्तन भी बोलते हैं एक तरह से, ये समझ लीजिए। और लास्ट है डेथ, तो डेथ को किससे डिफाइन किया जाता है, स्तूपा से और इनके फुटप्रिंट से, और इसको क्या बोलते हैं, परिनिर्वाणा। ये था निर्वाणा, निर्वाणा मतलब अटेनमेंट ऑफ नॉलेज, परिनिर्वाणा मतलब जीवन को त्याग कर देना, मोक्ष प्राप्त कर लेना। और जो इनकी डेथ होती है वो 483 बीसी में होती है, कुशीनगर में, उत्तर प्रदेश में। ठीक है भाई, ये तो इनके बारे में पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन थी जो सीधा सीधा क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और ये इनके एट फोल्ड पाथ है, इसको भी पढ़ लेना, कई बार पेपर में आ सकता है। सम्यक दृष्टि मतलब राइट अंडरस्टैंडिंग, सम्यक संकल्प मतलब राइट रिजॉल्व, सम्यक वाणी मतलब राइट स्पीच जो बोलते हो आप, सम्यक कर्म मतलब कि सही एक्शन, सही काम कीजिए, सम्यक अजीव मतलब कि राइट लिविंग, जो आप काम कर रहे हैं अपनी आजीविका के लिए वो सही होना चाहिए, सम्यक व्यायाम मतलब राइट एफर्ट्स आप जो लगाएं, सम्यक स्मृति मतलब कि राइट माइंडफुलनेस, अपना दिमाग अपने थॉट्स क्लियर रखिए, सम्यक समाधि मतलब राइट सेल्फ कंसंट्रेशन। ठीक है भाई, तो ये इनके एट फोल्ड पाथ है जिसको फॉलो करना होता है। बाकी जो इनके बहुत सारे और भी रूल्स थे, ढाई सौ से ज़्यादा रूल्स थे, तो वो मैं वही कह रहा हूँ ना, वो आपके पेपर के हिसाब से ज़रूरी नहीं है, आपको जो वनडे एग्जाम्स थे ना उसमें वो सब नहीं पूछा जाएगा। अब देखिए इनकी कहानी की भी बात कर लेते हैं, इनको कहाँ से ये सब चीज़ें आई अंदर से। एक्चुअली में क्या हुआ कि जैसे कि मैंने बताया कि इनकी माताजी की डेथ हो गई थी बचपन में ही, और जब इनका बर्थ हुआ था तब आठ साधुओं को बुलाया गया था। उनमें से सात साधुओं ने बोला था कि या तो ये बंदा चक्रवर्ती सम्राट बनेगा या फिर ये संन्यासी बन जाएगा। और जो आठवां साधु था उसने बोला था कि भैया ये हंड्रेड परसेंट है कि ये संन्यासी ही बनेगा। तो इनके पापा जी हो गए तंग, उन्होंने बोला शुद्धोधन साहब ने कि भैया ये तो गड़बड़ हो गई है। तो उन्होंने क्या किया, इनके लिए एक महल बनवाया, महल में सब सुख सुविधाएं दी, दुख का नामो निशान नहीं, दुख है ही नहीं था। और इनको वहां पे अंदर फुल ऑन इंजॉयमेंट दी गई कि तुम ये करो, मजे करो तुम। लेकिन क्या हुआ कि ये अक्सर इनका मन करता था बाहर जाने का कि बाहर क्या है, बाहर क्या है। अब एक दिन ये लड़ पड़े कि भैया हमें तो जाना है बाहर, बहुत हो गया, हमें कैद करके रखा हुआ है, बहुत सारे मजे दे दिए, अब हम बाहर निकल के देखना चाहते हैं कि बाहर क्या है। अब हुआ क्या, जब ये बाहर निकलते हैं तो राजा साहब क्या करते हैं, अपने मेन जो होता है रथी, उसको भेज देते हैं कि भैया जाओ तुम इसके साथ, कहीं और कुछ कल्याण ना हो जाए तो जाओ और इनको भ्रमण करवा दो राज्य का और दिखाना बढ़िया बढ़िया जगह ही सारी। लेकिन अब ये कुदरत का करिश्मा था कि बढ़िया बढ़िया जगह कहाँ से दिखाते। पहली जब निकले तो फर्स्ट इनके साथ इंसिडेंट हुआ कि ये एक ओल्ड मैन से मिले। तो आज तक इन्होंने बुढ़ा आदमी देखा ही नहीं था भैया। तो इन्होंने अपने उससे पूछा रथी से कि भैया ये क्या है, ये इतना बुढ़ापा क्यों आ रखा है इसको, ये इतना कमज़ोर क्यों है? तो उसने बताया कि क्योंकि ये वृद्ध हो गया है। और फिर इन्होंने पूछा कि क्या मैं भी वृद्ध हो जाऊंगा? तो वो हंसते हुए बोलते कि ये तो सभी को ही होना है, तो तुम भी वृद्ध हो जाओगे एक दिन। तो एकदम से इनके दिमाग में ठनकी कि भैया मतलब मैं आज ऐसा हूँ और कल को ऐसा हो जाऊंगा। एकदम से ठनकी इनके दिमाग में कि ये क्या है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, चलो यहाँ तक ठीक था, तो इनको एक बीमार आदमी मिलता है। बीमार आदमी मिलता है तो ये बोलते हैं कि इसको क्या हुआ? तो उन्होंने बोला कि राजकुमार, सारथी ने बोला कि राजकुमार ये तो बीमार है। तो बोलते अच्छा मैं भी बीमार हो सकता हूँ? तो ये बोलता कि हाँ आप भी बीमार हो सकते हैं। कोढ़ी व्यक्ति मिल गया कि तुम्हें भी कोढ़ हो सकता है, तुम्हारा भी शरीर का अंग अंग गल सकता है। अगेन इनके दिमाग में ठनकी भैया कि ये क्या है, मतलब हमारा ये शरीर है ये कुछ काम का ही नहीं एक तरह से, ये ऐसा है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं तो ये डेड बॉडी देख लेते हैं, राम नाम सत्य हो रहा है, चल रहा है, लेके जा रहे हैं चार लोग उसको कंधे पे उठा के। तो अब ये फिर पूछते हैं कि इसको लेके कहाँ जा रहे हैं? तो बोलते हैं जलाने के लिए लेके जा रहे हैं। बोलते हैं इसको जला देंगे। तो अगेन वो कंफ्यूज। तो वो सारथी हंसने लग गया, बोलता कि भैया सबको ही एक दिन छोड़ के जाना है। तो वो बोलते मुझे भी छोड़ के जाना पड़ेगा ये संसार। तो वो बोलते सारथी कि बिल्कुल आपको भी छोड़ के जाना पड़ेगा ये संसार। अगेन ठनकी इनके दिमाग में, एकदम माइंड खराब हो गया इनका, यहाँ पे एकदम परेशान हो गए ये कि ये चल क्या रहा है, मेरे को तो आज तक ये बातें पता ही नहीं थी। अब सोचिए कि जिसने सुख ही सुख देखा हो, कभी दुख देखा ही ना हो, उसको एकदम से दुख ही दुख दिख जाए तो क्या हो, पगला नहीं जाएगा वो इंसान। तो इसीलिए सुख और दुख दोनों जरूरी हैं। अब आगे थोड़े से बढ़े तो इनको थोड़ी शांति मिली। इन्होंने एक साधु को देखा, असेटिक, वो अपना तपस्या में लीन था, उसके चेहरे में एकदम शांत भाव था, जिसको देख के इनका मन एकदम से तृप्त हुआ। अब यहाँ पे जब इन्होंने ये सारे इवेंट्स देखे तब इनका माइंड चेंज हुआ। फिर एक रात ये आ, अपनी पत्नी को अपने बच्चे को छोड़ के निकल लिए अपने घर से बाहर, और उसके बाद मुड़ के नहीं देखा इन्होंने। और आगे फिर बहुत लंबा काल रहा जिसके अंदर इन्होंने नॉलेज गेन की और फिर अलग-अलग जगह पे उस नॉलेज को प्रोपागेट किया। अब कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें और, इनकी थॉट प्रोसेस क्या थी, क्या ये भगवान में बिलीव करते थे? इसका उत्तर है हाँ भी और नहीं भी, यानी कि इन्होंने कभी भी ना तो हाँ बोला इस चीज़ के लिए, ना ना बोला। भगवान है कि नहीं है, इन्होंने बिल्कुल इस चीज़ पे कोई टिप्पणी ही नहीं दी अपनी। नेक्स्ट है सोल के ऊपर ये बिलीव करते थे कि सोल होती है कि नहीं होती। महावीर स्वामी भगवान को नहीं मानते थे, उन्होंने क्लैरिफाई किया, इन्होंने कोई क्लैरिफिकेशन नहीं दिया इसके लिए। सोल की बात करें तो उन्होंने बोला महावीर स्वामी ने कि सोल होती है, जबकि इन्होंने बोला कि सोल नाम की कोई चीज़ नहीं है, कुछ नहीं होता सोल सोल।
नेक्स्ट, कास्ट सिस्टम को महावीर स्वामी ने भी मना किया और इन्होंने भी मना किया कि कास्ट कुष्ट कुछ नहीं होती है, ये फालतू की वर्ण व्यवस्था बनाई गई है कुछ लोगों के द्वारा, इसका कोई लेना देना नहीं है इस चीज़ में। नेक्स्ट है, इन्होंने वैदिक ज्ञान जो वेदों की अथॉरिटी थी उसको चैलेंज किया, इन्होंने कंप्लीटली उसको रिजेक्ट कर दिया कि भैया ये जो तुम वेद बना के बैठे हो, इतना इसके अंदर तुम बलि दे रहे हो लोगों की, जादू टोना चला रहे हो, जंतर मंतर तंत्र चला रहे हो, ये कंप्लीटली इन्होंने रिजेक्ट कर दिया। तो इसीलिए ये जो है ये रेवोल्यूशनरी काम था एक बहुत बड़ा जो इन्होंने किया। बुद्धिज़्म वालों ने किया, जैनिज़्म वालों ने किया, इनका आना बहुत ज़रूरी था, तब जाके सती प्रथा जैसी भी चीज़ें हो रही थी, बहुत कुछ हो रहा था समाज में, तब जाके उस पर कुछ ना कुछ लगाम लगनी शुरू हुई। और फिर यहाँ से आगे जब हम देखेंगे ना तो आगे चमत्कारों की भी बात शुरू हो जाएगी। हम देखेंगे कि अपने ही ग्रंथों में, हमारे ही पुराणों में अलग अलग तरह के पुजारी ने चमत्कार डलवा दिए, उसने जो काम वो खुद नहीं कर सकता था उसने भगवान से करवा दिए वो काम, कि भगवान ऐसा किया करते थे। मान लीजिए कि जैसे सती प्रथा है तो उन्होंने भगवान राम के द्वारा वो काम करवाया माता सीता के लिए और बोल दिया कि ये तो अग्नि परीक्षा तो तुम्हें देनी पड़ेगी, तुम्हारा पति गया लुढ़क गया, अब तुम भी लुढ़को, और उसके बाद पूरे गहनों के साथ लुढ़को। तो उसके बाद वो जो सोना होता था उसका जो पूरा बंडल बन जाता था, बाद में वो पुजारी उसको उठा के ले जाता था, सिर्फ सोने के चक्कर में लुढ़का दी कई औरतें। तो ऐसे भी हाल हुए, ठीक है। तो बहुत सारी ऐसी, फिर बाद में इन्होंने क्या किया, अपने ही ग्रंथों में बहुत मिलावट कर दी, बहुत सारे चमत्कार घुसा दिए कि जी भगवान ने तो ये कर दिया, भगवान ने वो कर दिया। जबकि आप खुद सोचिए कि अगर हम आज की डेट में सपोज कीजिए, मैं एग्जांपल के तौर पे आपको कुछ समझाता हूँ, आप खुद बताना ये सही है कि नहीं है। मैंने आपको पहले भी बताया था ईश्वर और भगवान में डिफरेंस। तो ईश्वर जो है वो एक है कंप्लीटली, हालांकि बुद्धिज़्म जैनिज़्म उसको फॉलो नहीं करते हैं, मैं एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूँ वैदिक थ्योरी का ही। जो ईश्वर है वो एक ही है, मैं वैदिक थ्योरी ही बता रहा हूँ आपको। और जो भगवान है, मैंने पहले भी बताया था कि कोई भी हो सकते हैं जो श्रेष्ठ व्यक्ति है लेकिन वो मानव जीवन में है, उसको भगवान बोलते हैं। तो ये हो सकता है कि ईश्वर ने ईश्वर ने अपना एक अवतार नीचे भेजा धरती पे, ठीक है, और उसको हमने भगवान बोल दिया। और उन्होंने क्या किया, इस अवतार को ना जो भेजा, इन्होंने ह्यूमन फॉर्म में भेजा, आदमी के शरीर में ही भेजा, ठीक है, मिट्टी के शरीर में ही भेजा। अब ये बताओ मेरे को कि जिस भगवान ने सारी कायनात, सारी की सारी नेचर बनाई है और नेचर के अंदर सेट ऑफ रूल्स है, ठीक है, जिसको कि कोई ब्रेक नहीं कर सकता, जो आया है वो जाएगा। आप ऐसे नहीं बोल सकते कि मैं हमेशा के लिए यहीं रहूंगा, जो जवान है वो बूढ़ा भी होगा, जो पैदा है वो मरेगा भी। सेट ऑफ रूल्स है नेचर के, समझना इस चीज को, ठीक है। और जो भगवान है, जिसको आप भगवान बोल रहे हो, वो आए, कोई भी भगवान का नाम ले लीजिए, चाहे भगवान श्री कृष्ण का, भगवान राम का, जिनका भी आप नाम लेना चाहें, वो आए इस धरती पे। अब कमाल की बात ये है कि हम लोगों ने क्या बोल दिया कि ये तो भैया चमत्कार करते थे। आज आप देख लो दस बाबा इकट्ठे हो जाएंगे, वो बोलते हैं कि ये भगवान चमत्कार करते थे, वो भगवान चमत्कार करते थे। सीखने लायक था इनके जीवन से, इन उन्होंने अपने जीवन में क्या क्या अच्छे काम किए वो सीखने लायक था। हम उदाहरण देते थे कि ये एक मेन उदाहरण है, क्योंकि ये आइडियल उदाहरण है, हमें ऐसा बनना है, इसलिए इनको भगवान बोला गया। लेकिन इनका नाम, इनको जादूगर बना दिया गया, बेसिकली चमत्कारों से जोड़ दिया गया, जबकि चमत्कार नाम की कोई चीज़ नहीं होती है, आपने आज तक नहीं देखा होगा कोई। ये फालतू की बातें हैं, बकवास बातें हैं, ठीक है। तो हम चाहे भगवान से पहाड़ उठवा दें, चाहे हम भगवान के एक तीर से सारी दुनिया नष्ट करवा दें, हम कुछ भी करा दें, हम ये बोल दें कि भगवान श्री कृष्ण को सब कुछ ही पहले पता था। अब आप मेरे को खुद बताओ कि भैया सब कुछ ही पहले पता था तो क्या झक मारने को इतनी महाभारत हो गई जब सब कुछ ही पहले पता था तो? तो ऐसा नहीं होता है। और ये समझो आप कि आपका भगवान बड़ा कब होगा, मतलब भगवान का बड़प्पन इस चीज में कि जब भगवान को कुछ ना पता हो, वो एक नॉर्मल आदमी की तरह जीवन जिए और फिर कुछ कारनामा करके दिखाएं। अब आप सोचो भगवान के पास पहली शक्तियां हैं और वो शक्ति से कुछ भी कर सकते हैं, तो इसमें कौन सी बड़ी बात होगी? फिर तो हम कहेंगे कि शकुनी महान था। अब सोचो इस चीज को कि भगवान श्री कृष्ण को सब कुछ पता था कि पहले ही क्या होना है, है ना, और शकुनी को तो कुछ भी नहीं पता था। तो भैया सबसे ज्यादा महान कौन हुआ फिर? भगवान श्री कृष्ण महान थोड़ी हो, फिर तो शकुनी महान हो गया। जबकि हमें यह बोलना चाहिए कि शकुनी एक नॉर्मल इंसान था, भगवान श्री कृष्ण भी नॉर्मल इंसान की तरह इस जीवन जीने आए इस धरती पे। उन्होंने सारे के सारे सेट ऑफ रूल्स, जबकि उन्होंने वेदों का ज्ञान या जो भी ज्ञान उन्होंने अर्जित किया अपने गुरु से ज्ञान अर्जित किया, हालांकि उन्होंने जल्दी कर लिया उस ज्ञान को अर्जित, ठीक है, लेकिन स्टिल उन्होंने कुदरत के नियमों को माना। तो हमें ये बोलना चाहिए कि भगवान कोई चमत्कार नहीं करते हैं, वो भी नॉर्मल ह्यूमन लाइफ में इस धरती पे आए और उन्होंने लोगों का भला किया और उन्होंने फिर शकुनी को टक्कर दी एक नॉर्मल इंसान बन के, ना कि एक चमत्कारी जादूगर बन के। तब हमारे भगवान को बड़ा माना जाएगा, ना कि उनके पास शक्तियां इसलिए बड़ा माना जाएगा। क्या शक्तियां आपको मोक्ष की प्राप्ति करवा सकती हैं? अगर किसी व्यक्ति के पास, मैं कहता हूं कि शक्तियां आ जाएं, क्या वो मोक्ष की प्राप्ति करवा सकती है? बिल्कुल भी नहीं करवा सकती। और सोचने वाली बात तो ये है, मान लो कि कोई एक ऐसा व्यक्ति है, मान लो तुम ही हो, तुम्हें ये पता लगने लग जाए, तुम्हें ये शक्ति आज मिल जाए कि तुम किसी के माइंड को पढ़ सकते हो, तो बताओ वो तुम्हारे लिए अभिशाप नहीं हो जाएगा? चार लोग तुम्हारे बारे में बुरा सोचते हैं और तुम उनके बारे में सोचने लग गए, उनके उनके माइंड को रीड करने लगे, तो सब कुछ ही तुम्हारे लिए खराब हो जाएगा, बेकार हो जाएगा एकदम। तो ये जो सारे का सारा था, अब आप शायद समझ पा रहे हैं इन चीज़ों को, तो जीवन जीने का मज़ा ही खत्म हो जाएगा अगर आपको ये पता हो कि अगले ही पल क्या होने वाला है। ब्यूटी ही इस चीज़ की, इसमें एक फिल्म चल रही है उसकी ब्यूटी ही ये है कि हमें पता ही नहीं कि अगले सीन में क्या होने वाला है। तो वही चीज़ यहाँ भी है। आई होप कि ये पूरा का पूरा नॉलेज आपको क्लियर हो गया होगा कि कहाँ से ये सारे का सारा धर्म का कंसेप्ट आया और कैसे कैसे ये इम्पोजिशन में आता गया। अब राजाओं के बारे में पढ़ेंगे जी, बिल्कुल पढ़ेंगे। आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ देख लेते हैं, जो बुद्धिस्ट काउंसिल्स हुई हैं, तो चार मेन बुद्धिस्ट काउंसिल हुई हैं, आगे और भी दो हुई हैं, वो भी देख लेंगे, लेकिन मेन मेन आप देख लीजिए कि जो पहली हुई वो राजगृह में हुई, कहाँ हुई ये पता होनी चाहिए, किस राजा ने उसको पैट्रोनाइज किया, अजात शत्रु ने किया, टाइम पता होना चाहिए, 483 बीसी में हुई है। ये जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं ना, ये मैंने सब लिखा हुआ है कि क्या क्या इसमें निकल के आया। इन्होंने विनय पिटक बना दिया, सुत पिटक बना दिया, एक्चुअली में दो चीज़ों में डिवाइड कर दिया पूरे के पूरे लिटरेचर को। अब ये सब चीज़ें क्या है कि इतनी ज़्यादा डीप में अगर जाने बैठेंगे तो फिर वो पीएससी वाला सिलेबस बन जाएगा, उतना मैं नहीं जा रहा हूँ। आपको मेन मेन चीज़ें लिख दी हैं कि क्या क्या पढ़ना है, फिर कभी बनाएंगे ना इसकी डिटेल्ड वीडियो तो बहुत डिटेल में पढ़ाऊंगा मैं आपको। सेकंड बुद्धिस्ट काउंसिल हुई वैशाली में, बिहार में, 383 बीसी में हुई। इसको किसने पैट्रोनाइज किया? काल अशोक ने, शिशुनाग डायनेस्टी। ये सभी डायनेस्टी बस अब आने ही वाली हैं। ऐसे ही चेयरमैन कौन थे ये लिखा हुआ है, ये सब चीज़ें लिखा हुआ है। और ये भी पूछ सकता है कि सीतावीरा महासंघ संघिष्का ये सब चीज़ें कहाँ हुई, मतलब इसके कंक्लूजन क्या निकले इनके, ठीक है। ऐसी थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल जो है वो बिहार में हुई, पाटलिपुत्रा में, और उसका टाइम लिख दिया है। और इसको अशोका ने किया था पैट्रोनाइज, तो ये अशोका के टाइम किया, 250 से 251 बीसी के आसपास की बात है ये। फिर फोर्थ काउंसिल जो हुई वो कुषाण यानी कि कश्मीर में हुई, और ये कनिष्क एम्पायर ने किया था इसको पैट्रोनाइज। और कनिष्क एम्पायर बहुत दूर तक फैला था, जब हम देखेंगे आगे तो पता लगेगा। और ये कब की बात है? ये एडी की बात है, फर्स्ट सेंचुरी एडी की बात है, ठीक है भाई। और इसके बाद आगे हम फिफ्थ बुद्धिस्ट काउंसिल देखते हैं तो वो 1871 एडी में हुई है बर्मा के अंदर। और सिक्स्थ वाली देखेंगे तो 1954 एडी में हुई है बर्मा के अंदर, यानी कि ये रिसेंट की ही है। आप देखिए देश आज़ाद हुआ तो उसके बाद हुई है ये। आगे हम बढ़ते हैं अब राजाओं के ऊपर। अब आपको थोड़ा थोड़ा मजा आना शुरू होगा। ये है प्री मौर्यन एम्पायर, यानी कि मौर्य साम्राज्य से पहले के राजा। अब यहाँ पे अलग अलग डायनेस्टी थी। पहली हुई हरियंका डायनेस्टी, एक्चुअली इससे पहले भी हुई एक, इससे पहले हुई बृहद्रथ डायनेस्टी, सबसे पहले यही डायनेस्टी थी, ठीक है, बृहद्रथ डायनेस्टी। लेकिन ये उतना कुछ खास नहीं कर पाई। इसके बाद फिर हरियंका डायनेस्टी शुरू हुई, उसने फिर खेल अपना खेला जबरदस्त। उसके बाद फिर शिशुनाग डायनेस्टी, फिर नंद डायनेस्टी, फिर मौर्यन एम्पायर आया, ठीक है भाई। और ये इसका टाइम पीरियड भी लिख दिया सबका, आप देख लीजिएगा। अब मेन बात है हरियंका डायनेस्टी की बात करते हैं। ये 544 बीसी से 413 बीसी की बात है। इसके बिग बी, बिग बी मतलब कि बिम्बिसार, तो इसीलिए बिग बी बोला इसको मैंने। ये जो है फाउंडर हैं, पहले रूलर हैं हरियंका डायनेस्टी का और फाउंडर भी हैं एक तरह से। और इनको मतलब ये किनके बेटे हैं? ये भट्टिया के बेटे हैं। 544 से 491 बीसी के बीच में ये राजा रहे इसके अंदर। अब आप देखिए कि इनको श्रेणियां भी बोला जाता था। श्रेणियां का मतलब क्या है आप समझना, ये एकमात्र पूरे के पूरे मतलब हमारे इस भारतवर्ष में एकमात्र ऐसे पूरे एशिया में राजा थे जिनके पास अपनी खड़ी फौज थी। खड़ी मतलब कि जो स्टैंडिंग आर्मी जिसको बोलते हैं, यानी कि फुल टाइम सोल्जर थे वो, और कोई काम नहीं करते थे, वो केवल और केवल युद्ध का अभ्यास करते थे वो वाले सोल्जर। जबकि बाकी राजाओं का कैसा रहता था कि वो पूरे राज्य में जो भी हट्टे कट्टे व्यक्ति हैं, नौजवान व्यक्ति हैं या कोई किसान लोग हैं, वो राजा के कहने पे आ जाते थे और तुरंत आर्मी बनाई जाती थी अटैक करने के लिए। जबकि इनके पास एक अपनी खुद की आर्मी थी। आप वहीं से समझ सकते हैं कि ये बंदा कितना एम्बिशियस था उस टाइम पे। और कैपिटल जो है मगध हुआ करती थी, जिसको गिरिवराज या राजगृहा भी, राजगीर की जगह राजगृहा होगा, ये गृहा होगा, ठीक है।
और ये कंटेम्प्रेरी किसके थे? बुद्धा के थे और महावीर स्वामी के भी कंटेम्प्रेरी थे, उनके तो इवन एक लॉन्ग रिलेशन में भी निकल के आते हैं, अभी हम बात करके ही आए हैं इसकी। और इन्होंने क्या किया, इन्होंने मैरिज की अलायंसेस की है और आर्मी की अलायंसेस की है मगध को एक तरह से एक्सपेंड करने के लिए। मैरिज की अलायंसेस में देखते हैं, एक तो पंजाब की एक राजकुमारी से शादी की, फिर जो मेन है कौशला की राजकुमारी से शादी की, तो वहाँ से इनको एक, एक जगह मिली काशी। काशी क्या हुआ करता था उस टाइम पे, टेक्सटी टेक्सटाइल हब हुआ करता था, बहुत बड़ा रेवेन्यू आता था, तो वो दहेज में डाउरी में इनको काशी मिला। कौशला देवी मतलब लेडी का नाम है जिनसे इनकी शादी हुई, कौशल के महाराज हुए, ठीक है, वो इनको काशी जो है गिफ्ट में देते हैं। ऐसी एक शादी इनकी हुई व्रिजी में, ब्रिजी यानी वैशाली के राजा की बेटी के साथ जिसका नाम था चेलना, तो वो भी इनको अपना एक राज्य भेंट कर देते हैं। ऐसे करके ये मैट्रिमोनियल अलायंसेस करते जाते हैं और आगे बढ़ते जाते हैं। अब इनका जो युद्ध हुआ ये तो था मैट्रिमोनियल अलायंसेस यानी कि शादी के अलायंसेस। अब मिलिट्री अलायंसेस की बात करें तो इन्होंने अंग प्रदेश के एक राजा हुए, उनके साथ युद्ध लड़ा और उनको हरा दिया। उसका कारण भी था पर्सनल दुश्मनी थी, क्योंकि उस राजा ने इनके अब्बा जान कह लीजिए, इनके पापा कह लीजिए, उनको हराया, ठीक है, तो इन्होंने फिर उनको हरा दिया, ठीक है, तो ये बहुत बड़ी चीज़ की इन्होंने, ठीक है। साथ में एक और चीज़ हुई थी, अवंती नरेश, अवंती नरेश के साथ इनका, अवंती के राजा के साथ बहुत तगड़ा युद्ध हुआ। अब वो युद्ध इतना लंबा चले जा रहा है, चले जा रहा है, ना वो हार मान रहे ना ये हार मान रहे। अब एंड में क्या हुआ कि अवंती नरेश जो थे उनको हो गया जॉन्डिस, उनके पास बेचारों के पास इलाज ना जॉन्डिस का, तो ये क्या करता है बंदा, देखिए इसकी डिप्लोमेसी कि युद्ध खत्म भी हो जाएगा और साथ में वो आपके अंडर भी आ जाएंगे, तो ये अपना एक वैद्य भेजते हैं वहाँ पे जो उस राजा को ठीक कर देता है, पीलिया हो जाता है जॉन्डिस का मतलब पीलिया, तो उस राजा को ठीक कर देते, राजा खुश, तो वो भैया इनके साथ अलायंस कर लेता है। तो आप देखिए कि ये इन्होंने पूरा का पूरा पूरा एम्पायर खड़ा कर दिया, बहुत बड़ा, इन्होंने मगध साम्राज्य को एकदम एक्सपेंड कर दिया, शक्तिशाली बना दिया। अब थोड़ा सा समझिए इस चीज़ को, अभी मैं बताता हूँ आपको एक और चीज़ कि इन्होंने कई सारी शादियां कर रखी थी, तो आप समझना यहाँ पे जो वृजी की महारानी चेलना थी उसका पुत्र हुआ अजातशत्रु, और यहाँ पे जो कौशला देवी थी, कौशल साम्राज्य की महारानी, उनका जो पुत्र हुआ वो राजा नहीं बन रहा था। राजा कौन बन रहा है? चेलना का बेटा। चेलना का बेटा कौन है? अजातशत्रु। अब ध्यान देना, हुआ क्या कि बिंबिसार ने अंग प्रदेश जीता और उन्होंने वहां पे किसको डिप्लॉय कर दिया एज ए सेनापति, उन्होंने डिप्लॉय कर दिया अजातशत्रु को, यानी अजातशत्रु एकदम से पिक्चर में आ चुका है, अब वो पूरा का पूरा इंटरफेयर कर रहा है राज्य के अंदर। तो अजातशत्रु बहुत एम्बिशियस था और वो चेलना का बेटा था, तो उसने क्या किया, बिंबिसार एक दिन उसका दिमाग खराब हुआ, उसने बिंबिसार देखिए बावन साल राज करके गया, फिफ्टी टू ईयर्स, फिफ्टी टू ईयर्स। तो एक दिन उसका दिमाग खराब हुआ अजातशत्रु का, उसने पकड़ के अपने बाप को डाल दिया जेल में। ये भी वही काम किया इसने भी जो मुगल किया करते थे, जो घटिया काम उन्होंने किया वही काम इसने कर दिया घटिया। तो इसने बिना खाना पी, पीना दिया, वो कम से कम खाना तो दे देते थे, इस भाई ने खाना भी नहीं दिया।
ये देखिए इतना घटिया इंसान हुआ ये। तो इसने बिंबिसार को डाल दिया जेल में। अब जेल में वो बेचारे मर रहे हैं भूखे पेट, तो कुछ दिनों के बाद उनकी हो गई डेथ। तो फिर क्या हुआ, ये एक तरह से परमानेंट राजा बन गया। यानी एक तरह से ये डिप्लोमेसी खेल रहा था, ये हत्या भी नहीं करना चाह रहा था, लेकिन ये चाह रहा था कि हत्या भी हो जाए और ये लोग इसी को राजा मान लें, क्योंकि अगर कभी बिंबिसार जेल से बाहर आता है तो लोग तो बिंबिसार को ही राजा मानेंगे ना। समझना इस चीज़ को, बहुत डिफरेंस रहता है इन चीज़ों में। तो ये सेकंड रूलर हुआ Ajatashatru, son of Bimbisara and Chelna, इसलिए मैंने लिख दिया ये। ये 492 बीसी से 460 बीसी में ये अपना पूरा का पूरा करता है, राजपाट संभालता है। अब ऐसे में क्या होता है, जो कौशला देवी थी, अभी मैंने समझा के आया हूं ना, ये देखो पीछे, ये जो कौशला देवी थी, अब इन्होंने काशी दिया होता है, काशी तो बिंबिसार को दिया था, तो ये अपने भाई को खत लिखती है, भैया हमने काशी दिया था बिंबिसार को, मेरे पति की एक तो हत्या कर दी इन्होंने, ऊपर से ये सारे का सारा राज्य भी संभाल रहा है चेलना का बेटा, तो ये काशी वापस ले लो। तो इसका भाई ने आक्रमण किया और काशी ले लिया वापस। अब अजात शत्रु को आ जाता गुस्सा, ये होता है एम्बिशियस राजा, तो इसने क्या किया, हमला कर दिया कौशल नरेश पे, प्रसेनजीत पे, तो इसने उनको जीत लिया, हरा दिया उनको। फिर इसने खुद की ही मम्मी के, मतलब खुद के ही नाना के गांव में भी हमला किया <laughs> ब्रिजी पे, तो उनको भी हरा दिया, यानी वैशाली पे, तो उनको भी हरा के अब ये इसने सारा एक्सपेंशन कर दिया, इसने ज़्यादा एक्सपेंशन कर दी, ज़्यादा बड़ा बना दिया, ठीक है। तो वही सब चीज़ें लिखी हैं। और ये भी जो है बुद्धा के कंटेम्प्रेरी था, और अभी हम बुद्धिस्ट काउंसिल पढ़ के आए पहली, उसमें यही था, ठीक है। और इसने अब कमाल की बात आप समझिए कि जो इसने एक कौशला के और वैशाली के अगेंस्ट युद्ध लड़ा, ये जीता क्यों, उसके पीछे एक एक्चुअली बहुत बड़ा कारण था, साइंटिफिक रीजन है उसके पीछे कि इसने इनोवेशन की युद्ध के अंदर। क्या इनोवेशन की, इसने बनाया रथ मुसल और महाशिला कांतिका। ये दोनों ही चीजें आपने बाहुबली मूवी के अंदर देखी हैं। ये जो रथ मुसल है उसमें एक हेलीकॉप्टर देखा था, वो जो यूं चलता था जमीन पे और हेलीकॉप्टर की तरह यूं गोला घूमता था और सब लोगों को काटता जाता था, वो था इसके पास। और दूसरा महाशिला कांतिका क्या थी कि एक तरह से आप समझ लीजिए कि यहाँ पे एक पत्थर डाला इस टोकरी में और यहाँ से यूं टक करते थे और वो यूं पत्थर उठ के जाता था। ये भी बाहुबली, बाहुबली मूवी में देखा, बड़े बड़े पत्थर जाके सेना पे गिरा देते थे। तो ये दोनों इनोवेशंस की वजह से ये सारे युद्ध जीत जाता था। आगे बढ़ते हैं। अब क्या होता है, इसी का बेटा होता है उदयन। ये अजात शत्रु ने जो अपने पप्पू के साथ किया वही इसके पप्पू के साथ कर देता है, यानी कि उदयन जो है ये इसके साथ कर देता है। उदयन इसका बेटा है और उदयन अजात शत्रु की हत्या कर देता है और खुद बैठ जाता है गद्दी पे। अब ये कुछ खास इतना करता नहीं है, बस एक ही काम करता है ये, इसको उदय भारत, उदय भद्र भी बोलते हैं। ये मेन काम क्या करता है, देखिए कि इसकी फैमिली ने, इसके नाना परनानाओं ने, दादा परदादाओं ने बहुत बड़ा साम्राज्य बना दिया। पहले क्या होता था, राजगृह कहाँ था, सेंटर में था मगध के। अब इनको समस्या हो रही थी क्योंकि सेंटर में रहेगी राजधानी तो दिक्कत नहीं आई। अब इसने क्या किया, बाद में इसको समस्या हो रही थी तो इसने क्या किया, कैपिटल बना दिया मगध की जगह पे। मगध की कैपिटल को पहले राजगृह थी तो अब किसको बना दिया, पाटलिग्राम या पाटलिपुत्र को बना दिया। वहां पे इसने एक पूरे का पूरा किला बनवा दिया, गंगा रिवर सोन रिवर के आसपास था आई थिंक। तो वो इस वजह से बस इसको जाना जाता है और कोई चक्कर नहीं है इसमें। और उदयन के बाद क्या हुआ कि दो राजा और आए, अनिरुद्ध और मांडा, और फिर लास्ट रूलर हुए नागदशक। तो ये कुछ खास कर नहीं पाए हैं, ठीक है। और उदयन ने भी कोई बहुत ज़्यादा झंडे नहीं गाड़े, तो एंड में जो लास्ट रूलर इसका होता है वो नागदशक ही होता है, ठीक है भाई। तो चा ट्रिपल फोर बी सी, चार सौ साठ से ट्रिपल फोर बी सी तक ये रहता है उदयन, और ये बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। अब नागदशक के बाद क्या होगा देखो आप, नागदशक के बाद इसी का एक अमात्य हुआ, महामंत्री हुआ इसका शिशुनाग। अब शिशुनाग को मिनिस्टर हुआ इसका नागदशक का। अब क्योंकि ये इतने ज़्यादा कॉम्पिटिटिव राजा रहे नहीं थे ये लोग, तो नागदशक कुछ भी नहीं था, उसने वैसे ही कुछ नहीं कर रहा था, वो अय्याशी कर रहा था, बैठ के आराम से मजे मार रहा था। तो शिशुनाग ने क्या किया, इसके ऊपर हल्ला बोला नागदशक के ऊपर और खुद राजा बन गया। अब यहाँ से फिर शिशुनाग डायनेस्टी शुरू हो जाएगी, ये 413 से 343 बीसी तक चलेगी। अब 413 से 395 बीसी तक कौन रहा, शिशुनाग रहा। उसने क्या किया, कैपिटल को शिफ्ट कर दिया मगध की को वैशाली में, यानी अब मगध की कैपिटल कहाँ पे आ गई है, वैशाली में। और इसने अवंती के राज्य को भी जीत लिया, ठीक है। ये वही अवंती है जिसको बिंबिसार ने जिसके साथ अलायंस कर लिया था, लेकिन इसने उसको जीत ही लिया। अब आगे बढ़ते हैं। सब एक्चुअली में ये चाह रहे थे कि पूरा का पूरा एक्सपेंशन हो जाए, जितना भी ये एक्सपेंड कर सकते हैं। अब काल अशोक इसका बेटा था शिशुनाग का, यही सेकंड बुद्धिस्ट काउंसिल को पैट्रोनाइज करता है वैशाली में, ध्यान है ना, अभी हमने बुद्धिस्ट काउंसिल्स देखी। ये तीन सौ पचानवे बीसी से तीन सौ सतासठ बीसी तक रहता है। और ये क्या करता है, ये मगध की कैपिटल को शिफ्ट कर देता है पाटलिपुत्रा में, बस यही करता है। और ये पूरे राज्य को संजो के रखता है, संभाल के रखता है, ठीक है भाई। इसके आगे देखूं, इसके आगे भी है क्या इसका कोई, ठीक है। अब होता क्या है कि इसके बाद जो राजा आते हैं इनके, इस डायनेस्टी के, वो बिल्कुल निखट्टू, किसी काम के नहीं, वीक रूलर्स आते हैं। तो होता क्या, अगले दो साल के अंदर, अगले दो साल के अंदर दस बार तख्ता पलट होता है, कभी कोई राजा बन जाता है, कभी कोई राजा बन जाता है। फिर एंड का जो राजा बनता है नंदी वर्मन बनता है, नंदी, नंदी लिख लो बस, ठीक है। अब इसकी एक नाजायज औलाद होती है, वो होती है महापद्मानंद, ठीक है। नंदी धर्मन की एक नाजायज औलाद होती है, ये आखिरी राजा होता है यहाँ का महापद्मानंद। और ये नाजायज औलाद जो होती है ये एक तरह से शूद्र औलाद है। अब ये क्या करता है महापद्मानंद, इसको लुढ़का देता है अपने पप्पू को, यानी कि अपने पप्पा को लुढ़का देता है। तो लुढ़काने के बाद खुद राजा बन जाता है। तो अब यहाँ पे पिक्चर में आ जाएगी नंद डायनेस्टी, ठीक है। यही वही नंद डायनेस्टी है जिसमें धनानंद आता है, इसके बेटा ही धनानंद हुआ, ठीक है। तो ये क्या बनता है, ये फर्स्ट रूलर बनता है नंद डायनेस्टी का, और फाउंडर भी इसी को बोला जाएगा। इसका नाम है महापद्मानंद और ये नॉन क्षत्रिय रूलर हुआ है, ठीक। अभी मैंने बताया कि शूद्र रहा, ठीक है, और ये 343 से 329 बीसी तक रूल करता है। इसको एकरथ भी बोला गया और एम्पायर बिल्डर ऑफ इंडिया भी बोला गया, क्योंकि ये इतना बड़ा एक्सपेंशन करके रख देता है कि और उस टाइम पे इसको चैलेंज करने वाला कोई नहीं, तो इसलिए ये बहुत बड़ा साम्राज्य क्रिएट करके रख देता है, इसीलिए इसको एकरथ बोला गया, ठीक है। और इसको सर्व क्षत्रिय यंत का भी बोला गया, क्योंकि ये स-, इसने जितने भी राजाओं को हराया वो सारे क्षत्रिय थे, उनका नाश किया, तो ये बोला गया इसको सर्व क्षत्रिय अंत का। हाँ, आई होप कि नंद डायनेस्टी का यहाँ तक आपको क्लियर हुआ होगा। अब आप देखिए कि महानंदी के बेटे, अगर मैंने पीछे गलत बोल दिया और नंदी वर्मन वगैरह बोल दिया, महानंदी के बेटे थे महापद्मानंद, और महापद्मानंद का बेटा अब आगे आएगा धनानंद। और ये देख सकते हैं आप कि इनका राज्य जो फैला हुआ था, आप खुद ही समझदार हैं कि कितना ज़्यादा ये राज्य इनका फैला हुआ था, और पाटलिपुत्रा यहाँ इनकी राजधानी थी, ठीक है। ये पूरा नंद डायनेस्टी हुआ करती थी, तो आप समझ सकते हैं। और ये बहुत वेल्दीएस्ट हुआ करती थी, बहुत बड़ी इनके पास ये देखिए आर्मी हुआ करती थी। तो अब क्या होता है कि महापद्मानंद तो ठीक था, लेकिन उसका बेटा जो था, अब इसका बेटा कौन था? इसका बेटा था ये धनानंद। ये था भाई एक नंबर का लफंडर। अब इसको, ये अयाश किस्म का आदमी था, इसको क्या चाहिए था? इसको बस मदिरा चाहिए थी और बहुत सारा मुजरा चाहिए था, ये सब चीज़ें इसको पसंद थी। और इसको कोई मतलब नहीं था कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। बहुत सारी वेल्थ तो थी, पापा जी दे गए थे इतनी सारी वेल्थ, तो भैया लुटाओ, मज़े करो, एंजॉय करो, तो ये वही कर रहा था। और थोड़ा क्रूर हुआ करता था ये शासक। तो अब इसने क्या, ये इसका टाइम पीरियड देखते हैं तो 329 से लेके 321 बीसी तक है, ठीक है भाई। अभी हम नंद डायनेस्टी पे पहुंच चुके हैं। इसको शैंड्रैम्स या एग्रामिस भी बोला जाता था, और इसी के <clears throat> टेन्योर के दौरान अलेक्जेंडर ने भारत पर आक्रमण किया था, ठीक है। और इसी की आर्मी को देख के अलेक्जेंडर वापस चला गया था। अभी अलेक्जेंडर की भी बात करेंगे जब यहाँ पे बात आ ही गई है तो। लेकिन यहाँ पे एक और चीज़ है कि धनानंद के पास आचार्य चाणक्य जी आते हैं यहाँ पे, और क्योंकि वहाँ पे पोरस को हेल्प चाहिए थी तो पोरस भी इनके पास आया था हेल्प लेने के लिए, लेकिन वो अभी आगे बात करेंगे पोरस की तो। तो और चाणक्य ने भी यही बोला था इनको कि भारत के ऊपर फॉरेन रूलर्स का इन्वेजन हो रहा है, तो तुम्हारा जो साम्राज्य है, तुम्हारे पास जो आर्मी है बहुत तगड़े वाली है, तो तुम इनको खदेड़ के बाहर भगाओ, नहीं तो भैया हमारे लिए समस्या हो जाएगी, ये फैल जाएंगे पूरा हमारे भारत के अंदर। लेकिन ये भाई समझने को तैयार नहीं था। इसने चाणक्य को बेकार, महा गंदा इंसान ये वो करके बहुत उनकी बेइज्जती की एक तरह से विद्वान की। तो अब क्या हुआ कि चाणक्य को आ गया गुस्सा कि भैया ये इतना मोटे दिमाग का आदमी है, इसको बात ही नहीं समझ में आ रही है। तो चाणक्य ने क्या किया, अपनी शिखा खोली, शिखा मतलब चोटी, और उन्होंने बोला कि ये तब तक नहीं बांधूंगा कि जब तक तुझे नहीं उखाड़ फेंकूंगा। तो इसने क्या किया, उन चाणक्य को उठवा के बाहर फेंकवा दिया कोर्ट से अपने। अब फिर आगे चाणक्य क्या करेंगे वो हम आगे देखेंगे।
तो ये इसकी नौटंकी थी। अभी इसके बारे में भी बात करेंगे। अब आप देखिए कि क्योंकि मैंने बताया ना कि सिकंदर भी उसी टाइम भारत में एंटर कर रहा था, और बैटल कौन सा हुआ था, हाइडेस्पस का, 326 बीसी के दौरान हुआ था, झेलम रिवर के किनारे, और ये पोरस के साथ सिकंदर का बैटल हुआ था। अभी सब बात करेंगे। तो आप देखिए सिकंदर महान क्यों कहा जाता है। 32 साल की उम्र के अंदर ही, केवल वो 32 साल जी के गया था सिकंदर, और उसने देखिए कि कितना बड़ा एरिया, कितनी बड़ी टेरिटरी कवर कर ली थी। तो और ये देखिए कि ये क्या है कि ग्रीस से शुरू हुआ, ठीक है भाई, मैसिडोनिया एक जगह थी ग्रीस के अंदर, वहां पे ये पैदा हुआ, वहां का ये राजा हुआ करता था, और वहां से शुरू होते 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 यहाँ तक आया जीतते जीतते। और इसने अपने देश के अंदर किससे सुन रखे थे, भारत के, कि भैया भारत बहुत ही अमीर देश है, बहुत ही ज़बरदस्त है, कल्चरली रिच है बहुत ज़्यादा। और इनके जो बहुत सारे उस टाइम पे ऑथर्स वगैरह हुआ करते थे, जैसे हीरोडोटस वगैरह, उन्होंने भी लिखा हुआ था भारत के चर्चे बहुत सारे। तो ये भारत तक पहुंचना चाहता था, आक्रमण करना चाहता था। दूसरा एक और कारण था कि जो भारत का ईस्टर्न एंड था, ठीक है, ईस्टर्न एंड, उसको क्या बोला जाता था, दुनिया का ईस्टर्न एंड, कि अगर तुमने भारत के को ईस्टर्न एंड तक जीत लिया तो मतलब दुनिया को फतेह कर लिया, ये वाली बात है। इसीलिए बोलते हैं इसको विश्व विजेता भी बोलते हैं सिकंदर को, क्योंकि ये सारी बात हो रही है एशिया के अंदर, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हुआ, पर्शियन एम्पायर था। अब आ तो गया सिकंदर, नहीं इतना बड़ा पर्शियन एम्पायर, ये सारा पर्शियन एम्पायर था, ठीक है। अब इसके सिकंदर के सामने सबसे बड़ा चैलेंज था इनको पेलना, तो उसने आके लठ मारे इनको और भगा दिया यहाँ से, ठीक है। और केवल उसने ये आठ साल के अंदर कर दिया, केवल एट इयर्स में। जैसे कि मैंने बताया बत्तीस साल की उम्र में तो लुढ़क गया था वो, तो आठ साल की उम्र के अंदर ही उसने, मतलब आठ सालों के अंदर अंदर ही ये पूरा एरिया कैप्चर कर लिया। ये बहुत फास्ट हुआ एक तरह से, ठीक है। लेकिन आप ये भी समझना कि कहाँ वो यहाँ से चलता चलता इधर भी उधर भी उधर भी उधर भी जाता जा रहा है, और पीछे वो अपने कमांडर्स को छोड़ता जा रहा है, और जाते जाते देखिए कि बहुत ज़्यादा एरिया कवर करते करते सब कुछ चेंज हो रहा है, पूरे का पूरा क्लाइमेट चेंज हो रहा है, हवाएं चेंज हो रही हैं, एटमॉस्फेयर चेंज हो रहा है, सब कुछ चेंज हो रहा है, और जिसका खामियाजा इनको आगे जाके भुगतना पड़ेगा। आप देखिए कि अब ये करते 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 चलते चलते कहाँ आ गया, हिंदकुश की पहाड़ियों के पास आ गया। और हिंद, ये मैंने थोड़ा सा डिपिक्ट किया ऐसे रिवर्स को ताकि आपको समझाने में आसानी हो, अदरवाइज तो ये देखिए रिवर्स तो ऐसी है, लेकिन समझाने के लिए इस तरह से मैंने पिक्चर बना दी है। ये हमारा भारत है, और भारत में ज़्यादा आक्रमण कहाँ पे हुए हैं, नॉर्थ वेस्ट रीजन के अंदर ही ज़्यादा आक्रमण हुए हैं, क्योंकि ये जो नॉर्थ वेस्ट रीजन है यही तो इधर जुड़ा हुआ है ना। नीचे वाले तो बहुत सुखी थे, बाकी के उधर के लोग भी सुखी थे, इधर के लोग भी सुखी थे, ये इधर नंद डायनेस्टी वाले भी सुखी थे, लेकिन यहाँ के लोगों को सबसे बड़ी समस्या थी। अब आप देखिए <clears throat> सिकंदर यहाँ पे आता है, सिकंदर के सामने चुनौती है, उसे भारत में एंटर करना है। अब भारत में एंटर करने के लिए पहले तो इंडस रिवर है, और इंडस रिवर के यहाँ पे क्या है, अम्बी एक जगह है, अम्बी नरेश है बेसिकली, ठीक है, अम्बी के राजा हैं। अब साथ में फिर झेलम रिवर आ जाती है, फिर पोरस है यहाँ पे। अब यहाँ पे क्या होता है कि ये जो अम्बी का राजा है, इसने चर्चे सुने होते हैं कि भैया सिकंदर जो है, सिकंदर के बारे में एक चीज़ फेमस थी कि जो सर इसके सामने झुकेगा नहीं वो कटेगा। तो वही वाली बात थी कि ये तो भैया पहले ही डर गया, इसने सोचा कि मेरे पास इतनी सेना सोना तो है नहीं है, अननेसेसरी का क्योस क्यों लेना इसके साथ पंगे सिकंदर के साथ। तो अलेक्जेंडर के साथ इसने मिला लिया हाथ, इनका तो हो गया लव एंगल पूरा यहाँ पे। अब क्या है कि सिकंदर के लिए और आसान हो गया क्योंकि इसको उसने हरा हराने की जरूरत ही नहीं पड़ी। सिकंदर खुश हो गया भैया कि ये तो बहुत ही बढ़िया है यार, तो मतलब कि सामने वालों को पीस ट्रीटीज भेजो सीधा सीधा और उनको बोलो कि भैया सरेंडर के डॉक्यूमेंट्स ये हैं और जल्दी से इस पे आके दस्तखत करो क्योंकि यहाँ तो लोग पहले ही डरते हैं मुझसे। तो <clears throat> वो ओवर कॉन्फिडेंस में सिकंदर, ठीक है, तो ये तो कर चुका था दस्तखत सरेंडर डॉक्यूमेंट्स के ऊपर, लेकिन अब इसने वही डॉक्यूमेंट क्या किया, पोरस को भी भेज दिए, ठीक है, और साथ में ये बोल दिया कि मैं आ रहा हूँ वहाँ पे, खुद तुम मुझे झेलम के किनारे ले, लेने आना और सरेंडर के डॉक्यूमेंट भी मैं ही तुम्हारे तैयार करवा दूंगा, तुम बस अपनी सील लेके आना, उस पर ठप्पा लगा देना और उसके बाद फिर तुम मुझे ट्रिब्यूट देते रहना, तुम मेरा गवर्नर बन के यहाँ पे काम करते रहना। बट इसको ये नहीं पता था कि भैया पोरस इतनी पतली चमड़ी का व्यक्ति नहीं है, पूरी मोटी चमड़ी का व्यक्ति है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ कि इसका पंगा पड़ गया पोरस के साथ। अब यहाँ पे देखिए जो रिवर है ये झेलम रिवर है, ठीक है, तो ये अगर पूछ लिया जाए कि बैटल ऑफ हाइडस्पस जो है ये कहाँ हुआ, तो ये हुआ झेलम नदी के किनारे। यहाँ पे है पोरस, इधर है अलेक्जेंडर, आमने सामने इस तरह से, ठीक है। तो इनके लिए सबसे बड़ी चुनौती थी ये रिवर को क्रॉस करना, तो कुछ सेना इधर से भेजी, कुछ यहाँ से भेजी, और पोरस की आर्मी इतनी बड़ी थी भी नहीं, ठीक है। ये कश्मीर का राजा हुआ करता था पोरस उस टाइम पे, ठीक है। और यहाँ पे अभी देखेंगे कि ये पोरस जो था ये धनानंद के पास भी गया हेल्प लेने के लिए, बट ये मगरूर शासक था ये भैया, इसने ये भी जरूरी नहीं समझा कि पोरस को वहाँ पे किसी गद्दी पे बिठा दिया जाए, थोड़ा सम्मान दिया जाए राजा की तरह। और मदिरा पान में लगा हुआ था अपना। अब लल्ला था, लल्ले को क्या पता कि क्या हो रहा है भारत के अंदर, अगला आक्रमण तुम्हारे ऊपर ही हो जाएगा। तो ऐसे करते करते क्या हो गया कि इसने पोरस की भी बेइज्जती करके उसको भगा दिया, तो फिर भी उसने भाई ने हिम्मत नहीं हारी और यहाँ पे पूरी जंग लड़ी इसके साथ, सिकंदर के साथ। अब <clears throat> ये देखिए, ये जो हुआ 326 बीसी के अंदर हुआ, झेलम रिवर के पास अलेक्जेंडर और पोरस का युद्ध हुआ बहुत बड़ा। और <clears throat> इसमें क्या हुआ, अलेक्जेंडर ने डिफीट कर दिया बेशक से पोरस को, लेकिन पोरस ने इतनी बहादुरी के साथ ये युद्ध लड़ा था कि अलेक्जेंडर के भी रोंगटे खड़े हो गए थे। अलेक्जेंडर की आर्मी का बहुत बड़ा नुकसान हुआ था, छलनी छलनी कर दिया था उन लोगों को। तो वहां से उसने देखा कि भैया यहाँ के लोग इतने भी वो नहीं है, और पोरस के हीरोइज्म को देख के वो वैसी फैसिनेट हो गया, उसे लगा कि भैया ये तो बहुत ही ज़बरदस्त व्यक्ति है। तो फिर उसने जब पोरस को कैद कर लिया तो पूछा कि भैया तुम्हारे साथ कैसा व्यवहार किया जाना चाहिए, तो उसने यही बोला कि एक राजा को जैसे दूसरे राजा के साथ करना चाहिए या शत्रु राजा के साथ करना चाहिए, वैसा व्यवहार आप मेरे साथ कीजिए। वो और इम्प्रेस हो गया भैया इसके थॉट्स से, तो उसने क्या किया, इसको राज्य भी वापस कर दिया और लेकिन अपना गवर्नर नियुक्त किया। ये सारा राज्य दे दिया पोरस को, लेकिन फिर भी उसे अपना गवर्नर नियुक्त करके गया था वो वहाँ पे, ऐसा नहीं था कि इंडिपेंडेंट राज्य दे दिया था, ठीक है। तो ये इसकी पूरी की पूरी कहानी है। लेकिन अब कमाल की बात एक और चीज़ है कि <clears throat> जब धनानंद ये सब, सॉरी धनानंद कह रहा हूँ, सिकंदर ये सब कर रहा था, अब एक चुनौती सिकंदर के सामने आती है कि वो अपनी सेना को बोलता है कि भैया यहाँ पोरस तक तो हमने फतेह कर लिया, अब हम आगे बढ़ते हैं कहाँ पे, नंद डायनेस्टी की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ तक का कार्य हो गया, अब वो नंद डायनेस्टी की तरफ, क्योंकि इन्हीं का राज्य था ये सारे का सारा, ये सारे का सारा राज्य इन्हीं का था, तो वो नंद डायनेस्टी की तरफ बढ़ना चाहता था। लेकिन उसकी जो सेना थी वो बहुत ज़्यादा थक चुकी थी। दूसरा ये कि मौसम में इतने बदलाव उन्होंने देख लिए थे, इतनी दूर से बेचारे चलते आ रहे थे, ना खाने को ना पहनने को, जो चप्पल पहनी होगी वो भी बेचारी टूट गई होगी, है ना, और ऊपर से उनको फैमिली की याद सता रही थी। कहाँ वो सिकंदर के एम्बिशन को पूरा करने के लिए अपनी जान देते रहते। और ऊपर से उस टाइम पे मर्सिनरीज बहुत हुआ करते थे, यानी कि किराए के भाड़े के सोल्जर हुआ करते। तो उन्होंने भैया बोल दिया कि हमसे ना हो पाएगा, तुम तुम्हें अगर जीतना है युद्ध तो तुम अकेले जाके निकल के जीत जाओ, हम नहीं जा पाएंगे। तो वो बहुत सिकंदर ने उनको कन्विंस किया अलेक्जेंडर ने, लेकिन वो नहीं माने। तो उन्होंने बोला कि नहीं अब हम तो वापस जाएंगे। और उसका कुछ कारण भी थे, उसके कारण ये थे, एक तो उस टाइम पे हवा चल पड़ी थी, या फिर ये बात चल पड़ी थी कि जो धनानंद है, धनानंद की आर्मी बहुत बड़ी है और ये कहीं टिकेंगे ही नहीं उसके सामने। तो वो वैसे ही बेचारे खौफ में बैठे हुए थे कि भैया कहाँ हम फंस रहे हैं और हम पहले जाएंगे अननेसेसरी का धनानंद से। अब उनको क्या पता था भाई कि आर्मी तो बहुत बड़ी है लेकिन धनानंद खुद तो लल्लू है, तो वो पता होता तो फिर बात ही क्या थी, फिर तो घुस जाते और यकीनन ये पूरा भी जीत लेते वो लोग। तो ये सब करते कराते ये लोग पतली गली से फिर पीछे के पीछे ही निकल लिए, क्योंकि ऑलरेडी बहुत बीमार हो रखे थे। और जब ये वापस जा रहे थे तो ऐसा नहीं था कि इनको जाते हुए भी बहुत इजीली जाने दिया गया, बहुत सारे ऐसे छोटी छोटी ट्राइब्स थी जिन्होंने इनके ऊपर हमले किए और इनको पेला पूरे का पूरा, बहुत सारी इनकी सेना का नाश किया, क्योंकि लोग खुंदक खाए बैठे थे ना सिकंदर से पहले ही। और यहाँ पे देखिए कि अफगानिस्तान के अंदर ये बलोचिस्तान में अपना एक कमांडर सेल्यूकस निकेटर उसको नियुक्त करके गया था। अब ये ऐसे जब जा रहा था, ये जाते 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 अपने वापस अपने मैसिडोनिया में पहुंचता है। अगेन क्या होता है, बहुत सारे मौसम चेंज देखता है, बहुत सारे वेदर चेंज, क्लाइमेट चेंज होता है, तो वहां जाके ये बहुत बीमार पड़ता है, बहुत बीमार पड़ता है और बत्तीस की उम्र में लुढ़क लेता है। तो ये थी कहानी अलेक्जेंडर की और पोरस की। आइए अब हम अपनी स्टोरी के ऊपर वापस आते हैं। हमने अभी देखा था कि चाणक्य के बेइज्जती होती है और चाणक्य उसके बाद क्या करते हैं, एक वापस जब जा रहे होते हैं तो रास्ते में वो देख रहे होते हैं कि भैया ज्ञान तो मेरे पास है, मेरे को एक ऐसा बंदा चाहिए जो इसको एग्जीक्यूट कर पाए मेरे पूरे के पूरे प्लान को, और इस धनानंद को जड़ से उखाड़ फेंके इसने परेशान कर रखा है और एक अखंड भारत का निर्माण करे। तो जब रास्ते में जा रहे होते हैं चाणक्य, तो उनको दिखता है एक लड़का गडरिया होता है, उसके अंदर उनको वो स्पार्क दिखती है कि भैया ये बंदा है ना, इसको अगर ट्रेन कर दिया जाए तो ये कुछ खतरनाक लेवल का गेम प्लानर बनेगा। तो वो उसको धर दबोचते हैं और ले चलते हैं। वो बेचारा हो सकता है जाना भी ना चाह रहा हो, क्योंकि ये तंग बहुत करते थे चाणक्य, पूरा पेल के उसको तब सिखाएंगे। तो बट ले गए उसको अपने साथ आश्रम में, फिर उसको कई सालों तक अच्छे से अभ्यास करवाया, वेदों का ज्ञान दिया, और जो कहते हैं बहुत सारे एक्स्ट्रा जो नीतियाँ होती हैं, राजनीति होती है, वो सिखाई, ठीक है। तो वो सब चीज़ें चंद्रगुप्त मौर्य को जब चाणक्य ने सिखा दी, अच्छी खासी मिलिट्री ट्रेनिंग दे दी, फिर ये लोग गए आगे धनानंद के साथ लड़ने। लेकिन उससे पहले कुछ और चीज़ें देख लेते हैं। आप देखिए कि अब मौर्यन एम्पायर की शुरुआत होती है यहाँ से, चंद्रगुप्त मौर्य से, और 321 से दो सौ सत्तानवे बीसी में चंद्रगुप्त मौर्य रहे। दो कॉन्क्वेस्ट इनके इंपॉर्टेंट है, एक धनानंद के साथ, दूसरा सेल्यूकस निकेटर के साथ। तो जो सेल्यूकस निकेटर के साथ है, <clears throat> सिकंदर तो चला गया था, लेकिन सेल्यूकस निकेटर को वो अपना गवर्नर बना गया था, और बाद में सिकंदर तो लुढ़क गया था, तो मेन सारा कंट्रोल इधर का सेल्यूकस निकेटर के पास ही आ गया था, ठीक है। तो सेल्यूकस निकेटर जो है वो कहाँ पे था? बलूचिस्तान में। उसने हमला किया और इन्होंने फिर उसको भी खदेड़ फेंका, तो वहां तक जो है अपना मौर्यन साम्राज्य फैल फेंका था। और लेकिन क्या था, बाद में उसने सरेंडर कर दिया था। फिर एंड में क्या हुआ, चाणक्य को समझ थी इस चीज़ की, तो उन्होंने बोला कि जो इसकी बेटी हेलेना है उससे शादी कर लो। एक तरह से मैट्रिमोनियल अलायंसेस वहाँ पे हुआ करते थे, औरत से नहीं पूछा जाता था ज़्यादा, सीधा सीधा उनकी शादियाँ करवा दी जाती थी। शादी का मतलब सीधा सीधा उस टाइम पे होता था एक अलायंस, भैया की फ़ायदा होना चाहिए। तो वही तो पैट्रियार्की है ना, यही तो पैट्रियार्की होती है। तो सीधा सीधा आप देख रही हैं कि जब से भी हम चले आगे मैट्रिमोनियल अलायंसेस ही चल रही हैं। तो <clears throat> शादी हो जाती है हेलेना की, तो अब क्या है कि अब दोनों आपस में आक्रमण करेंगे ही नहीं, रिश्तेदार हो गए हैं, तो बात ही खत्म हो गई है, ठीक है। और ये इन्होंने हराया किसकी हेल्प से था, चाणक्य या कौटिल्य बोल दीजिए, दोनों एक ही नाम है। और इनको इस नाम से भी बुलाया जाता है क्योंकि वो ग्रीक्स थे सेल्यूकस निकेटर वाले, तो अब उनके साथ तो रिश्तेदार हो लिए ये, और वो लोग ग्रीक्स भी यहाँ पे आने लग गए हैं, तो वो लोग इनको इस नाम से बुलाते थे। और एक्सपेंशन किस नाम से, सेंड्रोकोटस एंड्रोकोटस, ठीक है, ये नाम याद रख लेना। इन्होंने वेस्टर्न पार्ट तक एक्सपेंशन की थी, अभी दिखाऊंगा आपको पूरा इनका साम्राज्य। 305 बीसी में इन्होंने सेल्यूकस निकेटर को डिफीट किया था और बाद में इन्होंने जैन धर्म अपना लिया था, जो कि मैंने पहले भी बताया था कि जो जैन धर्म के ठेरा थे उन्होंने आके इनको ताना मारा था कि तुम्हारी वजह से गंगा में फेमाइन आएगी। वो जैनिज्म में हमने सब कन्वर्ट मतलब सब पढ़ लिया है। और इनकी कास्ट का बिल्कुल नहीं पता था, लेकिन क्या है कि अलग अलग टेक्स्ट में अलग अलग चीज़ें लिखी हुई, लेकिन जो मैक्सिमम टेक्स्ट हैं उनमें यही लिखा हुआ कि ये नीची जात के व्यक्ति थे, यानी कि एक शूद्र थे। और ये डाई कहाँ हुए, मतलब मरे कहाँ पे, ये श्रावण बेलागोला की पहाड़ियों में कर्नाटका के अंदर। और ये वही जगह है जहाँ पे ये जैन धर्म का प्रचार कर रहे थे, वो जैनिज्म में सारे का सारा हमने कवर कर रखा है। अब ये देखिए कि ये <clears throat> जब चाणक्य इनको पूरा ट्रेन कर देते हैं तो अब ये जाते हैं धनानंद से लड़ने के लिए, और ये पहुंच जाते हैं सीधा के सीधा धनानंद की राजधानी में बीचों बीच, और उस पर हमला कर देते हैं। वहां पे धनानंद इन दोनों को पेल देता है और ये दोनों बेचारे डर डर के कहीं छुपते छुपते जैसे तैसे करके अपनी जान बचाते हुए भागते हैं। अब यहाँ पे जब ये रास्ते में जा रहे होते हैं तो इन्होंने इनकी जो नज़र है एक लेडी पे पड़ती है एक कुटिया के अंदर, वहाँ पे वो अपने बच्चे को डांट रही होती है क्योंकि बच्चे ने अपना हाथ जला लिया होता है और मुंह जला लिया होता है चावल खाते हुए। तो चावल देखिए कि ऐसे हो गए, तो उसने बीच में से बच्चे ने चावल उठाए और उसका मुंह जल गया और हाथ भी जल गया। तो उसकी माँ उसको सिखा रही थी कि जब चावल गर्म होते हैं तो यहाँ साइडों से खाते हैं, ना कि बीच में से। बीच में से खाओगे तो हाथ और मुंह दोनों जल जाएंगे। तो दोनों को समझ आता है कि यही हमसे गलती हुई है, हमें बीचों बीच राजधानी पे आक्रमण नहीं करना था, हमें पेरीफेरी पे आक्रमण करना था। तो ये भीलों की सारों की सेना फिर इकट्ठी करते हैं और फिर ये पेरीफेरीज पे हमला करने शुरू करते हैं, धीरे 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 आगे बढ़ते जाते हैं और धनानंद को उखाड़ फेंकते हैं उसके सिंहासन से। और वहां पे चंद्रगुप्त मौर्य बैठते हैं, जिन्होंने पूरे एक तरह से ये कह लीजिए कि अखंड भारत का निर्माण कर दिया चाणक्य की हेल्प से। और फिर ये वो समय था जो एक तरह से आप कह लीजिए कि पूरा भारत का चर्चा हो गया था पूरी दुनिया के अंदर। आप देखिए कि इन्होंने कहाँ तक, देखिए आप कहाँ तक इन्होंने भारत को पहुंचा दिया था। हम जिस भारत को आज देखते हैं, ये देखिए इन्होंने कहाँ तक पहुंचा रखा था, अफगानिस्तान से भी आगे तक पहुंचा रखा था। तो आप खुद समझदार हैं कि इतना बड़ा एरिया था इनके पास, मौर्यन एम्पायर के पास। ये चाहते और भी फैला लेते, लेकिन इनकी कोई ऐसी मंशा नहीं थी। इन्हें पता था कि हमारा जो पूरा का पूरा ये है ना, ये सुरक्षित रहना चाहिए। और नीचे वाला एरिया हो गया या इधर वाला एरिया, ऐसा मत समझना कि ये इनके कंट्रोल में नहीं थे, ये सब कंट्रोल में ही होते थे। एक्चुअली में दो तरह की चीज़ें होती थी, या तो सामने वाले को मार के उसका एरिया ले लिया जाए या युद्ध में हरा के ले लिया जाए एरिया, तो डायरेक्ट कंट्रोल माना जाएगा। नहीं तो फिर क्या होगा कि सामने वाला ये जैसे खुद ही मान लीजिए हार मान ली इन्होंने, खुद ही सरेंडर कर दिया, तो भैया फिर जब खुद ही सरेंडर कर दिया तो फिर उनको थोड़ी अपने डायरेक्ट कंट्रोल में लेंगे। फिर क्या होता था, इनसे ट्रिब्यूट लिया जाता। सारी बात पैसे की तो है यार, समझ गए इस चीज को। चलिए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> अब देखिए कि चंद्रगुप्त मौर्य जो है वो ऑलरेडी सारा राजपाट त्याग के चले गए हैं जैनिज्म का प्रचार करने। अब पीछे से वो अपनी सारी राजगद्दी किसको दे गए हैं, बिंदुसार को, जो उनके बेटे हैं चंद्रगुप्त मौर्य के। ये सेकंड रूलर हुए और 321 से एक सौ चौरासी बीसी के बीच में इन्होंने सब संभाला। और क्योंकि ये दुश्मनों के नाशक थे इसलिए इनको अमित्रो चतेज भी बोला गया। और दो सौ सत्तानवे से दो सौ अड़सठ बीसी के बीच, वो तो मौर्यन डायनेस्टी है ना, ये दो सौ सत्तानवे से दो सौ अड़सठ बीसी के बीच में थे, वो तो पूरी डायनेस्टी का रूल है। ये 297 से 268 बीसी में इन्होंने राज किया और अमित्र घात भी इनको बोला जाता था।
और इन्होंने क्या किया था, भारत अपनी जो पूरा राज्य था इसकी एक्सपेंशन साउथ तक कर दी थी, ठीक है, यहाँ तक पूरा ये जो एक्सपेंशन पूरी साउथ तक इन्होंने कर दी थी। और <clears throat> इनके रीजन में देखिए एक रिवोल्ट हुआ था तक्षशिला में, जिसको अब इन्होंने क्या किया, इन्होंने इनके जो बेटे थे, एक सुमेर था और एक अशोक तो था ही, ठीक है, तो यहाँ पे जो तक्षशिला में हुआ सारे का सारा नौटंकी, वहां पे क्या है कि जो सुमेर था उससे कुछ हो ही नहीं पा रहा था, तो इन्होंने फिर अशोक को भेजा, तो अशोक ने खदेड़ फेंका उन सबको, तो वहां पे ये सेनापति के रूप में काबिज हुए एक तरह से, यानी कि अशोक की इंपॉर्टेंस वहां पे बढ़ गई, जो <clears throat> सुमेर से नहीं हो रहा था वो अशोक ने कर डाला। और कुछ टेक्स्ट में ऐसे मिलता है कि अशोक ने क्या किया था, अपने निन्यानवे भाइयों का कत्ल करके और उसके बाद वो गद्दी पे बैठे थे। लेकिन कई जगह पे हम देखते हैं तो उन्होंने अपनी कई सारी इंस्क्रिप्शंस में अपने पूरे भाइयों का भी जिक्र कर रखा है, पूरी फैमिली का भी। तो ये थोड़ा सा एक कंफ्यूजन वाला विषय है कि सच में ऐसा हुआ था कि नहीं हुआ था। और ये जो है <clears throat> Bindusara, he said to have conquered the land between two seas, the Arabian Sea and the Bay of Bengal, यानी कि इसके बीच की जितनी भी लैंड थी अरेबियन सी और बे ऑफ बंगाल की, इन्होंने कॉन्क्वर कर ली थी, ठीक है। अब चक्रवर्ती सम्राट अशोक की बात करते हैं। इनका नाम देव नाम पिया भी है और ये 268 बीसी से 232 बीसी के बीच में रहे और ये ग्रेटेस्ट मौर्यन रूलर माने जाते हैं, ठीक है। ये फर्स्ट और लास्ट जो इनका वॉर था, एक ही पूरे जीवन काल में वॉर लड़ते हैं, जो कि है कलिंग का वॉर 261 बीसी के अंदर लड़ते हैं। और कहा जाता है कि ये भी वॉर एक्चुअली में कुछ वैसा वॉर नहीं था कि ये भी भूल चूक वाला वॉर था कि अशोका मान लीजिए कि जैसे सपोज कीजिए कि एक्चुअली में हुआ क्या, आप कुछ इस तरह से समझिए कि ये कलिंग है, तो <clears throat> जो इधर के व्यापारी आया करते थे, एग्जाम्पल के तौर पे मैं बता रहा हूँ, मान लीजिए कि वो व्यापारी जहाज से आए तो वो अपने मसाले बेचने आए, तो अब इधर अशोका बैठे हैं, ये कलिंग वाले हैं, तो वो यहाँ से पैसेज ले रहे हैं, ठीक है, यहाँ से बंदरगाह से जाके आगे अपने पूरे भारत में मसाले बेच रहे हैं। तो हो क्या रहा था, मान लीजिए कि अशोका इनको बोल रहे थे कि पचास परसेंट टैक्स हमें दीजिए व्यापारियों को, एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूँ, ठीक है, और व्यापारी जो लोग थे इनको वो दे रहे थे मान लीजिए कि दस परसेंट टैक्स या बीस परसेंट टैक्स जो कलिंग के राजा को। तो कलिंग के राजा का ये बोलना था भाई कि जब तुम मेरी लैंड से होके जा रहे हो तो तुम मुझे दो ना पचास परसेंट टैक्स, लेकिन अब अशोका के साथ पंगे कौन ले, तो सारा का सारा गेम फिर क्या था, पैसे का था, सारा का सारा रेवेन्यू का गेम था। और इन्होंने फिर अशोका को लिख के भेजा होगा, तो अशोका ने सोचा कि चलिए बात करते हैं जाके, तो वो बात करने आ रहे थे तो इनको लगा कि भैया ये तो सेना लेके हमसे लड़ाई करने आ रहे हैं, तो इन्होंने फिर इधर से युद्ध छेड़ दिया और उनके कुछ आदमियों को मार दिया। फिर अशोका को गुस्सा आ गया। मतलब इस तरह की जो हिस्टोरियंस बताते हैं, स्टोरीज निकल के आती हैं। तो फिर अशोका ने पूरे लाव लश्कर के साथ आए और इनको खदेड़ फेंका। फिर बहुत तगड़ा घमासान युद्ध हुआ जिसके अंदर इतना खून बहा, इतना खून बहा कि अशोका ने देखा कि भैया ये क्या कर दिया मैंने, ये तो नदियां बह रही हैं खून की, लाखों लोग मारे गए हैं। तो इनके अंदर का विवेक जागा और इन्होंने प्रण लिया कि भैया आज के बाद हिंसा नहीं करूंगा, अहिंसा के रास्ते पे चलूंगा। और बाद में फिर इन्होंने बुद्धिज्म को अडॉप्ट कर लिया, लेकिन बुद्धिज्म को भी इन्होंने ऐसे अडॉप्ट नहीं किया कि एक ही बार में सारा बुद्धिज्म को अडॉप्ट कर लिया। पहले धीरे धीरे ये एक फॉलोअर बने, फिर बाद में भिक्षु बने, फिर बाद में बिल्कुल ये प्योर जैसे <clears throat> वो बोलते हैं ना निर्वाणा प्राप्त करने वाले मतलब बुद्धिज्म में होते हैं लोग, वैसे बन गए ये बोधिसत्व जिनको बोलते हैं, बोधिसत्व, ठीक है। और इन्होंने अपनी धम्मा की पॉलिसी भी बाद में चलाई। धम्मा में क्या था कि अलग सेट ऑफ रूल्स थे कि कोई हिंसा नहीं करेगा, कोई हंटिंग नहीं करेगा, प्यार से रहेंगे सारे। अलग अलग तरह के इन्होंने सेट ऑफ रूल्स बनाए जिसको एक तरह से एक टाइप का धर्म भी बोल सकते हो आप, ठीक है। तो धम्मा की पॉलिसी इन्होंने बनाई जो कि बुद्धिस्ट पॉलिसी नहीं है, इन्होंने खुद ही बनाई थी वो धम्मा की पॉलिसी, ताकि लोगों को समझदार बना पाए, ठीक है। <clears throat> और ये जो है मैसिव ब्लड शेड हुआ कलिंग वॉर में, ये किससे पता लगता है? Thirteenth rock edict of Ashoka से पता लगता है। इन्होंने देखिए जो भी इनके जीवन काल में अच्छे अच्छे या बुरे बुरे इवेंट्स हुए, इन्होंने या तो पिलर्स पे लिखवा दिए, या तो पिलर्स पे लिखवा दिए, या फिर रॉक्स के ऊपर लिखवा दिए, जिनको पिलर एडिक्ट और रॉक एडिक्ट भी बोला जाता है। और जो हमारा सारनाथ का स्तंभ है वो भी इन्हीं से लिया गया है। हमारे झंडे में वो जो चक्र है वो भी अशोक के इसमें से लिया गया है। और <clears throat> मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं, वो जो हम नेशनल एम्बलम देखते हैं वो भी अशोक के यहाँ से ही लिया गया। तो बहुत सारी चीज़ें हमने अडॉप्ट की हैं। और बुद्धिज़्म इन्होंने फॉलो कर लिया था। और किस गुरु के अंडर? गुप्त गुरु के अंदर, गुप्ता गुरु के अंडर किया था। अशोका की जो माता जी हैं उनका नाम सुभद्रांगी था, और पापा जी कौन थे इनके, वो अभी हम देखे हैं बिंदुसार थे, ठीक है। और जो हमारा एम्बलम है इंडियन रिपब्लिक का, वो इन्हीं के जो लायन कैपिटल है, अशोकन पिलर जो है ना, अशोकन पिलर है उसके, ये क्या करते थे बेसिकली कि ये पिलर हो गया, पिलर के ऊपर अलग अलग तरह के स्टैच्यूज बना देते थे, जैसे लायन का बना दिया, गरुड़ का बना दिया, जिससे शायद कैपिटल्स का पता लगता था अलग अलग। तो ये जो यहाँ पे लायन का इन्होंने स्टैचू बनवा रखा था, तो उसी से हमने जो है अपना अशोका के सारनाथ के पिलर से ही हमने नेशनल एम्बलम को बनाया है। और इन्होंने सांची स्तूपा को भी बनवाया है मध्य प्रदेश के अंदर। अब आगे देखिए कि हम मौर्यन एडमिनिस्ट्रेशन की बात करते हैं कि ये पूरे का पूरा राजपाट चलाते कैसे थे मौर्यंस जो थे, क्योंकि आप देखिए कि ये तो एक जगह पे बैठे हुए राजा हैं, तो ये पूरे के पूरे भारत को कैसे चला रहे थे उस टाइम पे, पूरे आर्यवर्त के अंदर इतना बड़ा राज्य कैसे चला रहे थे। तो इन्होंने क्या किया हुआ था, पूरे राज्य को पाँच से छः भागों के अंदर बांटा हुआ था। कई जगह पे पाँच लिखा हुआ, कई जगह पे छः लिखा हुआ, not important that much, but समझने वाली बात है कि एक तरह से पाँच से छः कमेटियों के अंदर बांटा हुआ था। एक तरह से आप ये समझ लीजिए कि आज का जैसे भारत है, भारत को हमने क्या है कि अलग अलग स्टेट्स में बांट दिया, तो इन्होंने भी क्या किया, पाँच छः एक तरह से कमेटीज़ में या स्टेट्स में बांट दिया उसको पूरे को। और वहाँ पे फिर इन्होंने ये अलग अलग पोस्ट्स क्रिएट कर दी।
अब जैसे मंत्री परिषद हो गया तो वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हो गए, जैसे आज की डेट में कैबिनेट मिनिस्टर्स हैं। ऐसे ही इसके अंदर होते कौन थे? पुरोहित होते थे, महामंत्री होते थे, सेनापति होते थे, युवराज होते थे। और ऐसे ही important functionaries were known as तीर्थाज। ये सब इंपॉर्टेंट हैं। अमात्यस कौन होते थे? सिविल सर्वेंट्स। आज के जैसे सिविल सर्विसेज करते हैं, ब्यूरोक्रेट्स होते हैं, आईएएस ऑफिसर, ऐसे अमात्य होते थे उस टाइम पे। फिर राजुकाज कौन होते थे? ये जज हुआ करते थे जो पनिश किया करते थे, जो लोग सही से <clears throat> मतलब कि जो भी कोई गलती किया करते थे या फिर उनको रिवॉर्ड भी किया करते थे। और कुछ लोग होते थे जो धम्मा को का प्रचार करते थे, जो अशोका ने धम्मा की पॉलिसी बनाई थी ना, तो उनको बोलते थे महामात्राज। और स्पाइस क्या होते थे? ये जासूस हुआ करते थे जो फॉरेन एनिमीज से इनको बचाने में हेल्प किया करते थे। कुछ भी हो रहा है कहीं पे वो पहले बता दिया करते थे। ऐसे ही फिर इनकी जो कैपिटल थी वो पाटलिपुत्रा थी और छः कमेटियां थी, ये पहली मैं बता चुका हूँ। एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है अशोका के बारे में कि अशोका के जो बच्चे थे इन्होंने उनको कहाँ भेजा था? एक तो इनका बेटा था महेंद्र और एक इनकी बेटी थी संघ मित्रा, ठीक है, ये थी डॉटर और ये था सन, ठीक है। इनको दोनों को भेजा था इन, इन्होंने श्रीलंका में, किस चीज़ के लिए? बौद्ध धर्म का प्रचार करने के लिए, क्योंकि इन्होंने एंड में बौद्ध धर्म को अपना लिया था, ठीक है। तो ये याद रखना, ये इंपॉर्टेंट है, ये पहले भी पूछा गया था तो मैंने अभी बता दिया आपको ताकि आपको याद रहे। देखिए अभी मौर्यन एम्पायर हो गया खत्म, अब ये पोस्ट मौर्यन एम्पायर है, ठीक है। और आप देखिए कि यहाँ पे भी लिखा हुआ है कि अगले सौ सालों में, चार सौ पाँच सौ सालों में, सौ कह रहा हूँ, चार सौ पाँच सौ सालों के अंदर क्या होता है, चार सौ से पाँच सौ सालों में बहुत ज़्यादा लोग आते हैं जाते हैं, बहुत ज़्यादा टसन टसल रहता है एक तरह से, ठीक है। कभी कोई बन रही है, कोई डायनेस्टी बन रही है, कोई डायनेस्टी बन रही है, इतनी डायनेस्टीज आएंगी कि भैया अब हमें देखना पड़ेगा कि किसको याद रखें और किसको ना रखें। तो यहाँ पे हमने बहुत लिमिटेड डायनेस्टीज ली हैं, हालांकि मैंने लगभग एसएससी से लेवल से बहुत ऊपर तक करवा दिया है। अभी आप देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि हमने बहुत एक्स्ट्रा डायनेस्टीज भी करवा दी हैं जो कि उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने करवा दिया कि बाई चांस पेपर के अंदर आ ही जाए तो क्या कर लोगे। तो इतनी जितनी मैंने करवा दी है, इतना यूट्यूब पे किसी ने करवाई भी नहीं होगी, ना किसी ने पेड कोर्स में कराई होगी। और एंशिएंट में तो भैया लोगों ने वैसी धज्जियाँ उड़ा रखी हैं, पता नहीं क्या बना रखा है। आज देख लो एंशिएंट और हमारी वाली वीडियो, और किसी भी वीडियो को उठा के कंपेयर कर लेना यूट्यूब से, खुद ही समझ में आ जाएगा कि Ancient History कहते किसको है। मुझे बोलने की ज़रूरत नहीं है, आप खुद गवाह बनेंगे और नीचे कमेंट में कमेंट करके बताएंगे कि सच में ये वीडियो काम की है कि नहीं है, सबसे यूनिक है कि नहीं है। अपने दिल की बात बोलना नीचे कमेंट करके भाई। और मैं जितनी भी बातें मैंने की है रैशनल होके बात की है, साइंटिफिक अप्रोच के साथ की, एक एजुकेटेड पर्सन की तरह। मेरे मेरे साथ अगर आप बात करेंगे धर्म की या कोई धर्म का ठेकेदार बात करेगा तो भैया नॉन एजुकेटेड लोगों के साथ मैं बात नहीं कर सकता ऐसी, उनको तो फिर वही लल्ले पप्पे वाली बातें समझानी पड़ेंगी। लेकिन आप एक एजुकेटेड बच्चे हैं, आप लोग के साथ हमें अगर बात करनी होगी तो मैं रैशनल और साइंटिफिक बात करूंगा, मैं मनगढ़ंत या ऑर्थोडॉक्स बात नहीं कर सकता आपके साथ, ठीक है। तो आपको बिल्कुल एक कॉमन मैन की तरह इन चीज़ों को सोच के, न्यूट्रलिटी में सोच के चलना है चीज़ों को। अगर आप किसी पक्ष में चले गए, किसी धर्म में चले गए और फिर इस चीज़ को देखेंगे तो फिर आपको अजीब सी लगने लग जाएंगी चीज़ें, ठीक है। तो आपको किस तरह से इसको पढ़ना है वो मैंने आपको बता दिया है। अब यहाँ पे देखिए कि जो मेजर रूलर हुए, एक तो शुंग डायनेस्टी आई, फिर कण्व डायनेस्टी, सतवाहना डायनेस्टी। अब आपको शायद में ये लग रहा होगा कि पहले ये फिर वो फिर ये आएंगे, ऐसा नहीं हो रहा था। पूरे भारत में देखिए कि अलग-अलग जगह पे, यहाँ पे मान लो सतवाहना चल रहे हैं, यहाँ पे कोई और चल रहा है, यहाँ पे कोई और चल रहा है। एरिया बहुत बड़ा है, भारत नाम की कोई चीज़ ही नहीं थी उस टाइम पे, तो एरिया बहुत बड़ा है, तो हर जगह पे कोई ना कोई डायनेस्टी चल रही थी। इसलिए मैं कह रहा हूँ हजारों डायनेस्टी थी, किस किस को याद करेंगे। हमने तीन मेजर लिख दी। शुंग डायनेस्टी इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो <clears throat> मौर्यन डायनेस्टी है इसका खात्मा किसने किया, शुंग डायनेस्टी ने ही किया। शुंग डायनेस्टी की हम बात करते हैं तो कब से, एक सौ पिचासी बीसी से 73 बीसी तक है। आप देखो कि हम 73 बीसी पे आ चुके हैं, यानी हम जीरो पे भी आने वाले हैं, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। उसके बाद हम एडी में भी आ जाएंगे, ठीक है। और एडी जो है अभी जैसे चल रहा है 2024, 25, 26, ये एडी चल रहा है, समझ रहे हो इस चीज़ को। और ये देखो, ये पूरा का पूरा आप देख सकते हैं मैप, ये शुंग डायनेस्टी है। लेकिन आपको एक हैरानी होगी सोच के कि भैया <clears throat> ऐसा तो नहीं था। एक्चुअली में हुआ क्या, जो आखिरी रूलर थे बृहद्रथ, ये मौर्यन के आखिरी रूलर थे। अशोका के बाद जितने भी रूलर हुए सभी बहुत वीक रूलर हुए, किसी काम के नहीं थे ये, ठीक है। तो कहने का मतलब है ऊपर से अशोका ने इतना बड़ा एक तो साम्राज्य फैला दिया, यहां तक तो पूरा साम्राज्य फैला दिया। अब ऊपर से ये वीक लीडर आ रहे हैं, इन्हें यही नहीं पता कि संभालना कैसे है। तो ये सबसे पहले तो दो भागों में स्प्लिट हुआ, ये नॉर्थ वेस्ट में स्प्लिट हुआ, यहाँ पे अलग बंदे ने इसको संभाल रखा था और इधर वाले को अलग बंदे ने संभाल रखा था। यहाँ पे जिसने संभाल रखा था वो था बृहद्रथ, और जो इधर वाला था, इधर क्या हो रहे थे, अटैक हो रहे थे बहुत ज्यादा। इधर से लोग जितने भी आ रहे थे, चाहे वो बैक्ट्रिया के लोग हों, योची लोग हों, कई सारे हैं, सिंथियंस हों, जो आ रहे थे वो इधर ही अटैक कर रहे थे। तो उन्होंने तो इसको कॉन्कर कर लिया पहले तो, पहले तो ये समझो, यानी ये तो गया यहां से। अब जो बृहद्रथ था वो यहां पे बैठा था, वो पहले वीक रूलर। तो यहां पे जो इनके कमांडर थे, सेनापति, वो थे शुंग। तो उन्होंने क्या किया, एक दिन इसको लुढ़का दिया कि भैया तुम किसी काम के हो नहीं, तुम मजे ले रहे हो यहाँ पे बैठ के, काम धंधा तुमसे हो नहीं पा रहा है, तो चलो निकलो तुम। तो इनका कर दिया सफाया, किल, और उसके बाद खुद आ गए ये पिक्चर में। तो यहां से फिर शुंग डायनेस्टी आती है, और शुंग डायनेस्टी एक ब्राह्मण डायनेस्टी है, ठीक है। इन्होंने रूल कहां से किया फिर, इन्होंने देखिए पाटलिपुत्र से नहीं किया रूल, इन्होंने विदिशा से किया, मध्य प्रदेश के अंदर एक जगह है विदिशा। और ये फर्स्ट रूलर हुए पुष्यमित्र शुंग, बहुत ही कट्टर ब्राह्मण रूलर हुए ये। ये मतलब कि जो भी इनके सामने आता था उसको खल्लास ही करते थे, फिर ये वाला इनका था। और बहुत सारे उधर से एक्चुअली इनके पास चैलेंज था बहुत बड़ा, क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया ना कि इधर से बैक्टीरिया वगैरह के लोग आ रहे थे, और मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको दिखाया भी था कि इधर बैक्टीरिया है, ठीक है। तो वो लोग आके इधर हमले कर रहे थे, तो उनका अगला निशाना यही था। तो जो पुष्यमित्र शुंग है उनको डंडे मार मार के इन्होंने तो भगा दिया कि निकलो तुम यहाँ से, भैया हद कर दी तुमने, मजाक पकड़ रखा है, तुम्हें लगता है कि सारी एक जैसे हैं, है ना। बृहद्रथ होता तो वो बोलता कि आ जाओ, बैठ जाओ, ले जाओ मुझसे जो लेके जाना है, लेकिन इन्होंने डंडे मार मार के उनको भगा दिया, ठीक है। जो पिटाई की, जो पिटाई की, वो तो निकल लिए यहाँ से। अब इन्होंने क्या किया, इन्होंने दो दो अश्वमेध यज्ञ भी किए। अगेन बस एक यही एक दिक्कत है जो हमने वैदिक काल में भी देखी थी कि एक्चुअली में होता क्या था कि घोड़ा था, घोड़े को क्या किया जाता था, पूरी टेरिटरी में घुमाया जाता था और जिसके पास भी दम है उसको रोक ले, अगर उसने रोका घोड़े को तो भैया उसको पुष्यमित्र शुंग से युद्ध लड़ना पड़ेगा। अब ये घुमाया भी अपने आसपास की टेरिटरी में जाता था। अब मान लो कि चाइना में भेज दिया जाता कहीं घोड़े को, सपोज करो एग्जाम्पल के तौर पे, देखिए मैं कुछ कुछ कहानियां बताता हूँ मज़ेदार ताकि आपको मज़ा आए इनमें पढ़ने में, ठीक है। अब मान लो कि ये घोड़ा है, घोड़ा लग नहीं रहा है, दो कान भी बना देते हैं ऐसे, ठीक है, अब लग रहा है, दो पैर और बना देते हैं, एक इसकी पूंछ सी बना देते हैं, ठीक है, जैसा भी घोड़ा लग रहा है घोड़ा है ये, ठीक है, बस समझ जाओ तुम। अब मान लो कि ये घूमते घूमते क्या पता इधर चाइना में निकल जाता, तो <laughs> चाइना वालों को तो बेचारों को ये भी नहीं पता था कि अश्वमेध यज्ञ होता क्या है, और वो तो भैया सांप बिच्छू कॉकरोच किसी को छोड़ते नहीं है, तो वो उनको घोड़ा दिखता तो उनको दिखता कि आंखों में क्या दिखता, फूड, तो भैया वो तो इसको बना के ही खा लेते। तो वो वहाँ जाता तो वहाँ तो वैसे ही ख़त्म था, और हो सकता है कि इधर उधर कहीं से जाता तो बच भी जाता कि कोई रूलर पकड़ लेता इसको और फिर पुष्यमित्र शुंग को चैलेंज करता कि भैया इस घोड़े को मैं बचाऊंगा, तो घमासान युद्ध होता और ऐसे ही चक्रवर्ती सम्राट बना करते थे। तो ये तरीका था बेसिकली, ये एक जरिया था लोगों को बताने का कि भैया मैं हूँ यहाँ का सम्राट, ठीक है। तो ये तरीका मैंने बता दिया आपको। किसके अंडर किया ये परफॉर्म इन्होंने, पतंजलि के अंडर किया। <clears throat> बाबा रामदेव जी याद रखना। और ये नॉर्थ इंडिया में रूल करते थे, वो तो मैंने दिखाई दिया, ब्राह्मण रूलर थे और इन्होंने बहुत इम्पोजिशन किया वैदिक कल्चर को लाने का यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि मैंने बताया ना कि बुद्धिज़्म भी था, जैनिज़्म भी था और छोटे-छोटे बहुत सारे सेक्ट्स बन चुके थे, लेकिन इन्होंने वैदिक कल्चर को लाने के ऊपर ज़्यादा फोकस किया। और इन्होंने इन्हीं के टाइम में एक बुक बनी थी मनुस्मृति, मनुस्मृति ये किसने लिखी थी, भृगु ऋषि ने। तो ये जो बुक है इसके अंदर बताया हुआ कि हिंदुओं को कैसे रहना है, कैसे उनका रहन सहन होना चाहिए, क्या सेट ऑफ रूल्स उनको फॉलो करने चाहिए। हालांकि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं आज की डेट में कंट्रोवर्शियल इस बुक के अंदर लिखी हुई है, मैं किसी भी बात पे अभी जाऊंगा ही नहीं, बस मैं मोटे मोटे तौर पे आपको बता रहा हूँ कि इस बुक में बहुत सारी ऐसी चीज़ें लिखी हुई हैं जिनसे आप अग्री नहीं करेंगे, मैं जा नहीं रहा हूँ उन पर, बस बात खत्म, ठीक है। बस आपको जो क्वेश्चन आएगा वो बता दिया मैंने। नेक्स्ट है ब्राह्मणिज्म को इन्होंने मतलब कि प्रमोट किया और ये पीरियड था जिसमें रिवाइवल ऑफ भागवतिज्म हुआ। भागवत मतलब कि श्री कृष्ण की बात करते हैं इसमें हम। और जो पतंजलि हैं उन्होंने क्लासिक महाभाष्य लिखा, वो भी इसी ड्यूरेशन में लिखा। कैपिटल इनकी पाटलिपुत्रा हुआ करती थी। और <clears throat> जो ग्रेट बुद्धिस्ट स्तूपा है भरूच में, एमपी में, ये इन्होंने ही बनाया। हालांकि जब आप बुद्धिस्ट लिटरेचर पढ़ते हैं तो बुद्धिस्ट लिटरेचर में इनको लिखा हुआ है पर्सिक्यूटर ऑफ बुद्धिस्ट्स या बुद्धिज्म, यानी कि बुद्धिज्म का सफाया करने वाला। लेकिन अब पता नहीं, एक कंट्रोवर्शियल चीज़ है, बुद्धिस्ट लोग ऐसे बोलते हैं जबकि यहाँ पे लिखा हुआ कि ग्रेट बुद्धिस्ट स्तूपा इन्होंने बनवाया है, तो अगेन थोड़ा सा कंफ्यूजन वाली चीज़ है। <clears throat> ठीक है, बस ये कुछ नहीं है, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, बस जो मेन है मैंने शुंग डायनेस्टी का यहाँ पे लिख दिया है। इसके बाद इनके बेटे भी आते हैं जो कि हैं अग्निमित्रा, और ये भी शुंग डायनेस्टी चल रही है अभी, ये चल रही है 149 से 141 बीसी के बीच की बात है। और ये पुष्यमित्र शुंग के बेटे हुए। और <clears throat> एक्चुअली में देखिए कि मनुस्मृति जो शुरू हो गई थी ना, मेन हम जो बोलेंगे वो पुष्यमित्र शुंग के टाइम में ही बोलेंगे, हालांकि यहाँ भी ऐसा ही लिखा हुआ है, लेकिन उत्तर में आप पुष्यमित्र शुंग ही डाल देना। और जो ग्रीक किंग हैं एंटी एल्सिडास वन, उन्होंने अपने एम्बेसडर को यानी हीरोडोटस को इनके शुंगास के कोर्ट में ही भेजा था। तो हीरोडोटस ने देखिए क्या <clears throat> बनवाया था, गरुड़ा ध्वज बनाया था in the honour of god Vasudeva, यानी भगवान श्री कृष्ण के ऑनर में इन्होंने गरुड़ा ध्वज बनवाया था। मैंने पहले भी बताया था कि जैसे एक पिलर हो गया उसके ऊपर गरुड़ की मूर्ति लगा दी इस तरह से। और थर्ड रूलर जो हुए वो वासुमित्रा हुए, वो 149 से 141 बीसी में हुए। और फोर्थ रूलर और लास्ट रूलर जो थे वो देवभूति थे, 149 से 141 बीसी में हुए ये भी, ठीक है। ये दोनों के दोनों रूलर इसी ड्यूरेशन में हुए। और उसके बाद <clears throat> शुंग डायनेस्टी का हो जाएगा खत्मा, और उसके बाद फिर हम कानवा डायनेस्टी को अब पढ़ना शुरू करेंगे। आगे देखिए, आगे देखते हैं हम कानवा डायनेस्टी के बारे में। 73 बीसी से 28 बीसी में है और यहाँ पे ये चार रूलर हैं। और कहाँ से ये ऑपरेट करते हैं, ये मगध में ही करते हैं ऑपरेट। और राजधानी कहाँ हुआ करती थी, पाटलिपुत्रा। और पहले रूलर थे वासुदेव, दूसरे भूमि मित्र, तीसरे नारायण, चौथे ससुर, आपके ससुर हमारे ससुर, ससुर मान। और बस यही इंपॉर्टेंट है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, मोटे मोटे तौर पे मैंने बता दिया। अब हम आगे करते हैं आंध्राज <clears throat> और सतवाहनाज डायनेस्टी। गौतमीपुत्र सतकर्णी यहाँ के बहुत महान रूलर हुए जिन्होंने इसको बहुत ज़्यादा एक्सपेंड किया, और ये हमारे पेपर में भी एसएससी के अंदर बहुत बार आ चुका है, तो ये इंपॉर्टेंट है। और ये थोड़ी सी एरा को ठीक कर लीजिए, यहाँ पे बीसी आएगा और यहाँ 159 एडी आएगा। <clears throat> अब देखिए आपकी इनका राज्य देखिए कहाँ तक फैला हुआ था, ये आप देख सकते हैं, बहुत बड़ा राज्य था डेक्कन के अंदर, यानी दक्कन पठार के अंदर इन्हीं का सारा राज था। यहाँ पे बहुत बड़ा इनका पोर्ट था और इसी पोर्ट से, ये भड़ूच में पोर्ट था, तो यहीं से व्यापार हुआ करता था बहुत तगड़े वाला। राजधानी इन्होंने परिष्ठाना और पैथाना को बना रखा था। अब देखिए कि इनके पहले रूलर सिमुका हुए, सिमुका ही इसके फाउंडर हैं। और इनकी जो भाषा ये यूज़ किया करते थे, प्राकृतिक भाषा यूज़ किया करते थे। 120 से 196 बीसी में सिमुका हुए हैं।
और ये लंबा पीरियड चला है, देखिए ये 120 बीसी से लेके 159 एडी तक चला है। तो अलग-अलग समय में अलग-अलग मैप बनते गए, ऐसा नहीं है कि हर समय में ये ऐसा ही रहा। हर कोई डायनेस्टी अपना कभी ना कभी पीक पे पहुंची। अब कितने मैप हम देखेंगे, इसीलिए मोटे-मोटे तौर पे हमने हर <clears throat> डायनेस्टी के साथ एक मैप लगा दिया, उसका पीक वाला मैप। आप देखिए अब कि ये जो थे ये सक्सेसर थे मौर्यंस के, और गौतमीपुत्र सतकर्णी के बारे में तो अभी हम बात करने ही वाले हैं। साथ में इन्होंने कॉइन्स इशू किए लीड के, कॉपर, ब्रॉन्ज के, और <clears throat> जो थर्ड रूलर हुए वो इनके हुए सतकर्णी। गौतमीपुत्र सतकर्णी नहीं, सतकर्णी है इनका नाम, अलग है ये। इन्होंने भी बहुत सारा कॉन्क्वेस्ट, बहुत सारे युद्ध लड़े और एक तरह से इसका प्रेस्टीज बढ़ाया अपने एम्पायर का, और इन्होंने बहुत सारे वैदिक सेक्रीफाइसेस भी किए। इसके बाद आते हैं सेवनटीन्थ रूलर की बात करते हैं, उनका नाम था हाला। मेन मेन रूलर्स की बात करें, बहुत सारे रूलर, तीस रूलर हुए सतवाहनास के। क्या तीस की तीस की बात करें क्या? ऐसा नहीं हो सकता ना भाई। ये सेवनटीन्थ रूलर है और <clears throat> एक इन्होंने ये दो चार किताबें लिखी हुई हैं, देखिए गथा सप्ताह सती और सत्ता साई इन प्राकृत भाषा, ठीक है। इसमें प्यार भरी कहानियां हैं, लव ल्यूर्स हैं, तो देख लेना ये किसी को पढ़ने का दिल हो। और ट्वेंटी थर्ड रूलर हुए जो डायनेस्टी के, वो हुए गौतमी पुत्र सतकर्णी, एक सौ छह से एक सौ छह एडी से एक सौ तीस एडी तक, बहुत इंपॉर्टेंट है। यही वो हैं जिन्होंने बहुत सारे युद्ध लड़े और इस एम्पायर को एक पीक तक पहुंचाया। आप देखिए कि <clears throat> इन्होंने शाका, क्षत्रप नाहपाना इनको हराया था। अभी देखिए कि शाकाज भी आए हैं भारत के अंदर, लेकिन अब क्या है कि हर चीज़ इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है कि मैं सब कुछ पढ़ाने बैठूं आपको। वो एसएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से या किसी वन डे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं हो सकता, वो यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकता है। ये जो है इनकी अचीवमेंट्स, ये कहाँ पे लिखी हुई हैं? ये नासिक में लिखी हुई हैं। कहाँ पे? गौतमी बालाश्री जो इनकी माता है, उन्होंने एक नासिक में इंस्क्रिप्शन बनवाया था, उसके ऊपर लिखी हुई है। <clears throat> वशिष्ठी पुत्र श्री सतकर्णी, ये ट्वेंटी फोर्थ रूलर हुए हैं। अब मैं मुद्दे की मेन मेन बातें बता रहा हूँ क्योंकि इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, जो जो मेन मेन चीज़ें हैं वो आप देख लीजिए। और जो शाकाज मैंने बताए हैं, सिंथियंस हुआ करते थे, वो, वो मैंने नहीं पढ़ाया है, इंपॉर्टेंट नहीं है, कोई भी नहीं पढ़ाता है। उसके एक मेन किंग हुए रुद्रदमन, बस इनका नाम याद रख लेना। और आगे फिर इनकी जो भी है, इनकी लड़ाइयाँ आपस में चलती रहती हैं, जो भी है। यजनाश्री सतकर्णी ये ट्वेंटी सेवन्थ रूलर हुए हैं इस डायनेस्टी के, और ये लास्ट ग्रेट रूलर हुए हैं जिन्होंने बड़ा एम्पायर बना के रखा था। बाद में फिर से सिकुड़ने लग गया था ये एम्पायर। और सबसे आखिरी रूलर वो लास्ट ग्रेट रूलर था, ये लास्ट रूलर है पुलामावी थ्री जो है वो लास्ट रूलर हुए हैं इनके, ठीक है। इसके बाद कौन सी डायनेस्टी आ गई थी? वक्त, अ, वक्टका डायनेस्टी ने इनको सक्सीड कर लिया था। और ये लोगों ने क्या करना शुरू किया, इन्होंने बहुत सारी लैंड्स वगैरह जो है ब्राह्मण्स को गिफ्ट करना शुरू कर दी, जिससे क्या आ गया, फ्यूडलिज्म आ गया। फ्यूडलिज्म का मतलब है कि जब आपको राजा ने कोई जगह गिफ्ट कर दी तो आपने उस एरिया के अंदर अपना ही राज चलाना शुरू कर दिया और आप फिर बाद में बागी हो गए, तो उसको बोलते हैं फ्यूडलिज्म, ठीक है। ये फ्यूडलिज्म का एग्जाम्पल हम आगे गुप्ता एम्पायर में भी जाके देखेंगे।
फिर हम <clears throat> इसके अंदर देखते हैं कि <clears throat> फेमस स्तूपा बनवाए गए इस दौरान अमरावती एंड नागार्जुना कोंडा में सतवाहना ने बनवाए, और इन्होंने इशू किए कॉपर और ब्रॉन्ज कॉइन्स भी मेनली इन्होंने इशू किए। इन्होंने बहुत सारे बुद्धिस्ट के जो अपना स्तूप है वो बनवाए, चैत्य और विहार बनवाए। चैत्य होते हैं बुद्ध टेम्पल और विहार होते हैं मोनास्ट्रीज, ये भी इन्होंने बनवाए बहुत सारे। ये गौतमीपुत्र सातकर्णी है, ये एक मूवी भी है, हिंदी डब्ड है, आप देख सकते हैं इसको। इसके बाद छेदी डायनेस्टी आती है, ये कलिंग से <clears throat> ऑपरेट करती है। इसके मेन रूलर हुए हैं किंग खारवेला। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस मोटे मोटे तौर पे याद करनी है कहाँ से ऑपरेट करने, कलिंग से, कलिंग मतलब उड़ीसा। और शिशुपालगढ़ इसकी कैपिटल हुआ करती थी। और ये बस लिख दिया मेन मेन चीज़ें, कोई इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, बस ये दो चार चीज़ें लिखी हैं, ये याद कर लेना। हम मुद्दे की बातों पे आगे बढ़ते हैं क्योंकि अब मैं ज़्यादा आगे कुषाण एम्पायर पे, गुप्ता एम्पायर पे बढ़ना चाहता हूँ। मैं ये सब पे टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता, बस ये तो आप देख सकते हैं एक बारी मोटे मोटे तौर पे चीज़ें बस हमने डाल दी हैं। <clears throat> अब देखिए आपकी जब ये सब चीज़ें चल रही थी, इसके साथ ही फॉरेन इन्वेजन्स भी हो रहे थे। फॉरेन इन्वेजन्स तो देखिए कब के हो रहे थे, वो इंडो ग्रीक्स कब के आ रहे थे, मतलब सिकंदर भी कब का आया, इंडो ग्रीक्स भी आ रहे थे, सब आ रहे थे यहाँ पे भारत के अंदर। देखिए चाणक्य भी यही चाहते थे ना कि अखंड भारत बने और फॉरेनर्स ना आए भारत के अंदर, लेकिन अब देखिए कि ये सब कुछ पैरेलली चल रहा है। तो यहाँ पे कुषान्स आए, इंडो ग्रीक्स आए, साकाज आए, पहलवाज आए। अब देखिए ये साकाज जो हैं, ये सिंथियंस या कह लो शाकाज कह लो इनको, भारत वाले हर किसी फॉरेनर को ना उस टाइम पे शाका ही बोलते थे, ये याद रखना आप, ठीक है। तो ये सब आए, अभी इनके बारे में थोड़ी थोड़ी बात करेंगे, जिसकी इंपॉर्टेंट है उसी की बात करेंगे। पहले हम इंडो ग्रीक्स की बात कर लेते हैं। इसके अंदर <clears throat> इसके इंपॉर्टेंट रूलर है मिनेंडर या कहीं इसको मिलिंद। ये 165 से 145 बीसी की बात है। और <clears throat> इसमें क्या होता है, ये बात इसके बारे में मैं बताता हूँ अभी आपको, एक्चुअली मैप में बताना पड़ेगा। ये देखिए आप, ये जो यूची ट्राइब है, ये ट्राइब क्या है, यहाँ पे है चाइना। देखिए ये तिब्बत है, तिब्बत के इधर क्या है, चाइना। अब ये क्या है, ये अटैक करना चाह रही है चाइना पे, लेकिन चाइना में क्या है कि छोटी छोटी दीवारें हुआ करती थी ऐसे बहुत जगह पे। तो जो चाइना के राजा थे क्विन शी युआंग, इन्होंने क्या किया, उन सारी दीवारों को जुड़वा के एक सॉलिड दीवार बनवा दी और ये दीवार बनी ग्रेट वॉल ऑफ चाइना। अब ये लोग इधर नहीं बढ़ सकते हैं, इनको समस्या है बढ़ने के लिए, तो इन लोगों ने बढ़ना शुरू कर दिया इधर। तो जब इनके ऊपर प्रेशर क्रिएट हुआ कि भैया उधर से हल्ला गुल्ला हो रहा है, तो इनको भी एक्सपेंशन करना था, तो इन्होंने बढ़ना शुरू कर दिया इधर और इधर। अब इन दोनों को भी परेशानी हुई तो इन्होंने बढ़ना शुरू कर दिया इधर और इन्होंने भी इधर, यानी कि सब भारत की तरफ फिर इन्होंने रुख ले लिया। और उस टाइम पे शुंग डायनेस्टी हुआ करती थी, बैक्ट्रियंस उस टाइम भी आए थे और मैंने आपको बताया था पुष्यमित्र शुंग ने इनको पीट पीट के भगा दिया था, ठीक है, ये मैंने उस टाइम भी बताया आपको। और ये कौन हुआ करते थे बैक्ट्रियंस, यही जो थे ये इनको बोलते थे हम इंडो ग्रीक्स, ठीक है। <clears throat> तो ये मैंने बता दिया। अब बैक्ट्रियस के एक राजा हुए थे दिमित्रियस, उसने क्या किया, यहाँ पे अपने दो सेनापतियों को भेजा और एक मिनेंडर हुआ, एक और हुआ, उसके बारे में जानने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है। मेन मिनेंडर की बात करते हैं। तो मिनेंडर आया, इसको मनिंदर भी आप बोल सकते हो <laughs> जो भी आप बोलना चाहें। और इसकी जो जिस एरिया में ये राज कर रहा था उसकी राजधानी हुई सियालकोट, ठीक है। और इस एक इसके दिमाग में ना बहुत सारे क्वेश्चंस चलते रहते थे, हमें किसने बनाया, भगवान कहाँ पे है, कौन है भगवान, ऐसे करके बहुत सारे इसके कन्फ्यूजन्स थे। बहुत तगड़ी चीज़ें सोचता रहता था साइकोलॉजी के अंदर अपनी स्पिरिचुअलिटी वाली। तो इसकी जितनी भी दिक्कतें थी, इसने बहुत साधु संतों को अपने दरबार में बुलाया, कोई इसकी दिक्कतें सोल्व नहीं कर पाया। तो एक नागसेना या फिर कहें कि नागार्जुना, एक बुद्धिस्ट स्कॉलर हुए, इन्होंने जब आके इसकी सारी समस्या को सुलझा दिया तो ये उनके आगे नतमस्तक हो गए और इन्होंने बुद्धिज्म को फॉलो कर लिया। लेकिन ये राजा फिर भी थे, इन्होंने सिर्फ एक तरह से एडॉप्ट कर लिया बुद्धिज्म को कि हाँ मैं आज से इसकी टीचिंग्स को फॉलो करूंगा। और यही जो इंडो ग्रीक्स थे, ये पहले लोग थे जिन्होंने भारत के अंदर कॉइन्स लेके आए, जो समझ गए इस चीज़ को। और <clears throat> एक फेमस बुद्धिस्ट टेक्स्ट है मिलिंद पनाहो, ये किस भाषा में लिखा हुआ है? ये आई थिंक पाली भाषा में मेरे ख्याल से लिखा हुआ है। तो ये जो है इसके अंदर इसी मिनेंडर की जो बातचीत है नागसेना के साथ, ये सारी की सारी मेंशन्ड है। और जो लास्ट किंग हुआ वो हिस्सा हिसाट्रियस हुआ है। ये अजीबोगरीब नाम है, देखिए अब ये नाम क्या कर सकते हैं, याद कर लीजिए करने हैं तो। यही ऐसे थे जिन्होंने पहले गोल्ड कॉइन्स भी इशू किए। Demetrius was the first came after Alexander Greek, ठीक है। <clears throat> चलो ये इस तरह के कॉइन्स इन्होंने इंट्रोड्यूस किए थे, मोटे मोटे तौर पे हमने देख लिया। चलो अब बढ़ते हैं। एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, ये जो यूची थे ना, इन्हीं में एक क्लैन ऐसी थी जो थे कुशांस, कुशांस, ये याद रखना। अब जब ये सबको पीटते पीटते कुछ यूची इधर आएंगे ना, तो यूची यहाँ से घुस जाएंगे और ये पूरे भारत पे कब्जा कर लेंगे, ठीक है भाई। <clears throat> ऐसे ही मैंने अभी पार्थियंस का भी बताया आपको, पार्थियंस में और ऐसी शाकाज भी आए। बस मैं मोटे तौर पे इनमें दो चार चीज़ें बता देता हूँ। जो पार्थियंस के अंदर एक किंग हुआ गोंडा फिरनेस, ये 19 एडी से 45 एडी के बीच में हुआ। उसके दरबार में कौन आया? सेंट थॉमस आए थे। ये कौन थे? क्रिश्चियन मिशनरी थे जो क्रिश्चियन धर्म को प्रोपागेट करने आए थे। और ये जो पहलवाज हैं, इन्होंने कोई कॉइन्स वगैरह को रिस्ट्रिक्ट किया था, बेसिकली ये कॉइन्स को प्रमोट नहीं करते थे, यानी कि ये <clears throat> कॉइन्स वाली मुद्रा नहीं चलाते थे। अब हम मेन मुद्दे पे आते हैं कुषान्स के ऊपर। कुषान्स के जो फाउंडर, अभी मैंने पूरी कहानी बता दी, वो जो यूची ट्राइब है वो घूमते घूमते अब वो उधर नहीं जा सकती थी तो इधर आ गई, तो इधर आके उसने धड़ धड़ाधड़ यहाँ पे पूरा घुसना शुरू कर दिया। ये पूरे भारत के अंदर, ये देखिए ये तिब्बत है, तो यहाँ पे पूरा अपना कब्जा इन्होंने कर लिया था। और इसके जो मेन रूलर जिन्होंने स्टार्ट किया था, ये देखिए यूची ट्राइब में मेन जो है कुषाण रूलर्स हैं। हमें कुषाण रूलर का पढ़ना है। यूची ट्राइब में पांच छह तरह के रूलर हैं, हमें वो नहीं पढ़ने हैं, ठीक है भाई। और ये जो हैं इनके फाउंडर हैं <clears throat> कैडाफाइसिस वन, या फिर इनको कुजुला कैडाफाइसिस भी बोल देते हैं, ठीक है भाई। और ये फर्स्ट रूलर है to issue gold coins on the wide scale. ध्यान देना फर्क है, पहले वालों ने जो इंडो ग्रीक्स थे उन्होंने सबसे पहले गोल्ड कॉइन्स लेके आए, लेकिन ये वाइड स्केल पे लेके आए, यानी सबसे ज्यादा लेके आए ये लोग। <clears throat> और इनके जो सबसे इंपॉर्टेंट रूलर हुए वो हुए कनिष्क। देखिए कि कनिष्क का राज मैंने यहाँ पे दिखा रखा है आपको, बहुत बड़ा है इसका राज भी, ये देखो आप। तो इतना बड़ा राज कनिष्क ने फैला दिया था, इसको इतना नहीं मिला था, इसको जैसे छोटा सा पार्ट एक मिला यहाँ तक का, फिर इसने फैलाते फैलाते पूरा पूरा स्प्रेड कर दिया था कनिष्क ने, ठीक है। इसको अशोक का नाम भी दिया जाता है, एक तरह से सेकंड अशोक भी बोला जाता है, जो चक्रवर्ती सम्राट अशोक है। और इसी के नाम पे साका एरा की शुरुआत हुई थी 78 एडी में। अब देखिए ये शाकाल नहीं था, ये ये शाका नहीं था, ये यूची था, लेकिन फिर भी शाका एरा इसके नाम पे शुरू हुआ। उसका कारण था क्योंकि भारतीय जो थे वो हर फॉरेनर को शाका ही बोला करते थे, तो उन्होंने यूचियों को भी शाका ही बोला, तो इसीलिए शाका एरा इनके नाम पे स्टार्ट हुआ। <clears throat> जो इनका एक हेडली स्टैचू है कनिष्क का, वो कहाँ पे है? मथुरा में। और फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल, जब हमने बुद्धिस्ट की काउंसिल पढ़ी थी तो उसमें <clears throat> ये जो है इन्होंने ही पैट्रोनाइज की थी। और ये जो बुद्धिस्ट काउंसिल है, यहाँ पे जो पूरे का पूरा बुद्धिज्म था दो पार्ट में डिवाइड डिवाइड हो गया था, महायान और हीनयान। महायान मतलब बड़ा विकल एक तरह से, हीनयान मतलब छोटा विकल। इसका मतलब क्या है कि जो बंदा <clears throat> निर्वाणा तक पहुंचने वाला है, ठीक है, निर्वाणा से एक कदम दूर है, यानी बोधिसत्व है वो बंदा, अगर वो निर्वाणा प्राप्त कर ले, आपकी ये फिलोसफी है कि मेरे को सिर्फ निर्वाणा प्राप्त करना है, तब तो आप हीनयान हो, ये आपका एक छोटा गोल है। लेकिन महायान वाले बोलते हैं इससे भी बड़ा है हमारा गोल। उनका बड़ा गोल क्या है कि हम भैया बोधिसत्वा बनेंगे, हम उसके बाद निर्वाणा नहीं प्राप्त करेंगे, हम लोगों का वेलफेयर करेंगे, हम लोगों को प्रेरित करेंगे निर्वाणा प्राप्त करने में, तो हमें ज्यादा बेनिफिट होगा, तो और लोगों का वेलफेयर करेंगे, कंपैशन देंगे उनको, तो उनका बड़ा गोल हुआ, तो उनको बोलेंगे महायाना। और कनिष्क ने भी उन्हीं को सपोर्ट किया महायाना को। हीनयान वालों ने खुद को हीन तो बोला नहीं है, लेकिन क्या है कि महायान वालों ने खुद को महायान बोल लिया तो वो ऑटोमेटिकली हीनयान हो गई, ये वाली बात है इसके अंदर। <clears throat> चलिए, ये हमारी गवर्नमेंट ने भी साका एरा ले रखा है, ये मैंने पहले ही बता दिया है। और ये कनिष्क का देखिए कि पूरा राज्य कहाँ फैला हुआ था, Russia, Afghanistan, Iran, Pakistan, India, इसका बहुत बड़ा साम्राज्य था। और कैपिटल कहाँ हुआ करती थी? पेशावर में हुआ करती थी। ये लास्ट ग्रेट कुषाण रूलर की अगर हम बात करते हैं तो वासुदेवा वन हुए हैं लास्ट ग्रेट कुषाण रूलर। तो ये कुषांस का जो राज चला 30 एडी से 335 एडी तक चला। इसके बाद <coughs> इसके बाद भारत में बहुत सारी ट्राइब्स आई।
अब ये इनमें से कुछ चोलाज आए, फिर चेराज आए, फिर पांड्याज आए। अब हुआ क्या, जैसे चोलाज की बात करते हैं तो कुछ शुरू में आए चोला, वो अर्ली चोलाज हो गए, फिर मेडाइवल चोलाज हो गए, बाद में ये 1000 एडी के आसपास एकदम हाई प्रायोरिटी पे पहुंच गए थे, अपनी पीक पे पहुंच गए थे, बहुत बड़ा साम्राज्य इनके हाथ में आ गया था। यानी ये कब के शुरू हो रखे थे, लेकिन धीरे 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 एक तरह से स्प्रेड करते गए भारत के अंदर। अब <clears throat> थोड़ा सा देख लेते हैं इनके बारे में मोटे तौर पे, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है ये सेक्शन भी, बट मैं फटाफट से एक बार ही निकल जाऊंगा इसको बता के। चोला एम्पायर को हम आगे पढ़ेंगे, ये सिर्फ एक इंट्रोडक्टरी है चोला एम्पायर की, ये अर्ली चोलाज हैं, मेन जो है वो मेडाइवल चोलाज हैं, लेकिन अभी बस मोटे तौर पे देख लेते हैं कि ये चोला की पूरा एम्पायर है। और <clears throat> यहाँ पे देखिए कि कैपिटल पुहार या कावेरी हुआ करती, कावेरी पट्टनम, और एम्बलम टाइगर हुआ करता था इनका, जैसे अपना नेशनल एम्बलम है ऐसे इनका भी टाइगर हुआ करता था। इनके इंपॉर्टेंट रूरल करिकाला थे, जो फाउंडेशन ऑफ कावेरी पट्टनम पोर्ट है इन्होंने किया था। और चोला मंडलम <clears throat> और चोला मंडल, ये आपने वर्ड सुना भी होगा, ठीक है। तो ये किंगडम हुआ करती थी इनकी, उसको ये बोला करते थे चोला मंडलम या चोला मंडल। और उदयपुर एक फेमस प्लेस है जहाँ पे कॉटन का ट्रेड बहुत ज़्यादा हुआ करता था, और <clears throat> मेन सोर्स ऑफ वेल्थ जो इस पूरे के पूरे चोल एम्पायर में था वो कॉटन का ही ट्रेड था और कपड़ों का व्यापार था, ठीक है भाई। <clears throat> अब हम चलते हैं चेरा के ऊपर। इनका एम्बलम था बो और इनकी कैपिटल थी वंजी। तो ये मोटे मोटे तौर पे आप देख सकते हैं इनका एरिया यहाँ पे हुआ करता था। बस ये छोटे छोटे एम्पायर हैं, ये बाद में बड़े बड़े होते गए धीरे धीरे। <clears throat> अब देखिए पांड्याज को, पांड्याज का एम्पायर ये है, यहाँ पे देख सकते हैं आप। और इनका जो कैपिटल मदुरई हुई, एम्बलम फिश हुई। तो ये इंपॉर्टेंट रूलर हैं, मेंडुजिलियन फेमस फॉर पर्ल्स था ये। तो ये सब छोटी छोटी चीज़ें हैं जो इनके बारे में है। ये मैंने सोचा, पहले मैंने सोच रहा था कि इनको स्किप कर दूं, मत इंक्लूड करूं, लेकिन मैंने सोचा कि जब पढ़ाने पे आए हैं तो मेन मेन चीज़ें लिख देते हैं, क्या फ़र्क पड़ता है। जब करो कोई काम तो शिद्दत से करो, वरना करो ही मत। अब हम मेन बात पे आएंगे। ये है हमारा सबसे बड़ा काम गुप्ता डायनेस्टी का। <clears throat> आप देखिए कि अब हम गुप्ता डायनेस्टी को पढ़ रहे हैं और गुप्ता डायनेस्टी के अंदर आप ध्यान देंगे अगर, तो ये जो है 240 से 280 एडी की बात है, और जबकि हम बोलते हैं कि 270 एडी के आसपास कुषाण एम्पायर ओवर हुए लगभग। तो <clears throat> होता क्या है कि अगर हम ध्यान से जब इन चीज़ों को देखेंगे तो ये हो सकता है कि ये जो श्रीगुप्त वन है ये और इनके जो बेटे हैं आगे, ये दोनों हो सकता है कि फ्यूडेटरी कर रहे हो। फ्यूडेटरी मतलब मैंने बताया था ना कि इन कोई ना कोई ये कुषाण एम्पायर के अंडर ही कहीं ना कहीं एक तरह से एज ए गवर्नर काम कर रहे हो, किसी पर्टिकुलर लैंड पे ये राजा बन के बैठे हो, ठीक है। इन्होंने बहुत ज़्यादा कुछ नहीं किया, लेकिन आगे आने वाले गुप्ता एम्पायर बहुत कमाल का काम करेंगे और भारत को एक नई ऊंचाइयों तक लेके जाएंगे। ये गुप्ता काल जो है स्वर्णिम का काल बोला जाता है, गोल्डन एज बोला जाता है भारत की।
इस <clears throat> टाइम पे चाइना वाले हमसे सीखना चाहते थे भाई कि ये कर कैसे रहे हैं ये सब काम। बहुत सारे लोग फॉरेनर्स हमारे जैसा बनना चाहते थे। इतनी वेल्थ, इतनी वेल्थ हमने इकट्ठी कर ली थी भैया। और मैं कह रहा हूं कि सबसे बेस्ट यूनिवर्सिटीज़ हमारे पास थी, आर्ट एंड कल्चर सबसे अच्छा हमारा था। और रही बात बुक्स की, तो बुक्स इस टाइम पे रीराइट की गई थी, बहुत सारी बुक्स लिखी गई, बहुत सारी बुक्स को ऑर्गेनाइज किया गया, रीराइट किया गया। इन्होंने हर एक सेक्टर पे ध्यान दिया, यानी कि इन्होंने भारत को एक नए आयाम पे पहुंचाया। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है गुप्ता एम्पायर, इसको अच्छे से पढ़ लेना। अभी तक जो बीच में इतने लुल्लू पुल्लू चीजें आ रहे थे वो इतने इंपॉर्टेंट नहीं, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है भाई। चलिए अब क्या है कि गुप्ता एम्पायर देखिए बहुत बड़ा फैला हुआ है, लेकिन श्रीगुप्त के टाइम पे ऐसा नहीं होगा, मैंने आपको पहले भी बता दिया। अब आगे आने वाले रूलर इसको फैला देंगे बहुत बड़ा, ठीक है, शुरू में ऐसा नहीं था। अब देखिए कि <clears throat> श्रीगुप्त जो है <clears throat> ये वैश्य क्लैन से हुए, 240 से 280 एडी के बीच में हुए। और क्योंकि ये हो सकता है कि ये फ्यूडेटरी हो कुषाण एम्पायर की, तो इन्होंने एक छोटा सा ही टाइटल ले रखा था महाराजा का, कोई बहुत बड़ा टाइटल नहीं था। इनके बेटे ने भी छोटा ही टाइटल लिया, आगे आने वालों ने तबाही मचाई थी, ठीक है, अभी बात करेंगे उनकी भी। इनके बेटे हुए घटोत्कच, जो कि इनके श्री गुप्त के बेटे हुए, 281 से 320 एडी के बीच में इन्होंने राज किया। इन्होंने भी टाइटल कौन सा ले रखा था, महाराजा का टाइटल ले रखा था दोस्त। अब हम बात करते हैं तीसरे रूलर की। तीसरे रूलर हैं चंद्रगुप्त वन, जो कि घटोत्कच के ही पुत्र हुए। इन्होंने 320 से 330 एडी के बीच में राज किया और इन्होंने जो पावर और प्रेस्टीज है बहुत बढ़ा दी थी। लिच्छवी क्लैन हुआ है कि यहाँ पे नेपाल है, नेपाल के आसपास जो है यहाँ पे लिच्छवी क्लैन हुआ, तो उसकी राजकुमारी थी एक कुमारा देवी, उसके साथ इन्होंने शादी की और बाद में कॉइन्स भी बहुत सारे लॉन्च किए इन्होंने, गोल्डन कॉइन्स, जिसके ऊपर कुमारा देवी की प्रतिमा बनी हुई थी। तो इससे इनकी प्रेस्टीज और बढ़ गई एक तरह से, ठीक है। और इन्होंने फिर जो टाइटल लिया, इन्होंने महाराजा धीराज का टाइटल लिया। बेसिकली इन्होंने ध्यान ज़्यादा दिया था मैट्रिमोनियल अलायंसेस पे, और जिससे कि मगध अब देखिए कहाँ तक फैल गया था। मगध में तो था ही, साकेत और प्रयाग में भी फैल गया था। अब आप देख रहे होंगे एक जगह पे कि बार बार हम मगध की ही बात करते हैं। मगध बहुत इंपॉर्टेंट था, यानी कि बिहार और यूपी जो है ना उस टाइम भी बहुत इंपॉर्टेंट हुआ करते थे। और आज देखिए कि आज बिहार और यूपी के लोगों के जीन्स के अंदर है पॉलिटिक्स, ठीक है। आईएएस आईपीएस बनते हैं वो भी बिहार और यूपी के लोग बहुत ज़्यादा बनते हैं, पॉलिटिशियन भी वो बहुत तगड़े हैं, ये उनके जीन्स में आ गया तब से है, ठीक है। तो अब मगध देखिए कब से चल रहा है भैया, हरियंका डायनेस्टी से चल रहा है मगध, देख रहे हो कितना बड़ा काल है। और मगध कभी भी लेस इंपॉर्टेंट नहीं हुआ, हमेशा मोस्ट इंपॉर्टेंट ही रहा मगध, तो इसलिए वहां के लोगों के जीन्स में पॉलिटिक्स है।
चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए अब कि फोर्थ रूलर हुआ समुद्रगुप्त, और ये किसके बेटे थे? चंद्रगुप्त वन के, यानी कि अभी ये जो हमने चंद्रगुप्त वन के बारे में पढ़ा इनके बेटे हुए समुद्रगुप्त वन। <clears throat> और जो ये थे ये सबसे महान राजा हुआ गुप्ता एम्पायर के, मतलब इनका कोई सानी नहीं था। और इन्होंने देखिए कि क्या हुआ, नौ युद्ध लड़े अपने जीवन में, नौ राजाओं के साथ, सबको लपेट लिया, एक को भी नहीं छोड़ा, बहुत कुछ किया इन्होंने। फिर आपको अभी पता है कि कुषांस थे जो बहुत हावी हो रखे थे, कुछ कुछ जगह पे अभी भी वो हावी हो रखे थे, उनको भी धर दबोच के फेंक दिया कुषांस को, फिर साकास को भी फेंक दिया, मतलब इस आदमी ने सबको उड़ा डाला। फिर एक हमला इसने <clears throat> मतलब हर जगह भी हमले किए यार, हर जगह पे सबको पीट डाला, पीट पीट के भगा डाला यहाँ से, यानी कि हर जगह पे इन्होंने अपना राज एक छत्र कर दिया था। <clears throat> एक और चीज देखिए, ये 330 से 380 एडी तक थे। इनको धर्म प्रचुर बंधु भी बोला जाता है। और एक इन्होंने टाइटल लिया था पराक्रमणा, पराक्रमणा, क्योंकि इतने सारे युद्ध लड़े, सब में विजयी हुए और ये कभी हारे नहीं, शायद इसीलिए इनको नेपोलियन ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। किसने बोला इनको नेपोलियन ऑफ इंडिया? हिस्टोरियन एक वी एस स्मिथ, उन्होंने बोला इनको हिस्टोरियन ऑफ इंडिया। और इन्होंने देखे कि राज कितना ज़्यादा फैला रखा था अपना। <clears throat> और इनको वीणा बजानी बहुत अच्छी लगती थी, तो इनको कविराज भी बोला जाता था और विक्रमांक भी बोला जाता था। और साथ में देखिए कि इनके बारे में जो पता लगता है वो इलाहाबाद में एक पिलर है जो अशोका ने बनवाया था। उस पिलर में अशोका के बारे में तो लिखा ही हुआ है, लेकिन नीचे वाली जगह पे ना इनके बारे में लिखा हुआ है संस्कृत भाषा में, बहुत ज़्यादा डिटेल में इनके बारे में सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। तो वो पिलर के ऊपर जो जो चीज़ें हमें पता लगी हैं उनसे ही हमें पता लगता है कि ये उस टाइम के महान राजा रहे होंगे। और <clears throat> ऐसे गोल्ड कॉइन्स थे इनके ऊपर इन्होंने, ये देखिए ये वीणा बजाते हुए इनकी खुद की आकृति है, ऐसी बहुत सारे इन्होंने गोल्ड कॉइन्स को लॉन्च किया है। तो म्यूजिक के बहुत बड़े फॉलोअर थे, फॉन्डनेस इनके अंदर बहुत ज़्यादा थी। और <clears throat> महाप्रा ये पराक्रमणा का टाइटल इन्होंने लिया जब, तो वो लेने के बाद इन्होंने एक अश्वमेध यज्ञ भी किया था, जिससे मतलब इन्होंने साबित कर दिया था कि हाँ मैं महान राजा हूँ, क्योंकि उस टाइम पे अश्वमेध यज्ञ बहुत इंपॉर्टेंट हुआ करता था। अब देखिए कि ये समुद्रगुप्त तो था जो ये <clears throat> एक तरह से युद्ध के अंदर बहुत निपुण थे, ठीक है, लेकिन जो इनके पापा थे चंद्रगुप्त वन, वो मैरिज अलायंसेस में बहुत अच्छे थे। एक मिलिट्री अलायंसेस में अच्छा, एक मैरिज अलायंसेस में अच्छा। अब ये जो निकल के आया, ये इनका बेटा है समुद्रगुप्त का विक्रमादित्य, यानी चंद्रगुप्त टू, ये दोनों ही चीजों में अच्छा रहा। इसने क्या किया, मैरिज अलायंसेस भी बहुत तगड़े बना लिए और मिलिट्री अलायंसेस भी बहुत तगड़े बना लिए और खतरनाक खेल खेला है वो, इसके बारे में अभी मैं आपको समझाऊंगा। ये फिफ्थ रूलर हुए, इनका नाम विक्रमादित्य भी लिया जाता है। क्यों हुआ वो सब देखते हैं अभी। 380 से 415 एडी की बात है ये। इन्होंने सिल्वर कॉइन्स भी इशू किए और <clears throat> इनकी कोर्ट उज्जैन में लगा करती थी।
और ये जो विक्रमादित्य का टाइटल है रुद्रसिम्हा थ्री को हरा के इन्होंने लिया था। अभी हम देखेंगे, सब कुछ देखेंगे इसके बारे में। अच्छा, यहाँ पे क्या है, एक आयरन पिलर खड़ा है मेहरौली के अंदर, ठीक है। आयरन पिलर जो है ये पिछले पंद्रह सोलह सालों से इतने लंबे से, पंद्रह सौ सोलह सालों से इतने लंबे समय से खड़ा है, उस पर जंग नहीं लगा। आज आप कोई आयरन की चीज़ को रख दीजिए बाहर, तुरंत जंग लग जाता है, वो इतने सालों से उस पर जंग नहीं लगा। देखिए कमाल का आर्किटेक्ट हुआ करता था हमारा। हम मुगलों के आर्किटेक्ट को बहुत ज़्यादा तारीफ करते हैं कि उन्होंने ऐसा बनाया वैसा बनाया। आप अपने भारत का भी देखिए ना कि क्या ज़बरदस्त थे हमारे आर्किटेक्ट, थोड़ा सा पीछे जाके भी तो देखना चाहिए। तो आप देखिए अभी तक जंग नहीं लगा है। और उसी के ऊपर हमें इनके बारे में बहुत सारी चीज़ें लिखी हुई मिलती हैं जिससे हमें इनकी महानता का पता लगता है। और जो इनके कोर्ट में क्या था, नाइन जेम्स हुआ करते थे, नवरत्न। जैसे हम बोलते हैं कि अकबर के वो वहाँ पे कोर्ट में नौ रत्न थे, इनके पास भी नाइन जेम्स थे जिसमें कालिदास भी थे। <clears throat> और एक चाइनीज पिलग्रिम्स थे फायान, वो इन्हीं के रीजन में आए थे, मतलब इन्हीं के रेन में आए थे, जब ये राजा थे तभी आए थे फायान। तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो सीधा एग्जाम में पूछा गया कि फायान किस राजा के दरबार में आए थे, तो आप बोल देना विक्रमादित्य के या चंद्रगुप्ता के, चंद्रगुप्ता टू के। नाम तो सुना ही होगा, विक्रमादित्य है। <clears throat> ये आई थिंक वही विक्रमादित्य है क्या जो विक्रम बेताल की कहानियों में फेमस है? कमेंट करके बताओ आप लोग जरा। अच्छा, इसमें नौ रत्न जो इनके हुए, अभी इनकी मिलिट्री अलायंसेस के बारे में पूरा देखते हैं, मैं बहुत तगड़ी चीज बताऊंगा इनके बारे में। अच्छा, ये क्या है, <clears throat> वराहमिहिर इनके एस्ट्रोलॉजर थे, कालिदास इनके पोएट थे, शंकु इनके आर्किटेक्ट थे, विशाख दत्त इनके पोएट थे, इन्होंने मुद्रा राक्षस लिखी, तो ये पूछा जा सकता है पुरानी किताबों के बारे में, मुद्रा राक्षस किसने लिखे, विशाख दत्त ने। और कहा पनाका ये एस्ट्रोलॉजर थे, अमर सिंह ये पोएट थे संस्कृत के, और ये लेक्सिकोग्राफर भी थे। हाँ, आपने पढ़ा होगा कि जो डिक्शनरी होती है किसी भाषा की, उसको अगर संगठित कर दे, उसका कोश बना दे, तो उसको लेक्सिकोग्राफर बोलते हैं। वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में पढ़ा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये लेक्सिकोग्राफर भी थे, तो इन्होंने अमर कोश बनाया था संस्कृत भाषा का। पूछ सकते हैं, पूछ लिया तो बता देना। हरिसेन पोएट थे, और वो जो आयरन का पिलर है ना, उसके ऊपर हरिसेन ने ही लिखवाया था सब कुछ इनके बारे में। फिर धन्वंतरी, आप देखिए बहुत बड़े धन्वंतरी फिजिशियन हुए, वो भी इन्हीं के समय के हुए, समझ रहे हो आप कितने बड़े व्यक्ति थे ये। फिर शूद्रक भी एक पोएट हुए, इन्होंने मृच्छकटिका ये एक पुस्तक लिखी, तो ये भी पूछा जा सकता है। अच्छा, अब इनके अलायंसेस के बारे में देखते हैं कि इन्होंने क्या-क्या किया। <clears throat> आप देखिए कि सतवाहनास का जब रूल खत्म हुआ तो वहां कौन आ गए, वकाटका आ गए, ये हम थोड़ी देर पहले करके आए। तो ये वकाटका जो है ना, इन्होंने क्या किया, अपनी बेटी की शादी वकाटका के राजा रुद्रसेन टू से करवा दी, ठीक है। प्रभा, प्रभावती गुप्ता की शादी रुद्रसेन टू से करवा दी। अब क्या, इनका एक बच्चा भी हो गया। अब यहाँ पे इन्होंने इसकी हेल्प से यहाँ पे हमला किया शाकास पे, इधर से खुद हमला किया, शाकास की बैंड बजा दी, शाकास को हिस्ट्री से ही खत्म कर दिया। इसके बाद शाकास बचे ही नहीं, खत्म कर दिया फॉरेनर्स को, फॉरेनर्स खत्म यहाँ पे, ठीक है। अब देखिए आपकी <clears throat> यही तो इनकी ब्यूटी थी ना चंद्रगुप्त, मतलब कि चंद्रगुप्त टू की।
विक्रमादित्य की, यही तो ब्यूटी थी। अब देखिए क्या हुआ कि सारी जगह पे एक छत्र राज किसका हो गया, गुप्ता एम्पायर का। अब देखो, चाहे बिहार से आपको इंडिगो भेजना है, ऐसी कॉटन बंगाल से भेजना है, सिल्क बनारस से भेजना है, सेंट हिमालय से भेजना है, साउथ से मसाले भेजने हैं, पोर्ट कहाँ था, यहाँ था। यहाँ वेस्ट के साथ आपको व्यापार करने में कोई बंदिश नहीं थी। इससे क्या हुआ, बहुत सारा रोमन गोल्ड भारत के अंदर आया, इतना सोना आया, इतना सोना आया, इनका पूरा का पूरा साम्राज्य जो था प्रॉस्पेरस हो गया भैया। इन्होंने बहुत सारे गोल्ड कॉइन्स लॉन्च किए, उन्हीं से पता लगता है कि इनका राज्य जो था बहुत बड़ा प्रॉस्पेरिटी के साथ फल फूल रहा था। <clears throat> अच्छा, एक और भी चीज़ हुई थी बाद में, बाद में ये जो <clears throat> रुद्रसेन टू हैं, इनकी मतलब कि डेथ हो जाती है और इनका एक बच्चा भी होता है। तो प्रभावती, जो प्रभावती गुप्ता है वो अपने आप को गुप्ता एम्पायर की ही मानती है। तो यानी वकाटका भी एक तरह से क्या हो गए, गुप्ता ही बन गए थे। जब तक कि वो बच्चा बड़ा ना हो तब तक प्रभावती बैठी सिंहासन पे। तो ये इस तरह से क्या है कि पूरे का पूरा फिर पूरा राज कहाँ पे चला गया, गुप्ता एम्पायर पे ही चला गया। ये भी हुआ था। अच्छा, अगले रूलर की बात करते हैं, सिक्स्थ रूलर है कुमारगुप्त वन। अब कुमारगुप्त वन चार सौ पंद्रह बीसी से चार सौ पचपन बीसी में रहे। इन्होंने नालंदा यूनिवर्सिटी जो बिहार में, उसकी स्थापना की। ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, आ सकता है पेपर में। मैंने बोला था ना, बेस्ट यूनिवर्सिटीज, बेस्ट लाइब्रेरी, सब कुछ बेस्ट था इस टाइम पे। और इन्होंने हुनास के साथ लड़ाई की। हुनास ये वही चिंके से होते थे, छोटी छोटी आंखों वाले। और क्योंकि इन्होंने हुनास के साथ लड़ाई की तो इनका पूरे का पूरा जो प्रोस्पेरिटी थी पूरे एम्पायर की बहुत डिस्टर्ब हो गई। बहुत सारा इनका जो धन था उस युद्ध में चला गया, क्योंकि युद्ध कभी भी इकोनॉमी के लिए अच्छा नहीं होता, इकोनॉमी को डिस्टर्ब कर देता पूरे का पूरा। तो उसमें ये मंगोल ट्राइब थी हुना, मंगोल जो चिंके होते हैं उनसे ये हार के, गोरिल्ला वारफेयर भी करते थे मंगोल तो भाई, तो उनसे ये हार गए थे। और इनको इन्होंने टाइटल ले रखा था शक्रादित्य, ठीक है, शक्रादित्य। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। <clears throat> अब आते हैं स्कंदगुप्त। इन्होंने फिर क्या किया, इन्होंने देखा कि भैया ये चिंके साले आते हैं बार बार, हमें हरा के जा रहे हैं, मेरे पापा को भी हरा दिया, तो अब मुझे तो कुछ करना पड़ेगा, नहीं तो ऐसे तो ये फिर वही हाल करेंगे हमारा। तो इसने भैया अच्छा खासा धन लगा के, अच्छी खासी मिलिट्री ट्रेनिंग करवा के और फिर उनको पेला अच्छे से। फिर वो दो बार आए, दो बार उनको अच्छे से सुताई की उनकी, और पीट पीट के पीट पीट के किसी के हाथ तोड़े, किसी के पैर तोड़े, और फिर उनको भगाया। यानी हुनास को इसने दो बार भगाया स्कंदगुप्त ने, ठीक है। चार सौ पचपन बीस एडी से चार सौ सतासठ एडी का इसका राज है। और इन्होंने सुदर्शन लेक को रिपेयर करवाया। ये वैष्णवाइट थे, यानी भगवान विष्णु के उपासक थे। और जो समुद्रगुप्त थे महान शासक, वो भी विष्णु भगवान के ही उपासक थे। और <clears throat>
ये आखिरी रूलर थे। इसके बाद क्या हो गया, वीकन होना शुरू हो गया था पूरे का पूरा गुप्ता एम्पायर, और फ्यूडेटरी में बटने लग गया था। फिर फ्यूडेटरी में क्या छोटे छोटे वहाँ पे किंगडम्स बनने लग गए, वहाँ वो अपने आप को राजा बोलने लग गए, ऐसा खेल शुरू हो गया था। लेकिन इन्होंने ये जो आखिरी रूलर थे स्कंदगुप्त, जिन्होंने पूरे का पूरा संभाल के रखा हुआ था। ठीक है भाई, अब हम <clears throat> एडमिनिस्ट्रेशन की बात करते हैं गुप्ता पीरियड के। तो जो मंत्री परिषद होता था उसको बोलते हैं आज की डेट में काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स। किंग तो किंग ही है, ठीक है। और कुमा कुमारामात्या, कुमारामात्या होता था हाई रैंकिंग ऑफिसर किंगडम का। फिर <clears throat> महादंडनायक, ये होता था एक तरह से जज मान लीजिए, ठीक है, महादंडनायक। फिर उपारिका, ये गवर्नर को बोला जाता था, ठीक है। तो ये कुछ कुछ चीजें हैं जो आपको याद रखनी है गुप्ता एम्पायर की। आगे देखिए, आगे हम पढ़ते हैं पुष्यभूति साम्राज्य के बारे में। हर्षवर्धन यहाँ के किंग हुए, ये भी इंपॉर्टेंट है। 606 एडी से छह सौ सैंतालीस एडी तक ये हुए, और ये है किंग हर्ष, और <clears throat> ये इनका साम्राज्य है हर्षा का। और इसी दौरान क्या है, कौन आते हैं, <clears throat> ट्रैवलर्स के किंग, या फिर कहें कि प्रिंस यान सांग जो है, या ह्यून सांग भी कुछ लोग इनको बोल देते हैं, ये नाम लिखा हुआ है प्रिंस ऑफ ट्रैवलर्स। एक्चुअली में इनको बहुत इंटरेस्ट था कि भारत इतना समृद्ध है, इतना कुछ गुप्ता काल में बन गया था। हर ट्रैवलर को ये पड़ी थी कि भैया जाके देख के तो आए कि है क्या वहाँ पे। तो ये भी उठ के चले आए और पूरा का पूरा इंडिया के अंदर भ्रमण करने लगे। 10-12 साल तक यहीं रहे और इन्होंने अच्छे से पूरा इंडिया के बारे में बहुत कुछ अपनी किताबों में लिखा, जिससे हमें कि आज चीज़ें पढ़ने को मिलती है। अब देखिए कि <clears throat> ये जो है पुष्यभूति फैमिली से हैं, प्रभाकर वर्धन इनके <clears throat> मतलब पिता हैं, और ओरिजिनली ये थानेश्वर से थे, लेकिन बाद में इन्होंने कन्नौज में अपनी कैपिटल को शिफ्ट कर लिया। और ये किससे हार गए थे, पुलकेसिन टू से हार गए थे। नर्मदा के किनारे एक घमासान युद्ध हुआ था चालुक्य किंग पुलकेसिन टू के साथ इनका, और ये उस युद्ध में हार गए थे। ओके, अभी हम पुलकेसिन टू के बारे में भी देखेंगे आगे चल के। और इन्होंने लार्ज मोनेस्ट्रीज बनवाई और नालंदा यूनिवर्सिटी को रीस्टार्ट करवाया था, ठीक है। और जो बाण भट्ट हैं, इन्होंने, ये बहुत फेमस पोएट हुए हैं बाण भट्ट, इन्होंने बहुत सारी किताबें लिखी हैं, इसके ऊपर अक्सर एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो ये जो है किसके कोर्ट में थे, ये ये किंग हर्ष के कोर्ट में थे, हर्षवर्धन के कोर्ट में थे। और <clears throat> इन्होंने क्या क्या लिखा, हर्ष चरिता लिखी, कादम्बरी लिखी, और साथ में जो किंग हर्ष थे वो खुद भी बहुत अच्छे प्लेज लिखते थे। इन्होंने क्या लिखा, प्रियदर्शिका, रत्नावली, नागनंदा, ये सब खुद किसने लिखे, किंग हर्षा ने लिखे, ठीक है भाई। इसके आगे हम चालुक्यज ऑफ वतापी या बदामी के बारे में बात करते हैं। इसके अंदर दो तीन रूलर इंपॉर्टेंट है। फाउंडर है इसके पुलकेसिन वन और पुलकेसिन टू इसके मोस्ट फेमस रूलर है, और पुलकेसिन टू ही है जो हर्षा के कंटेम्प्रेरी हैं। यही हर्षा को एक तरह से हराते हैं, वो मैं पहले भी बता चुका हूँ। यहाँ पे देखिए पुलकेसिन का राज्य है और इधर हर्षा का होता है, तो हर्षा को हरा देते हैं भैया, समझ गए इस चीज़ को। चलो आगे बढ़ते हैं। <clears throat> अब राष्ट्रकूटास की बात करते हैं तो ये आप राष्ट्रकूटास का साम्राज्य देख सकते हैं, यहाँ पे इतना फैला हुआ है। और <clears throat> फाउंडर इसके थे राष्ट्रकूटा एम्पायर के दंती दुर्गा। 753 एडी से 982 एडी की बात है ये, एडी की। और इनके जो किंग है कृष्ण वन, ये इनको रिमेंबर किया जाता है किस लिए, कैलाश टेम्पल जो इलोरा का है ना, इन्होंने ही बनाया। कृष्ण किंग जो है कृष्ण वन, इन्होंने ही एक पूरी रॉक से काट के ये कैलाश टेम्पल बनाया गया इलोरा के अंदर। ये राष्ट्रकूटा किंग है, ये इंपॉर्टेंट है, आ सकता है पेपर में। ऐसे ही इनके किंग है कृष्ण थ्री, उन्होंने क्या बनाया है, एक पिलर बनाया है विक्ट्री का और एक टेम्पल बनाया है रामेश्वरम में, ठीक है। Setup a pillar of victory and a temple at Rameswaram. और Rashtrakutas are credited with the building of cave shrine of Elephanta. Elephanta की जो गुफाएं हैं वो भी इन्होंने ही बनाई हैं। तो ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो टक टक करके एग्जाम के अंदर आ सकते हैं। बहुत कहानियां मैंने सुनाई, बहुत कुछ आपको बताया, लेकिन अब कुछ कुछ चीज़ें वो भी है ना एक्स्ट्रा जो सीधा पेपर में आ सकती हैं, तो मैं वो चीज़ें आपको टारगेट करके बता रहा हूँ, इससे आपका समय नहीं खराब होगा। <clears throat> अब इसके बाद आते हैं गंगाज। ये क, इनका जो है समयकाल 250 एडी से 1004 एडी, बहुत लंबा काल है, बहुत लंबे समय तक राज करते हैं। लेकिन ऐसा होता है कि कभी तो इतने से राज्य में राज करेंगे, फिर इतने में, फिर इतने में, ऐसे चलता रहता है, कम ज़्यादा कम ज़्यादा चलता रहता है, क्योंकि कोई ना कोई आक्रमण कर देगा तो राज्य छीन लेगा, तो फिर छोटे हो जाएंगे, फिर बड़े हो जाएंगे, फिर इनमें कोई ऐसा जवान पैदा होगा शेर दिल, तो वो कर करके आक्रमण बाकी सारे साम्राज्य वापस ले लेगा। ऐसे चलता रहता था इन डायनेस्टीज में, ठीक है। और जो इनके किंग थे <clears throat> मेन, वो नरसिम्हा देव थे। ये नरसिम्हा देव वन भी बोल सकते हो आप इनको। इन्होंने सन टेम्पल बनाया था कोणार्क में, मैं खुद जाके देख के आया हूँ, बहुत ही शानदार टेम्पल है ये कोणार्क टेम्पल, सन टेम्पल जो है कोणार्क का। <clears throat> और जो दूसरे किंग है इनके अनंत वर्मन गंगा, इन्होंने बनाया है जगन्नाथ टेम्पल एट पुरी। यहाँ भी मैं जाके आया था, बहुत ही शानदार जगह है, साथ में बीच भी है, तो मज़ेदार है दोनों की दोनों जगह। अगर आपको कभी घूमने का मौका मिले, जो उड़ीसा के लोग हैं वो तो घूमे ही होंगे। जैसे कि मैंने पहले भी बताया था कि मैं एक समय में उड़ीसा में रहा था, वेदांता कंपनी के अंदर मैंने काम किया था, तो वहाँ पे फिर हम घूम के आए थे इन जगहों पे। ऐसे ही एक किंग हुए केसरीज, तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने उड़ीसा के अंदर, ये गंगा से पहले आए थे, इन्होंने लिंगराज टेम्पल जो है भगवान शिव का भुवनेश्वर के अंदर बनवाया था। चलिए आगे बढ़ते हैं, फिर आते हैं पल्लवाज। अब आप देखिए पल्लवाज का राज्य ये है, ये सारा ये जो है ना पिंक कलर का हो रखा है, ये पल्लवों का राज्य है। और यहाँ पे देखिए कि ये राजा है, <clears throat> ये डिपिक्ट कर रखा है मैंने, और ये अगेन से यानसांग है। अब यानसांग देखिए हर्षा के टाइम का भी और यहाँ भी है। क्यों ऐसा हो रहा है? क्योंकि ये लंबे समय तक भारत में रहे, और भारत में ऐसा नहीं था कि लंबे समय तक एक ही चीज चल रही थी, हर साल में हर छह महीने में कुछ ना कुछ बदले जा रहा था, सारी ज्योग्राफी बदले जा रही थी। आज की डेट में देखें तो फिर एक स्टैग्नेट ज्योग्राफी है। आज ऐसा नहीं है कि हर दूसरे दिन कभी हमारा क्षेत्र बड़ा हो जाता है, कभी छोटा हो जाता है, आज ऐसा नहीं। लेकिन पहले बहुत होता था भाई ऐसे, कभी कोई आक्रमण कर रहा है, कोई आपस में कर रहा है, कभी लड़ रहे हैं, मर रहे हैं, खप रहे हैं, तो इसलिए ऐसा हो रहा था।
तो पल्लवास भी क्या है, हर्षा के टाइम के ही है। <clears throat> अब ये इनके फाउंडर है सिम्हा विष्णु, और ये इनकी कैपिटल कहाँ है, कांची में, साउथ ऑफ चेन्नई में। इनके किंग है जो सबसे महान राजा इनके गिने जाते हैं वो नरसिम्हा वर्मन गिने जाते हैं। और इन्होंने क्या किया, महाबलीपुरम आपने सुना होगा, इन्होंने ही वो फाउंड किया टाउन, इसको पहले मामलापुरम बोला करते थे। और यहाँ पे इन्होंने रॉक कट रथ बना रखा है, सेवन पगोडास बना रखे हैं, ये सब आप पढ़ लीजिएगा। यानसांग भी इन्हीं की कोर्ट में भी आए थे। अब यानसांग में वहाँ पे पेपर में मल्टीपल ऑप्शन में आ जाए तो आप बता सकते हैं, मैंने सब राजाओं को बता दिया कि किस किस की कोर्ट में आए थे यानसांग, ठीक है, विद फोटो लगा के बताए ताकि आपको याद भी रहे। तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा जो यानसांग है वो किस किस राजा के समयकाल में आए, नीचे कमेंट में जरूर बताइएगा और अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। इस पे इतनी मेहनत लगाई है मैंने भाई कि मैंने रात दिन एक कर दिया, मेरा गला तक बैठ गया, रात रात भर मैं जागा हूँ इन पीपीटीज को बनाने के लिए, इसके बारे में कंटेंट बनाने के लिए, रिसर्च करने के लिए। मुझे मालूम है कि कितनी मेहनत लगाई है मैंने, और पेपर में देखना इससे क्वेश्चन फंसेंगे ही फंसेंगे। अच्छा, <clears throat> नरसिम्हा वर्मन ने एक रथ टेम्पल बनाया है, कहाँ पे, महाबलीपुरम में। ये सीधा सीधा सवाल आ सकता है। फिर महेंद्र वर्मन जो हुए हैं वो इन्हीं किसके कंटेम्प्रेरी हुए हैं, वो हर्षा के और पुलकेशिन के हुए हैं। ये जो युद्ध हुए हैं अभी आपको आगे पता लगेगा थोड़ा सा इनके बारे में। अच्छा, ये बहुत अच्छे पोइट भी थे और म्यूजिशियन भी थे, और ये बिलोंग करते थे जैना को, यानी कि ये जैन धर्म को फॉलो करते थे, लेकिन बाद में शैविज्म में कन्वर्ट हो गए। एक संत, तमिल संत हुए अप्पार, उनकी अप्पर की कृपा से ये शैविज्म में कन्वर्ट हो गए थे। आगे देखते हैं हम। <clears throat> अब पुलकेशिन टू की बात करता हूं मैं। उसने क्या किया, यहाँ पे देखिए आप, पुलकेशिन टू ने क्या किया, महेंद्र वर्मन जो अभी अभी मैंने बताया, इनको हरा दिया और इनकी टेरिटरी में जाके बैठ गए। अब भैया इस लल्ले ने इसको हराया, तो अब दिक्कत ये हो गई कि यहाँ पे ये बैठे हैं पुलकेशिन टू साहब, लेकिन फिर नरसिम्हा वर्मन जो हुए उनको आया गुस्सा कि भैया अब क्या तुम यहीं बैठे रहोगे क्या, तो इन्होंने इनको हड़काया कि चलो उठो, अब तुम्हारा समय काल हुआ समाप्त। तो इन्होंने इसको पीट दिया, इसको पीट के फिर ये नरसिम्हा वर्मन खुद बैठ गए यहाँ पे गद्दी में। तो यानी कि <clears throat> ये पूरे के पूरी प्रोसेस लिखी हुई है कि कैसे कैसे किंगडम गई और वापस आई। उस टाइम पे राजा यही कर रहे थे, आपस में लड़े जा रहे थे, लड़े जा रहे थे। कुछ राजा ही होते थे जिनका बड़ा मोटिव होता था, नहीं तो बहुत सारे राजा ऐसे थे वो छोटा ही मोटिव रखते थे, बस आसपास के अगल बगल की टेरिटरी को हथिया लिया, यही उनका काम होता था, बस इतना सही देखते थे। बहुत सारे लोग थे जैसे अब चंद्रगुप्त मौर्य जैसे शासक हुए, अशोका जैसे शासक हुए, उनका बड़ा विजनरी लोग थे यार वो, है ना। अब इनको विजनरी नहीं आप बोल सकते जो छोटे शासक होंगे यहाँ पे, क्योंकि ये उस एंगल से काम नहीं कर रहे थे। हाँ, चलिए आगे बढ़ते हैं हम। <clears throat> इंपेरियल चोलास के बारे में पढ़ते हैं। देखिए चोल एम्पायर ना, मैं हमने पहले भी पढ़ा था, शुरू में पढ़ा जो चोल एम्पायर, उसके अंदर अर्ली चोलास थे। अब ये मेडाइवल चोलास है एक तरह से, यानी चोलास कब से चले हुए हैं, कब से चले हुए हैं, बीसी से चले हुए हैं, अभी एडी आ गया है, आप खुद देखिए, ठीक है। तो ये इनका एरिया, और भी बहुत जगह पे इनका स्प्लिटेड था एरिया।
अब इसके फाउंडर जो हैं इस समय इसके मेडाइवल चोला के फाउंडर जो है विजयालय होंगे, और वहाँ पे अलग था, यहाँ अलग है सारा। कैपिटल इसकी Tanjore. Greatest Chola rulers Raja Raja one, ये 985 से 1014 एडी के बीच में, एडी में चल रहा है ये सब कुछ। And his son Rajendra one, ये 1014 एडी से एक हज़ार चवालीस एडी तक इन्होंने राज किया। और राजा राजा वन के बारे में खास बात क्या है कि इन्होंने राजेश्वरी टेम्पल बनवाया, जिसको बृहदेश्वर टेम्पल भी कहते हैं। ये भगवान शिव का टेम्पल है। कहाँ बनवाया? थंजावुर में बनवाया। उनके बेटे राजेंद्र वन ने क्या किया, श्रीलंका पे आक्रमण किया और बहुत सारे एरिया उसका छीन लिया। और किसको हराया था यहाँ पे? पाला किंग्स को हराया था। अभी पालास के बारे में आगे बढ़ते हैं। और ये हराने के बाद इन्होंने खुद को नाम दे दिया था गंगाई कोंडा, गंगाई कोंडा, ठीक है, एनाकोंडा नहीं, गंगाई कोंडा। और यहाँ पे ही हमें इसी काल में डांसिंग फिगर ऑफ शिवा मिलती है, जिसको हम नटराज बोलते हैं, वो इसी पीरियड से बिलोंग करती है, ठीक है भाई। यानी इस पीरियड के लोग भगवान शिव की पूजा करने लग गए थे, <clears throat> मतलब उनकी नटराज एक तरह से मूर्तियां भी बनाना शुरू कर दी थी लोगों ने, समझ गए इस चीज़ को। अच्छा आगे देखिए मेडाइवल चोलास के बारे में कि ये जो इनके टेम्पल थे बहुत ज़बरदस्त हुआ करते थे, इसमें विमानास, टावर्स, स्पेशियस कोर्टयार्ड्स, बहुत कुछ हुआ करता था। और जो हमारा जो हमने कंसेप्ट पंचायती राज का लिया है ना, वो भी लोकल सेल्फ गवर्नमेंट जो इनकी है ना मेडाइवल चोलास की, इसी से हमने अपना लोकल जो पंचायती राज गवर्नमेंट है उसका हमने सारा कंसेप्ट यहीं से ले रखा है। तो कभी पूछ ले तो आप बता सकते हैं। लगभग हम एंडिंग में हैं। अब हम पालास की बात करते हैं। पालास ने अपना फैला रखा था यहाँ पे सारा का सारा राज। तो ये फाउंड किसने किया था? गोपाला ने किया था 750 एडी में। और इनकी कैपिटल मुंगेर या मुंगेर हुआ करती थी। और बहुत महान रूलर इनके हुए धर्मपाला, जिन्होंने ये ये टाइटल दे रखे थे, परम भट्टकारका, परमेश्वरा, महाराजाधिराज, ये सब टाइटल महाराजाधिराज और भी किसी ने ले रखा था, याद है ना आपको गुप्ता एम्पायर के अंदर, कमेंट करके बताओ। तो धर्मपाला ने भी ये ले रखा था। अब ऐसे ही Dharmapala captured Kannauj and conducted grand Darbar, तो इन्होंने ग्रैंड दरबार का आयोजन किया, तो पूछ सकते हैं तो किसने किया, तो इन्होंने किया था, ठीक है। और इन्होंने विक्रमशिला यूनिवर्सिटी भी बनाई और इन्होंने नालंदा यूनिवर्सिटी को रिवाइव किया, क्योंकि क्या हो रहा था, बहुत लंबा काल बीत गया था, कोई उसका ध्यान भी नहीं रख रहा होगा, ऐसा हाल चल रहा होगा, खस्ता हाल, तो इन्होंने उसको रिवाइव किया और विक्रमशिला यूनिवर्सिटी को भी बनाया। अब देखिए इस तरफ थे पालास, अभी अभी समझाया, यहाँ पे थे राष्ट्रकूटास, यहाँ थे प्रतिहारास। ये आपस में ही तीनों मेन पावर्स थी, भिड़ रहे थे आपस में, लेकिन एक साथ ही इनका डिक्लाइन हुआ क्योंकि इनके ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर बढ़ रहा था एक्स्ट्रा मिलिट्री रखने का, लेकिन इतने रिसोर्सेज थे नहीं, कितनी मिलिट्री रखेंगे, आपस में भी लड़ रहे थे इतना ज़्यादा। तो फ्यूडेटरी गवर्नमेंट बननी शुरू हो गई, फ्यूडेटरीज बननी शुरू हो गई। जैसे कि मैंने पहले भी बताया था, छोटी छोटी जगहों पे लोग वहाँ पे खुद को राजा घोषित कर लेते थे, छोटी छोटी किंगडम बना लेते थे। तो इनका कंट्रोल कहाँ कहाँ रहेगा, इस वजह से जो इनका है हाल खस्ता होता चला गया और ये डिक्लाइन कर गई तीनों पावर्स।
इसके आगे अब देखिए हम पहुंच गए हैं छह सौ सैंतालीस एडी से बारह सौ एडी में। हालांकि अभी वो भी बहुत लंबे समय की बात चल रही है। यहाँ भी देखो ना आप, <clears throat> ये बात कब की चल रही है, सात सौ पचास एडी की बात चल रही है। इससे पीछे देखेंगे थोड़ा सा हम चोलास को ट्वेल्व सेवेंटी नाइन एडी की बात चल रही है, यानी ये पृथ्वीराज चौहान के समय की बात चल रही है। ध्यान देना, पृथ्वीराज चौहान के समय की बात चल रही है। पृथ्वीराज चौहान की मोहम्मद गौरी से लड़ाई कब हुई थी, इलेवन नाइन्टी टू एडी में हुई थी। ये ट्वेल्व सेवेंटी नाइन एडी तक रहे चोलास, ठीक है। तो आ, आपको मैं वही समझाना चाह रहा हूँ, हमने ये क्या है कि बहुत सारी इतनी डायनेस्टी बन गई थी, किस किस को याद करोगे, तो मेन मेन मैंने बता दिया आपको। अब यहाँ पे राजपूत्स भी आए पिक्चर के अंदर, ठीक है, फोर क्लैंस में डिवाइडेड थे, प्रतिहारास भी थे, चौहान्स भी थे, चालुक्यास थे, बहुत सारे छोटे छोटे। ऐसा नहीं था कि जैसे चालुक्य सारी खत्म हो गई, किसी छोटी जगह पे चालुक्य रह गए, किसी छोटी जगह पे चौहान्स रह गए, ऐसे ऐसे चल रहा था सिस्टम। ये देखिए आप यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, देखो आप चोला यहाँ रह गए, चालुक्य यहाँ रह गए, चौहान्स यहाँ, प्रतिहारास यहाँ, चंदेल यहाँ रह गए। तो ये अलग-अलग जगह पे आप राज कर रहे थे एक ही टाइम पे। कहने का मतलब है <clears throat> ये लगभग एक हज़ार पचास एडी का मैप है, तो उसमें थोड़ा सा हमने क्लैरिफाई करने की चीज़ों को कोशिश की है। और ग्यारह सौ बानवे एडी में क्या हुआ, पृथ्वीराज चौहान साहब का मोहम्मद गौरी से युद्ध हुआ। अब वो सब आपको कहाँ देखने को मिलेगा, ये सेक्शन था Ancient History का, यानी कि हमने लगभग बारह सौ एडी के आसपास तक कवर कर लिया है। इसमें एक दो चीज़ें हैं जो मैं आपको और बता दूं कि हमने भक्ति मूवमेंट नहीं की है। एक तो जो आप कहेंगे अगर जैसे सिखिज्म है, सिखिज्म के ऊपर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे, ऐसी ऐसी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। अगर आप कभी बोलेंगे तो मैं उस पर भी बना दूंगा एक वीडियो। और एक मराठा एम्पायर, सिखिज्म और मराठा एम्पायर पे मेरा बनाने का बहुत मन है, कभी मेरे को टाइम मिला ना तो एकदम ऐसी ही वेब सीरीज़ की तरह मैं बनाऊंगा वो वीडियोस। आप मेरे को ज़रूर बताना एक बार कमेंट करके कि आप अगर वो वीडियोस चाहते हैं, ठीक है। तो ये सारे का सारा हमारा Ancient History का पार्ट था जो मोस्ट इंपॉर्टेंट था, वो मैंने सारा करवा दिया। इसके आगे की हिस्ट्री किसी को पढ़नी है तो वो इस वीडियो से पढ़ेगा। इस वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, ये वीडियो है, ठीक है, सात घंटे की ये वीडियो है। इसमें भी आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे, कभी आप हंसेंगे, कभी आप हाइपर हो जाएंगे। बहुत ज़बरदस्त वीडियो है ये। डिस्क्रिप्शन में इसका मैं लिंक दे दूंगा, ये भी फ्री ऑफ कॉस्ट यूट्यूब पे अवेलेबल है आपके लिए। जिसने पहले ये देख रखी है वो तो ठीक है, जिसने नहीं देख रखी है वो इसको ज़रूर देखे, तो आपको मज़ा आएगा, पूरी हिस्ट्री हो जाएगी आपकी कंप्लीट, ठीक है भाई। इसके अलावा टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कीजिए, इस पर हम बहुत सारा फ्री कंटेंट डाल रहे हैं, डिस्क्रिप्शन में इसका भी लिंक दे दूंगा, नहीं तो आप टेलीग्राम पे जाके इस नाम से ढूंढेंगे तो आपको मिल जाएगा। इसके अलावा हम आपको एक और चीज़ बताएं कि आज जितनी मैंने मेहनत की है, आप इस मेहनत को देख के खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं, मेरी बैंड बजी हुई है गले की जब तक मैं इस वीडियो को ख़त्म कर रहा हूँ। बहुत मेरी एक महीने की मेहनत है ये वीडियो, आप ये मत सोच लेना कि ये एक दिन की मेहनत है। एक एक चीज़ वेल रिसर्च करके, एक एक फ़ोटो ढूंढ के आप देखिए कि किस किस चीज़ की फ़ोटो नहीं दिखाई मैंने आपको, एक एक चीज़ की फ़ोटो दिखा दी, इतनी ज़्यादा कनेक्टिविटी आपके माइंड में क्रिएट की है।
माइंड मैपिंग की है, बहुत कुछ किया है, कितनी कहानियां सुनाई हैं, कभी आप हंसे होंगे, कभी आप हाइपर हुए होंगे, कभी आपको अंदर से गुस्सा आया होगा, आपके हर इमोशन बाहर निकले इस वीडियो से, ठीक है। तो आपको खुद समझ आएगा कि हाँ ये वीडियो सच में आपके लिए हेल्पफुल थी कि नहीं थी। आप बताइए, मैं नहीं बोलूँगा इसके अंदर, आप अपना रिव्यू ज़रूर देना नीचे कमेंट्स में। इसके अलावा अगर आपको लगता है कि हम मेहनती हैं, हम सच में आपके लिए मेहनत कर रहे हैं और सच में कंटेंट हमारा लाजवाब है, कमाल का है, देखो वीडियो से ही पता लगेगा ना कि कमाल का कंटेंट है कि नहीं है, तो आप हमारा PDF Course ले सकते हैं। वीडियो हमने फ्री में दी है, लेकिन ये PDF Course पेड है। इसके लिए हम आपको थोड़ा सा बता देते हैं, एक सेकंड में बता दूंगा बस मैं। <clears throat> आप देखिए कि अगर आप जीएस और कंप्यूटर का लेना चाहते हैं तो अभी 50% ऑफ पे थ्री डबल नाइन रुपीज़ का पड़ जाएगा। लेकिन अगर आप कॉम्बो लेना चाहते हैं, कॉम्बो में सभी सब्जेक्ट्स आ जाएंगे, चाहे वो जीएस हो, कंप्यूटर हो, इंग्लिश हो, इंग्लिश का वीडियो कोर्स हो, चाहे वीडियो कोर्स भी इंग्लिश का आ जाएगा, एडवांस मैथ्स का वीडियो कोर्स आ जाएगा, प्रैक्टिस वीडियोस, पूरा का पूरा अरिथमेटिक के 950 क्वेश्चन, उससे बाहर कुछ नहीं आएगा, वो आ जाएंगे। बहुत अलग तरीके से हमने बना रखा है। जीएस तो है ही है, करंट अफेयर्स भी है ही है, स्टैटिक पोर्शन भी, मिसलेनियस पोर्शन भी, जो आपके मुंह से आप निकालो वो चीज़ हमने सब PDF Course के अंदर डाल दी, यानी आपको नोट्स बनाने की जरूरत नहीं। और ऐसी ही कलरफुल पीडीएफ्स रखी हैं जैसी आज आपने ये वीडियो, ये पूरी पीडीएफ देखी है, ये पूरे बोर्ड पे जैसे देखा है ना, वैसा ही रखा है हमने पीडीएफ्स को, ताकि आपको इजीली समझ में आए, चीज़ें याद रहेंगी आपको। इसीलिए तो फायदा हमारे कंटेंट का, नहीं तो फिर फायदा क्या, फिर तो बाकी सारी जनता बना ही रही है, आप उनसे भी पढ़ लोगे। हमने तभी तो हम यूनिक है ना भाई, तभी तो हम बोलते हैं कि मार्केट में हमारा कोई कॉम्पिटिटर ही नहीं है दोस्त। तो अभी आपको बहुत बड़ा इसके अंदर बेनिफिट मिल रहा है कि ये पूरा कॉम्बो आपको सिक्स डबल नाइन में मिल रहा है। रीजनिंग भी साथ में इंक्लूडेड है, इंग्लिश भी इंक्लूडेड है, मैथ्स भी इंक्लूडेड है, जीएस भी, कंप्यूटर भी। सिक्स डबल नाइन का मिल रहा है। कैसे ले सकते हो, ये हमारे गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम नंबर है, इन पे डायरेक्ट पेमेंट कीजिए। पेमेंट का स्क्रीनशॉट आप हमें ईमेल कर देना इस ईमेल आईडी पे, अगले 24 घंटे में हम आपको ऐड कर देंगे। अगर आपको जेन्युइनली लग रहे हैं ना हमारे एफर्ट्स, तो ये ज़रूर लेना, इससे हमारी बहुत बड़ी हेल्प होती है, क्योंकि जितने भी लोग हमारे साथ जुड़े हैं उनको यहीं से तनख्वाह मिलती है, ये बात याद रखना। और क्वालिटी हम कंटेंट आपको प्रोवाइड कर ही रहे हैं, क्वालिटी में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। चलिए हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care, see you, love you all. हम मिलते हैं, बाय बाय।